हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक और नई मांगा सीरीज़ में। काफ़ी दिनों से मैं सोच रहा था इस सीरीज़ को लेकर के आने की, लगभग दो महीनों से, लेकिन कुछ कारणों से बन नहीं पाई थी। फाइनली आज इसका मुहूर्त खिला है और इसको मैंने एक्सप्लेन करना स्टार्ट है आज से कर दिया है। और आप लोगों के रिस्पॉन्स पे डिपेंड करेगा कि आप लोगों को ये पसंद आ रही है नहीं पसंद आ रही है। मैं उम्मीद करता हूँ बाकी सीरीज़ की तरह आप लोगों को भी ये ना सीरीज़ बहुत पसंद आएगी। और मैं थोड़ा मोटा मोटा बता देता हूँ, ये सीरीज़ भी एक अपोकलिप्स वर्ल्ड है उससे संबंधित है, लेकिन ये अपोकलिप्स नॉर्मल नहीं होने वाला। इसके अंदर ज़ॉम्बीज, मॉन्स्टर, बग्स, पता नहीं दूसरे वर्ल्ड क्या क्या आने वाले हैं। नॉर्मल वाला अपोकलिप्स नहीं है, बहुत ही अच्छा चल के ना जो है ना सीरीज होने वाली। दस चैप्टर के बाद में ये सीरीज़ तो बहुत ही तगड़ा मोड़ है वो ले लेती है। तो अब बढ़ते हैं अपनी स्टोरी लाइन की ओर। और सीरीज़ का जो नाम है वो होने जा रहा है बिल्डिंग माई किंगडम। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं एक तबाह हुए शहर को, जिसके बैकग्राउंड के अंदर हमें बहुत ही भारी जो सांस लेने की आवाज़ है वो आ रही होती है। और बैकग्राउंड में एक जो मेन अपना जो मेन कैरेक्टर होता है वो बोलता है कि मेरा नाम यी तियान है। और हम देखते हैं सामने की ओर उसने किसी चेन को पकड़ रखा होता है और वो बोलता है कि मैं इस अपोकलिप्स में अभी तक किसी प्रकार से सर्वाइवर कर पाया हूँ, क्योंकि है ना इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा रीजन है, क्योंकि मैं है ना रिबोर्न हो गया था, दोबारा से रिकार्नेशन हो गया था जब ये अपोकलिप्स शुरू होने वाला था उसके तीन दिन पहले, इसलिए मैं इस समय तक अभी तक सर्वाइवर कर पाया हूँ। और हम देखते हैं कि उसने चेन के दूसरी तरफ है ना अपनी जो सिस्टर होती है जिसका नाम जियान होता है उसे पकड़ रखा होता है। और हम आपसे है ना जो मेन कैरेक्टर है उसे तियान बुलाएंगे और उसकी सिस्टर को ना यान बुलाएंगे। और हम देखते हैं जो अपना तियान होता है वो स्ट्रगल कर ही रहा होता है अपनी बहन को बचाने की, तभी है ना उसे साइड की ओर कुछ महसूस होता है और वो सोचता है कि मैंने ये नहीं सोचा था रीबोर्न होने के बाद में इस प्रकार की परिस्थिति में सामने आएगी। और हम देखते हैं सामने की ओर से बहुत सारे ना बड़े बड़े स्पिरिचुअल हैंड होते हैं वो उनकी ओर बढ़ रहे होते हैं। इन्हें देख करके अपना जो तियान होता है वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है। और हम देखते हैं कि उसने काफ़ी ऊपर वाली बिल्डिंग से अपनी सिस्टर को चेन से पकड़ के बचा रखा होता है और वो हाथ आकर सीधा उसकी जो यान सिस्टर होती है उसे पकड़ लेते हैं और वो हाथ लड़ने लगते हैं कि आखिर मैं ना इस लड़की को पकड़ूंगा, मैं इस लड़की को पकड़ूंगा। और हम देखते हैं इतने पावरफुल जो एंटिटी होती है, पावर होती है, उनके सामने अपना जो तियान होता है कुछ नहीं कर पाया होता है, बस वो उसका नाम लेते ही रह जाता है। और हम देखते हैं उसकी सिस्टर को ले जाने के बाद में जो बचे हुए हाथ होते हैं वापस से अपने जो तियान होते हैं उसकी ओर बढ़ते हैं उसको पकड़ने के लिए। और ये चीज़ अपना जो तियान है वो भी नोटिस कर लेता है। और हम देखते हैं कि जल्द ही जिस बिल्डिंग में वो खड़ा होता है वो पूरी की पूरी बिल्डिंग ही डिस्ट्रॉय हो जाती है। अब है ना ये स्टोरी यहीं पे, ये प्रेजेंट टाइम में चल रही है, ये भी पुश हो जाएगी यहीं पे और हमें जो दसवां एपिसोड होगा ना वहाँ पे जाके मिलेगी। अब हमें फ्लैशबैक में दिखाया जा, दिखाया जाएगा कि आखिर है ना ये इस कंडीशन में पहुंचा कैसे। और जो तियान होता है वो बताता है कि जब मैं बच्चा था, रिबॉर्न होने से पहले मुझे बचपन में बहुत सारी जो वियर्ड चीज़ें हैं वो दिखाई देती थी, इसके कारण मैं उन्हें आराम से देख पाता था, लेकिन बाकी लोग उसे देख नहीं पाते थे। एक्चुअली मैं बता देता हूँ कि ये जो ईविल स्पिरिट होती है, आत्मा वगैरह होते हैं, उन्हें देख पाता था और बाकी लोग देख नहीं पाते थे। और इस बारे में जब तियान ने अपने पेरेंट्स को बताया तो वो भी डर गए और इसे भी अबोर्डेंट कर दिया और ऑर्फन यानी अनाथ अनाथालय में डाल दिया और इसे छोड़ दिया, छोड़कर चले गए, पता नहीं किस प्रकार का वियर्ड बच्चा है। तभी एंट्री होती है यहाँ पे जो अपनी यान होती है उसके पेरेंट्स की, उन्होंने इसे ना गोद ले लिया और इसके स्पेस जो स्टेप पेरेंट्स होते हैं वो बन गए। और उसके बाद में ना इसकी ज़िंदगी में एक अच्छी जो गर्म गर्माहट वाली जो ज़िंदगी है वो शुरू हो गई। और इसका ना अब एक ही कर्तव्य था कि ना उसके जो पेरेंट्स थे यानी जो इनके इसका स्टेप पेरेंट्स और जो यान के पेरेंट्स थे वो किसी काम के लिए बाहर चले गए। तो अब इसका एक ही काम बचा था कि वो अपनी जो सिस्टर है यान उसको हमेशा प्रोटेक्ट करे। हम देखते हैं जब वो छोटी थी तो उसे ना कोई बंदे बुली करते थे तो अपना ना जो तियान है वो बीच में आकर के उनकी कुटाई करके उनके कभी बाल काट देता था, कभी कुछ कर देता था। और कभी ना कोई आदमी परेशान करता है या हरस करने की कोशिश करता अपनी यान को, तब भी तियान आके उसकी बहुत ही बुरी तरह से कुटाई है वो कर देता।
और साथ साथ जो है ना उसको पावर मिली थी वो भी है ना बड़े होने के साथ बढ़ती गई। मतलब अब वो है ना सिर्फ उन इविल घोस्ट को है ना देख ही नहीं सकता था, अपनी बढ़ी हुई पावर के साथ वो उन इविल स्पिरिट को है ना एलिमिनेट भी कर सकता था। इस कारण वो एक छोटे सर्किल के अंदर काफ़ी ज़्यादा है ना फेमस हो गया था, क्योंकि वो एक एक्सपर्टीज बन चुका था, जिसके लिए ना उसके एक सर्किल बन गया था जिसमें सभी लोग उसे अच्छे से जानते थे और उसकी इज्जत करते थे। और मैंने कभी भी इन जो डरावनी चीज़ों के ऊपर डाउट है वो नहीं किया कि ये ना इस वर्ल्ड के अंदर एग्जिस्ट करती है। मैंने इस बात पर कभी डाउट नहीं किया, मैंने ये विश्वास ही किया कि ये एग्जिस्ट करती है और ये इस दुनिया के लिए खतरनाक हो सकती है। और मैं सीक्रेटली है ना इनको हमेशा है ना किसी प्रकार से है ना सोल्व करने की कोशिश करता। लेकिन जैसे और इसी प्रकार से ज़िंदगी चल रही थी, तभी हम देखते हैं एक दिन जो आसमान है उसके दो टुकड़े हो गए, उसमें क्रैक है वो आ गया और उसी समय जो अपोकलिप्स है वो भी आना शुरू हो गया। और हम देखते हैं कि उस दरार के अंदर से बहुत सारे जो मॉन्स्टर है वो आने लग गए। और हम देखते हैं कि इस ना क्रैक के बाद में जो अपना जो तियान ही होता है उसे आसमान से एक मीटियोरॉइड या फिर ना टूटता हुआ तारा कुछ आता हुआ दिखाई देता है और वो मीटियोरॉइड सीधा आता है अपने जो तियान होता है और सीधे तियान के सिर में हिट होता है। ऐसे लगता है जैसे गोली आगे उसके ना सिर में लगी हो। और इस रे और लाइफ को देख करके है ना जो अपने तियान को भी लगता है लगता है ये मेरे सिर के आर पार हो गई है और मेरी मौत है यहीं पे हो गई है। और है ना वो इसी प्रकार से सोच रहा होता है कि शायद मैं मर चुका हूँ, लेकिन अगले ही पल उसे जब होश आता है तो वो एक तरह से रिइंकार्नेट हो चुका होता है। और वो फटाफट से जो टाइम है वो देखता है कि ना आठ बज के चौवन मिनट हो चुके हैं और बीस सितंबर इक्कीस सौ उन्नीस है वो आज का है। और ये डेट देख करके वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और वो है ना मनी मन में सोचने लगता है कि यार ये टाइम तो मेरे को अच्छे से पता है कि जो अपोकलिप्स है वो शुरू होने वाला था, उससे तीन दिन पहले मैं रिकार्नेट हो चुका हूँ और मुझे पता है कि इस वर्ल्ड के अंदर अब क्या आने वाले, जो मैजिकल बीस्ट है, जो मॉन्स्टर है, जो बग मॉन्स्टर है, जो ज़ॉम्बीज है, बहुत सारे काउंटलेस टेरिफाइंग चीज़ है, बीस्ट है, वो सडनली हमारे अर्थ के ऊपर आ जाएंगे और पूरी जो ह्यूमन काइंड है, इंसानियत है, पूरी तरह खत्म होने की कगार पर आ जाएगी। और इस प्रकार के अपोकलिप्स के अंदर मेरे पास कोई भी चांस नहीं होगा कि जो यान है मैं उसे किसी भी प्रकार से बचा सकूँ। ऑलमोस्ट जीरो के बराबर मेरे पास चांस था कि मैं ना उसे बचा सकता। क्या फिर से हम लोग उसी एक प्रकार की जो प्रलय आई थी, कैटासिज्म आया था, उससे गुजरने वाले हैं क्या, यही सोच रहा होता है और बोलता है कि इस प्रकार का अपोकलिप्स फिर से आया। और तो फिर सामने उसके ना यान की फोटो पड़ी होती है और वो सोचता है कि इस बार में जो यान है उसे कुछ नहीं होने दूंगा, चाहे कितना ही भयंकर जो अपोकलिप्स है वो आ जाए, इस बार जो स्टार्टिंग से पहले ही मुझे पता है और मैं अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग कर लूंगा कि जब वो आएगा तो मैं अपनी जो सिस्टर है उसे प्रोटेक्ट कर सकूँ। जो आसमान के अंदर क्रैक है उसे अभी भी फटने में लगभग तीन दिन है और तीन दिन मेरे लिए मोर देन इनफ है। और जब तक जिस दिन अपोकलिप्स आने वाला है उस दिन अगर हम लोग सर्वाइव कर जाएंगे तो वो हमारे लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, वही मेन दिन है, उस दिन सर्वाइव करना हमारा ज़रूरी है। और हम देखते हैं कि वो ना अपने बेड पे बैठ जाता है और मेडिटेट करने लगता है और बोलता है कि मुझे अपने आप को ना काम करने, काम डाउन करने की जरूरत है। और वो मेडिटेट करते हुए अपने जो इनर वर्ल्ड होता है उसके अंदर आ जाता है और इनर वर्ल्ड के अंदर आता है तो वो देखता है कि वहाँ पे एक जो स्पिरिट बीड होता है, यानी एक मोटी टाइप का कोई चीज़ होती है और वो उसके सिर पे बहुत तेज चमक रही होती है। इसे देख करके है ना अपना जो तियान होता है काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और वो बोलता है कि आखिरकार इस प्रकार की चीज़ मेरे जो कॉन्शियसनेस है उसके अंदर कैसे आ गई, ये चीज़ पहले तो नहीं थी लेकिन ये जो चीज़ मुझे कुछ ज़्यादा ही फेमिलियर लग रही है, क्या ये वही चीज़ नहीं है जो है ना मुझे हिट की हिट की थी है ना पहले है ना जब मैं रिबॉर्न हुआ था उससे पहले। और हम देखते हैं कि वो एनर्जी है ना जो बॉल होती है वो फिर से है ना थोड़ी सी रोशनी तेज करती है और उसके अंदर से एक बहुत ही गोल्डन कलर का जो ड्रैगन होता है वो निकलता है और काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होता है। और वो ड्रैगन बहुत ही तेज एक रोर है वो मारता है और सीधा रोर मार के अपना जो तियान होता है उसके अंदर वो सारी एनर्जी है वो जाने लगती है। और ये देखते हुए है ना कि अपना जो तियान होता है वो डर जाता है और वापस से अपने कॉन्सिक्वेंस से बाहर आकर के होश में देखता है और वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है कि यार ये जो पिलर जो मेरे सिर में मोती था आखिरकार वो आया कहाँ से और ये चीज़ था, थी क्या, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा। फिर वो इन सभी बातों को इग्नोर कर देता है और अपने जो मोबाइल के अंदर सेवेंटी टू होवर्स है ना टाइम काउंट डाउन है वो शुरू कर देता है, क्योंकि अब तीन दिन के बाद में अपोकलिप्स आने वाला है, तो उसने है ना जो टाइमर है वो सेट कर लिया है। और इसके बाद में अपना जो तियान होता है सबसे पहले अपनी जो सिस्टर होती है यान को कॉल करता है और यान भी है ना फोन उठाती है और कैजुअली बोलती है कि हाँ ब्रो क्या बात है। और हम देखते हैं उसके साथ एक उसकी फ्रेंड भी खड़ी होती है। तो अपना जो है ना तियान होता है वो बोलता है कि मुझे नहीं पता यान तुम कहाँ पर हो किस कंडीशन में हो, बस मैं चाहता हूँ तुम तुरंत ही तुरंत है ना मेरे पास आ जाओ, अगर तुम इस बार मेरे पास नहीं आती हो तो तुम मुझे ज़िंदगी में फिर कभी वो नहीं देख पाओगी। और ये कहने के बाद वो फ़ोन काट देता है। और इसी के साथ साथ है ना वो अलग अलग तीन चार बंदों को और भी कॉल है वो करता है और वो सभी को बोलता है कि है ना मुझे मतलब तीनों को एक ही चीज़ बोलता है, मैं आप सभी से है ना माफ़ी चाहूँगा अचानक से है ना कॉन्टैक्ट करने के लिए, लेकिन मेरे पास कुछ चीज़ है जो है ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और जिसके अंदर मुझे आप लोगों की जो हेल्प है वो चाहिए। और हम देखते हैं वो तीनों ही बंदों के साथ अपना जो तियान होता है एक बहुत ही बड़े वेयर हाउस टाइप या अंडरग्राउंड जो फैसिलिटी होती है उसके पास जाता है और उसका गेट ओपन करने के बाद बोलता है कि मैं माफ़ी चाहूँगा फिर से आप लोगों को एक बार फिर से, लेकिन कुछ चीज़ है और जो ये मैटर बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट है और जिसके अंदर मुझे आप लोगों की जो हेल्प है वो चाहिए। तो तभी है ना एक जो बंदा होता है उनमें से वो बोलता है ब्रदर तियान अब ये जो मजाक करना है ना वो बंद करो, मैं है ना बहुत ज़्यादा ग्रेटफुल हूँ जो आपने पहले हम लोगों के लिए किया, लेकिन अब तो हमें बता दो आपकी जो इंटेंशन है वो क्या है। तभी जो एक और बंदा आया होता है वो बोलता है कि हाँ मैं भी क्यूरियस हूँ, आखिरकार हम आप लोगों ने हमें यहाँ पे क्यों बुलाया है। तो हम देखते हैं वो अंदर आने के साथ में जो अपना तियान होता है वो बोलता है कि, कि आप लोग इतनी ज़्यादा क्यूरियस है तो मैं भी इधर उधर की बातें नहीं करता और सीधे आपको मेन पॉइंट पे आता हूँ। तभी हम देखते हैं वहाँ पे एक और बंदा आता है और बोलता है कि मास्टर तियान जो भी चीज़ें आपने ऑर्डर की थी वो सारी चीज़ों के साथ मैंने डील कर ली है और वो अभी रास्ते के अंदर ही है और मैंने उनको ना यहाँ का आने का रास्ता है वो बता दिया, वो जल्दी सारी सारी चीज़ें यहाँ पे पहुँच जाएंगी। ये सुनते ही जो तियान होता है वो भी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा खुश जाता है, बोलता है कि आपका बहुत धन्यवाद हार्डवर्क करने के लिए। और हम देखते हैं वही बंदा अंदर आता है वेयर हाउस के और बोलता है कि मास्टर तियान आखिरकार इस वेयर हाउस के बारे में क्या है। तो अपना जो तियान होता है वो बोलता है कि इस पूरे वेयर हाउस को मैंने खरीद लिया है कुछ समय के लिए और मैं प्लान कर रहा हूँ इसे कुछ समय के लिए आगे यूज करने के लिए और ये बहुत ही अच्छा पॉइंट होने वाला है अगर जैसा कि मैंने प्लान किया उसके अकॉर्डिंग रहा तो। और मैं आप सभी लोगों को चाहूँगा कि आप सभी लोग यहाँ पे रुकें और रुक करके मेरी जो हेल्प है वो करें आने वाले कुछ दिनों तक, और मैं चाहता हूँ कि आप अपनी जो फैमिली है उसे भी यहाँ पर लेकर के आ जाए और जैसा कि मैंने प्लान किया है सारी चीज़ वह जाती है तो ये हम हम सभी लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। और हम देखते हैं पीछे से वहाँ पे बहुत सारी जो मशीनें वो आने लगती है और वो सभी लोग पीछे से इतनी सारी मशीनों को देख कर काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं, क्योंकि हम देखते हैं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में अलग अलग जो सामग्री है जो रिसोर्सेज वगैरह है वो आने लगते हैं। और हम देखते हैं इसी प्रकार से सभी सामान को सेटल किया जा रहा होता है। तभी हम देखते हैं वहाँ से ना कोई एक्सक्यूज मी एक्सक्यूज मी बोलते हुए सामने से कोई और आ रहा होता है और ये और कोई नहीं अपनी जो तियान होती है उसकी सिस्टर यान होती है और वो सामने की ओर अपने ब्रदर को ढूंढ रही होती है, ब्रदर ब्रदर आखिर तुम कहाँ, और वो काफ़ी ज़्यादा टेंस और परेशान दिख रही होती है। और हम देखते हैं सामने की ओर अपना जो तियान होता है सामान को है ना कहीं पे सेटल करने में लगा होता है और वो भी अभी है ना यान को देख के काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है, काफ़ी ज़्यादा खुश हुआ होता है। और हम देखते हैं कि आकर के जो यान होती है उसके गले में लगती है, उसे पूरी तरह से हिलाने लगती है, झंझोड़ के रख देती है कि ब्रदर आखिरकार तुम्हें क्या हुआ, तुम कहीं पे चोट लगी है क्या, तुम बीमार हो क्या, तुम्हें किसी स्पिरिट ने पोजेस कर लिया, आखिरकार तुम्हारे दिमाग में चल क्या रहा है, आखिरकार तुम्हें क्या होने वाला है जो मैं तुम्हें फिर से नहीं देख पाऊंगी, और पूरी तरह से रोने लगती है। लेकिन ब्रदर मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही, आप इस जंगल के बीचों बीच कर क्या रहे हो। और हम देखते हैं कि अपना जो है ना तियान होता है वो अपनी सिस्टर को चुप कराते हुए बोलता है कि ठीक है ठीक है मैं एकदम सही हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ, तुम मुझे छोड़ दो छोड़ दो। और हम देखते हैं उसके मुंह से झाग वो निकलने लगते हैं। तभी हम देखते हैं कि वो एक और लड़की जो अपनी यान होती है उसके साथ आई होती है और वो अपने ब्रदर तियान को इंट्रोड्यूस कराते हुए बोलती है कि ये मेरी बेस्ट फ्रेंड है ब्रदर और इसका नाम टेंग जिन टोंग है, अपने इसको जिन बुलाएंगे, और वो भी हेलो करती है।
और उस लड़की को भी वो अपने ब्रदर के बारे में बताती है कि जैसे कि मैंने तुम्हें बताया था मेरा एक ब्रदर है और यही यही मेरा ब्रदर है और इसका नाम तियान है। और वो दोनों एक दूसरे से हाय हेलो करते हैं। और हम देखते हैं कि अपना जो है ना तियान होता है वो उनको बताता है कि तुम जाओ अंदर जाके रेस्ट कर लो, इसके अंदर कुछ सामान है और मुझे ये जो सामान है बारूद से भरा हुआ है तो ये बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला काम है और ये मुझे खुद को ही करना होगा, इसलिए तुम जाकर थोड़ा रिलैक्स कर लो और मैं अपना ये जो काम है थोड़ा निपटा लेता हूँ। और हम देखते हैं पीछे से ना जो उसकी सिस्टर होती है यान, वो चिंता कर रही होती है ब्रदर आखिरकार यहाँ पे चल क्या रहा है जो तुमने इस प्रकार का काम है वो कर रहे हो, आखिरकार तुमने हमारी जितनी भी सेविंग मनी थी वो यूज़ कर ली है क्या, क्या तुमने ना इसे दहेज के लिए बचा के नहीं रखा था क्या, आखिरकार जब अब जो तुम्हारी शादी है वो किस प्रकार से होगी। अब इधर हम देखते हैं जो अपना तियान होता है वो उसके भी पसीने पसीने होने लगते हैं और वो बोलता है कि दहेज वहेज और शादी वादी की जो चीज़ है अब इस वर्ल्ड के अंदर जल्दी ही एग्जिस्ट है वो नहीं करने वाली है। और मुझे ना काफ़ी ज़्यादा आश्चर्य होगा अगर जो मैं स्टोरी तुम्हें बताने जा रहा हूँ उस पर तुम बिलीव कर लोगी। और जो तियान है उसने सारी की सारी स्टोरी अपनी यान है उसे बता दी होती है। और है ना आगे आगे हम देखते हैं उसने बहुत सारे वेपन्स है वो भी इकट्ठा कर लिए होते हैं। और आगे अपना जो तियान होता है बताने लगता है कि जो मेरे ना अच्छी पकड़ थी, कनेक्शन थे, जिस कारण है ना मैंने जो सारी चीज़ें वो बड़ी आसानी प्राप्त कर ली, वरना मेरे लिए भी है ना ये प्राप्त करना बड़ा ही मुश्किल है वो होता। और हम इधर अपनी यान को देखते हैं, वो भी बोलती है कि हाँ ये एक्सेप्ट करना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी आज तक जब से है ना मदर और फादर हमें छोड़ कर गए हैं उस दिन के बाद से तुमने कभी भी मुझसे ना झूठ है वो नहीं बोला और मेरी अच्छे से है ना काफ़ी टेक केयर किया, मतलब अच्छे से मेरी देखभाल की है, इसलिए मुझे तुम्हारी बात पर विश्वास है और तुमने एक बार भी मुझसे झूठ नहीं बोला आज तक, तो है ना ये आखिरकार अब क्या पर्पज़ होगा कि तुम झूठ बोलोगे। और हम देखते हैं कि अपना जो तियान होता है वो बोलता है कि हाँ मैं मैं भी है ना तुम पे बहुत ज़्यादा बिलीव करता हूँ और तुम है ना इस बात बिलीव कर सकती हो कि मैं तुम्हें ना किसी भी खतरे से ना बचा के रहूँगा और तुम्हें हर परिस्थिति में प्रोटेक्ट करके रहूँगा। और वो मन में सोचता है कि चाहे इस बार कुछ भी हो जाए, किसी प्रकार का डिजास्टर क्यों नहीं आ जाए, मैं अपनी जो सिस्टर यान है उसे बचा के ही रहूँगा। और हम देखते हैं जो तियान होता है फिर से अपने है ना मेडिटेशन में लग जाता है और वो हमारे हमें बताने लग जाता है कि जो ये मेरी आइज़ है इंग और यान वाली, ये मेरा जो टैलेंट था जब मैं छोटा था तभी से है ना मेरे पास थी और मुझे धीरे धीरे पता चला कि ये एक प्रकार का मैजिक पावर भी मेरे पास है। और जैसे मैं साल दर साल है ना इसके साथ ग्रोथ करता गया, मैं इसे यूज़ करने में काफ़ी अच्छा हो गया और मैंने जो यिंग यांग आइज़ है उसके द्वारा एक जो चेन है उसका भी निर्माण कर दिया और वो एक फिजिकल रूम है वो वो ले लेती है और जो इविल स्पीड होती है उन्हें जो ख़त्म करने के ना वो मेरे बहुत ही ज़्यादा काम है वो आई। और इसी इसी दिन से मैं ना जो इस टेक्निक को नाम दे दिया यिंग यांग चेन, क्योंकि इसकी आकृति चेन की तरह थी और जो मेरी यिंग यांग आइज़ है उसके अकॉर्डिंग ये थी, तो है ना ये इसको है ना ये नाम देना काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट था। लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि है ना मेरी जो इंप्रूवमेंट है इतनी स्लो होगी। और तभी है ना उसे है ना वो मोती दिखाई देता है जो उसके है ना इनर वर्ल्ड के अंदर होता है और वो सोचता है कि है ना मुझे नहीं पता था इस मोती के अंदर एक एशियन कल्टीवेशन टेक्निक होगी और है ना जो मुझे बहुत ज़्यादा मददगार है वो करेगी। और हमें पता चलता है इसके अंदर इंपीरियल ड्रैगन स्क्रिप्चर होता है और जिसके बारे में हमें जो तियान है वो बताता है कि जो मेरी ना मैंने जो इस टेक्निक को कंपेयर हेड किया है, मैंने सीखा है, उससे मुझे इतना ही पता चला है कि मैं अभी तक जो क्यू हाई स्टेज है वहीं तक पहुंचा हूँ। और इसके बाद में ना तीन स्टेज और होते हैं, एक होता है मेरिडियन स्टेज, तीसरा होता है लाइफ मैपिंग स्टेज, चौथा होता है धर्मा स्टेज। और मेरे मेरे को है ना अभी तक सिर्फ जो क्यू आई स्टेज है वही प्राप्त हुआ है और मैं वहीं तक अपने है ना जो मेथड है उसको कंपेयर हेड कर पाया हूँ। जब से मेरे को है ना ये टेक्निक मिली है उसके बाद में जो मेरी कल्टीवेशन की स्पीड है लगता है दस गुना फास्ट हो गई जैसे कि मैं पहले कर पा रहा था उसके मुकाबले। और फिर जो अपना त्याग है वो खड़ा हो जाता है और अपनी जो पावर है उसे जांच करता है और वो सोचता है कि मैं उम्मीद करता हूँ जो हेवंस ने मुझे ये गिफ्ट दिया है इसका यूज़ करते हुए मैं अपनी जो फैमिली है उसे प्रोटेक्ट है वो कर पाऊँगा।
और इसी प्रकार से हम देखते हैं कि वो दिन आ जाता है जिस दिन अपोकलिप्स शुरू होने वाला होता है। सिर्फ एक लास्ट के जो एक मिनट होते हैं वही बचे होते हैं। इसी प्रकार से जो काउंटडाउन है धीरे धीरे कम होता रहता है, तीस सेकेंड, बीस सेकेंड, दस सेकेंड और फिर फाइनली नौ, आठ, सात, छः, पाँच, इसी प्रकार से जो टाइम है वो चलते रहता है। और हम देखते हैं रोड के ऊपर एक जो बंदा चल रहा होता है उसे आसमान में कुछ चेंजेज आते हुए फील हो रहे होते हैं और तभी जैसे जो काउंटडाउन है ना जीरो होता है उसकी आंखें फट के बाहर आने को तैयार हो जाती है, क्योंकि हम देखते हैं आसमान में एक बहुत ही बड़ा जो क्रैक है वो आ जाता है, उसके अंदर से बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो मॉन्स्टर है वो आने लगते हैं। और ये देख करके ना जो भी है ना अपने तियान के साथ मेंबर होते हैं वो बिलीव कर लेते हैं कि जो भी तियान ने बोला था वो सच है, यार वाकई में ये जो अपोकलिप्स है वो फाइनली आ गया। लेकिन वो लोग पहले से ही प्रिपेयर होते हैं इस चीज़ के लिए और साथ साथ जो अपना तियान होता है वो भी प्रिपेयर होता है। और हम देखते हैं सिटी की तरफ है ना बहुत सारे जो मॉन्स्टर होते हैं वो बढ़ रहे होते हैं। इसे देख करके लोगों को कुछ समझ में वो नहीं आ रहा होता है, वो सोचते हैं आखिरकार ये हो क्या रहा है, आखिरकार जो आसमान है वो फट कैसे सकता है, टूट कैसे सकता है, इस प्रकार क्रैक वो कैसे सकती है और इसके अंदर से ये अजीब टाइप की चीज़ें हैं वो क्या आ रही है, मुझे लगता है ऊपर से कुछ चीज़ें वो गिर रही है, क्या ये अलग टाइप की कोई बड़ी स्पेसीज है क्या, मतलब सभी लोगों को कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है। और ऊपर से जो मॉन्स्टर नीचे की ओर गिर रहे होते हैं और अलग अलग जो बिल्डिंग होती है वो तबाह हो रही होती है और जल्दी उन लोगों को समझ में आने लग जाता है कि भाई ये तो है ना इंसानों को खाने वाले मॉन्स्टर है। और जैसे ही उन लोगों को ये पता चलता है वो वहाँ से है ना अपनी जान बचाने के लिए भागने लगते हैं कि किसी प्रकार से वो सर्वाइवर कर पाए। और हम देखते हैं कुछ समय के अंदर इतना अच्छा खासा जो सिटी होती है उसको है ना एकदम तबाह कर दिया गया होता है, चारों ओर धुआं ही धुआं होता है। और हम देखते हैं कि है ना अपनी जो यान और जो तियान होते हैं दोनों ही बाहर की ओर देख रहे होते हैं। तभी जो यान है वो बोलती है ब्रदर तुम सही थे, आखिरकार जो जो अपोकलिप्स है वो आ ही गया। और हम देखते हैं सिटी को डिस्ट्रॉय करने के बाद में जो मॉन्स्टर है वो जंगल की ओर बढ़ते हैं जहाँ पे अपना जो बेस है वो बना हुआ होता है और वहाँ पे सभी मेंबर है ना इस मॉन्स्टर के साथ मुकाबले के लिए तैयार होते हैं। और एक दो मॉन्स्टर आके उनके ना जो दीवार होती है उसे टकराता है तो एक दो अटैक तो आराम से है ना उसकी दीवार संभाल लेती है, लेकिन हम देखते हैं दीवार के अंदर भी जो क्रैक है वो पड़ने लग जाते हैं और है ना सभी के सभी लोग है ना रेडी हो जाते हैं। अपना जो है ना तियान होता है सभी को ऑर्डर देता है कि जो मॉन्स्टर है वो अंदर आ रहे हैं तो फटाफट अपनी अपनी जो पोजीशन है वो ले लो और ऐसी कहीं जगह है ना ले लो जिससे ना अटैक करने में आपको आसानी रहे। और वो अपनी जो सिस्टर होती है यान उसे बोलता है कि जल्दी करो जाकर कहीं पर छुप जाओ। और है ना उसे अपने ब्रदर की चिंता हो रही होती है तो है ना अपना जो तियान है वो बोलता है कि तुम मेरी चिंता मत करो, मेरी बात मानो और एक अच्छी लड़की बनो। और हम देखते हैं कि वो सभी लोगों को ये भी साथ साथ में ये ऑर्डर देते ऑर्डर देता है कि तुम सभी लोग मेरा फॉलो करो और जो है ना अपने लिए एक ब्लॉक तैयार करते हुए है ना एक अच्छा सा कवर बनाते हुए सामने एंट्रेंस के ऊपर निशाना लगाना शुरू कर दो ताकि ना तुम्हारे अच्छे जो हिट है मॉन्स्टर के ऊपर लगे। और हम देखते हैं वहाँ पे बहुत सारे जो मॉन्स्टर होते हैं बाहर की ओर इंतजार कर रहे होते हैं कंटिन्यूसली दीवार के टूटने का, ताकि वो है ना जो अपने तियान की जो लोग होते हैं उन पर अटैक कर सकें। और हम देखते हैं तियान भी अपने कवर ले लिया होता है और हम देखते हैं कि उन्होंने एक जो छेदनुमा कोई जगह है वो बना रखी होती है और उन हॉल के अंदर से बंदूक डाल करके अपने जो तियान के ऑर्डर बाहर की ओर फायर करते हैं। और मुझे लगा था कि भाई इन फायर का अटैक से कुछ नहीं होगा, लेकिन एक्चुअल में ना काफ़ी सारे मॉन्स्टर ना इन फायर गन से मारे जाते हैं। उनके ऊपर ये जो फायर एमो है काफ़ी ज़्यादा कारगर साबित होते हैं। और इतने सारे मॉन्स्टर अटैक क्या होता है उनकी तो जो गिनती है वो भी नहीं की जा सकती, लेकिन इधर से भी है ना अंधाधुंध गोलियाँ है वो चल रही होती है। इनके पास काफ़ी अच्छी फायर एमो होती है। हम देखते हैं कुछ ही देर में वहाँ पे खून की जो नदियाँ होती है वो बहना शुरू हो जाती है।
और कुछ समय अंतराल के बाद में जितने भी मोस्टर होते हैं सारों का सारों का सफाया कर दिया गया होता है और वहाँ पे मोस्टरों की लाश के अलावा और कुछ भी नहीं बचा होता है। और है ना ये देख करके है ना जो अपना ध्यान है वो भी थोड़ा सा ऐसे सांस राहत की सांस वो लेता है कि चलो हम जो फर्स्ट अटैक है उसे तो है ना सर्वाइवर करने में कामयाब रहे। और सभी लोग खुश जाते हैं कि चलो हम एक बार तो बच गए। एक बंदा बोलता है यार आखिरकार हम बच गए। दूसरा बंदा बोलता है कि आखिरकार हम मैनेज रहे ना मॉन्स्टर के अटैक को ब्लॉक करने के लिए, वो भी एक छोटी सी स्क्रिच आए बिना। यार वाकई में हमारी जो फायर पावर थी काफ़ी अच्छी थी, काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग थी। आखिरकार ये जो इस बिल्डिंग को बेसमेंट बेस बनाना अपना काफ़ी अच्छा कारगर है वो साबित हुआ। एक बंदा बोलता है कि यार चलो हम सेफ हैं, ये चीज़ बहुत ज़्यादा स्केरी थी। हम देखते हैं सामने की ओर से अपना जो तियान है वो भी आता है और अपनी जो सिस्टर है उससे आगे मिलता है और वो सभी लोगों को बोल देता है कि सभी लोगों को है ना भैया ना इस बार तो हम टेम्परेरी रूप से मॉन्स्टर से लड़के के उन्हें भगाने में या उन्हें मारने में कामयाब रहे, लेकिन ये टेम्परेरी है, कभी भी किसी भी समय है ना जो मॉन्स्टर का दोबारा से अटैक है वो हो सकता है, इसलिए अपने गार्ड को कभी भी डाउन मत करना। अभी सभी के सभी लोग जो बेसमेंट है उसके अंदर चले जाओ, उस बेसमेंट के अंदर इनफ फूड है और पानी है जो और वेपन्स की सप्लाई आगे आने वाले एक साल तक। जब भी है ना ये अपोकलिप्स खत्म हो जाएगा तो हम लोग बाहर निकल के देखेंगे हमारे लिए रहने के लायक एनवायरनमेंट बना या नहीं बना। वो अपनी बात कंप्लीट करता है तियान, उससे पहले हम देखते हैं जो दो मॉन्स्टर होते हैं वो जिंदा बच गए होते हैं और वो है ना जो दीवार है कंक्रीट उसे तोड़ करके अंदर आ जाते हैं। इसे देखते ही सभी लोगों में हड़कंप मच जाता है कि मॉन्स्टर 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 है ना जो दीवार उसे तोड़ करके अंदर आ चुके हैं और सभी लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगते हैं। और है ना सभी है ना मॉन्स्टर की चपेट में वो नहीं आना चाहते क्योंकि उन्होंने अपना गार्ड वो डाउन कर दिया था कि उन्होंने सभी मॉन्स्टर को मार दिया, लेकिन फिर भी दो मॉन्स्टर वो बच गए थे। और अपना जो तियान है फटाफट एक्शन लेते हुए बोलता है कि यान तुम और है ना अपनी जो बेस्ट फ्रेंड है उसे लेकर के यहाँ से सेफ एरिया के अंदर जाओ और छुप जाओ ताकि है ना तुम्हारे ऊपर कोई डेंजर नहीं आए। और बाकी जो सोल्जर होते हैं जिनके पास फायर पावर होती है वो एम करते हैं, लेकिन वो जो इस बार के मॉन्स्टर होते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छी स्पीड होती है, वो सभी बुलेट को आराम से इजीली Dose है वो कर पा रहे होते हैं। और हम देखते हैं इन मॉन्स्टर के ऊपर अपने जो तियान है उसको गुस्सा आ ही रहा होता है, तो उसके पीछे होल से ना और भी जो उड़ने वाले मॉन्स्टर वो आ रहे होते हैं और वो पीछे से बहुत ही तेज धाड़ है वो मारते हैं और अपना जो तियान है वो भी इसे नोटिस कर लेता है और वो जैसे पलट के देखता है तो वो मॉन्स्टर वहाँ से उड़ करके जा चुका होता है और सीधा सीधा जो है ना यान होती है और जो जीन होती है उन्हीं के ऊपर अटैक करने के लिए जा रहा होता है। अब उनके पास तो लड़ने के लिए कोई भी पावर नहीं होती, तो अपनी जो सिस्टर है उसको इस प्रकार से है ना डेंजर में देख करके अपना तियान है वो अपनी जो पावर है मैजिक पावर है जो यिन यान चेन है उनका यूज़ करने के बारे में सोचता है। यहाँ पे सभी लोगों को इस बार इसके बारे में पता नहीं है कि इसके पास मैजिकल पावर है, कुछ ही गिने चुने लोगों को ही मालूम होता है। तो वो अपनी जो यिन यान चेन है उनका बिना सोचे समझे फटाफट ना उस मॉन्स्टर के ऊपर अटैक कर देता है और वो सीधा जा करके उस मॉन्स्टर को जकड़ लेता है। और हम देखते हैं कि जो अपना तियान होता है वो अपनी यिन यान चेन के जरिए जो उसकी स्पीड होती है उसको पकड़ लेता है, उसको कैप्चर कर लेता है। और हम देखते हैं उस मॉन्स्टर की जो हालत है बहुत ज़्यादा भयानक हो जाती है, बहुत ज़्यादा भयानक हो जाती है। और ये सारी चीज़ें वहाँ पे जितने भी जो लोग होते हैं वो देख लेते हैं और काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं और बोलते हैं यार ये क्या है, क्या ये बंदा खुद भी एक मॉन्स्टर है, अरे उसने हवा के अंदर से जो चेन है वो कैसे निकाली। एक और बंदा बोलता है कि मुझे तो लगता है यहाँ मैं ना किसी बंद, गलत बंदे के पास आ गए, हो सकता है कल को ये हमें मार, एक तरह से वो भी पैनिक वो हो जाते हैं क्योंकि इस प्रकार की चीज़ उन्होंने पहले कभी देखी नहीं होती है। और हम देखते हैं अपना जो तियान होता है अभी भी उस मॉन्स्टर के साथ है ना स्ट्रगल कर रहा होता है और उससे फाइनली उसकी जो आत्मा को बाहर निकाल के उसे कंप्लीटली मार डालता है। और हम देखते हैं वो अपनी सिस्टर के पास जाता है और उससे हम देखते हैं वो एक तरह से ना बेहोश टाइप की हो जाती है, मतलब थोड़ी सी डर जाती है, तो उसे जा, जा करके वो संभालता है। और हम देखते हैं अभी भी जो लोग हैं वो बोल रहे होते हैं कि जो तियान है वो मॉन्स्टर है, वो मॉन्स्टर है। तभी हम देखते हैं उनके जो पुराने फ्रेंड है वो आ जाते हैं जिन्हें ना जो अपने तियान है उसकी पावर के बारे में पता होता है और वो चीज़ें क्लियर करने लगते हैं और बोलते हैं कि आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, जो हमारे मास्टर तियान है वो एक बहुत ज़्यादा रेयर है ना जो एबिलिटी यूजर है इस वर्ल्ड के अंदर, उनके पास पावर है यिंग यान आइज़ की। तो आप लोगों को चेन से डरने की जरूरत नहीं है, इन्होंने मॉन्स्टर को मारने के लिए इस चीज़ का ना यूज़ किया है। और हम देखते हैं कि वो सब लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए होते हैं और जब मॉन्स्टर की हालत देखते हैं तो वो और भी ज़्यादा डरने लगते हैं। और फिर हम देखते हैं अपनी जो यान होती है उसे भी हो जाता है और तियान फिर से कंट्रोल अपने हाथ में लेते हैं। सभी लोगों को बोलता है कि फटाफट करो और जो भी होल हुए हैं उसे बंद कर दो और एक छोटे सा ना खिड़की रूमा रास्ता ही छोड़ो ताकि एक एक मॉन्स्टर अंदर आएंगे तो हम उन्हें बड़े ईजिली मार पाएंगे। तभी हम देखते हैं वो चमगादड़ टाइप जो मॉन्स्टर होता है जिसे अपने ना तियान ने मारा होता है उसके अंदर से कुछ रोशनी निकल के एक जगह इकट्ठा होने लगती है और जिसे देख कर सभी लोग सरप्राइज हो रहे होते हैं आखिरकार ये क्या है। लेकिन हम देखते हैं अपना जो तियान होता है इसे देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और वो बोलता है मुझे नहीं पता था इस बैट यानी इस जो चमगादड़ है उसके अंदर इतना अच्छा जो ट्रेजर है वो हमें मिल जाएगा। और बाकी लोग पूछते हैं आखिरकार यह ही क्या, और हम देखते हैं बड़ी खुशी के साथ अपने है ना जो तियान है उसने इसे पकड़ा होता है और उस मोती को काफ़ी क्यूरियोसिटी के साथ देखते हुए बोलता है ये एक स्पिरिट बीट है। तो सभी लोग काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं और पूछते हैं कि आखिरकार स्पिरिट मोती ये होता क्या है, आखिरकार ये चीज़ है क्या। सभी लोगों को इस बारे में कोई भी नॉलेज है वो नहीं होती। तभी अपना जो तियान होता है वो बोलता है कि स्पिरिट मोती का मतलब ये हो गया कि विश्वास, यानी जो है ना स्पिरिट जिसको हम लोगों ने अभी मारा है, जिसको खत्म किया है, वो किस चीज़ के अंदर विश्वास करती थी उसके अंदर से है ना जो बुरी चीज़ें हट करके ये जो मोती वो बन जाता है, यानी एक तरह से प्योरीफिकेशन हो जाता है। तुम लोगों को जैसे पता होगा कि मैंने अभी अपनी जो यिंग यान चेन है उसका यूज़ करके कुछ है ना बुरे जो है ना मैं पहले आत्मा वगैरह होती थी ना स्पिरिट होती थी उन्हें खत्म करता था, तो उनके अंदर से वो प्योरीफाई होकर के ये जो मोती वो निकला करता था और ये बहुत ही रेयर हुआ करता था। काफ़ी सारे ना मॉन्स्टर को मारने के बाद में एक आधा कोई है ना ये मोती वो निकला करता था। और मैंने अपनी जो यिंग यान चेन है उसकी मदद से काफ़ी सारे ना जो ईविल गोस्ट है उनको मारा था या फिर उन्हें ना हमेशा के लिए कैद करके रख दिया था कि वो वहाँ से कभी भी बाहर वो निकल नहीं पाए। और इसी प्रोसेस के अंदर ना मुझे कभी कभार इस प्रकार के जो मोती है वो मिल जाया करते थे, लेकिन इन्हें प्राप्त करना बहुत ही ज़्यादा रेयर है वो हुआ करता था। और ये जब मोती हमें मिल जाते हैं तो ये हमारी जो कल्टीवेशन है उसे इंक्रीज करने में बहुत ही ज़्यादा है ना जो मदद है वो करते हैं। हमारी से ना कॉम्बैट पावर है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। अब ये सुनते ही सभी लोग काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं और बोलते हैं वाह यार ये मोती तो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। तो सभी लोग इसी प्रकार से नई जानकारी प्राप्त करके काफ़ी खुश होते हैं। और हम देखते हैं जो तियान होता है उस मोती को देख करके और भी ज़्यादा खुश होता है और वो सोचता है कि जब मैं पहले अपनी जो यिंग यान टेक्निक है उसे इंप्रूव करने की कोशिश करता था मेरे टैलेंट के थ्रू, तो मेरे को है ना बहुत ही कम है ना जो है ना टैलेंट प्राप्त होता था या मेरी बहुत ही कम पावर इंक्रीज होती थी। लेकिन अभी जब से है ना मेरे पास ये नई टेक्निक आई है तब से है ना मेरी जो जो इंप्रूवमेंट है बहुत ही अच्छी हो गई है। और जो ये ड्रैगन स्क्रिप्चर है, इंपीरियल ड्रैगन स्क्रिप्चर, इसके साथ अगर मैं स्पिरिचुअल मोती का यूज करूँ तो डेफिनेटली मेरी जो है ये इंप्रूवमेंट है बहुत ही ज़्यादा है ना अच्छे लेवल पर पहुंच जाएगी। और हम देखते हैं तभी है ना जो यान होती है अपने ब्रदर को बोलती है ब्रदर उधर देखो। तो हम देखने जितने भी जो मॉन्स्टर बने होते हैं उनके अंदर से वही जो स्पिरिट मोती है वो निकलने लगता है और बहुत सारे जो स्पिरिट मोती है वहाँ पे जमा होने लग जाते हैं। और सभी लोग ये देख कर काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं, बोलते हैं वाह यार यहाँ पे तो बहुत सारी मात्रा में स्पिरिट मोती अवेलेबल है। और इधर अपना जो तियान है वो सोचता है कि यार ये तो अनबिलीवेबल है, मुझे तो इस बात पर विश्वास ही नहीं हो रहा। और साथ साथ बाकी के जो मोती होते हैं उन्हें कलेक्ट भी करते जा रहा होता है और वो बोलता है कि ये जो विश पिलर है हर मॉन्स्टर को मारने पे उनमें से कम से कम एक निकल रहा है, जबकि मैं इतने सारे गोस्टली स्पीड है, ईविल स्पीड है उन्हें मारता था तो बड़े ही रेयर चांस के अंदर एक है ना उसमें से स्पीड मोती है वो निकलता था। वाकई में यार ये छोटे छोटे बीस्ट है इनके अंदर से भी स्पीड मोती निकल रहा है। यार मुझे लगता है इस इन इतने सारे मोतियों के अंदर पक्का कोई ना कोई एंशिएंट टेक्निक होगी जिस प्रकार से मुझे मिली थी इंपीरियल ड्रैगन स्क्रिप्चर, उसी प्रकार से इनमें से भी कोई अच्छी टेक्निक हो सकती है। यार अगर इस प्रकार की बात है तो ये जो अपोकलिप्स का टाइम है अगर हमें इस प्रकार के मोती मिल गए तो हम आराम से इसे सर्वाइवर है वो कर जाएंगे।
और हम देखते हैं कि अपना जो है ना टियान होता है काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है और वो एक्साइटमेंट के साथ ही जो स्पिरिट मोती होते हैं उनमें से एक को सोलो कर लेता है। अब ये सोलो करने के बाद में इसकी जो सिस्टर होती है और सिस्टर की बेस्ट फ्रेंड होती है, दोनों ये देख लेते हैं और उन्हें ये चीज़ बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड लगती है और वो वो उल्टी जैसा जो चेहरा है वो बनाते हुए बोलते हैं, छी ब्रदर ये आपने अभी भी क्या सोलो कर लिया, क्या ये उनके ना, मुझे तो लगा ये उनकी ना पोटी वगैरह, आप है ना इस प्रकार से किसी चीज़ को कैसे सोलो कर सकते हैं। और हम देखते हैं वो बहुत ही बुरा चेहरा है वो बनाते हैं। हम जो तियान है उसे है ना देखते हैं वो हड़बड़ा जाता है और जो मिस्टर अंडरस्टैंडिंग है वो है ना क्लियर करते हुए बोलता है कि ये जो है ना स्पिरिट मोती है इन्हें सबसे अच्छे से ना कंज्यूम करने का तरीका ये है कि इन्हें सोलो कर लिया जाए। और हम देखते हैं कि वो वो फिर अपनी जो यान सिस्टर है उसका हाथ पकड़ता है और वो बोलता है कि यान मैंने अभी अभी एक है ना जो डिसीजन है वो लिया है कि मैं बाहर जाऊँगा, बाहर जा करके इन मॉन्स्टर को मारूंगा और बहुत सारे जो स्पिरिट मोती है वो कलेक्ट कर करके लाऊंगा। अब जैसे ये बात यान सुनती है, यान काफ़ी ज़्यादा ना डर जाती है, नर्वस हो जाती है और बोलती है नहीं अरकार आप भी क्या बोल रहे हैं, आप इस प्रकार से बाहर कैसे जा सकते हैं, बाहर है ना अपोकलिप्स आज का है, अगर आप बाहर चले गए तो आपकी जो बाहर है मौत भी हो सकती है। और हम देखते हैं सभी लोग भी ये सोचते हैं क्या वाकई में ना जो मास्टर जो तियान है बाहर जाना चाहते हैं ये ज़्यादा डेंजरस नहीं हो सकता, वो यहाँ पे अंदर क्यों नहीं रहते। तो हम देखते हैं जो तियान होता है सभी को बोलता है कि एवरीवन मेरी बात ध्यान सुनो, ये लगभग ऐसे मानो इंसानियत का ना खात्मा होने के बराबर, बाहर है ना बहुत सारी तबाही मच गई और लगभग बहुत सारे ह्यूमन है वो मर चुके होंगे और बहुत ही मुश्किल से ना कुछ इंसान है बाहर की ओर बचे होंगे। और अगर हमें ना इस अपोकलिप्स के अंदर सर्वाइव करना है तो हमारे पास एक ही तरीका है और हमें जो ये एक होप मिली है स्पीड मोती की, हमें इसी के थ्रू ना अपनी पावर को इंक्रीज करना होगा और अपने आप पे डिपेंड रह करके अपने आप को सर्वाइव कराना होगा। तो मुझे ना इस प्रकार के ट्रेजर बाहर और भी मिल सकते हैं, मैं इस बात पर बिलीव करता हूँ। इसलिए ना हमें अपने सर्वाइवर को चांस को बढ़ाने के लिए मुझे बाहर जा करके और भी मोस्टर को हंट करना होगा और इस प्रकार के जो है ना मोती है वो लेकर के आने होंगे और अपने जो चांसेस है इसके अंदर मैक्सिमाइज करने होंगे। और मेरी जो टेक्निक है, जो इंग यान आइज टेक्निक है, चेन टेक्निक है, उनको मैं कंटिन्यूसली इंप्रूव भी करता जाऊँगा और साथ साथ मैं मॉन्स्टर को मारने में कामयाब भी हो सकता हूँ उनकी हेल्प से। तो आपको मेरे बारे में चिंता है वो करने की जरूरत नहीं है। और इस बार मैं बाहर इसलिए जा रहा हूँ ताकि हम हम लोग सभी जितने भी यहाँ पे लोग अवेलेबल हैं अपनी अपनी जो किस्मत है उसे बदल सकें। और हम देखते हैं इसी प्रकार से वो सभी को एक अच्छा खासा भाषण दे करके कन्विंस कर लेता है। कुछ समय बाद में हम देखते हैं कि तैयार होकर के अपना जो तियान है बाहर की ओर आ जाता है। बाहर की ओर हम देखते हैं तो बहुत सारे इंसान, बहुत सारे मॉन्स्टर मरे होते हैं, चारों ओर मतलब त्राहिमाम ही मचा होता है, डेड बॉडी डेड बॉडी पड़ी होती है। और हम देखते हैं जो तियान होता है वो है ना अपनी नाक के ऊपर हाथ रखते हुए बोलता है यार यहाँ पे तो खून की बहुत ही बदबूदार बदबू है वो आ रही है, वाकई में यहाँ पे चारों ओर खून ही खून बहुत ही ज़्यादा मात्रा में स्प्लिट हुआ पड़ा है। और हम देखते हैं कि अपना जो तियान होता है आगे की ओर बढ़ते जा रहा होता है और यही सोच रहा होता है कि यार मुझे आसपास एक भी जो मॉन्स्टर है वो नहीं दिखाई दे रहे है, इसका मतलब तो ये हुआ कि रात के समय जो मॉन्स्टर है और ये जो बाकी चीज़ें हैं वो भी ना सो रही होंगी। और हम देखते हैं तभी उसे पीछे की ओर कुछ ऐसा होता है और पीछे पलट के देखता है तो उसके ऊपर बहुत बड़ी जो परछाई वो आके गिरती है। और जब हमें सामने की ओर पता चलता है कि एक बहुत ही बड़ा जो क्रीचर है अभी तक सोया नहीं होता और वो ज़मीन से बाहर निकल के सीधा सीधा अपने जो तियान है उसके सामने प्रकट हो जाता है। और ये देख करके अपना जो तियान घबराने की बजाय बहुत ज़्यादा खुश जाता है और बोलता है यार नाइस टाइमिंग यार, मैंने सोचा कि तुम सभी के सभी लोग सो रहे होंगे तो मुझे कोई भी शिकार आज हंट करने के लिए नहीं मिलेगा। और हम देखते हैं कि वो मॉन्स्टर बिना बात सुने ही तियान के ऊपर सीधा अटैक कर देता है। तो तियान पीछे की ओर होकर के जम करके ना अपने आप को बचा लेता है और वो फिर एक लंबी छलांग लगाते हुए अपनी जो सोर्ड होती है उससे ना सीधा सीधा उस मॉन्स्टर के ऊपर एक खतरनाक अटैक करता है। और एक अटैक के अंदर हम देखते हैं इतने बड़े क्रीचर को है ना वो है ना मार देता है बिल्कुल। और जैसे ही वो मरता है तो उसकी जो स्पीड है ना एक जगह कंसंट्रेट होकर के स्पीड मोती बनने लगती है। और हम देखते हैं उसके सामने एक रेड कलर का जो मोती है वो बनता है। ये देख करके तो अपना जो है ना तियान है काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और बोलता है क्या एक लाल रंग का मोती, यार मैंने इतनी बार है ना जो है ना स्पीड मोती प्राप्त किया लेकिन लाल रंग का मोती मुझे आज तक प्राप्त नहीं हुआ।
और हम देखते हैं तियान के पीछे एक जो है ना शेडो है आके खड़ी होती है, मतलब हमें दिखाई देता है कोई ना कोई पर्सन अपने तियान के पीछे है वो भी आया होता है। और वही पर्सन अपने जो तियान उसे बोलता है वाह यार तुम तो कितने किस्मत वाले हो, तुम्हें एक लाल रंग का जो स्पीड मोती है वो मिला है। तभी अपना जो है ना तियान है पीछे मुड़ के देखता है तो हम देखते हैं वहाँ पे एक बहुत ही हॉट लड़की खड़ी होती है, मतलब एक लड़की खड़ी होती है। तो अपना जो तियान होता है वो बोलता है कि तुम कौन हो, तो वो बोलती है कि अच्छा मैं मैं लोगों का चेन चुराने वाली चेन जुई रुई, और तो हम इसको है ना जो जुई है वो बुलाएंगे। हम देखते हैं वाकई में काफ़ी अच्छे फिगर वाली लड़की होती है, मतलब काफ़ी अच्छी लड़की होती है लुक के अंदर। और फिर हम देखते हैं जो अपना तियान होता है उस रेड कलर के स्पीड मोती को ले लेता है और उस लड़की की तरफ देखते हुए सोचता है मुझे नहीं पता था यार मेरी तरह कोई और भी यहाँ पे एबिलिटी यूजर होगा। और वो पूछता है कि अगर तुम किस प्रकार की जो एबिलिटी है वो यूज कर सकती हो। तो हम देखते हैं जो अपनी जुई होती है वो बोलती है कि मैं एक हीलर हूँ, मैं मतलब चोट लगे हुए को हील कर सकती हूँ। और हम देखते हैं वो अपनी है ना जो पावर का यूज करते हुए जो हाथ में चोट लगी होती है, मतलब हाथ में खरोचे आई हुई होती है अपने तियान के, उनको हील कर देती है। और ये देख करके अपना जो है ना तियान होता है काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और इंप्रेस भी होता है और बोलता है कि इस प्रकार की है ना एक एबिलिटी यूजर जो है ना किसी को भी हील कर सकती है, वाकई में यार ये काफ़ी शानदार है। फिर जो तियान है वो आगे पूछता है कि आखिरकार ये जो रेड कलर का स्पीड होती है ये किस बारे में, मतलब ये किस टाइप का है, मुझे लगता है तुम इस बारे में मुझसे ज़्यादा जानती हो। तो जो है ना अपनी जुई होती है वो बोलती है कि एक्चुअली नॉर्मली है ना जो स्पीड मोती होते हैं वो वाइट कलर के होते हैं और वो ईविल स्पीड होती है, फिर जो ईविल मोस्ट होते हैं उनके द्वारा बनते हैं, उन मतलब जो मोस्ट होते हैं उनके अंदर जो ईविल स्पीड होती है ना उनके द्वारा मोती बनते हैं और वाइट रंग के बनते हैं। लेकिन अब धीरे धीरे जो समय वो चेंज हो गया है, अब उनकी जो ईविल इंटेंशन है ना और भी ज़्यादा इंक्रीज हो गई है, इसलिए कुछ कुछ है ना जो मॉन्स्टर की जो ईविल स्पीड है ना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है, वो ना रेड कलर का स्पीड, रेड कलर का जो स्पीड मोती होता है उसे प्रोड्यूस करते हैं। और ये वाकई में बहुत ही ज़्यादा रेयर होते हैं। ये ना आपकी जो पावर को इंक्रीज नहीं करते, जब आप इसे अच्छे से कंज्यूम कर लेंगे तो हो सकता है आपको इसके द्वारा कोई आर्टिफैक्ट मिल जाए या कोई रिफाइनमेंट का कोई इक्विपमेंट मिल जाए, कुछ ना कुछ ना एक एक्स्ट्रा चीज़ है वो मिलेगी। ये सुनते ही अपना जो तियान होता है अच्छा तो तुम ये कहना चाहती हो कि ये ना जो पीछे से ट्रेजर होता है उसके उससे भी ना रेयर है, मतलब काफ़ी अच्छा आइटम है, आखिरकार तुम यार इतना सारा चीज़ें है ना वो कैसे जानती हो। तो हम देखते हैं जो जुई होती है वो अपने बैग से कुछ निकालते हुए बोलती है जब ये जो सारा अपोकलिप्स स्टार्ट हुआ था तब एक मिस्टीरियस सी जो लाइट है वो मेरे घर के गेट के आगे आकर के गिरी, तो मुझे रियलाइज हुआ कि एक्चुअली उस बर्फ़ के टुकड़े के अंदर एक जो है ना जेड होते हैं जो महंगी महंगा पत्थर होता है उससे बनी हुई एक जो बुक है। और ना जब मुझे इसे ओपन करके देखा तो मुझे इसके अंदर बहुत सारी जो चीज़ें उनका नॉलेज मिला जो अपोकलिप्स से संबंधित थी। और है ना अब मुझे पता है कि है ना जी तियान मैंने तुम्हारी जो स्किल है वो स्कूल के अंदर भी देखी थी, मतलब ये सेम स्कूल में रहे होंगे, तो मैंने तुम्हारी जो परफॉर्मेंस है वो स्कूल के अंदर भी देखी थी, तुम अच्छे नेचर के व्यक्ति थे और सभी को है ना काफ़ी हेल्प करते थे, इसीलिए ना अभी मैंने तुम्हारी कैपेबिलिटी भी देख ली है। हाँ ये बात सही है कि मेरी जो एबिलिटी है वो हीलिंग की है, लेकिन मैं कॉम्बैट पावर के अंदर कुछ भी नहीं कर सकती, इसलिए मैं तुम्हें ना इस अपोकलिप्स के टाइम के अंदर फॉलो करना चाहती हूँ। और वो बुक है ना अपने जो तियान है उसे दे देती है। और अपना जो तियान होता है वही बोलता है कि ठीक है तुम्हें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इस अपोकलिप्स समय में तुम सर्वाइव करने के लिए मेरे साथ आ सकती हो, और वैसे भी अगर हमें इस अपोकलिप्स के अंदर सर्वाइव करना है तो हमें एक दूसरे का साथ वो चाहिए होगा। और फिर जो अपना तियान होता है उस बुक को ओपन करके देखता है तो वो बोलता है अपनी जो जुई होती है उसे कि है ना इसके अंदर तो एक भी अक्षर है वो लिखा हुआ नहीं है, आखिरकार तुम्हें जो नॉलेज है वो प्राप्त कैसे हुई, तुमने इसके अंदर कुछ भी है ना वो पढ़ा कैसे। तभी हम देखते हैं उसे कुछ होता है, हम देखते हैं उस जो बुक होती है उसमें से कुछ रोशनी निकलती है और हवा के अंदर जाते ही है ना वहाँ पे कुछ वर्ड है वो अपीयर अपीयर होना शुरू हो जाती है, मतलब ऑटोमेटिकली ना वहाँ पे कुछ लिखा हुआ आने लग जाता है। और उस बुक के अंदर लिखा हुआ आने लगता है कि ये जो वर्ल्ड है वो चेंज हो रहा है और इसके अंदर जो सोल है इधर उधर है ना फ्लोट कर रही है, और जो बुरी इंटेंशन है जो अच्छी इंटेंशन है वो आपस में इस प्रकार से मिक्स मिक्स हो गई कि वो अपनी जो लिमिट है उसके अंदर पहुंच गई है। और है ना इस जो पूरी है ना वर्ल्ड है उसके अंदर बहुत सारे जो ऐसे वर्ल्ड है जो डिस्ट्रॉय हो चुके हैं और अपने है ना जो कगार है लिमिट है वहाँ पे पहुँच गए। अब ये शुरुआत है एक जो नए एरा है उसकी। जब है ना अपोकलिप्स आता है तो नए जो पुनर्जन्म होने की जो कोई भी चीज़ है ना जो पुनर्जन्म होती है, मतलब एक एक जो डिस्ट्रक्शन होता है उसी के बाद में कोई नई चीज़ की शुरुआत होती है। तो ये समय वही है और ये पहला दिन है जो ग्रेट एक अपोकलिप्स है या जो प्रलय आई है उसका। और ये सारा का सारा उस बुक के अंदर लिखा होता है। मैं थोड़ा ईजी वे में बता देता हूँ। बुक का कहने का तात्पर्य ये है कि है ना जो इस अर्थ के अलावा और भी जो वर्ल्ड है ना वो उसमें ना काफ़ी वर्ल्ड डिस्ट्रॉय हो चुके हैं। तो अब है ना सभी वर्ल्ड है ना आकर के अर्थ के अंदर मिल जाएंगे और ये अभी जो डिस्ट्रक्शन है वो शुरुआत होता है एक नए जीवन का, एक नई संस्कृति का। तो जो सभी वर्ल्ड को एक साथ मर्ज करके एक जो नई संस्कृति है उसको जीवित किया जाएगा। तो ये उसकी शुरुआत है, उसका पहला दिन है। अब बढ़ते हैं वापस बैक टू है ना स्टोरी लाइन पे। और हम देखते हैं जो तियान होता है उसने सारी बातें जो जूही को बता दी होती है कि वो यहाँ पे किस लिए आया होता है। तो जो जूही होती है वो बोलती है कि तो ना तियान तुम्हारा कहने का तात्पर्य है कि तुम यहाँ पे इसलिए बाहर आए हो ताकि तुम्हें कोई और ट्रेजर है वो मिल सके। तो अपना जो तियान होता है वो बोलता है हाँ बिल्कुल, जैसे कि मुझे ना तुम्हारी जो हेवन वर्डलेस बुक है वो मिली और ये जो रेयर ट्रेजर हमें मिलते हैं ये हमारे इस अपोकलिप्स के समय हमारी पूरी रिजल्ट को ही चेंज कर सकते हैं, क्योंकि हम ज़्यादा मिस में वो नहीं पड़ेंगे और हमें अच्छी पावर वो मिल सकती है। तभी जो जूही होती है वो बोलती है लेकिन आज रात को मुझे आपके अलावा और कोई भी है ना स्पेशल ट्रेजर है वो आसपास दिखाई नहीं दिया। यहाँ पे ऐसा लगता है एकदम सन्नाटा पसरा हुआ है और कुछ भी यहाँ पे अराउंड हमारे आसपास नहीं है। तभी जो तियान है वो बोलता है कि हमें कोई जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है और मुझे है ना इस जगह से ना कुछ डिफरेंस प्रकार की जो स्ट्रेंथ है, ताकत है वो महसूस हो रही है, किसी प्रकार का ऑरा है ना मुझे अटैक कर रहा है और मुझे लगता है यहाँ पे किसी प्रकार का कोई ट्रेजर अवेलेबल होगा। और हम देखते हैं सामने की ओर से बहुत ही तेज अटैक की आवाज़ वो आती है, जिसे देख करके अपना जो तियान होता है अलर्ट हो जाता है और बोलता है लगता है वहाँ पे कुछ ना कुछ चल रहा है। तभी जो है ना अपनी जो जूही होती है वो बोलती है कि है ना मैं भी आपकी हेल्प करना चाहती हूँ तियान, आखिर मैं किस प्रकार से हेल्प करूँ। तभी जो अपना ना तियान होता है वो बोलता है कि तुम्हें ना इस तरफ के मॉन्स्टर का ध्यान रखना है, हो सकता है मेरे पीछे से कोई मॉन्स्टर आके अटैक कर दे, तो तुम इस साइड में ध्यान रखो, इस प्रकार इस तरफ ना कोई भी हलचल होती है तो तुम मुझे इस बारे में बता देना। तो अपनी जो है ना जूही होती है उस तरफ जाते हुए बोलती है कि ठीक है आप चिंता मत कीजिए, मैं इस चीज़ का ध्यान रखूंगी और आप अपना भी ख्याल रखना और ज़्यादा है ना जो लोड है यानी जो ज़्यादा प्रेशर है अपने ऊपर मत देना, रिस्क लगे तो आप वहाँ से वापस लौट आना। तो अपना जो तियान होता है वो बोलता है कि ठीक है तुम है ना इस बात को मेरे पे छोड़ दो। और हम देखते हैं वो धमाके की आवाज़ वहाँ पे सामने से ही होती है, तो वहाँ पे कुछ मॉन्स्टर आपस में लड़ रहे होते हैं। और हम देखते हैं जो तियान एक पत्थर का कवर लेते हुए ना सामने की ओर देखता है तो वहाँ पे उसे है ना वो कुछ चमकती हुई चीज़ दिखाई देती है, जिसे देखते ही वो समझ जाता है कि जो मेरी यिंग यांग आई जिस चीज़ को सेंस कर रही थी लगता है यही वो ट्रेजर है। और हम देखते हैं कि वहाँ पे भी है ना एक जो मोती होता है या फिर जो स्पीड मोती होता है उसी का कोई आइटम हमें दिखाई देता है। और अपना जो है ना तियान होता है ये सामने की ओर देखता है तो उसे पता चलता है जो ग्रीन वुल्फ होता है और जो ग्रीन स्किल मॉन्स्टर होते हैं वो आपस में लड़ रहे होते हैं। तो ये मेरे लिए एक बहुत ही अच्छा चांस हो सकता है कि मैं ये जो स्पीड लाइट को है या फिर ये जो लाइट चमक रही है उसे प्राप्त कर सकता हूँ, क्योंकि उनमें से किसी का ध्यान मेरे ऊपर नहीं है, तो मुझे अपना जो टाइम है वो वेस्ट नहीं करना चाहिए। और वो अपनी स्पीड का यूज करते हुए सामने की ओर भागता है, भागते ही गुलगंडी खाते हुए उसे ना लाइट को पकड़ लेता है और अपने बैग के अंदर डाल लेता है। लेकिन हमें पता चलता है जो ग्रीन वुल्फ होता है उस उससे भी शायद या तो वो आइटम चाहिए था या फिर उसके ऊपर नजर पड़ जाती है, तो वो भी फटाफट उन मॉन्स्टर को मार करके वापस से अपने है ना जो तियान है उसके ऊपर अटैक करने के लिए आता है। उसे देखते ही ना अपना जो तियान है वो सोचता है अरे यार लग गई वाट। और हम देखते हैं कि है ना उस वुल्फ की स्पीड काफ़ी तेज होती है और वो पलक झपकते ही अपने तियान के पास अटैक करने के लिए बढ़ जाता है। और हम देखते हैं जो अपना तियान होता है उसे Dose करते हुए किसी प्रकार से आगे पीछे हो रहा होता है। तभी है ना उस ना वुल्फ ने है ना एक जो अटैक होता है अपने जो माउस से किया होता है पावर के साथ, एनर्जी के साथ, वो कर देता है। लेकिन पत्थर के आइटम जो उसने कवर तो लिया होता है, लेकिन उसके फिर भी कंधे पर छो-, छोटी सी चोट है वो लग जाती है। और इसे देख करके है ना बस यही सोच रहा होता है अपना तियान की वाकई में यार ये बंद, ये मॉन्स्टर इतना फास्ट कैसे है। और हम देखते हैं कि अपना जो तियान होता है फिर से थोड़ा पीछे हट करके उस मॉन्स्टर से और अपने बीच में मतलब वुल्फ, वुल्फ से और अपने बीच में थोड़ा गैप है वो मेंटेन कर लेता है। और फिर वो सोचता है यार ये जो इतना बड़ा मॉन्स्टर है वो इतना फास्ट कैसे होता है, इतना हट्टा-कट्टा शरीर में और करके उसकी तो स्पीड कुछ कम होनी चाहिए थी, लेकिन इसकी स्पीड तो और भी ज़्यादा हो रही है। हम देखते हैं फिर से है ना जो वो वुल्फ होता है अपने मुंह में एनर्जी गैदर करता है और अटैक करने के लिए अपने आप को तैयार कर रहा होता है। इसे देख करके जो तियान होता है वो बोलता है कि तुम्हें क्या लगा है कि जो सेम सेम ट्रिक है मुझे एक पल के लिए भी डरा देगी, जो सेम ट्रिक मेरे पे बार बार काम है वो करने वाली नहीं है। और वो है ना ये कहते हुए आगे अटैक करने के लिए बढ़ जाता है अपनी सोर्ड के साथ और अपनी पूरी पावर से ना उस वुल्फ के ऊपर अपनी सोर्ड से अटैक करता है, लेकिन जो सोर्ड होती है उसके हाथ से स्लिप हो जाती है और दूर जाके गिरती है। और वो तियान सोचता है कि यार एक हाथ से ना मैं अपनी जो पूरी ताकत है वो है ना इस मॉन्स्टर के ऊपर नहीं लगा सकता। जैसा कि मैंने पहले बताया था उसके कंधे पर चोट लग चुकी है, तो वो एक हाथ से है ना पूरी पावर वो नहीं लगा पा रहा होता है, वरना तो हो सकता है इस मॉन्स्टर को मार देता है एक ही अटैक में। और हम देखते हैं मौके का फायदा उठाकर जो वो वुल्फ होता है वो भी है ना सामने की ओर अटैक करने के लिए बढ़ जाता है, लेकिन अभी तक अपने तियान ने उसका एक जो पावरफुल ट्रम्प कार्ड होता है उसका यूज़ नहीं किया होता है और वो अब अपनी जो यिंग यान आई चेन होती है उसका यूज़ कर देता है सामने की ओर। और हम देखते हैं उससे ना वो जो है ना वुल्फ होता है मरता तो नहीं है, लेकिन वो अपनी चेन की मदद से ना उसे बुरी तरह जकड़ लेता है, जिससे ना वो मूवमेंट है वो नहीं कर पाता। और हम देखते हैं अपने पीछे तियान एक जो भाला टाइप जो वेपन होता है उसे बाहर निकालता है और सामने की ओर फेंक देता है, जिससे उसकी छाती में एक बहुत ही बड़ा ना जो घाव है वुल्फ के हो जाता है। और हम देखते हैं फिर वो वापस पीछे जाता है, पीछे जाकर अपनी जो सोर्ड होता है उसे उठाता है, उसे लेकर के आता है और उस सोर्ड को उठा करके सीधा जा करके ना जो वुल्फ होता है उसके मुंह में गाड़ देता है। यानी इस तरह से इस जो वुल्फ होता है उसका भी काम तमाम वो कर देता है। और हम देखते हैं उसे मारने के बाद में जो तियान होता है वुल्फ को बोलता है बस इतनी ही सी पावर के साथ तुम उछल रहे थे क्या, तुम तो यार वाकई में बहुत ही ज़्यादा कमजोर थे। फिर जो तियान होता है अपने पास से वही ट्रेजर निकालता है जिसके लिए इसने वुल्फ के साथ लड़ाई की थी, और उस जो ट्रेजर को तोड़ने के बाद में हमें पता चलता है उसके अंदर एक जो क्यूब टाइप का इक्विपमेंट होता है वो बाहर निकलता है। इसे देख करके जो तियान होता है वो सोचता है यार मैंने एक्सेप्ट नहीं किया था, जो रूबी क्यूब होगा वो भी है ना मुझे इस प्रकार की चीज़, इस प्रकार की लाइट के अंदर मिलेगा जब मैं उसे क्रैक करूँगा तो। और हम देखते हैं कि वो सोचता है कि इसके अंदर पैटर्न बने हुए क्या होगा कि मैं उसे और भी ज़्यादा मात्रा में ना प्रेस करूँ तो। तो हम देखते हैं जैसे वो और भी ज़्यादा मात्रा में प्रेस करता है तो वहाँ पे एक जो डायमेंशन पोर्टल होता है छोटा सा वो ओपन हो जाता है। जिसे देखकर जो तियान होता है वो समझ जाता है इसका मतलब ये हुआ कि ये जो डायमेंशन पोर्टल है इसके अंदर मैं कोई भी सामान है अपना स्टोर कर सकता हूँ। यार वाकई में जैसे ही अपोकलिप्स आया इसके अंदर इविल इविल मॉन्स्टर तो आए हैं, साथ में डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के रेयर रेयर जो ट्रेजर है वो भी आ चुके हैं। फिर वहाँ पे अपना जो काम होता है निपटा करके वापस है ना जो अपनी जुई होती है उसके पास जाने लगता है और तभी हम देखते हैं वहाँ पे बर्फबारी गिरने लग जाती है और काफ़ी अच्छा जो माहौल है वो बन जाता है। और सामने की ओर से हम देखते हैं जुई भी अपने ना और वो तियान को हेलो बोलती है और वो वो उसके पास चला जाता है और पास आने के बाद में जो है ना जुई होती है वो तियान से पूछती है क्या तुम्हें जो चोट है वो लगी है। तो अपना जो तियान होता है वो बोलता है नहीं नहीं यार, सख्त लोटा मरते हुए वो बोलता है कि मुझे तो छोटी सी खरोंच आई है, वो ज़्यादा सीरियस चोट नहीं है। और हमें पता होता है उसके कंधे पर बहुत ही भयानक चोट लगी होती है। तभी हम देखते हैं अपनी जो जुई होती है उसे हील करते हुए बोलती है तुम झूठ क्यों बोल रहे हो, तुम्हारे तो यहाँ से बहुत ही ज़्यादा ब्लीडिंग है वो हो रही है। और हम देखते हैं कुछ समय के अंदर वो उसे पूरी तरह से हील है वो कर देती है।
तभी हम देखते हैं कि वो काम कर ही रहते हैं, वहाँ पे बहुत सारे पैरों के चलने की आवाज़ है वो आती है। इसे सुनकर के है ना जो जुई होती है वो बोलती है आखिरकार ये क्या था, क्या कुछ लोग इधर आ रहे हैं क्या? तो अपना जो है ना तियान होता है वो बोलता है कि कुछ लोग नहीं, यहाँ पे बहुत ही बड़ा ग्रुप है वो आ रहा है। और हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे एक बहुत ही बड़ी जो स्केलेटन की आर्मी होती है और अपना जो है ना तियान होता है इसे देख के इस पहचान जाता है और वो है ना फटाफट जो है ना जुई का मुंह बंद करते हुए बोलता है ये तो नाइट सोल्जर है, हमें शांत रहने की जरूरत है। और हम देखते हैं कि सामने की ओर जो नाइट सोल्जर होते हैं वो मॉन्स्टर को देख रहे होते हैं और मॉन्स्टर नाइट सोल्जर को देख रहे होते हैं, यानी अब इन दोनों के बीच में बहुत ही भयानक फाइट है वो होने वाली है। मॉन्स्टर इन नाइट सोल्जर को पसंद नहीं करते और नाइट सोल्जर इन मॉन्स्टर को पसंद नहीं करते, क्योंकि वो सोल्जर है तो उनकी ड्यूटी है मॉन्स्टर को साफ करना और ये मॉन्स्टर है तो इनकी ड्यूटी है इन सोल्जर को खत्म करना। तो उन दोनों के बीच में भयानक जो लड़ाई वो छिड़ जाती है, जिसे देख करके अपनी जो जुई होती है वो एक पल के लिए सहम जाती है, लेकिन अपना जो तियान होता है उसे कुछ खास फर्क वो नहीं पड़ता। और हम देखते हैं वो इसी प्रकार से जो खूनी जंग होती है उन दोनों स्पीसीज के बीच में चलती रहती है और जैसे जैसे मॉन्स्टर मरते जाते हैं उनके अंदर से जो स्पिरिट मोती होते हैं वो भी निकल जाते हैं। इसे देख करके जो जुई होती है वो बोलती है कि देखो तियान, सामने की ओर से बहुत सारे जो स्पिरिट मोती है वो निकल रहे हैं। तभी जो अपना तियान होता है वो बोलता है कि हमें कोई जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है, हम उन्हें बाद में जाकर के पिकअप कर लेंगे जब ना ये लोग यहाँ से चले जाएंगे, मतलब जो जब इनकी लड़ाई समाप्त हो जाएगी या फिर यहाँ पे कोई नहीं रहेगा तब हम लोग जाकर के ना उन मोती को पिक कर लेंगे। और हम देखते हैं कुछ समय बाद उनकी जो लड़ाई है वो खत्म हो जाती है, तो वो दोनों जाकर के ना उन जो स्पीड मोती होते हैं उन्हें कलेक्ट करने लग जाते हैं। और है ना हम देखते हैं इनमें भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट कलर के जो स्पीड मोती अवेलेबल होते हैं। और ये देख करके जो जुई होती है वो बोलती है कि है ना तियान, हम लोग तो बहुत ही ज़्यादा अमीर है वो बन गए हैं। तभी जो तियान है वो बोलता है कि हाँ तुम सही बोल रही हो, यहाँ पे बहुत सारे स्पीड मोती ही नहीं, साथ साथ में अलग अलग प्रकार के बहुत सारे जो ट्रेजर है वो भी अवेलेबल होते हैं। हम देखते हैं कि दबादब अपना जो तियान होता है अपने बैग को भर लेता है इतने सारी जो चीज़ें होती है उनसे। और फिर हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है तो अपने तियान ने बेस बनाया होता है वहाँ की ओर। हम देखते हैं कि वो गेट पर जाकर नॉक करता है और बोलता है कि मैं वापस आ चुका हूँ, मेरे लिए मैं तियान हूँ, मैं वापस आ चुका हूँ, मेरे लिए दरवाज़ा वो ओपन करो। और हम देखते हैं कि सामने की ओर से आवाज़ आती है कि ये मेरा ब्रदर है वो वापस आ गया, फटाफट दो दरवाज़ा है वो ओपन करो। और हम देखते हैं दरवाज़ा खुलते ही अपनी जो यान होती है वो बाहर आती है और बोलती है ब्रदर तो आखिरकार फाइनली तुम आ ही गए, मैं तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा चिंता है वो कर रही थी क्योंकि तुम काफ़ी समय से नहीं आ रहे थे। तभी हम देखते हैं कि अपना जो तियान होता है सबसे पहले जुई को इंट्रोड्यूस कराता है और बोलता है कि इसका नाम जुई है और ये भी मेरी तरह ना एक एबिलिटी यूज कर सकती है, मतलब जब मेरे को ना पहले चोट लगी थी तो इसने मुझे हील कर दिया था और यही इसकी एबिलिटी है और इसी कारण मैं अभी एकदम फिट एंड फाइन हूँ, मुझे कोई चोट नहीं लगी है। तो अपनी जो जुई होती है वो भी हेलो करती है और ये देख करके अपनी यान होती है वो बोलती है कि हेलो मेरा नाम है ना यान है और मैं आपकी बहुत ही बड़ी है ना शुक्रगुजार हूँ कि आपने जो मेरे ब्रदर है उसका टेक केयर रखा, यानी जो ध्यान है वो रखा। तो ये सुनते ही अपनी जो जुई होती है वो बोलती है नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, ये ये इस प्रकार का समय है जब हमें एक दूसरे को ध्यान रखने की जरूरत है, उसको उसकी मदद करने की जरूरत है, इसको उसकी मदद करने की जरूरत है, मतलब हमें एक दूसरे की मदद करने की जरूरत है, ये वह समय चल रहा है। इसी प्रकार हम देखते हैं थोड़े समय बाद में सुबह के आठ बजे होते हैं, तभी है ना जो अपना तियान होता है वो बोलता है कि क्या कुछ हुआ था जब मैं यहाँ पे नहीं था, मेरे पीछे से कुछ हुआ था क्या? तो अपनी जो है ना यान होती है वो बोलती है कि नहीं, जब तुम यहाँ से चले गए थे उसके बाद में कोई भी मॉन्स्टर का अटैक है वो नहीं हुआ था, तो हम लोग काफ़ी सेफ थे, लेकिन यहाँ पे सुबह के आठ बज चुके हैं फिर भी बाहर की तरफ बहुत ही ज़्यादा अंधेरा है, इसका मतलब ये है कि अब जो रातें हैं और भी बड़ी है वो होने वाली है। तभी जो यान की फ्रेंड जीन होती है वो बोलती है कि हाँ अचानक से है ना यहाँ पे बर्फबारी भी गिरने लग गई। अगर हमारे पास जनरेटर और हीटर नहीं होते तो हम तो है ना जो बर्फबारी है उसके कारण ठंड से भी जमकर ही यहाँ पे मर जाते। तो ये सुनने के बाद में जो तियान होता है वो बोलता है वाकई में ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंज है, ये जो बर्फबारी है कल रात से गिरना शुरू हो गई थी और हम जब ट्रेजर ढूंढ रहे थे तो है ना आसमान से ना अलग अलग जगह हमें ट्रेजर गिरते हुए तो दिखाई दिए, लेकिन आसमान में हमें जो सूरज है उसका नामो निशान भी नहीं दिखाई दिया। तो हम देखते हैं कि वो जो ट्रेजर बुक होती है उसे ओपन करता है और उसे उसके पन्ने इधर उधर पलटने लगता है और हम देखते हैं तभी उसमें से फिर से लाइट निकलती है और एक जो मैसेज है वो शो होने लगता है कि जो दूसरा दिन है अपोकलिप्स का उसके अंदर जो सन है हमेशा के लिए डिसअपीयर हो जाएगा और कभी दोबारा से दिखाई नहीं देगा और जो सर्दी है इस अर्थ को आकर के सर्व करेगी और चारों ओर चारों ओर ठंड के सिवाय और कुछ नहीं होगा, बर्फबारी बर्फबारी होगी। और हमें पता चल जाता है कि दूसरे दिन जो सन होता है वो डिसअपीयर हो जाता है। अब ये देख करके जो यान होती है वो बहुत ज़्यादा क्यूरियस हो जाती है और पूछती है कि ब्रदर आकर ये किस प्रकार का ट्रेजर है। तो जो अपना तियान होता है वो बोलता है कि इसका नाम है हेवनली वर्डलेस बुक और ये एक ट्रेजर है जो कि है ना जो जुई होती है उसे मिला था और इसने मुझे दे दिया और ये लगभग सारी जानकारी इस अपोकलिप्स से संबंधित है वो रखता है और दिन ब दिन अपडेट होता रहता है। और हम देखते हैं कि वो अपने बैग को खाली करते हुए बोलता है कि ये छोड़ो, हमें बाहर है ना और भी इस प्रकार के बहुत सारे जो ट्रेजर है वो निकले मिले हैं। हम देखते हैं कि वो अपना पूरा का पूरा बैग वहाँ पे खाली कर देता है और इस प्रकार चमकती हुई चीज़ों को देख करके जो यान होती है वो बोलती है ब्रदर यार ये तो कितना अच्छा लग रहा है। तभी उसकी फ्रेंड जिन होती है वो बोलती है कि इन ये है ना बहुत ज़्यादा चमक रहे हैं और अलग अलग कलर में चमक रहे हैं, इन्हें देख करके मुझे ऐसा लग रहा है ये किसी प्रकार के स्पेशल ट्रेजर है। तभी अपना जो तियान होता है वो बोलता है कि हाँ तुम सही बोल रहे हो, ये है ना अलग अलग प्रकार के ट्रेजर है। साथ साथ यहाँ पे जो एक मार्शल आर्ट है उसकी भी बुक है और इसका नाम है हार्ट मार्शल आर्ट मैन्यूस्क्रिप्ट और वो बताता है कि ये एक जो म्यूटेंट रेड स्किन मॉन्स्टर था उसके मरने पर उसकी जो स्पीड होती है उससे ना ये टेक्निक है ना फॉर्म हुई थी। और वो आगे इस टेक्निक के बारे में बताता है कि मैंने जब मैंने इसकी डिटेल जो हेवनली बुक है उसके अंदर देखी थी तो मुझे पता चला कि ये स्क्रिप्चर काफ़ी अच्छा है, किसी को भी है ना जो मार्शल आर्ट है की प्रैक्टिस करने के लिए बेसिक कल्टीवेशन टेक्निक है और किसी प्रकार का हार्म इस टेक्निक को सीखने के लिए नहीं हो सकता। तो है ना जैसे कि है ना हम लोगों के पास तो स्किल है, तो जिन लोगों के पास स्किल नहीं होती जैसे यान और जिन, तो तुम लोग भी इस टेक्निक का यूज कर सकते हो और तुम्हें किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है वो नहीं होगी। और इस टेक्निक की मदद से तुम कल्टीवेट करोगी जो तो जो तुम्हारी ट्यूब क्यों है वो फायर एट्रीब्यूट के अंदर अवेकन होगी। और इस टेक्निक के ना कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, किसी भी चीज़ की मनाही नहीं है, ना ही कोई है ना इससे डिसएडवांटेज होने वाला है। अगर तुम भविष्य में चल करके अपना जो पाथ है वो चेंज करना चाहती हो तो वो भी कर सकती हो। बस ये टेक्निक तुम्हें हेल्प कर देगी जो क्यू आई है तुम्हारी बॉडी को वो ओपन करने के लिए। उसके बाद में जो तुम्हारी कल्टीवेशन की जर्नी है वो इसी प्रकार से कंटिन्यू रहेगी। और जो ये विश पिलर है जो मैं तुम लोगों के लाया हूँ, इनको है ना तुम लेते रहोगे तो तुम्हारी जो कल्टीवेशन की पावर है वो धीरे धीरे और भी ज़्यादा फास्ट है ना इंप्रूव होती रहेगी। इसलिए है ना ये जो चीज़ें हमें अपोकलिप्स के अंदर सर्वाइव करने में बहुत ही ज़्यादा मदद वो करने वाली है। अब ये बात सुनने के बाद में जो जिन होती है वो भी बोलती है क्या सच में ऐसा है, और जो यान है वो भी बोलती है वाह ब्रदर ये चीज़ तो काफ़ी अच्छी है। और इसी प्रकार से अपना जो तियान होता है थोड़ा सा टाइम जो हेवंस बुक होती है उस पर ध्यान लगाता है और उसे पता चलता है कि जो हेवंस बुक है वो हर रिकॉर्ड है ना रखती है इस वर्ल्ड के अंदर जो भी चेंज हो रहा होता है। और है ना एक दिन के बाद एक नया नया जो है ना अपोकलिप्स है वो आता रहता है या नए नए जो प्रलय वो आती रहती है।
हम देखते हैं जो अपोकलिप्स का तीसरा दिन होता है तो आसमान में फिर से एक और पोर्टल है वो बनने लगता है और जो बुक है वो बताती है कि इस समय है ना जो अपोकलिप्स में है ना जो ट्री होंगे, जो पेड़ होंगे, पेड़ पौधों को अलग से जो युवान क्यू आई है वो मिल जाएगी, जिससे ना वो प्लेनेट जो पेड़ होंगे वो भी है ना थोड़े बहुत चेंज होने लग जाएंगे, उनके भी नेचर में थोड़ा चेंज आ जाएगा। और हम देखते हैं जिस बेसमेंट में वो रहते हैं वहाँ पर भी है ना जो पेड़ों की जड़ें वो आ जाती है। इसे देख करके वो सभी लोग कटाई में करने लग जाते हैं। अगर यहाँ पे पेड़ की जड़ें ज़्यादा फैल गई तो वो लोग रहेंगे कहाँ। तो अपना जो तियान होता है सभी लोगों को बोल करके ना उन्हें कटवाने लगता है और बोलता है कि किसी को भी रुकना नहीं है, जो लोग थक जाएँ तो वो वहाँ पे अपने जो बंदों को एक्सचेंज कर ले और थोड़ी देर रेस्ट कर ले, तुम्हारी जगह कोई और बंदा काम करने लग जाएगा। और हम देखते हैं वो खुद भी है ना जो कुछ पेड़ों की जड़ें वो काट रहा होता है और वो बाकी लोगों को गार्ड बोलता है कि इस जड़ को आगे मत बढ़ने देना, अगर ये जड़ फिर से आगे बढ़ जाएगी तो फिर हमारे लिए यहाँ पे रहने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है वो आने वाली है। और इसी प्रकार से हम देखते हैं जो चौथा दिन होता है वो बुक पहले ही घोषणा कर देती है कि चौथे दिन के अपोकलिप्स के अंदर जो है ना खून के रंग की है ना जो बरसात है वो होने वाली है, आसमान से है ना जो मीटियोराइट है वो अलग अलग वो गिरने वाले है, बहुत ही बड़ा डिजास्टर है वो आने वाला है। और हम देखते हैं इतने बड़े बड़े मीटियोराइट पड़ते हैं उनके बेसमेंट के कि है ना उनका पूरा का पूरा जो डिस्ट्रॉय होने लगता है, पूरा का पूरा जो बेस होता है, क्योंकि जो मीटियोराइट होते हैं वो तो ना उनको बड़ी ईजिली तोड़ सकते हैं। और हम अंदर की तरफ देखते हैं जो तियान होता है वो सभी लोगों को बोलता है, साथ में अपनी सिस्टर को भी बोलता है कि अपना जो खाना है वो ले लो, क्योंकि जो बाहर एसिड रेन है, एसिड रेन है या फिर जो ब्लड रेन है वो हो रही है, साथ साथ जो मीटियोराइट है वो गिर रहे हैं, तो अपना खा, खाना साथ में लो और जो अंडरग्राउंड में जाकर कवर ले लो। और सभी लोग फटाफट अंडरग्राउंड में जाने लगते हैं। हम देखते हैं अंडरग्राउंड में पहले से ही जो जड़ वगैरह फैली होती है तो वो वहीं पर है ना अपना जो आग जला कर खाना वगैरह वो बनाने की तैयारी करने लग जाते हैं। और हम देखते हैं कि अपना जो तियान होता है वो मन में सोचता है कि इस प्रकार के ना एनवायरनमेंट के अंदर मुझे अपने पावर के ऊपर ही है ना कैपेबल रहना होगा। ये जो अपोकलिप्स है इसके इस, इस टाइम के अंदर मैं किसी और पे ना रिलाई वो नहीं कर सकता, इसमें ज़्यादातर लोग तो मेरे ऊपर रिलाई है। और वो सामने देखता है तो उसके है ना बाकी जो फ्रेंड होती है, जो साथी होते हैं, उन्हें देखकर वो काफ़ी ज़्यादा खुश जाता है और वो बोलता है कि जो यान होती है और साथ साथ है ना जो अपनी जिन होती है उन्होंने भी अपनी जो है ना सर्कुलेशन होती है, जो क्यूआई होती है उसे अनलॉक कर लिया, यानी अब अब वो लोग भी धीरे धीरे कल्टीवेशन है वो कर पाएंगे। अब तियान यही सोच रहा होता है कि जैसे है ना मेरी सिस्टर है ना जो स्ट्रॉन्ग है कल्टीवेटर है वो बन रही है, उसी प्रकार जो एनवायरनमेंट है उसके अंदर युवान क्यूआई आ गई है। अब युवान क्यूआई को ऑब्जर्व करके कुछ और भी टैलेंटेड लोग होंगे जो है ना क्यूआई स्टेज है उसमें पहुंच सकते हैं, इस प्रकार की अचीवमेंट है हासिल कर सकते हैं। हम देखते हैं फिर से है ना इसी प्रकार से जो डिजास्टर है वो चलता रहता है। और फिर बाद में दिन आता है पाँचवा, पाँचवा दिन होता है सबसे बड़ा डिजास्टर और वो बताया जाता है कि जो जितने भी वर्ल्ड होंगे वो सभी आकर के अर्थ के अंदर मर्ज हो जाएंगे, यानी कि जितने भी यूनिवर्स होंगे यानी जो मल्टीवर्स होंगे वो अर्थ के अंदर आकर के मर्ज हो जाएंगे। DISCRIPTION में डीबी नाम से बैकअप चैनल दिया गया है, उसे सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, दिल के अंदर कोई बात हो तो कमेंट के अंदर लिख देना, सब्सक्राइब कर देना। अपना जो तियान होता है अभी बाहर ट्रेवल करने के लिए आया होता है और चीज़ों को एक्सप्लोर कर रहा होता है और वो सोचता है कि अभी भी टाइम है जो वर्ल्ड को आपस में मर्ज होने के लिए, तो मुझे लगता है कि मुझे और थोड़ा बहुत यहाँ पे आसपास देख लेना चाहिए। तभी है ना वो आसपास कुछ चीज़ें महसूस करता है, जैसे कि जो धरती है वो वाइब्रेट कर रही है, यानी एक तरह का भूकंप सा आ रहा होता है। तो वो है ना ये देखकर काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज वो हो जाता है और वो सोचता है अचानक से यहाँ पे हुआ क्या, आखिरकार जो ये अंडरग्राउंड है वो हिला कैसे। और हम देखते हैं सामने की ओर से हेल्प हेल्प की जो आवाज़ है वो आने लगती है और जब है ना तियान उधर देखता है तो वहाँ पे उसे एक टर्नर है वो दिखाई देती है और वहाँ पे कुछ लोग हेल्प के लिए पुकार रहे होते हैं।
और उस टनल के अंदर से बहुत सारे जो लोग हैं बाहर आ रहे होते हैं और उनके पीछे रेड टाइप के जो बड़े बड़े मॉन्स्टर होते हैं वो पड़े होते हैं। और हम देखते हैं कि वो कुछ ज़्यादा ही भयानक लग रहे होते हैं और वो इंसान की जो हाइट होती है उससे भी बड़े दिख रहे होते हैं। और तभी उनमें से एक जो फीमेल होती है उसके ऊपर एक जो माउस मॉन्स्टर होता है वो बाइट कर लेता है। ये देख करके उनके साथ कुछ बच्चे होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा ना डर जाते हैं और वो बोलते हैं कि टीचर टेन, यानी ये इनकी टीचर है और ये इनके स्टूडेंट है। और हम देखते हैं तभी वहाँ पे एक और दूसरा टीचर होता है जिसका नाम है ना लिन होता है, वो आकर के ना उन एक जो माउस होता है उसे बीच में से कट कर देता है जिसने है ना टीचर टेन को काटा होता है। फिर हम देखते हैं कि हमें बताया जाता है कि ये बंदा है ना, ये भी है ना हाई स्कूल का टीचर है और इसका नाम लिन है। और हम देखते हैं जो टीचर लिन होता है उसके पास भी है ना कुछ एबिलिटी होती है फायर टाइप से रिलेटेड, तो उनका यूज करते हुए उन उन मॉन्स्टर को है ना पीछे की ओर ढकेल रहा होता है। और हम देखते हैं वो मॉन्स्टर के चंगुल से जो टीचर टेंग होता है उसे बचा लेता है। पता नहीं वो मर गई, बच पाएगी नहीं बच पाएगी, इस बात का कंफर्म नहीं है, लेकिन वो बाकी स्टूडेंट को बोलता है कि जल्दी करो और यहाँ से निकलो। हम देखते हैं कि तभी उसके सिर के ऊपर ही जो रेड मॉन्स्टर होता है वो आ जाता है, उसके सिर को चबाने ही वाला होता है। तभी हम देखते हैं कि बीच में से है ना जो पीछे की ओर से जो चेन होती है अपनी यिंग यांग चेन, यानी अपने जो तियान है उसने ये लॉन्च कर दिया होता है अटैक, जिससे वो दोनों की जो रेड मॉन्स्टर होते हैं वो उस चेन के अंदर फंस जाते हैं। और फिर है ना अपनी सोर्ड से अटैक करते हुए जो अपना तियान होता है उन रेड मॉन्स्टर के छोटे छोटे टुकड़े वो कर देता है। और साथ साथ वो जो टीचर लिन होता है उसे बोलता है कि इन बच्चों को यहाँ से लेकर चले जाओ। तब है ना जो वो चिंता करता है जो लिन होता है कि आखिर तुम्हारा क्या, तो अपना जो तियान होता है वो बोलता है तुम मेरे बारे में चिंता करना छोड़ दो। और हम देखते हैं वो अपनी चेन का यूज करते हुए हमें पता चलता है कि उसने एक और नई स्किल है वो सीख ली है। अब वो है ना जो यिंग यांग रिंग है उनका यूज कर सकता है, मतलब चेन के अंदर जो कड़ियाँ नहीं होती क्या, उन कड़ियों को अब वो गोल गोल जो रिंग होती है उनके अंदर यूज कर सकता है और उन्हें पकड़ सकता है, मॉन्स्टर को पकड़ सकता है और उनकी जो सोल है उनको अब्जॉर्ब करके उनकी जो इविल स्पीड है उसका विनाश कर सकता है, उनको खत्म कर सकता है। और ये इसकी एक नई स्किल होती है। और हम देखते हैं वो उन सभी जो है ना चेन की जो कड़ियों को है ना रिंग के अंदर कनेक्ट करके सामने जितने भी रेड मॉन्स्टर होते हैं उनके ऊपर अटैक करवा देता है। और हम देखते हैं जो यिंग यांग रिंग होती है वो जाकर के जो अलग अलग मॉन्स्टर होते हैं उनके किसी को गले से पकड़ लेती है, किसी को पेट से पकड़ लेती है और फिर बाद में ना उनको बहुत ही तगड़ा टॉर्चर वो करने लगती है। और हम देखते हैं जो सारे सारे रेड मॉन्स्टर होते हैं बहुत ही ज़्यादा तड़पने लगते हैं और सभी के सभी के ना वहाँ पे मौत हो जाती है। अब ये देखने के बाद जो तियान होता है वो सोचता है, लगता है कि आज जितनी मैंने ना यिंग यांग चेन से ना सोल कलेक्ट किया है उससे ना मैं अब एक और है ना जो चेन है या फिर जो रिंग है वो बना पाऊंगा। मतलब पहले है ना जो कड़ियाँ होती है ना भाई, मान लो वो पहले बीस बना सकता था कड़ियाँ या रिंग, तो अब है ना एक रिंग और यानी इक्कीस रिंग और बना सकता है। ये कहने का यहाँ पे अपने तियान का तात्पर्य है। तभी है ना पीछे जो टीचर लिन होता है वो देखता है कि अरे यार ये बंदा तो कुछ ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग है। और हम देखते हैं कि वो अपनी जो टीचर वगैरह स्टूडेंट सभी जगह एक जगह इकट्ठा हो जाते हैं और अपना जो टीचर होता है वो आकर के ना धन्यवाद करता है अपने तियान को, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद मुझे और मेरे जो स्टूडेंट है उन्हें बचाने के लिए। और सभी स्टूडेंट है ना रो रहे होते हैं, शायद उनकी जो टीचर टैंक है वो यहाँ पे मर चुकी है। और हम देखते हैं जो टीचर लिन होता है वो अपना और जो टीचर टैंक का परिचय देने के बाद बताता है कि ये जो सभी बच्चे हैं वो हमारे स्टूडेंट हैं और कुछ दिन पहले जब ये अपोकलिप्स शुरू हुआ था उस दिन हम सभी लोग ना स्कूल के अंदर ही रह गए थे, स्केप नहीं हो पाए थे, तो हम लोग साथ में आकर के यहीं पे आकर के छुप करके रहने लगे थे। लेकिन मैंने ये कभी नहीं सोचा था इस प्रकार की कोई चीज़ जो टीचर टैंक है उनके साथ होगी। तो हम देखते हैं अपना जो ध्यान होता है उसका हौसला अफजाई करता है और जो टीचर लिन है उन्हें बोलता है कि मुझे पता है आपने काफ़ी अच्छा किया है और मैं आपको ना बस सांत्वना देने के अलावा यहाँ पे और कुछ है वो नहीं कर सकता। तभी जो तियान है वो फिर से है ना टीचर लिन से पूछता है कि अभी है ना मैंने देखा कि तुम फायर टाइप से कोई चीज़ अपने हाथ से निकाल रहे थे, कुछ कर रहे थे, क्या तुम भी एक एबिलिटी यूज़र हो क्या?
ये सुनकर के जो लिन होता है वो बोलता है क्या तुम है ना इस बात इस चीज़ की बात कर रहे हो क्या? और हम देखते हैं वो अपने दोनों ही हाथों से जो फायर है वो निकालता है और वो बोलता है कि ये चीज़ वाकई में बहुत ही वियर्ड चीज़ है। जब से मैं बच्चा था तभी से ना मैं इस चीज़ का यूज़ है वो कर सकता था, लेकिन मुझे ना इस चीज़ के लिए काउंटलेस बार मतलब अनगिनत बार मुझे ह्यूमिलेट है वो किया गया कि मेरे हाथ से जो फायर है वो निकलती है और सभी लोग मुझे बहुत ही ज़्यादा इग्नोर है वो करते थे। लेकिन मुझे लगा था कि जैसे कि ये डिजास्टर है उसके अंदर ये चीज़ मेरे सर्वाइवर के लिए और मेरे आसपास जितने भी लोग रहेंगे उनके सर्वाइवर के लिए काफ़ी होगी और हम सभी लोग है ना मेरी जो इस एबिलिटी है उसका यूज़ करते हुए सर्वाइव कर जाएंगे। लेकिन अंत में क्या हुआ, मैं है ना जो अपने पास रहने वाले अपने जो नज़दीकी लोग हैं उन्हें भी है ना नहीं बचा सका। यहाँ पे वो अपनी जो टीचर टैंग है उसकी बात कर रहा होता है। तो वो फटा फटाफट जा करके अपने जो तियान है उसका हाथ पकड़ लेता है और बोलता है कि ब्रदर तियान, मुझे पता है कि आपकी पावर है ना मुझसे भी ज़्यादा है। इस प्रकार का रिएक्शन देख रही जो तियान वो भी एक बार के लिए सरप्राइज हो जाता है और जो है ना टीचर लिन होता है वो बोलता है कि मुझे पता है कि आपकी जो एबिलिटी है कोई कॉमन एबिलिटी नहीं है, मैंने आपकी जो एबिलिटी है वो देखी है, आपने चुटकियों के अंदर जैसे जिस प्रकार से सभी मॉन्स्टर को मारा तो मुझे पूरा विश्वास है कि आगे आने वाले समय में आप ना और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे और मुझे और मेरे जो बच्चे हैं यानी जो मेरे स्टूडेंट हैं उनको इस डिजास्टर में सर्वाइवल करने के लिए आप जैसे किसी स्ट्रॉन्ग बंदे की जरूरत है, तो मैं चाहता हूँ कि आप मेरी है ना इस मेरी और मेरे स्टूडेंट की है ना इस डिजास्टर में सर्वाइव करने के लिए हेल्प है वो करें। मुझे पता है कि इस प्रकार के समय में ये एक अचानक से की गई है ना रिक्वेस्ट है, लेकिन मुझे पता है कि इस बात का मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि मैं अकेला है ना इन सभी का ध्यान है वो नहीं रख पाऊंगा। और हम देखते हैं ये सुनने के बाद सभी स्टूडेंट भी थोड़े से नर्वस हो जाते हैं और बोलते हैं कि टीचर लिन आप ऐसा कैसे बोल रहे हैं हमारे लिए, मतलब कि है ना वो ध्यान नहीं रख पाएगा सभी बच्चों को, सभी बच्चों को सुरक्षित नहीं रख पाएगा। ये सुनने के बाद में अपना जो तियान होता है वो बोलता है कि इस प्रकार के अपोकलिप्स वर्ल्ड के अंदर हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, इसलिए मैं आपसे है ना प्रॉमिस करता हूँ कि मैं आप लोगों की हेल्प है वो करूँगा। अभी सुनते हैं जो टीचर लिन होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं कि एक ही बार में अपना जो तियान है वो मान जाता है। तो वो बोलते हैं कि ब्रदर तियान आप वाकई में सच बोल रहे हैं ना, क्या आप हमें अपने साथ ले जाएंगे, आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है वो तो नहीं होगी? तो अपना जो तियान होता है वो बोलता है कि ब्रदर लिन ये तुम कैसी बातें कर रहे हो, आप कुछ ज़्यादा ही विनम्र वो हो रहे हो। अभी ऐसा समय है कि जो ये अपोकलिप्स है उसके समय हमें एक दूसरे की तो और भी ज़्यादा मदद है वो करनी चाहिए, ताकि हम जो ह्यूमैनिटी जो इंसानियत है उसे और भी ज़्यादा बचा सकें, उसे पूरी बचाने की कोशिश वो करनी चाहिए। ये सुनने के बाद में अपना जो टीचर है ना लिन होता है वो भी कुछ ज़्यादा बोलता है, वो भी अपने तियान को शुक्रिया करता है और बोलता है तो ठीक है आज से मैं और मेरे स्टूडेंट आपकी केयर में आप जैसे बोलोगे वैसे ही हम करेंगे। फिर हम देखते हैं कि जो भी स्पीड मोती अपने है ना तियान ने है ना इकट्ठे किए होते हैं उनमें से एक रेड कलर का मोती कुछ ज़्यादा ही है ना अपनी एनर्जी को रिलीज कर रहा होता है और ये एनर्जी उसे अट्रैक्ट भी कर रही होती है। ये इसे देख करके जो तियान वो सोचता है कि आखिरकार यहाँ पे चल क्या रहा है। और हम देखते हैं कि वो सोचता है कि जैसे मैंने इन रेड मॉन्स्टर को मारा, इन इन रेड यानी चूहे वाले मॉन्स्टर को मारा, तो उनमें से मुझे ये जो स्पीड मोती है वो मिला है और ये जो रेड कलर रेड कलर का जो स्पीड मोती है मुझे मिला है, ये मेरी जो टेक्निक है इंपीरियल ड्रैगन स्क्रिप्चर उससे रिलेट कर रहा है, किसी प्रकार से अट्रैक्ट कर रहा है। क्या ये जो रेड कलर का मुझे स्पीड मोती मिला है कोई स्पेशल फंक्शन इसके अंदर है क्या, तो इसीलिए ये है ना मेरी जो है ना स्क्रिप्चर है उसे अट्रैक्ट कर रहा होगा। फिर इस बात को यहीं पे छोड़ के हमारा जो सीन है वापस से शिफ्ट हो जाता है जहाँ पे जो तियान का बेस होता है वहाँ की ओर। हम देखते हैं तियान इन सभी लोगों को लेकर के है ना अपने बेस पे आ जाता है और वो अपनी सिस्टर और सभी लोगों को बताता है कि ये टीचर लिन है और इसके साथ इनके सभी स्टूडेंट हैं, आज से है ना ये भी हमारे साथ रहेंगे और जो टीचर लिन है वो भी मेरी तरह एक जो एबिलिटी यूज़र है।
हम देखते हैं ये सुनते ही सभी लोग खुश जाते हैं और सभी लोग उनका welcome है वो करने लगते हैं। तो ये सुनकर के जो टीचर लिन होते हैं वो खुश जाते हैं और सभी लोगों को उसका स्वागत करने के लिए धन्यवाद करते हैं। और फिर हम देखते हैं जो तियान होता है वो आगे बोलता है कि सभी लोग मेरी बात ध्यान सुनो, अभी जो मॉन्स्टर है और भी ज़्यादा है ना रेकलेसली है ना आसपास इस दिनों के अंदर घूम रहे हैं और है ना ये जो हमारे घर को आकर के कंटिन्यूसली डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। हमारे आसपास जितने भी लोग हैं, हमारे नज़दीकी लोग हैं, वो भी है ना इस प्रकार से धीरे धीरे डेंजर में पड़ते जा रहे हैं। तो हमें जो करंटली सिचुएशन है उसका मतलब तो यही हो गया कि हम बहुत बड़े जो डिजास्टर है उसे गुजर रहे हैं जो आज तक कभी भी पहले हुआ नहीं। लेकिन हमें किसी प्रकार से है ना सर्वाइवर करना होगा, हमें इस बात का कॉन्फिडेंस रखना होगा। जैसे जैसे ये अपोकलिप्स बढ़ता जा रहा है तो हमें पता चल रहा है कि लोगों के पास अलग अलग जो एबिलिटी है वो आ रही है, साथ साथ बहुत सारे जो ट्रेजर है वो भी आसमान से गिर रहे हैं। ये इस बात का प्रूफ है कि है ना हम सर्वाइवर इस अपोकलिप्स में कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो कि हमें एक और सर्वाइवर मिला है जो लिन, जिसके पास ये एबिलिटी पहले से ही है ना उपलब्ध है। जैसे ही थोड़े समय में जो स्थिति थोड़ी बहुत नॉर्मल होगी तो हम बाहर जाएंगे, बाहर जाकर जो दूसरे सर्वाइवर है उनको देखेंगे और उनको अपनी जो टीम है उसके अंदर ज्वाइन कराएंगे, जिससे हमारी जो टीम है उसकी स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाए। और जब तक हम लोग सभी लोग यूनाइटेड रहेंगे और एक साथ काम करेंगे तो इस प्रकार के अपोकलिप्स को बड़े आराम से ना हम लोग फेस कर सकते हैं। अब ये बात सुनते ही सभी जो लोग होते हैं उस तियान की टीम में, उनके अंदर जोश आ जाता है और बोलता है कि आप सही बोल रहे हैं ब्रदर तियान, हम लोग यूनाइट रहेंगे तब तक हमारी जो पावर है वो भी कंटिन्यूसली बढ़ती रहेगी। और हम देखते हैं कि तभी है ना वहाँ पे जो लोग खड़े होते हैं उन्हें कुछ भूकंप के झटकों का एहसास होता है। तो सभी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि आखिरकार यहाँ पे चल क्या रहा है, ये जो अचानक से ग्राउंड है वो शेक क्यों करने लग गया। और हम बाहर की ओर देखते हैं एक बहुत ही बड़ा जो चक्रवात है एनर्जी का आ रहा होता है और हमें बताया जाता है ये एक्चुअली जो युआन क्यूआई है वो सोर्स है बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अर्थ पे आ चुकी है, इसलिए इस प्रकार की जो पावर का चक्रवात है वो बन रहा है। ये है ना हेवंस का एक मान लो गिफ्ट है जिससे बहुत सारे लोगों के अंदर अगर अलग अलग जो एबिलिटी है वो है ना जागृत हो जाएगी। और हम देखते हैं थोड़े समय बाद में जो अलग अलग लोग होते हैं वो देखते हैं कि उनके अंदर पावर्स आ गई हैं। कुछ लोग है ना जो फ्लेम्स है यानी जो फायर है उसे है ना जगा पा रहे होते हैं, कुछ लोग है ना आइस के जो क्रिस्टल है वो बना पा रहे होते हैं। इसी प्रकार सभी लोगों के पास कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत एबिलिटी है वो आ चुकी होती है। और इधर हम देखते हैं अपनी जो यान बैठ के आराम से जो खाना है वो खा रही होती है, अपनी जो फ्रेंड होती है जो जिन होती है और जो जुई होती है उनके साथ, और वो बोलती है कि जैसे ही जो ये युआन कुआई का चक्रवात है वो आया है उसने सभी लोगों को हेल्प कर दी है उनकी जो एबिलिटी है वो बढ़ाने के अंदर, उनके उनको है ना एक चांस दे दिया ताकि वो भी है ना किसी प्रकार से इस लाइफ के अंदर सर्वाइवर है वो कर सके। और हम देखते हैं इधर अपना जो तियान है अभी भी रिसर्च के अंदर लगा होता है उस रेड पिलर के ऊपर, यानी जो जो रेड कलर का स्पिरिट मोती था ना जिसने उसके स्क्रिप्चर के साथ रिएक्ट किया था उसकी जानकारी जो हेवनली बुक है उसको उसके अंदर देखता है कि आखिरकार ये चीज़ क्या है। और उसे देखने के बाद में बोलता है कि हाँ अब मुझे जो रीजन है वो साफ साफ समझ में आ रहा है कि जो है ना मेरा ये जो रेड पिलर था और जो स्क्रिप्चर था वो इतना ज़्यादा एक दूसरे से इंटरेक्ट है वो क्यों कर रहे थे, क्योंकि इसके अंदर एक हिडन जो ट्रेजर है वो छुपा हुआ है। डायमेंशन स्टोन यानी जो डायमेंशन मतलब एक तरह से मान लो दूसरा एक जो डायमेंशन है ये ओपन कर देगा, वहाँ पे आप अपनी किसी प्रकार की जो सामान है उसे स्टोर कर सकते हैं। इसे देख करके वो बहुत ज़्यादा खुश जाता है और बोलता है वाकई में यार ये चीज़ तो काफ़ी अच्छी है, इसका यूज़ करते हुए फिर बाद में जो इंपॉर्टेंट चीज़ होगी मैं उन्हें वहाँ पे रख सकता हूँ, जैसे हेवनली बुक हो गई और भी जो ज़रूरी ज़रूरी चीज़ें हो गई, तो मुझे फटाफट करनी चाहिए और इस ना पत्थर को ऑब्जर्व कर लेना चाहिए। तभी जो उसकी सिस्टर है वो आती है खाना लेकर के और बोलती है ब्रदर काफ़ी टाइम हो गया तुमने अपना जो खाना है वो खाया नहीं।
तो हम देखते हैं अपना जो तियान होता है स्माइल देते हुए बोलता है कि अरे तुम है ना चिंता मत करो, मुझे इतनी भूख नहीं लगी है, तुम ही खा लो। अब ये सुनते ही ना उसकी जो सिस्टर यान होती है थोड़ी सी नाराज हो जाती है और वो बोलती है कि तुम हमेशा से ऐसा ही करती हो, बचपन से ही तुम है ना मेरे साथ ऐसा करते आ रहे हो, जैसे तुम मुझे बच्चे की तरह ट्रीट करते हो, पहले मुझे खुआ देती हो और खुद खाना है वो खाते नहीं हो। और फिर वो जो ब्रेड होती है वो तियान के मुंह में ठूसते हुए बोलती है कि मुझे तुम्हारी ये जो बहानेबाजी वो नहीं सुनना, चुपचाप है ना इस खाने को खा लो। हमारे जो पेरेंट्स हैं उनको छोड़ करके मेरा फैमिली कहलाने के अंदर सिर्फ तुम एक ही तो पर्सन बचे हो, तो मैं तुम्हारे साथ कुछ भी है वो कैसे होने दे सकती हूँ। तो अपना जो तियान होता है वो बोलता है ठीक है ठीक है, मैं पहले खाना ही वो खा लेता हूँ और खाना खा लेता है। और देखते हैं खाना खाने के कुछ समय बाद वो देखते हैं कि उनके पास जो खाने के रिसोर्सेज थे वो लगभग खत्म हो गए हैं। इन्हें देखते हुए वो बोलते हैं कि अरे यार जो हम लोग फूड लाए थे जल्दबाजी के अंदर वो बहुत ही कम था और वो जल्द ही समाप्त हो गया। और तियान ये बोल रहा होता है कि एक्चुअली ना हम मैंने ना बहुत सारी जो सप्लाईज है वो प्रिपेयर की थी, लेकिन वो मैंने कुछ जो कुछ सौ लोगों के लिए ही प्राप्त की थी, लेकिन हमारी जो है ना लगातार बढ़ती संख्या के कारण और हमारा जो बेस है वो डिस्ट्रॉय होने के कारण हमारा जो काफ़ी सारा रिसोर्सेज वहीं पर रह गया और बंदे भी बढ़ गए हैं, तो हमारा जो रिसोर्स है वो बट भी गया, तो हमारे पास इतना ज़्यादा रिसोर्सेज है वो बचा भी नहीं। लेकिन सबसे बढ़िया और लक की बात तो ये है कि हम सभी लोग अभी सेफ हैं और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि हम लोग अभी तक अलाइव हैं। तभी हम देखते हैं वो इस प्रकार से बात कर रहे होते हैं तो बाकी जो टीम के मेंबर होते हैं वो चिल्लाते हुए बाहर क्यों जा रहे हैं, देखो देखो सनलाइट आ रही है, सनलाइट आ रही है, जो सूरज है वो निकल के आ गया, जल्द चल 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 करके जो सनलाइट उसे देखते हैं। हम देखते हैं सामने जो आसमान में एक जो सूरज है वो चमक रहा होता है और अपना जो है ना तियान होता है उस सन को भी देखते हुए बोलता है क्या ये वाकई में सन है, लेकिन आखिरकार है ना यहाँ पे इतने सारे जो सन है वो अवेलेबल क्यों है। और सभी जो लोग होते हैं वो देखकर ही सरप्राइज होते हैं कि आखिरकार है ना आसमान में इतने सारे जो सूरज है वो क्या कर रहे हैं। तभी है ना जो तियान उसे याद आता है कि जो उसकी हेवनली बुक है उसने बताया था कि जो बहुत सारे जो यूनिवर्स है वो आकर के ना अर्थ से जुड़ने वाले हैं, तो ये क्या वही अलग अलग यूनिवर्स है क्या। और हम देखते हैं कि जो अपनी यान होती है वो अपने है ना तियान से पूछती है कि आखिरकार यहाँ पे चल क्या रहा है, इतने बड़े बड़े स्टार है वो है ना क्यों आ रहे हैं हमारे पास और इतने धीरे धीरे नज़दीक आते थे इतने बड़े हैं वो क्यों हो रहे हैं, आखिरकार यहाँ पे चल क्या रहा है और मैं तो इनको गिन भी नहीं पा रही, ये इतनी संख्या के अंदर है। और अपना जो तियान है वो मन में सोचता है कि मुझे यार डर लग रहा है कि ये जो अलग अलग यूनिवर्स है वो आ रहे हैं उनमें अलग अलग वर्ल्ड्स होंगे, अलग अलग ज़िंदगियाँ होंगी और अलग अलग जो फैंटेसी वर्ल्ड होंगे वो सभी एक साथ में आ जाएंगे। जो भी चीज़ आज तक हमने इमेजिन की है वो सभी चीज़ें ना वापस हमारी जो अर्थ है उसके अंदर आ जाएगी। इस ऐसे मानो कि हर एक स्टार के अंदर हर एक नोवेल है, मतलब जितनी भी नोवेल हम कल्पना कर सकते हैं, जितने भी टीवी सीरियल हम कल्पना कर सकते हैं और जितने भी हिस्ट्री का पार्ट है, जितनी भी वॉर आज तक हुई है, मतलब हर प्रकार की जो इमेजिनेशन हम कर सकते हैं दिमाग के अंदर वो हर इस एक ना अर्थ के अंदर या फिर हर एक जो स्टार है यूनिवर्स है उसके अंदर और वो सारी आकर के मर्ज होने वाली है। जैसा कि है ना जो हेवन बुक है उसने कहा था तो उसके अनुसार से है ना ये सारी जो इमेजिनेशन है वो रियल लाइफ के अंदर आ जाएगी और अर्थ के अंदर आकर के अटैच है वो हो जाएगी। और हम देखते हैं इसी प्रकार से है ना थोड़े समय बाद में सभी लोग हवा के अंदर फ्लोट कर रहे होते हैं, तभी है ना अपने तियान की आंखें वो खुलती है और वो देखता है कि आखिर मुझे अचानक से नींद है वो कैसे आ गई। और हम देखते हैं उसके आसपास सभी लोग है ना हवा के अंदर ही फ्लोट हो रहे होते हैं और सभी सोए सो रखे होते हैं। ये देख करके अपना जो तियान होता है यान को आवाज़ लगाता है और सभी लोगों को बोलता है कि सभी लोग फटाफट उठो और अपने जो तियान है उसकी आवाज़ सुनकर के सभी लोग है ना होश के अंदर आ जाते हैं और अपनी यान काफ़ी ज़्यादा डर जाती है और बोलती है आखिर मैं हवा के अंदर फ्लोट है वो क्यों कर रही हूँ। तभी हम देखते हैं कि जो जुई होती है वो बोलती है कि आखिर यहाँ पे चल क्या रहा है, कि आखिरकार जो है ना हेवनली बुक है उसके अंदर देखो ना उसके अंदर कोई ना कोई डिटेल हमारी हम, इस आज के दिन के बारे में जरूर होगी।
तो वो अपना जो ध्यान है ऐसा ही करता है, फटाफट जो हेवनली बुक होता है उसे खोलता है और उसके बाद में फिर से आती है छठे दिन की जो डिटेल है वो। जो छठा दिन है अपोकलिप्स का, उसके उसमें है ना बहुत सारे लोग हैं जो सर्वाइवर है वो कर पाए, उनके ऊपर जो हेवन है वो दया बरसाएगी और काउंटलेस जो ट्रेजर है वो अपीयर होंगे आसमान के अंदर और है ना जिसकी भी जो किस्मत अच्छी होगी वो उन्हें ऑब्टेन है वो कर सकता है। ये देख करके जो जुई होती है वो बोलती है कि है ना तियान इसका मतलब तो क्या है, ये मतलब कहना क्या चाहता है, मैं कुछ समझी नहीं। तभी जो तियान है वो बोलता है कि अगर मैं गलत नहीं हूँ तो हम लोग है ना जो एपोकलिप्स है उससे किसी प्रकार से सर्वाइव वो कर गए, तो जो हेवंस है हमें ना एक बहुत अच्छा चांस देना चाहता है और उसका रिवॉर्ड है वो देना चाहता है। तभी जो जिन है उसकी नज़र आसमान में पड़ती है और सभी लोगों को बोलती है देखो आसमान में क्रैक आ रहा है और वहाँ से कुछ गिर रहा है। तो जो अपना तियान होता है वो भी ना आसमान की ओर देखने लगता है और वो देखते हैं पहचान जाता है। हम देखते हैं आसमान में एक क्रैक ओपन होता है और वहाँ से बहुत सारी जो चीज़ें नीचे की ओर आ रही होती है। तभी तियान फटाफट समझ जाता है और सभी लोगों को अलर्ट कर देता है कि यही वो चांस है जो हमें हेवनली बुक ने मेंशन किया था, ये सभी रेयर ट्रेजर है, तो तुम लोग जितने भी ट्रेजर इनमें से ले सकते हो उतने ले लो, जितने ज़्यादा ले सकते हो उतने ज़्यादा ले लो। हम देखते हैं कि कोई बंदा एक ट्रेजर पकड़ता है तो उसके हाथ में एक गोल्डन सोर्ड वो आ जाती है। इसी प्रकार से दूसरा पकड़ता है कि हाँ ये मेरी है, ये मेरी है। एक लड़की के हाथ में एक बहुत ही अच्छी जो टेक्निक है वो आती है और हम देखते हैं कि अपना जो तियान होता है वो भी अपनी यिंग यांग चेन टेक्निक को एक्टिवेट करते हुए बोलता है कि अब मैं और ज़्यादा वेट वो नहीं कर सकता, मुझे है ना फटाफट बहुत सारे जो ट्रेजर है वो ऑब्टेन करने होंगे जितने मैं कर सकता हूँ। और वो अपने मन में सोचता है कि मैंने पिछले कई दिनों में ना बहुत से अच्छे से ट्रेनिंग है वो अपनी चेन की की है। पहले जहाँ मैं दो ही चेन रिलीज कर सकता था, अब मैं ना पाँच चेन है वो रिलीज कर सकता हूँ और हर एक चेन के अंदर 81 लॉक्स होंगे, यानी टोटल हो गए उसके 405 लॉक्स। तो अपनी जो स्किल है उनका यूज करते हुए बस यही सोच रहा होता है तियांग मुझे तो बस है ना जितने ज़्यादा हो सके उतने ज़्यादा जो रेयर ट्रेजर है वो प्राप्त करने होंगे। फिर हमारा सीन होता है फिर से शिफ्ट होता है थोड़े समय बाद में। हम देखते हैं कि अपनी जो यान होती है वो आसमान की तरफ पॉइंट करते हुए बोलती है ब्रदर ये देखो सामने आसमान में क्या हो रहा है, वो प्लेनेट हमारी ओर आ रहे हैं। और हम देखते हैं कि अपना जब तियान उधर देखता है तो उसकी भी आंखें फटने के बाहर आने को तैयार होती है, क्योंकि जो स्टार अभी दूरी बनाए हुए होते हैं वो धीरे धीरे अर्थ की ओर आ रहे थे, लेकिन अब और भी तेज गति के साथ अर्थ की ओर आ रहे होते हैं। और ये देख करके तियान भी सरप्राइज हो जाता है कि इतनी गति से आ रहे हैं तो हो सकता है कि अर्थ ही कहीं डिस्ट्रॉय हुआ ना हो जाए। और हम देखते हैं कि वो सीधा आकर के अर्थ से टकराते हैं, अलग अलग जो है ना यूनिवर्स होते हैं और अलग अलग जगह अपनी जो जगह है वो बनाने लगते हैं। और एक यूनिवर्स वहाँ पे खड़े एक इंसान के ना एकदम सामने आ जाता है और उसको ना टक्कर देने ही वाला होता है। ये देख करके वो इंसान पूरी तरह से डर जाता है और बोलता है लगता है ये खत्म हो गया, ये खत्म हो गया, लेकिन फिर भी यार मैं अभी मरना है वो नहीं चाहता था, इस प्रकार से मैं अपनी ज़िंदगी वो गंवाना नहीं चाहता था। लेकिन हम देखते हैं कि वो जो यूनिवर्स होता है वो उसके आस आर पार होकर के आगे की ओर चला जाता है। अब ये देख करके वो बंदा भी काफ़ी सरप्राइज हो जाता है और वो ये समझ नहीं पा रहा क्या क्या वो ना जो एक तरह का ग्रह या फिर स्टार है वो मेरे बॉडी के आर पार है, वो कैसे हो गया। और हम देखते हैं इसी प्रकार से अलग अलग प्लेनेट है वो अर्थ के ऊपर आते जा रहे होते हैं और उसके साथ मर्ज वो होते जा रहे होते हैं। और ये देख करके जो लोग होते हैं उन्हें एक बात क्लियर हो जाती है कि ये जो प्लेनेट है वो आकर के अर्थ को डिस्ट्रॉय नहीं कर रहे होते हैं, इनका कुछ स्ट्रक्चर ही ऐसा है जो अर्थ के साथ आकर के वो अपनी जगह बना करके इसके साथ मर्ज है वो हो रहे हैं। तभी ये सारी चीज़ें अपना जो तियान वो भी देख रहा होता है और वो सोचता है कि अच्छा तो इसका मतलब ये हो गया ये सारे के सारे जो स्टार आकर के अर्थ के अंदर मिल रही है, यानी अर्थ है ना इसे अपने आप में एब्जॉर्ब वो कर रही है और अपने आप को फैला रही है। अब यहाँ से थोड़ा सा ना तियान अपना नर्वस हो जाता है और वो सोचता है कि जैसा पहले मैं अपनी यिन यान की मदद से जो इविल स्पिरिट है उन्हें देख पाता था, अब इस प्रकार से अलग अलग जो यूनिवर्स है आकर ही मिल जाएंगे तो जो इविल स्पिरिट की डिजायर है और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, उनकी जो खतरनाक इविल सोच है वो भी बढ़ जाएगी, जिससे हमारी जो इंसानियत है इस अर्थ पे ख़त्म होने के कगार पे वो ना आ जाए।
फिर जैसे ही अपना जो है ना तियान है इसके बारे में सोच रहा होता है तो वो अपनी हेवनली बुक को ओपन करता है कि चलो अगले दिन का देखते हैं, अगले दिन सेवन दिन जो सेवन डे है उसके बारे में क्या आता है। तो हम देखते हैं जो हेवनली बुक होता है उसके अंदर सेवन डे के बारे में लिखा हुआ आ रहा होता है कि है ना जो वर्ल्ड होंगे अलग अलग, जो इमेजनरी वर्ल्ड होंगे, जो रियल वर्ल्ड होंगे, जो अनरियल वर्ल्ड होंगे, सारे के सारे है ना अर्थ के साथ आकर के फ्यूज है वो हो जाएंगे। ये उस बुक के अंदर लिखा होता है। तो तियान भी ये पढ़कर काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है, क्या रियल और अनरियल वर्ल्ड आकर के ना सारे के सारे अपने अर्थ के साथ मर्ज हो जाएंगे। तभी हम देखते हैं कि जो यान है फिर से पॉइंट आउट करती है आसमान की ओर और बोलती है ब्रदर उधर देखो, उस प्लेनेट के अंदर मुझे कुछ जानी पहचानी चीज़ है वो दिखाई देती दे रही है। तभी हम देखते हैं उस प्लेनेट के अंदर जो सन वुकोंग होता है या फिर जो मंकी किंग के कैरेक्टर होते हैं वो सभी के सभी उस प्लेनेट के अंदर हमें दिखाई देते हैं। इसी प्रकार से जो बाकी के प्लेनेट होते हैं वो भी हमें दिखाई देते हैं। ये देखते हुए जो है ना तियान वो सोचता है अच्छा तो हेवनली बुक का कहने का मतलब ये था कि जो भी ह्यूमंस है ना जिस इमेजनरी चीज़ पे विश्वास करते हैं, जिसे एक तरह कहानी के रूप में बना दिए, वो सारी चीज़ें रियल होकर के अर्थ के साथ अटैच है, वो पूरी पूरी कहानी अटैच हो जाएगी। तो ये सुनने के बाद में जो है ना जिन होती है उसे कुछ समझ में नहीं आता। वो पूछती है कि तुम्हारा कहने का क्या मतलब है कि जो इमेजनरी चीज़ है वो भी है ना असली चीज़ है वो बन जाएगी। तो अपना जो तियान है वो बोलता है बिल्कुल तुमने सही बोला, ये यहाँ पे जितने भी तुम्हें प्लेनेट दिख रहे हैं इसके अंदर उस टाइम की पूरी पूरी डायनेस्टी के साथ साथ एशियन टाइम की सारे के सारे ट्रेजर, सारे के सारे वॉरियर और सारे के सारे सारे के सारे पर्सन, और यही नहीं इतना ही नहीं, इन सभी के अंदर जो लेजेंडरी वर्ल्ड थे, जो कल्टीवेशन के जो टॉप लेवल के ऊपर रखे जाते थे, वो सारे वर्ल्ड भी है ना इस अर्थ के अंदर आने वाले हैं। और हम देखते हैं जो बड़े बड़े सेक्ट होते हैं जिन्हें ना इमेजनरी रूप में लोगों ने सोचा होता है, अलग अलग स्टोरी में पढ़ा होता है, वो सभी के सभी बड़े बड़े सेक्ट है ना आकर के अर्थ के साथ मर्ज होने लगते हैं। और हम देखते हैं कि अर्थ के साथ इतने सारे वर्ल्ड आकर के अटैच होने लगते हैं तो ऐसा लगता है जैसे जो अर्थ है उसे फफोले निकल गए हों। और हम देखते हैं वो सारे सारे अपनी अपनी चीज जगह है वो है ना सेटल होने लगते हैं। और अपना जो तियान है वो बोलता है लगता है कि अब एक बहुत ही बड़ा ग्रेट एरा आने वाला है जो कल्टीवेशन वर्ल्ड है उसके लिए। और हम देखते हैं फिर आसमान से है ना एक जो मिस्टीरियस सी आवाज़ है वो आने लगती है। फिर वो मिस्टीरियस सी आवाज़ है वो बोलती है कि जो हेवन और अर्थ है उसका एवोल्यूशन हो चुका है और जो भी काल्पनिक चीज़ें थी वो अब रियलिटी है वो बन जाएगी। और लोग ये सुनकर के काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं कि आखिरकार ये जो मिस्टीरियस सी वॉइस है वो किसकी है और ये आखिरकार किस बारे में बात है वो कर रहा है। तभी वो मिस्टीरियस सी वॉइस आगे बोलती है कि जो सभी वर्ल्ड्स हैं वो एक साथ मर्ज हो चुके हैं, अब जो नया एरा है उसकी शुरुआत है, ये बिल्कुल एकदम इंटरनल एरा है उसे बोला जा सकता है। और अभी जो है ना करंट वर्ल्ड है वो है ना अब नए वर्ल्ड के अंदर चेंज हो जाएगा जिसे इंटरनल किंगडम नाम दिया जाएगा। अब ये सुनते ही जो यान है वो बोलती है कि इंटरनल किंगडम इसका क्या मतलब है ब्रदर, क्या जो हमारी अर्थ है पहले की तरह सेम अर्थ है वो नहीं रही है? तो जो अपना तियान है वो बोलता है कि नहीं, जो हेवन है और अर्थ है वो आपस में मिल करके एक इवोल्यूशनरी जगह वो बन गए, इसलिए अब है ना ये दोनों मर्ज होने के बाद में जो अपनी पहली जैसी अर्थ है वो अर्थ नहीं रही है। तभी वो जो मिस्टीरियस सी आवाज़ होती है वो फिर से बोलती है जैसे कि जो ओल्ड अर्थ है या जो पुराना वर्ल्ड था उसका अंत हो चुका है, तो अब नए जो एरा है उसकी शुरुआत हो चुकी है, लेकिन जो पुरानी अर्थ के अंदर जो सर्वाइवर थे अब उन्हें जाना जाएगा स्काई लॉर्ड के नाम से। अब ये सुनने के बाद में जो तियान होता है वो बोलता है कि स्काई लॉर्ड्स, इसका मतलब वो हमें है ना स्काई लॉर्ड बोल रहे हैं, यानी अब से हम लोगों को स्काई लॉर्ड से नाम से जाना जाएगा, मतलब स्काई लॉर्ड से यानी इनकी पहचान हो गई। जो पुराने जो रियल वर्ल्ड था, जो जो अर्थ था, जहाँ से जो पर्सन बच गए हैं, जो सर्वाइवर आ गए, वो सभी के सभी स्काई लॉर्ड है वो कहलाएंगे। तभी हम देखते हैं अचानक से एक बहुत ही जो प्रेशर है वो आता है, जिससे जिसको देख करके अपना जो है ना तियान काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है। और हम देखते हैं कि वो नीचे की ओर गिरने लगते हैं और हमें पता चलता है कि जो अर्थ की ग्रेविटी होती है वो वापस आने लगती है और सभी के सभी नीचे की ओर गिरने लगते हैं। ये देख करके सभी सभी पैनिक हो जाते हैं और हम देखते हैं कि वो चिल्लाने लगते हैं आखिर यहाँ पे हो क्या रहा है, क्या अगर हम इस प्रकार से नीचे गिरे तो हमारे जो शरीर का बिल्कुल कचूमर है वो बन जाएगा और मैं इस प्रकार से अपने शरीर का जो कचूमर है वो नहीं बनने दे सकती, जो ये बातें बोल रही होती हैं। और हम इधर देखते हैं अपनी जो यान होती है वो चिल्लाते हुए अपने ब्रदर का नाम है वो ले रही होती है। तभी अपना जो है ना तियान है अपनी जो स्किल है उसका यूज़ करते हुए चेनों को जो रिलीज करता है और सभी के सभी तीनों लड़कियों को पकड़ लेता है और वो बोलता है कि तुम लोगों को पैनिक है वो होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो हेवन है वो हमें इस प्रकार से नीचे गिरा करके मारना है तो वो तो बिल्कुल भी नहीं चाहता है, इसलिए ना इस चेन को पकड़े रहो और हम लोग आराम से है ना नीचे की ओर लैंड हो जाएंगे। अगर तुम लोग किसी ने भी चेन को छोड़ दिया और हम लोग अलग अलग हो गए तो पता नहीं हम लोग कहाँ किस जगह पर जाकर गिरेंगे और हो सकता है हम फिर कभी एक दूसरे से मिले या फिर ना मिल पाए, ऐसी जगह पर हम पहुँचे, क्योंकि अर्थ के अंदर इतने सारे चेंजेस आ गए आ गए और इतनी नई जगह आ चुकी है, इसलिए ना दोबारा से मिलना बहुत ही मुश्किल है वो हो सकता है। तो सभी लोग इस बात के लिए तैयार हो जाते हैं। लेकिन हम तभी देखते हैं कि एक बहुत ही बड़े सर्किल के अंदर एक पोर्टल खुलता है और एक बहुत ही बड़ा जो जो स्पीड से बना हुआ हाथ है वो बाहर की ओर निकलता है और अलग अलग लोगों को आकर के पकड़ के वापस ले जाता है और वो हाथ वहाँ से वो हाथ और वो इंसान वहाँ से गायब हो जाते हैं। ये देख करके जो जिन होती है वो सभी लोगों को बताती है कि आखिरकार अभी अभी यहाँ पे हुआ क्या, एक बहुत ही बड़ा जो जो हाथ है वो आया, आकर ही कुछ लोगों को पकड़ा और पकड़ के ले गया और वहाँ से गायब हो गया। तो जो तियान है वो बोलता है कि जैसा कि मैंने बताया था कि जो लेजेंडरी क्लैन है वो भी है ना अपनी अर्थ के अंदर आ चुकी है, तो वो यहाँ पे आ रही है और अपनी जो पावर का यूज करते हुए जो है ना अच्छे कैपेबल पर्सन है उन्हें यहाँ पे चुराने की कोशिश कर रही है और अपनी अपनी जगह वो ले जा रही है। जैसे कि जो स्काई लॉर्ड्स हैं वो है ना किसी न किसी क्लैन से बिलोंग है वो नहीं करते, तो वो उन लोगों को इसी प्रकार से है ना नहीं छोड़ सकते और वो उनको है ना पकड़ पकड़ के अपनी है ना जो क्लैन है उसमें ले जा रही है, उनको रिक्रूट करेगी और अपना जो डिसिप्लिन है वो बनाएगी, यानी अपना जो शिष्य है वो बनाएगी, स्टूडेंट है वो बनाएगी और अपने जो क्लैन की पावर है उसको इसी प्रकार से वो राइज करेगी। यही उन लोगों का प्लान है। तभी हम देखते हैं एक हाथ एक हाथ होता है स्पेशल से बना हुआ उनकी ओर आने लगता है और हम देखते हैं ये देख करके है ना अपना तियान काफ़ी ज़्यादा नर्वस हो जाता है और बोलता है शिट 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 यार मैं है ना फ्रीली हवा के अंदर फाइट है इनके साथ है वो नहीं कर सकता, आखिर मैं करूँ क्या। और हम देखते हैं वो हाथ आकर के जो अपने तियान है उसकी चेन से टकराता है और है ना इसी प्रकार से उसकी जो चेन है वो टूट जाती है, ब्रेक हो जाती है, जिससे ना सभी लोग अलग अलग होने लगते हैं। और हम देखते हैं कि अप, अपनी जो है ना यान वो रोते हुए बोलती है ब्रदर, और हम देखते हैं अपना जो तियान है वो भी अपनी सिस्टर को बोलता है सिस्टर, इसी प्रकार से वो दोनों अलग होने लगते हैं। लेकिन अभी तक भी है ना अपनी तियान हार नहीं मारी होती है और फिर से अपने आप को किसी प्रकार से वो है ना जो जारू करते हुए अपने आप को वापस करता है और अपनी शक्तियों का यूज़ करते हुए उसी जो पहले एपिसोड के पहले सीन में आ जाते हैं। हम देखते हैं वही तबाह हुआ सियार होता है, किसी के बहुत ही तेज हाँफने की आवाज़ वो आती है। हमें दिखाया जाता है किसी ने एक जो चेन है उसको पकड़ रखा होता है और वो बोलता है कि यान यान बस पकड़े ना, छोड़ना मत। और हम देखते हैं ये और कोई नहीं अपना जो तियान ही होता है और वो मन में सोच रहा होता है यार मैंने उसे प्रोटेक्ट करने के लिए क्या क्या किया था, मैंने कसम खाई थी उसे बचाने की और इतने जो सात दिनों तक हम लोग किसी प्रकार से सर्वाइव कर पाए और है ना आखिरकार बिना चोट खाए हुए हम सर्वाइव कर पाए, लेकिन आज आज देखो क्या हो रहा है। और हम देखते हैं चैन की दूसरी तरफ अपनी जो यान है वो लड़की होती है और वो ब्रदर का नाम ले रही होती है और है ना इधर तियान वो सोच रहा होता है पता नहीं कितने अनगिनत मुसीबतों का सामना सामना करते हुए हम लोग अभी तक अपने आप को सर्वाइवर कर पाए हैं, लेकिन आखिर किस लिए हम लोग बड़ी मुश्किल से हार्डशिप के साथ यहाँ तक पहुँच पाए हैं।
कि
लेकिन ये ये जो पावरफुल क्लेन है आखिरकार इस प्रकार से एक्ट कर रहे हैं जैसे ये हमसे बहुत ही ज़्यादा ऊपर है। और हम देखते हैं उसने तीनों ही लड़कियों को जो जुई, जिन और यान होता है पकड़ लिया होता है। और अपना जो तियान है वो सोच रहा होता है लेकिन इस इन लोगों को देखो, ये लोग हमारे साथ इस प्रकार से व्यवहार कर रहे हैं जैसे हम किसी प्रकार का कोई ऑब्जेक्ट है। और अब ये लोग मेरी जो ज़िंदगी की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो भी मुझसे ना छीनना चाहते हैं। हम देखते हैं उन्होंने ना अपनी यान को पकड़ के बहुत सारे हाथ आ जाते हैं और यान को बहुत सारे लोग है ना अपने अपने क्लेन में ले जाना चाहते हैं और पकड़ के है ना एक हाथ है वो अपनी है ना जो क्लेन है उसमें ले जाने लग जाता है। तो जो अपना तियान होता है वो सोचता है कि आखिरकार ये ये लोग किस बेस पे है ना मेरी सिस्टर को इस प्रकार मेरी इजाज़त के बिना ले जा सकते हैं। और हम देखते हैं वो धीरे धीरे हाथ है ना पोर्टल के अंदर जा रहे होते हैं, जा रहे होते हैं, जा रहे होते हैं और हम देखते हैं वो पोर्टल बंद हो जाता है और यहीं पे जो यान है वो गायब हो जाती है। और हम देखते हैं कि ये देखते हुए तियान को बहुत ज़्यादा रोना आता है और वो अपनी सिस्टर का नाम लेता है यान यान, आखिरकार वो मेरे साथ ऐसे कैसे कर सकते हैं, ऐसे कैसे कर सकते हैं। फिर उसके उसे अपने और अपनी सिस्टर के साथ बिताए हुए जो दिन होते हैं, अच्छे मोमेंट होते हैं और इस प्रकार के जो डिजास्टर के अंदर भी जो प्यारे मोमेंट होते हैं उन्हें याद करता है। और वो यही सोच रहा होता है कि जब मेरी फैमिली ने मुझे अबेंडन कर दिया था, मैं अकेला हो गया था, तो जो यान थी उसकी फैमिली के कारण मुझे ज़िंदगी में फिर से बाहर वो आई थी और रोशनी आई थी। और मैंने यही सोचा था कि हम लोग दोनों साथ में रहेंगे और मैं उसे प्रोटेक्ट करूँगा हर बार। लेकिन आखिरकार क्या हुआ, मेरी जो इतनी सारी मेहनत अंत में क्या फल लाई, वो मेरी आंखों के सामने गायब हो गई। किसी दूसरी ताकतवर जो क्लेन है उसने ना उससे मुझे छीन लिया। और हम देखते हैं और कुछ सारे जो स्पेशल हैंड होते हैं वो आते हैं अपने तियान की तरफ ताकि तियान को भी अपने क्लेन में लिया जा सके। और है ना इधर अपना जो तियान है वो सोच रहा होता है कि आखिरकार ये चाहे कितनी पावरफुल क्यों नहीं हो, आखिरकार इनकी हिम्मत कैसे हुई मेरे साथ मेरे साथ और मेरी सिस्टर के साथ इस प्रकार का बिहेवियर करने की। कम से कम इन्हें पहले मुझे ऐसे है ना इस प्रकार की जो इजाज़त है वो ले लेनी चाहिए थी। चलो कोई बात नहीं, अगर तुमने मेरी सिस्टर को ले जाने के बाद उसे बहुत ही बुरी तरह से मिसट्रीट किया तो मैं आऊँगा और आकर के तुमसे एक दिन इस बात का बदला है वो लूँगा और मैं तुम सभी को उसी दिन मार दूंगा। और हम देखते हैं उन सभी स्पिरिचुअल हैंड से लड़ने के लिए अपने जो तियान है उसने सोर्ड बाहर निकाली होती है और वो बोलता है कि मैं तुम जैसे महान हस्तियों से है ना डरने वाला नहीं हूँ, मैं तुमसे लड़ने वाला हूँ। और हम देखते हैं कि वो उनसे अटैक करने के लिए एक दूसरे से भिड़ जाते हैं और वहाँ पे एक बहुत ही तेज धमाका होता है और चारों तरफ धुआं ही धुआं हो जाता है। अब में काफ़ी सारी पंछी है वो उड़ रहे होते हैं जिससे ना बहुत ही ज़्यादा शोरगुल है वो हो रहा होता है। और हम देखते हैं कि इस शोरगुल के कारण किसी के ना चेस्ट में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा होता है और वो उस दर्द के साथ उठने लगता है। और हम देखते हैं कि वहीं पे पास में एक जो बूढ़ा व्यक्ति होता है वो खड़ा होता है और बोलता है कि तुम उठ गए यंग मैन, आखिरकार तुम काफ़ी समय से यहाँ पे बेहोश पड़े थे। और हम देखते हैं ये और कोई नहीं अपना ही तियान होता है और वो अपने सिर को पकड़ते हुए बोलता है कि सर आखिरकार ये कौन सी जगह है। तो जो ओल्ड मैन होता है वो बोलता है कि अब ये जगह कौन सी है इस बारे में तो मुझे भी नहीं पता, क्योंकि जब मैं उठा तो मैं अचानक से यहाँ था और मुझे नहीं पता ये कि किस प्रकार की स्ट्रेंज जगह है, मैं इस जगह से ना काफ़ी ज़्यादा अनजान हूँ। और यहाँ पे जितने भी लोग हैं वो सभी लोग हैं ना अलग अलग जो ड्रेस है, वियर्ड ड्रेस है वो पहन रखी है, मुझे नहीं पता आखिरकार यहाँ पे चल क्या रहा है। साथ साथ मैंने यहाँ पे ग्रीन स्किन जो ग्रीन यानी जो ग्रीन रंग की जो स्किन होती है उसके रंग के मॉन्स्टर है वो देखें जो इंसानों को खाते हैं या उन पर अटैक करते हैं, यार वो चीज़ें तो काफ़ी ज़्यादा टेरिफाइंग थी। और हम देखते हैं वहाँ पे और भी लोग है ना मौजूद होते हैं अलग अलग है ना जो वर्ल्ड से आए होते हैं। हम देखते हैं वहाँ पे कुछ विलेजर होते हैं और कुछ सोल्जर होते हैं, जहाँ पे है ना एक व्यक्ति बात करता है यार ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंज है, मैं अपने घर पे अचानक से खाना है वो खा रहा था और वहाँ से अचानक से डिसअपेयर होकर के सडनली यहाँ पे आ गया और आखिरकार ये हो क्या रहा है। तभी एक व्यक्ति जो सोल्जर खड़ा होता है वो बोलता है कि क्या यहाँ पे मॉन्स्टर भी है, मैंने तो नहीं देखा उन्हें, आखिरकार मेरे सामने आने दो। तो दूसरा सोल्जर होता है वो बोलता है कि अरे तुम कैसी बात कर रहे हो यार, वो बीस्ट बहुत ही ज़्यादा टेरिफाइंग थे, हो सकता है वो भी है ना हमारी तरह किसी दूसरे वर्ल्ड से आए हो। तभी एक व्यक्ति बोलता है कि तुम लोगों ने क्या वो आकाश में आकाशवाणी हो रही थी वो सुनी थी क्या, जो बोल रही थी जो सभी वर्ल्ड है वो मिल गए हैं और एक जो एटर्नल वर्ल्ड है वो नया बन गया है। अब ये सुनते ही अपना जो तियान होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और वो बोलता है क्या ये वाकई में वो जो एटर्नल वर्ल्ड की बात हो रही थी वही बन गया है। हम देखते हैं जो ओल्ड मैन होता है वो अपने ना तियान के पास जाता है और बोलता है कि अब तुम हिलना मत, मैं तुम्हारी जो पल्स है उन्हें चेक करने वाला हूँ और मैं देखने वाला हूँ आखिरकार जो तुम्हारी रिकवरी है वो कैसी है। और हम देखते हैं वो उसका ट्रीटमेंट करने लगता है या चेक करने लगता है उसकी कंडीशन किस प्रकार की है। तो अपना जो तियान होता है वो ना उसका शुक्रिया करना है, आपका बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया था सर, आपने है ना मेरी इस प्रकार से है ना जो हेल्प है वो की, लेकिन मैं आपसे एक बात है वो पूछना चाहूँगा, क्या आपने मेरी जैसी ड्रेस पहने हुए जो है ना तीन लड़कियाँ उन्हें भी देखा था क्या, जो मुझसे मिलती जुलती है ना लग रही होगी है ना, मैं जिस वर्ल्ड से हूँ वहीं से वो आई हो। तो ये सुनते ही जो ओल्ड मैन होता है वो बोलता है कि बात यह है कि यहाँ पे मैंने बहुत सारे स्ट्रेंजर लोग देखे थे जो लगभग तुम्हारी प्रकार के जो कपड़े वो पहन रखे थे, लेकिन वो सभी के सभी है ना जो इंसान थे और सारे है ना आसमान से नीचे की ओर गिर रहे थे। और मुझे माफ़ करना यंग मैन, मुझे नहीं लगता कि तुम जिस लड़कियों की तलाश कर रहे हो कि मैंने उन्हें आसपास कहीं देखा हो। अब ये सोचते ही अपना जो है ना तियान होता है निराश हो जाता है और बोलता है कि इसका मतलब वो यहाँ पे नहीं है। और तभी उसे फ्लैशबैक मेमोरी याद आने लगती है कि किस प्रकार से जो आसमान से स्पिरिचुअल हैंड आए थे और यान, जिन और जुई है उनको पकड़ पकड़ के अपने अपने क्लेन में ले गए थे। ये सोचते हुए वो है ना यान को करते हुए काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में होता है। तभी हम देखते हैं एक जो विलेजर होता है वो सामने की ओर से भागते हुए आ रहा है और बोलता है कि बहुत बुरी खबर है, बहुत बुरी खबर है, सा, पीछे सामने की ओर से ना मॉन्स्टर आ रहे हैं, हमें यहाँ से भागना चाहिए। और हम देखते हैं ये सुनते ही सभी गाँव वालों में भगदड़ मच जाती है और वो रोने लगते हैं। और एक जो विलेजर होता है वो बताता है इस बार सिर्फ ग्रीन स्किन मॉन्स्टर नहीं आ रहे, उनके साथ में ना जो रेड जो जो माउस होते हैं, माउस टाइप के जो मॉन्स्टर होते हैं वो भी अटैक करने के लिए आ रहे हैं, उनकी क्वांटिटी बहुत ही ज़्यादा है। और हम देखते हैं कि वो दोनों ही है ना मेंबर आगे की तरफ भाग रहे होते हैं और उनके पीछे ना डिफरेंट टाइप के डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के मॉन्स्टर है वो पड़े होते हैं उन पर अटैक करने के लिए। तभी हम उस ओल्ड मैन को देखते हैं, वो बोलता है कि यंग मैन हमें यहाँ से भागना चाहिए, यहाँ पे है ना हम लोगों ने काफ़ी जो इंसान है पहले ही काफ़ी सारे लोगों की जो लाइफ है वो पहले ही खो दी है इन मॉन्स्टरों के कारण, मुझे लगता है अब आज के दिन में और भी काफ़ी लोगों की जो लाइफ है यहाँ पे जाने वाली है। और हम देखते हैं वहाँ पे जो सोल्जर होते हैं वो देख करके काफ़ी ज़्यादा नर्वस हो जाते हैं और बोलते हैं क्या ये तो इंसान को खाने वाले मॉन्स्टर है, ये फिर से आ गए, चलो भागो। और ये देख करके सभी लोग है ना वहाँ से भागने जाते हैं और एरोन भी वहाँ पे खड़ा खड़ा ये देख रहा होता है। और हम देखते हैं कि एक मॉन्स्टर आता है, आकर के है ना एक जो इंसान होता है उसकी खोपड़ी में बाइट कर लेता है, यानी उस इंसान का तो वहीं पे काम तमाम हो जाता है। और ओल्ड मैन देखता है कि अपना जो है ना तियान वहीं पे खड़ा है, मूवमेंट नहीं कर रहा, तो वो फिर से उसे हिलाता है और बोलता है कि यंग मैन तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम्हें अगर चोट नहीं लगानी है तो तुम्हें यहाँ से भाग जाना चाहिए, वरना तुम्हारी जो जान है उसकी गारंटी यहाँ पे कोई नहीं ले सकता। और हम देखते हैं कि अपना तियान उससे हाथ झटकाते झटकाता है, इसे देख करके ओल्ड मैन बोलता है यंग मैन तुम क्या करने की सोच रहे हो। तब अपना जो तियान है वो बोलता है कि आपने को है ना मेरे बारे में और ज़्यादा चिंता है वो करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब जो मेरी बॉडी है वो काफ़ी ज़्यादा फाइन है और अब मैं टोटली फाइन हूँ। और हम देखते हैं उसकी आंखों से चिंगारियाँ निकल रही होती है, मतलब वो सीधी सी बात है इन मॉन्स्टरों से लड़ने वाला है तो उसके अंदर विल पावर आ रखी होती है। तो वो इसी प्रकार से अपनी जो यिंग यांग चेन है उनको है ना पोर्टल से निकालता है और सामने की ओर जो मॉन्स्टर होते हैं उनके ऊपर अटैक कर देता है और उन रिंग को यिंग यांग जो उन चेन को ना यिंग यांग रिंग है उनके अंदर चेंज कर करके वो सामने की ओर उन सभी मॉन्स्टर पे अटैक कर देता है। और हम देखते हैं उस, उसके कारण कई सारे जो मॉन्स्टर होते हैं उस इंग्यान जो रिंग है उसके अंदर आ जाते हैं और काफ़ी सारे मॉन्स्टर इसके अंदर अपनी जो जान है वो गंवा देते हैं। ये चीज़ वहाँ पे खड़े जो बाकी के सोल्जर होते हैं वो भी देख रहे होते हैं, जिनमें से एक जो बंदा होता है वो बोलता है आखिर ये इंसान कौन है, ये इतना पावरफुल कैसे हो सकता है। तभी जो दूसरा बंदा होता है, दूसरा सोल्जर होता है, वो बोलता है कि मुझे लगता है ये भी किसी दूसरे वर्ल्ड से आया है और ये बंदा काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तभी हम देखते हैं उसके बीच में एक और जो इनका शायद है ना कमांडर होता है या हट्टा-कट्टा बंदा दिख रहा होता है, वो बोलता है वाकई में यार ये बंदा काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसके पास तो किसी प्रकार का मैजिक है, आखिरकार कौन इस, इस प्रकार के मॉन्स्टर से है ना निपट सकता था। और है ना वो मन में सोचता है कि आखिरकार इस पर्सन ने ये जो हवा के अंदर से जो चेन है वो कैसे निकाली, पक्का ये बंदा कोई ना कोई बड़ा मैजिशियन होगा। तभी हम देखते हैं कि जो अपना तियान होता है वो इन सभी मॉन्स्टर को अकेले हैंडल है वो नहीं कर पा रहा होता है। तो तियान होता है इन सोल्जर की ओर देखते हुए बोलता है हे अगर तुम लोग यहाँ से भागने की जो प्लानिंग है वो नहीं बना रहे हो तो आओ आकर के मेरी जो हेल्प है वो करो, और वैसे भी ये मॉन्स्टर है ना सभी जगह है, अगर तुम अभी भाग जाते हो तो बाद में कभी ना कभी तुम्हें ना इनका सामना वो करना पड़ेगा, और मुझे नहीं लगता कि फ्यूचर में है ना अकेले रह करके तुम इनका जो सामना कर सकते हो, और फ्यूचर में अगर हम लोगों को मरना ही है तो फिर आज क्यों ना मरे, हमें डर के मरने की क्या जरूरत है। और हम देखते हैं कि सभी मॉन्स्टर उसकी तरफ बढ़ रहे होते हैं और तभी अपना जो तियान यहाँ पर रुकता नहीं, वो सभी लोगों में और भी हौसला बढ़ाते हुए बोलता है कि आखिरकार तुम लोग, मुझे पता है कि तुम लोग अलग अलग जो डायनेसिटी है, अलग अलग जो वर्ल्ड है वहाँ से हो, लेकिन आखिर इस बात से ना क्या ही फर्क पड़ता है, अगर हम लोगों ने साथ मिलकर के जो काम है वो किया तो हम लोग सभी एक साथ सर्वाइवर हो सक, हो सकते हैं, और अगर हम लोगों को मरना ही है तो कम से कम हम डर के क्यों मरे, हमें कम से कम इनसे फाइट करके वो तो मरना चाहिए। अब ये सुनते ही जो वो हट्टा-कट्टा बंदा होता है वो बोलता है वाकई में यार इसकी बात में दम तो है, मैं मैं जो वांग हूँ मैं इस बंदे का ना साथ दूंगा और इन जो मॉन्स्टर उनके साथ फाइट करूंगा और इन सभी मॉन्स्टरों को है ना मारते हुए मरना यार काफ़ी अच्छी मौत होगी। ये सुनते ही जो बाकी बंदे होते हैं वो भी है ना काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और उनके अंदर भी सोल्जर ही तो होते हैं तो जोश आ जाता है। वो बोलते हैं कि हाँ बिल्कुल हमें अगर मरना ही है तो इन मॉन्स्टर को मारते हुए मरेंगे, कम से कम मैं मरने से पहले दस मॉन्स्टर को मार के मरूंगा। यही बात एक और सोल्जर बोलता है हाँ तुम सही बोल रहे हो कि हम लोग अपनी पूरी पावर लगाते हुए इन मॉन्स्टर को मारेंगे। और हम देखते हैं वो सभी लो, जो लोग होते हैं पहले ना अटैक नहीं कर रहे होते हैं, अब वापस जो सोल्जर आ जाते हैं और है ना सभी है ना मॉन्स्टर पे अटैक धीरे धीरे करने लग जाते हैं और सभी काफ़ी अच्छे से है ना उन मॉन्स्टर से निपट रहे होते हैं, लड़ रहे होते हैं। और ये चीज़ अपना तियान भी देख रहा होता है कि वाकई में ये बंदे तो काफ़ी हेल्पफुल हो गए और मन ही में सोच रहा होता है चलो ये अच्छी बात हुई। और हम देखते हैं ये लड़ाई काफ़ी देर तक जारी रहती है, लेकिन जो मॉन्स्टर होते हैं वो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे होते हैं और जो मॉन्स्टर कंटिन्यूसली आए जा रहे होते हैं और कुछ जो सोल्जर होते हैं वो घायल भी हो जाते हैं। और इसी प्रकार एक जो है ना सोल्जर होता है घायल होकर नीचे पड़ जाता है और वो सोचता है कि लगता है कि अब मैं मरने वाला हूँ, लेकिन चलो मैं जितना कर सकता था उतना किया और खुशी की बात तो ये मैं मरूंगा तो एक बैटल फील्ड के मरूंगा, युद्ध के मैदान में मरूंगा, कायरों की तरफ भागते हुए नहीं करूँगा, नहीं मरूंगा। मैंने जो अपने एक सोल्जर होने का पार्ट था वो अच्छे से निभाया, चाहे ना कुछ भी आ जाए मेरे सामने, मैं किसी भी चीज़ से ना वो डरने वाला नहीं हूँ। और हम देखते हैं कि अपना तियान भी उस सोल्जर को देख रहा होता है और वो सोचता है कि आखिरकार ये जो मॉन्स्टर है सारे के सारे कब मरने वाले हैं, ये तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। और हम देखते हैं उसका ध्यान है वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है और सामने की ओर से एक रेड कलर का मॉन्स्टर आता है और वो अपने हाथ में कुछ है ना लकड़ी टाइप का है ना कोई वेपन होता है जिससे ना सीधा तियान के पेट पे वार करता है। और हमें पता चलता है कि उसके वेपन में कुछ कटीले नुकीले ना जो वेपन वो लगे हुए थे, जिससे है ना जो अपने तियान को काफ़ी ज़्यादा गंभीर चोट लग जाती है, वो नीचे गिर जाता है और उसकी जो सोर्ड होती है वो भी साइड में पड़ जाती है। लेकिन अभी भी वो मॉन्स्टर है ना अपने तियान के ऊपर अटैक करने वाला होता है और इधर तियान की कंडीशन जो है ना पेट में जो बहुत ही डीप है कट लग जाता है। इसे देख कर तियान है वो सोचता है कि अरे यार मुझे तो बहुत ही ज़्यादा दर्द है वो हो रहा है और इस प्रकार से तो मैं अपनी पूरी ताकत का यूज़ है वो नहीं कर पाऊंगा। मतलब यहाँ पे अपनी जो तियान है उसका काम तमाम होने ही वाला होता है। तभी हम देखते हैं हवा के अंदर से एक जो कुल्हाड़ी होती है, गंडासी होती है और एक जो वेपन होता है वो घूमते हुए आता है और सीधा जा करके उस है ना मॉन्स्टर की गर्दन पे लगता है और मॉन्स्टर एक ही अटैक के अंदर नॉकआउट यानी वहीं पे फिनिश होता है। अब ये देख करके तो जो मॉन्स्टर होते हैं वो भी सरप्राइज होते हैं कि अचानक से ये अटैक कहाँ से आया। तो अपना जो तियान होता है वो भी क्यूरियस होता है कि आखिर ये अटैक किसने किया। तो वो पीछे की तरफ देखता है तो हम देखते हैं जो है ना गाँव वाले पहले भागे होते हैं वो सभी अपने ना कुल्हाड़ी फावड़ा जो भी दंताली होती है उनकी खेती करने के काम वाले वेपन उन्हीं का लेकर के आ जाते हैं और बोलते हैं कि ये तुम लोग वहीं पर रुको, हम लोग तुम्हें बचाने के लिए आ गए, तुम्हारी हेल्प करने के लिए आ गए। क्या हुआ वो सभी के सभी मॉन्स्टर है तो मॉन्स्टर क्या मरते नहीं? आखिरकार हम भी तो बहुत सारे लोग हैं, हमारे पास भी तो पावर है, हमें आखिरकार किस बात से वो डरना चाहिए। दूसरा बंदा बोलता है कि हाँ हम लोग है ना उस यंग मैन को फॉलो करेंगे, अगर क्या हुआ हम यहाँ पे मर जाते हैं, मरने से पहले कुछ मॉन्स्टर को तो अपने साथ लेकर के मरेंगे। तभी तीसरा बंदा बोलता है कि हाँ तुम सही बोल रहे हो, चलो चलते हैं और उन्हें बताते हैं मॉन्स्टर को कि वो हमें इतनी ईजिली है ना बुली वो नहीं कर सकते। और हम देखते हैं कि अपने ना जो तियान को काफ़ी ज़्यादा गहरा घाव लगा होता है, लेकिन वो इस चीज़ को देख करके काफ़ी ज़्यादा खुश होता है और बोलता है कि लगता है ये जो वर्ल्ड है इसके अंदर मुझे भी अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना होगा ताकि मैं भी काफ़ी लंबे समय तक सर्वाइवर है वो कर सकूँ। और हम देखते हैं कि जो तियान होता है वो यान को याद करते हुए बोलता है कि यान मैं जब तक तुम्हें फाइंड नहीं कर लेता उससे पहले मैं रास्ते के अंदर चाहे कितनी भी बड़ी से बड़ी मुसीबत ही क्यों ना आ जाए। और हम देखते हैं वो जोश के साथ खड़ा हो जाता है और बोलता है कि चाहे कितने ही बड़े से बड़े मॉन्स्टर है वो क्यों नहीं आ जाए, चाहे कितनी बड़ी से बड़ी जो इविल स्पीड है वो क्यों नहीं आ जाए, लेकिन मैं कभी भी है ना होल्ड बैक है वो नहीं करूँगा, कभी भी हार है वो नहीं मानूंगा, मैं कंटिन्यूसली आगे है वो बढ़ता जाऊँगा। और हम देखते हैं कि जो अपना तियान होता है उन मॉन्स्टर को मारने के लिए आगे की ओर बढ़ जाता है। हम देखते हैं सभी लोग बहुत ही खूंखार तरीके से सभी मॉन्स्टर को मारे जा रहे होते हैं। ऐसा लगता है कि आज तो पूरी धरती के ऊपर से है ना पूरे मॉन्स्टर का विनाश है वो कर देंगे, मतलब बहुत ही तगड़ा खून खराबा चल रहा होता है। और हम देखते हैं कि दो जो सोल्जर होते हैं, मतलब एक तरफ सोल्जर होता है एक तरफ विलेजर होता है, वो बोलता है लगता है जो मॉन्स्टर है वो हेजिटेट कर रहे हैं हमारे ऊपर अटैक करने के लिए, क्योंकि इनके जो नंबर है कंटिन्यूसली कम होते जा रहे हैं और इन्हें थोड़ा बहुत डर है वो लग रहा है। तो ये सुनते ही जो सोल्जर होता है वो बोलता है तो ठीक है हम लोग साथ मिलकर के इन बचे कुछ जो मॉन्स्टर है उन्हें फिनिश कर देते हैं। और हम देखते हैं इधर की अपना जो है ना तियान होता है वो भी लगा पड़ा होता है मारकाट मचाने में। और हम देखते हैं कि वो फाइनली अपनी जो सोर्ड होती है उसमें पूरी स्टैंड लगा करके सामने की ओर फेंक देता है और वो सोर्ड जा करके दो मॉन्स्टरों को एक ही साथ में मार देती है, मतलब पेट के आर पार हो जाती है, दो मॉन्स्टर एक ही साथ में मारे जाते हैं। और हम देखते हैं इसी प्रकार से थोड़े समय बाद में वहाँ पे लाशों के ढेर लग जाते हैं मॉन्स्टरों के, सभी जो मॉन्स्टर होते हैं यहाँ पे खत्म जाते हैं। और हम देखते हैं कि अपना जो तियान होता है वांग डू से पूछता है कि आखिरकार हमें कितनी कैजुअलिटी है वो हुई। तो वांग डाहू बताता है कि जो दस सोल्जर है वो मारे गए और जो तेईस नॉर्मल अच्छे लोग थे ना वो मारे गए और काफ़ी सारे ना जो इंजर्ड हो गए और उन लोगों को ट्रीट है वो किया जा रहा है। ये सुनते ही हम देखते हैं कि अपना जो तियान है थोड़ा सा उदास होते हुए बोलता है कि वो लोग सभी बहादुर लोग थे और वो बोलता है कि ठीक है मेरा नाम है ना ही तियान है, आखिरकार तुम्हारा नाम क्या है, मैं तुम्हें किस नाम से एड्रेस करूँ। तो जो वो बंदा है वो बोलता है कि मेरा नाम वांग डाहू है। तो ये सुनने के बाद में जो अपना तियान होता है वो बोलता है कि, कि ठीक है तुम डाहू आज से है ना जो ये सोल्जर होंगे इनको लीड करोगे, तुम अभी जाओ और जितने भी बैटल के अंदर सोल्जर मारे गए हैं उन सभी को है ना इकट्ठा करो और उनका अच्छे से है ना अंतिम संस्कार है वो कर देना, और ध्यान रखना कि है ना उनकी स्मेल से कोई मॉन्स्टर और ज़्यादा अट्रैक्ट है वो ना हो जाए। ये सुनने के बाद में जो है ना डाहू होता है वो बोलता है कि ठीक है मास्टर तियान, मैं ऐसा ही करूँगा। तभी जो विलेजर होते हैं वो अपने तियान के पास आते हैं और बोलते हैं कि हमारे बारे में क्या, आप हमें ना आपकी ताकत की जरूरत है, क्या आप हमें लीड है वो कर सकते हैं। तभी एक जो दूसरा बंदा होता है वो बोलता है कि हाँ ये बंदा सही बोल रहा है मिस्टर तियान, आप है ना ऐसे मानो कि हम है ना जो पूंछ का बिना सिर, बिना सिर कटे हुए स्नेक है, अगर हमारे सिर ही नहीं होगा तो हम किसी भी तरफ नहीं जा पाएंगे और अंत में हमारा जो है ना विनाश ही हो जाएगा, हम लोग सभी मारे जाएंगे। तो हमें आपकी लीडरशिप की जरूरत है, तो हम लोग चाहते हैं कि आप इस जो ये अपोकलिप्स आया हुआ है या फिर ये जो बुरी स्थिति पैदा हुई है इसमें हमारी जो लीडरशिप है वो करें। और हम देखते हैं ये सुनने के बाद में अपना जो, जो तियान है वो भी हैरान हो जाता है और वो मन में सोचता है कि ये जो है ना इंटरनल किंगडम जब से बना है मैं एंटर किया हूँ, मेरी भी जो है ना स्ट्रेंथ ताकत है इतनी ज़्यादा नहीं है कि मैं सभी जो खतरे हैं उनसे ना अकेले लड़ सकूँ, मैं भी है ना उनके सामने कमज़ोर पड़ सकता हूँ, लेकिन अगर ये लोग मेरे साथ होंगे तो मैं अपनी जो पावर उसको धीरे धीरे बढ़ा पाऊंगा और जब मुझे मोस्टों के साथ फे-, फेस करना होगा या मुझे जो ट्रेजर वो कलेक्ट करने होंगे तो मैं इनका यूज़ कर सकता हूँ और हम लोग साथ मिलकर एक ग्रो है वो कर सकते हैं। तो ये सुनने के बाद में अपना जो तियान होता है वो बोलता है ठीक है, आप लोग इतना ही कह रहे हैं कि है ना मैं तुम लोगों को इस रिस्पेक्ट पाने के लिए कैपेबल हूँ, तो मैं अब से तुम लोगों को यहीं से ना लीड है वो करूँगा, तो अब से तुम लोग सभी है ना एक साथ काम करोगे, हम लोगों का काम होगा एक साथ रह करके सर्वाइवर है वो करना। और हम देखते हैं कि अब है ना जो तियान अपने उसका थोड़ा सा नाम है वो चेंज कर देते हैं। अपने जो तियान का नाम है ई तियान जिंग, तो अपने इसे ई बुलाएंगे क्योंकि ताकि है ना अपने जो मास्टर ई, ई है वो बोलने में ईजी रहे, अपने इसे मास्टर ई या ई बुलाएंगे सिर्फ। जब है ना इंटरनल वर्ल्ड के अंदर आया तो थोड़ा बहुत इसके नाम में भी तो चेंज होना चाहिए ना, तो ठीक है। हम देखते हैं जो ई के भाषण के बाद में सभी लोग खुश जाते हैं और बोलते हैं कि हाँ हम लोग आप ही को सुनेंगे मास्टर ई, अब से अब आप हमारे लीडर होंगे। और जो दूसरा बंदा होता है वो बोलता है कि अब हमारी जो सर्वाइवर की बागडोर है वो आप ही के हाथ में, और हम लोग साथ मिलकर के इस सर्वाइवर को आराम से सर्वाइवर कर पाएंगे। और हम देखते हैं पीछे जो ओल्ड मैन होता है वो आगे आता है और बोलता है मिस्टर ई, हम लोग है ना ये जो मॉन्स्टर है, जो ग्रीन स्किन मॉन्स्टर और जो रेड वाले मॉन्स्टर, उनके जो मीट का यूज है फूड के लिए कर सकते हैं, जिससे हमारे फूड को लेकर के जो कमी है वो प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। और वो फिर एक पहाड़ी की ओर इशारा करते हुए बोलता है कि और हम अपना जो कैंप है यहाँ से उस पहाड़ी है ना उस वैली की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे एंटर करने का सिर्फ एक ही रास्ता है और वहाँ पे है ना डिफेंड करना बहुत ही आसान है और अटैक करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, तो वो है ना स्ट्रेटेजिकली अपनी जो लोकेशन है बहुत ही अच्छी रहेगी। ये देख करके है ना अपना जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और बोलता है कि अगर सर आखिरकार मैं आपको किस नाम से एड्रेस करूँ, तो जो वो व्यक्ति है अपना नाम है ना हुआंग चेन यान बताता है और वो बोलता है कि हम लोग पहले भी मिल चुके हैं, मतलब शुरू में मिला था ना, ये वही तो ओल्ड मैन है। अब इसका नाम सुनने के बाद में अपना जो ये होता है काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और वो सोचता है कि ये बंदा हुआंग चेन यान ये तो है ना उस बंदे का है ना फादर इन लॉ नहीं है क्या। वाकई में यार जो वर्ल्ड है रियलिटी में एक दूसरे के साथ जो मर्ज है वो हो चुके हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट डायनेस्टी के लोग हैं वो अलग अलग जगह आ चुके हैं। तो हम देखते हैं कि अपना जो ये होता है वो बोलता है ठीक है ओल्ड हुआंग, अब से है ना तुम्हें ना तुम्हें चार्ज दिया जाता है विलेज के जो सभी लोग हैं उनके खाने से संबंधित प्रिपरेशन का और उन्हें अच्छे से जो खाना है वो खिलाने का। और हम देखते हैं कि वो अपनी जो डायमेंशन की पावर होती है उसका यूज़ करते हुए वहाँ पे ना बहुत सारी जो लोहे की कढ़ाइयाँ हैं वो निकाल देता है और वह अपना जो है ये आगे बोलता है कि हम लोग है ना खाना खाने के बाद में जो वैली है उसकी तरफ मूव करेंगे तो हमें पहले अपना जो खाना है वो खा लेना चाहिए। और हम देखते हैं कि लोहे की कढ़ाई को देखकर सभी लोगों की आंखें खुल जाती है और वो लोग काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं और बोलते हैं क्या लोहे की कढ़ाइयाँ, वो भी इस ज़माने में। भाई कुछ एंशिएंट टाइम के लोग होते हैं तो लोहा यार बहुत ज़्यादा रेयर होता था, तो अपने जो ई के पास मिल जाए तो उन्हें सरप्राइज तो होगा ही। कुछ लोग बोलते हैं वाकई में यार ये इंसान तो गॉडली इंसान है, भगवान के टाइप का इंसान है, ये तो हवा में से कुछ भी क्रिएट कर सकता है, इसके लिए कोई भी चीज़ असंभव नहीं है। एक बंदा बोलता है यार ये कोई मुझे लगता है बहुत ही बड़ा मैजिशियन है, इसीलिए इसकी जो आइडेंटिटी कोई सिंपल नहीं हो सकती। वाकई में यार हमने इसे चूज़ करके काफ़ी अच्छा किया, हमें इसी पर्सन को आगे फॉलो करना चाहिए। तभी हम देखते हैं एक इंसान के मुंह में पानी आ रहा होता है, वो बोलता है कि मैं आग जलाने के लिए जो लकड़ी है वो लेकर के आता हूँ। और एक जो लड़की खड़ी होती है वो बोलती है कि मैं खाना बनाने के लिए पास ही में जो रिवर है वहाँ से पानी लेकर के आ जाती हूँ। और सभी लोग खुश जाते हैं, बोलते हैं कि चलो चलते हैं, हम सभी लोग साथ में मिलकर के काम करेंगे। फिर इसी प्रकार थोड़े समय बाद में हमारा सीन है वो शिफ्ट होता है। तो एक डायमेंशन स्टोन होता था जिसे अपने ना ई ने ऑब्जर्व कर लिया था, जिससे उसके पास एक ना डायमेंशन की पोर्टल आ गया होता है, एक जगह आ गया होता है, स्टोरेज आ गया होता है, वो अभी उसी उसी जगह पे होता है। और वहाँ पे खड़े खड़े वो सोच रहा होता है अगर मैं ध्यान से सोचूं तो जो यान है जिसे ना उन्होंने ना बड़ी बड़ी हस्तियों ने कैप्चर वो कर लिया है, तो वो अभी है ना मेरी यान के ऊपर, मेरी सिस्टर के ऊपर किसी प्रकार का कोई संकट वो नहीं होगा, क्योंकि वो लोग सभी चाहते होंगे कि जो बड़े बड़े जो ब्लेसिंग बरसी है भगवान की जिन लोगों के ऊपर, जिन लोगों के पास अच्छा कल्टीवेशन बेस है, उन्हें अपने अपने ना जो क्लैन उसमें ले ले और उन्हें अच्छे से न्यूट्रिशन करके उन्हें पावरफुल है ना स्टूडेंट है अपने क्लैन के बनाए, ताकि उनका क्लैन है वो राइज कर सके। और मुझे लगता है कि वो लोग है ना जो हेवन और अर्थ के चुने हुए लोगों को इसी प्रकार अपने साथ ले गए, क्योंकि हम लोग सभी अर्थ के लोग थे तो हमारे पास काफ़ी अच्छी ट्रेचर और काफ़ी अच्छी स्किल्स थी, तो ये सोच करके वो अपने क्लैन में ले गए कि इनका ना फाउंडेशन अच्छा है तो इन्हें और भी ज़्यादा ऊपर तक भेजा जा सकता है, जिससे हमारा जो क्लैन है वो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो सके। इसका मतलब यही हुआ कि जो यान है अभी वहाँ पे सेफ रहेगी। और वो सोचता है कि अभी इतनी बड़ी फाइट हुई उसके बाद में जो मेरी यिंग यान जो लोग थी वो पाँच से बढ़कर के छः चेन में कन्वर्ट हो गई। लेकिन जो सोचने वाली बात यह है कि इतने सारे मॉन्स्टर को मारने के बाद में एक भी जो ट्रेजर है वो बाहर नहीं आया। कम से कम जो बेसिक स्पिरिट मोती था वो भी है ना फॉर्म नहीं हुआ। आखिरकार ये चक्कर क्या है? तो इसका शायद एक ही कारण हो सकता है कि जो ये फैंटेसी वर्ल्ड है वो रियलिटी में चेंज हो गया और ये सारी चीज़ें ना अभी रियल लाइफ के अंदर आ गई है, तो इसीलिए ना इन चीज़ों का ना फॉर्म होना बंद हो गया होगा। जिस प्रकार की परिस्थितियाँ हैं उन्हें देख करके मुझे ऐसा लग रहा है कि जो है ना स्पीड मोती है या फिर किसी प्रकार का ट्रेजर है उसे प्राप्त करना और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। और हम देखते हैं कि वो अपने स्पेस स्टोरेज में उन ट्रेजर को देखते बोलता है लेकिन मैं काफ़ी लकी था कि मैंने बहुत सारे जो ट्रेजर वो पहले से ही ना अपने स्टोरेज के अंदर रख लिए थे और मेरे पास काफ़ी अच्छे है ना जो ट्रेजर अवेलेबल है। तभी उसे सामने की ओर एक जो ट्रेजर वो चमकता हुआ दिखाई देता है, उसे देखते हुए सोचता है आखिरकार ये किस प्रकार का ट्रेजर है जो इतना साइन है वो कर रहा है। तो वो ना उस ट्रेजर को अपने पास है वो बुला लेता है और अपने पास बुलाने के बाद में उस मोती को तोड़ देता है। मोती को तोड़ने के बाद में हम देखते हैं कि उसके हाथ में एक जो प्लेटिनम विलेज बिल्डिंग टोकन आ जाता है और हमें बताया जाता है कि इस ना टोकन का क्या यूज होता है। मतलब जिस बंदे के पास में भी ये जो टोकन होगा उससे वो अपना एक खुद का विलेज है वो बना सकता है और उसके पास ये आ जाएगी कि वो उस विलेज का है ना जो चीफ है वो बन जाए, मास्टर है वो बन जाए और उसे कंटिन्यूसली अपने विलेज को डेवलप करना है, एक्सपेंड करना है और इंप्रूव करना है और इसी प्रकार से कंटिन्यूसली उसे ग्रो करवाना है। अपना जो ये होता है वो सोचता है कि जैसे मैंने जो प्लेटिनम विलेज बिल्डिंग टोकन है वो अपने हाथ में पकड़ा, जो बहुत सारी जो है ना विलेज बिल्डिंग की जो नॉलेज है मेरे दिमाग में आ गई। क्या इसका मतलब ये है कि ये जो टोकन है डायरेक्टली जो ज्ञान को मेरे दिमाग के अंदर डाल रहा है? नॉलेज आई होती है वो हमें बताने लगता है कि जो विलेज बिल्डिंग टोकन है वो अलग अलग रैंक है उनके अंदर डिवाइडेड होता है। सबसे पहले आयरन, ब्रॉन्ज, सिल्वर, गोल्ड और सबसे लास्ट में प्लेटिनम।
और ये जो है ना इंटरनेट किंगडम है, इसके अंदर आपको कोई विलेज बनाने का टोकन हाथ में लग जाए तो ये एक तरह का इस प्रकार का साइन है कि आप किसी है ना विलेज के लीडर है वो बन सकते हैं, ये साइन होता है। और आप अपने जो विलेज है उसको कंटिन्यूसली डेवलप करके विलेज से एक जो टाउन है वो बना सकते हैं, टाउन से एक बहुत बड़ी सिटी है वो बना सकते हैं, सिटी से एक जो इंपीरियल सिटी है वो बना सकते हैं, और इंपीरियल सिटी से फिर एम्पायर है वो भी बना सकते हैं। इस प्रकार की इस टोकन के अंदर पावर होती है। ये सोच करके है ना वो और भी ज़्यादा खुश होने लगता है, वाकई में यार ये जो विलेज बिल्डिंग टोकन है ये सबसे हाईएस्ट रैंक का विलेज बिल्डिंग टोकन है। इसकी मदद से है ना तो मैं आराम से इस इंटरनेट वर्ल्ड है, ये जो नया किंगडम आया है इसके अंदर अपनी जो नींव है वो रख सकता हूँ और आराम से अपना एक जो विलेज है वो बसा बसा सकता हूँ। फिर हम देखते हैं कि वो है ना रियल वर्ल्ड में वापस आ जाता है स्पेस स्टोरेज से। और जो ये है अभी ये सोचने लगता है कि मुझे ना एक बार में एक ही कदम है वो लेना चाहिए, मैं जल्द ही है ना इसी प्रकार स्ट्रॉन्गर भी हो जाऊँगा और एक अच्छा है ना स्ट्रॉन्गर जो लीडर है वो भी बन जाऊँगा। मुझे ना ज़्यादा से ज़्यादा जो सिटीजन है उन्हें गैदर करने और जो सोल्जर होंगे उन्हें कमांड करने होंगे, और इनकी हेल्प से मैं जल्द ही जो है ना यान है, जो जिन है और जो बाकी लोग हैं उन्हें भी ढूंढ पाऊँगा। और हम देखते हैं वो इसी प्रकार से सोच रहा होता है तो उसके पीछे से बहुत ही तेज़ रोशनी वो निकलती है और उस रोशनी के साथ एक जो मैसेज होता है सभी जगह जो फ्लोट है वो होने लग जाता है। और इस मैसेज के अंदर लिखा आता है कि मेरा नाम लियो बैंग है और मैंने लियो यांग जो विलेज है वो बसाया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि सभी लोग यहाँ पे आएंगे और जो भी टैलेंटेड लोग हैं यहाँ पे आकर के अपना अपना इस विलेज के अंदर कॉन्ट्रीब्यूशन है वो दे सकेंगे। ये मैसेज सुनने के बाद में अपना जो ये होता है वो सोचता है क्या किसी बंदे ने ये मैनेज कर लिया एक जो विलेज है वो सबसे पहले है ना बनाने के लिए। जैसा कि मेरे दिमाग में इन्फॉर्मेशन दौड़ रही है, मुझे पता चला है कि जैसे विलेज बिल्डिंग टोकन उसका यूज़ करते हैं तो जैसे विलेज बनता है तो उसकी घोषणा पूरे वर्ल्ड के अंदर सभी लोगों को सुनाई देगी भाई इस है ना विलेज का अभी अभी जो निर्माण है वो किया गया है। लेकिन मैंने इस चीज़ की उम्मीद है वो नहीं की, की थी कि ना कोई बंदा इतना जल्दी है ना जो विलेज वो अपना बना लेगा। वैसे है ना ये बात सेंस ही बनाती है क्योंकि सभी जो वर्ल्ड है वो आपस में मर्ज हो गए हैं। अगर आप जितनी जल्दी है ना एक विलेज है उसे स्टेब्लिश करोगे तो आप उतनी ज़्यादा एडवांटेज है उसमें रहोगे। तो मुझे भी है ना ज़्यादा वेट नहीं करना है और मुझे भी जल्द से जल्द अपना जो विलेज है वो बनाना चाहिए। अभी जो स्काई लॉर्ड होता है वो पहचाना जाए लियो बैंग ये तो वही बंदा है ना जिस जो है ना हान डायनेस्टी का फाउंडर था और हान डायनेस्टी एक बहुत ही बड़ी डायनेस्टी थी अपने समय की। तभी दूसरा बंदा बोलता है कि आएगा ये है ना हर हर बंदे के पास इसकी जो वॉइस है वो पूरे एंटायर कॉन्टिनेंट के अंदर कैसे पहुंच रही है, इसने ये चीज़ करने के लिए कैसे मैनेज किया। और ये बात अपना जो है ना ये वो भी सुन लेता है और बोलता है अच्छा तो ये वही बंदा है, ये वही लेजेंडरी बंदा है जिसने जो हान डायनेस्टी है उसकी फाउंडेशन है वो रखी थी। वाकई में यार ये बंदा प्लेटिनम जो विलेज टोकन था उसको डिजर्व करता है क्योंकि ये इसकी फेथ में लिखा हुआ था और इस प्रकार के बंदों के बीच में जो मेरा नाम गुजरेगा तो वाकई में ये काफ़ी अच्छी चीज़ होगी। और इसी प्रकार से हम देखते हैं तीन और नए विलेज बनते हैं जिसमें एक व्यक्ति होता है जो झाओ कांग इन, उसने हैप्पी विलेज बनाया होता है और वो सभी टैलेंटेड बंदों को अपने पास बुला रहा होता है। और इसी प्रकार इसी का शायद एक भाई होता है जिसका नाम भी है ना इसी से मिलता जुलता होता है, झाओ कांग ई, उसका इन था इसका ई होता है। इसके विलेज का नाम जिलिंग विलेज होता है और ये बोलता है कि मैं सिंसियरली जो टैलेंटेड लोग हैं उनका welcome करूंगा। इसी इसी प्रकार एक और व्यक्ति ने अपना विलेज बनाया होता है जिसका नाम होता है जू टी बा और इसके ना विलेज का नाम होता है बाटिया विलेज और ये बोलता है कि मैं है ना सभी लोगों को प्रोटेक्ट करूंगा। इसी प्रकार से इन नए विलेज की घोषणा जो कॉन्टिनेंट के चारों कोने है वहां तक पहुंच जाती है। तभी हम देखते हैं उधर विलेज का एक जो बंदा होता है वो बोलता है यार झाओ कांग तो वही बंदा नहीं है क्या जिसे उसके भाई ने मरने तक जो जहर है वो दे दिया था, उसका छोटा भाई और कोई नहीं झाओ कांग ही होता है। ये सुनते ही एक पास में जो लेडी होती है वो बोलती है इसका मतलब ये है कि भविष्य के अंदर जब ये एक दूसरे से मिलेंगे तो फाइट है वो करने वाले हैं। अब उनकी ये बातें सुनकर के अपना जो ये होता है वो मन में सोचता है वाकई में ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, एक फाइट वो भी वॉरियर के बीच में, एक वॉर जो हीरोज के बीच में, जो इस चाओस के अंदर है ना पैदा हुए हैं। वाकई में यार ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, वो होने वाली है। अभी जो फाइट होगी वो है ना बहुत ही ज़्यादा लेजेंडरी बंदे उनके बीच में हो गई और इस प्रकार की फाइट करने में वाकई में बहुत ज़्यादा मज़ा है वो आने वाला है। और हम देखते हैं कि ये जानने के बाद में अपना जो है ना ये होता है काफ़ी ज़्यादा खुश होता है होता है और उन सभी से ना पंगा लेने के लिए या उन सभी से ना कॉम्पिटिशन है करने के लिए तैयार होता है। क्योंकि अब है ना इन्होंने अपना विलेज बना लिया है तो ये भी अपना विलेज बनाएगा, तो हमेशा ही जो विलेज विलेज है ना या तो दोस्त हो सकते हैं या फिर दुश्मन हो सकते हैं, तो अपने ना हो सकता है ज़्यादा चांस दुश्मन के ही हो, तो इस प्रकार से ना उनसे मुकाबला तो करना ही पड़ेगा। तो अपना ये यही सोच रहा होता है इन प्रकार के इस प्रकार के बंदों से मुकाबला करने में काफ़ी मज़ा आएगा। और हम देखते हैं कुछ समय बाद में वो उस वैली की तलहटी में आ जाते हैं और इस वैली को देख करके अपना जो यिन होता है वो सोचता है वाकई में यहाँ का जो मैदान है काफ़ी साफ है, एकदम समतल है और यहाँ पे ना डिफेंड करना काफ़ी आसान है और अटैक करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि चारों ओर पहाड़ है, आने का एक रास्ता है तो ईजिली ये डिफेंड हो सकता है। एक रास्ते से आने के कारण जो क्वांटिटी में जो सैनिक वो भी नहीं आ सकते, तो उसको आराम से डिफेंड है वो किया जा सकता है। और चारों ओर माउंटेन है तो ये वेदर भी काफ़ी अच्छा रह सकता है और जो पहाड़ होने के कारण उससे जो पानी यानी पास में जो नदी है तो पीने के लिए पानी है वो भी अच्छा हो जाएगा। यानी बेसिकली तौर पर ये कहें तो यहाँ पे अपना जो कैंप है वो लगाने के लिए काफ़ी सारी जो फंडामेंटल चीज़ें अवेलेबल है, तो अपना जो फाउंडेशन है काफ़ी अच्छा है यहाँ पे लग सकता है। और हम देखते हैं कि अपना जो ये होता है वो सभी लोगों को बोलता है कि सभी लोग मेरी बात ध्यान सुनो, तो सभी लोग भी है ना अपने ही जो मास्टर ही है या फिर जो विलेज लीडर ही है उसकी बात सुनने लग जाते हैं और बोलते हैं कि हम सभी लोग अलग अलग वर्ल्ड के मर्ज होने के बाद में अलग अलग जगह से आए हैं, तो इस है ना वर्ल्ड के अंदर अब काउंटलेस है ना वॉरियर है और है ना काउंटलेस लॉर्ड राजा महाराजा है और है ना अलग अलग कॉन्टिनेंट से आए हुए जो मान मान हस्तियाँ हैं। लेकिन मैं आप आप लोगों को आज एक बात क्लियर कर देता हूँ कि हम में से कोई भी एक भी बंदा एक दूसरे से बेटर नहीं है, हम सभी है ना समान लेवल पर एक, एक दूसरे में किसी प्रकार का कोई भेद नहीं है, मतलब इक्वलिटी की बात कर रहा होता है, सीधी सी बात ये है अपना ही। और आप लोगों को मेरे पीछे जो जगह दिख रही है, हम लोग वहाँ पे है ना अपना घर है वो बनाएंगे जो हम लोगों से विलेज करे जो बिलोंग करेगा। हम लोग ऐसा विलेज बनाएंगे जो सिर्फ और सिर्फ हम लोगों से ही बिलोंग करेगा। अब ये सुनते ही सभी लोग काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं, क्या एक विलेज, क्या अब हम लोगों को यहाँ पे ना चल करके हाथों से फिर से घर वगैरह भी बनाने पड़ेंगे क्या? तो अपना जो ये होता है उन लोगों का डाउट है वो क्लियर करता है कि ये देखो सभी लोग मेरी बात ध्यान सुनो, मेरे पास अभी हाथ में एक बहुत ही रेयर ट्रेजर अवेलेबल है, इसे बोलते हैं प्लेटिनम विलेज बिल्डिंग टोकन। इसकी मदद से मैं जो एक विलेज है उसे बड़े ही आसानी से बना सकता हूँ जो सिर्फ से और सिर्फ हम ही लोगों से बिलोंग करेगा। और इस टोकन की वजह से हम लोग एक ऐसी जगह को पा लेंगे जिसे हम अपना घर कह सकेंगे, एक ऐसी छत पा लेंगे जो हमें बारिश और हवा और आंधी से बचाएगी, एक तरह की जो शील्ड है वो हमें मिल जाएगी। अब ये सुनते ही सभी लोग काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि ये तो अच्छी बात है, वाकई में हमारे जो विलेज चीफ है काफ़ी ग्रेट है, हमने अच्छा किया इनका है ना जो है ना फॉलो करके। और हम देखते हैं ये सुनने के बाद में अपने जो डाहू होता है और जो है ना हुआंग होता है दोनों ही खुश होते हैं, स्माइल देते हैं। फिर जो मास्टर ही होता है या विलेज मास्टर ही होता है वो बोलता है कि हमें अपने जो विलेज का नाम है अब से हम हम लोग अपने जो विलेज का नाम जुआन हुआंग रखेंगे। और हम देखते हैं हमें आसपास का जो एनवायरनमेंट है दिखाया जाता है कि है ना जहाँ पे जो लोकेशन अपने है ना ये ने सोची होती है वहाँ पे आसपास में नदी है और काफ़ी अच्छी है ना लोकेशन है। और हम देखते हैं फाइनली अपने जो ये है ना अपने हाथ पे जो कट है वो लगाया होता है और उस कट करने के बाद में उस टोकन के ऊपर ब्लड डाला होता है जिससे है ना वो जो टोकन वो चमकने लग जाता है और एक तरह से वो एक्टिवेट हो जाता है और उसके अंदर से भी वही तेज़ रोशनी है वो निकलने लगती है और अपना ये सभी लोगों को है ना मैसेज है वो देने लगता है कि मेरा नाम ई तियान जिंग है और मैं ना जो फाउंडर हूँ जो जुआंग हुआंग है उस विलेज का, मैं सभी लोगों को है ना इक्वली ट्रीट करूंगा और यहाँ पे है ना इस चाओस के अंदर एक अपना जो घर है कहलाने वाला एक जगह है वो बिल्ड करूंगा, इसलिए जो भी है ना मुझे फॉलो करना चाहते हैं वो लोग आ सकते हैं और अपने है ना एक घर के रूप में इस जगह आ सकते हैं। और मैं जो ई टियान जिंग है, मैं तुम्हें ना जो सेफ्टी की गारंटी है बस वही दे सकता हूँ। ये देख करके जो बाकी विलेज होते हैं वो बोलते हैं वाकई में यार ये कितने कूल लग रहे हैं। एक बंदा बोलता है यार जो मिस्टर ई है वो भी है ना सेम चीज़ें कर सकते हैं जैसे कि वो बाकी लोग कर रहे थे, उनकी भी आवाज़ पूरे वर्ल्ड के अंदर गूंज रही है। तो एक और बंदा बोलता है लगता है कि जो मिस्टर ई है अपने जिस वर्ल्ड से आए हैं वहाँ के कोई ना बड़ी बड़ी जो महान हस्ती है वो रहे होंगे। और हम देखते हैं हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है एक और जो है ना विलेज होता है उसकी ओर। उसके अंदर एक बंदे ने ये भी ये नाम सुन लिया होता है ई तियान जिंग, और वो सोचता है ये जो बंदा है कुछ ना कुछ तो है, तभी इसको है ना इस प्रकार का टोकन है वो मिला है। लेकिन तुम चिंता मत करो है ना, इस वर्ल्ड के अंदर बहुत सारे जो वॉरियर है वो राइज हुए हैं, लेकिन जो मेरी हान डायनेस्टी है वो फिर से एक बार यहाँ पे खड़ी होगी और सभी लोगों पर राज करेगी। और हमें पता चलता है कि ये और कोई सा विलेज नहीं, वही विलेज होता है जिसे है ना जो हान डायनेस्टी के फाउंडर लियो बैंग ने बनाया होता है, जिसके विलेज का नाम होता है लियोंग यांग। इसी प्रकार एक और विलेज के मास्टर जो जुआंग वांग इन होते हैं वो भी है ना अपने जो इन होते हैं उसके विलेज को नोटिस कर लेते हैं और सोचते हैं कि ये विलेज इतनी आसानी से नहीं बनने वाला, विलेज बनाने में अपना जो खून है वो बहाना पड़ता है। और हम देखते हैं वापस से हमारा सीन शिफ्ट होता है इनकी ओर। हम देखते हैं जिस जगह पे वो खड़े होते हैं वहाँ से जमीन हिलने लगती है और जमीन के अंदर से बाहर कुछ निकलने लगता है। और हम देखते हैं ये देख कर सभी लोग काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं। हम देखते हैं वहाँ पे एक जो विलेज का गेट है वो बन जाता है और उस विलेज के गेट के ऊपर ना विलेज का नाम लिखा हुआ आता है जुआन हुआंग। ये देख करके जो हुआंग है काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज वो हो जाता है और वो बोलता है वाकई में यार ये तो मिरिकल है, मिरिकल। जो मिस्टर ई है उनके पास तो भगवान का हाथ है, भगवान की ताकत है। और पीछे से ना जो डाहू होता है वो बोलता है वाकई में ये चीज़ तो अनबिलीवेबल है। और हम देखते हैं जो ई होता है वो बने हुए गेट के ऊपर चढ़ता है और सभी लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करते हुए बोलता है कि सभी लोग मेरी बात ध्यान सुनो, ये जो जुआंग हुआंग विलेज बनाया है ये आज से हमारा जो घर है वो होने वाला है। तो है ना इस चाओस वाली दुनिया के अंदर हम लोग एक दूसरे की हेल्प करेंगे और है ना एक साथ फाइट करेंगे, एक साथ रहेंगे और हम है ना एक जो पीसफुल ज़िंदगी है वो यहाँ पे सेटल डाउन है वो करेंगे। हम देखते हैं तभी ये बात सुन के जो डव होता है अपने घुटने पे आता है और वो ग्रीटिंग करता है, ग्रीटिंग विलेज चीफ। और हम देखते हैं कि वो आगे बताता है कि जो मेरी मदर है उन्होंने मुझे एक बार कहा था कि अपनी जो डायनेस्टी है उसके साथ हमेशा लॉयल रहना और हमेशा अपने जो जनरल है, अपने जो चीफ है उसको है ना ग्रीट करना, उसकी बात को मानना। तो है ना मिस्टर ई, अब से आप मुझे कोई भी ऑर्डर है वो दे सकते हैं, आपको किसी प्रकार की हेजिटेट है वो करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं भी जुआन हुआन विलेज का अब एक सदस्य हूँ, ये भी मेरा घर है। तो है ना आप बिना किसी हेजिटेट के मुझे ऑर्डर है वो दे सकते हैं और मैं उसका रिफ्यूज़ है वो नहीं करूँगा, आपके हर ऑर्डर की पालना है वो करूँगा। ये सुनते ही सारे जो विलेज के लोग होते हैं वो एग्री हो जाते हैं और बोलते हैं कि हाँ तुम सही कह रहे हो, ये जुआन हुआ विलेज हमारा आपसे घर होगा और हम लोग साथ में रह करके है ना इसको प्रोटेक्ट करेंगे, चाहे इसको प्रोटेक्ट करते हुए हमारी जो जान है वही क्यों ना चल जाए, लेकिन हम इस विलेज को डिस्ट्रॉय वो नहीं होने देंगे। और इस प्रकार का जोश दे करके अपना जो ये होता है, चलो ये अच्छी बात है। अब मैं आप लोगों को एक बात और क्लियर कर देता हूँ। अब ये बात है ना मैटर नहीं करती कि आप है ना अमीर है, गरीब है, आप किस जेंडर के हैं, आप किस एज के हैं, सभी लोगों का है ना इस विलेज के अंदर स्वागत रहेगा। बस जो लोग साथ मिलकर के कंधे से कंधा मिला करके ना इस विलेज का डेवलपमेंट करने में हेल्प करना चाहते हैं वो आ सकते हैं और इसे अपना जो घर है वो बना सकते हैं। आज से हम सब लोग है ना काफ़ी ज़्यादा मेहनत करेंगे इस विलेज को खड़ा रखने के लिए। और हम देखते हैं सभी लोग है ना जोश से विलेज का नाम चलाने लगते हैं कि जुआन हुआंग जो विलेज है उसकी जय हो, और सभी लोग है ना नारे लगाने लगते हैं क्योंकि उन्हें एक जो नया घर है रहने के लिए मिल चुका है। और आगे हम देखते हैं अपना ई है जो ओल्ड हुआंग है उसे ऑर्डर देता है कि आप ओल्ड हुआंग जाइए और सभी जो आदमी है उनको इकट्ठा कीजिए और उन्हें जो लकड़ियाँ वो काटने का और घर बनाने का काम है वो दीजिए। साथ साथ सभी जो औरतों हैं, महिलाओं हैं, उनको इकट्ठा कीजिए, उन्हें जो मॉन्स्टर की स्किन है वो सुखाने के लिए बोलिए ताकि रात को सर्दी के समय हम उस स्किन का है ना जो अपने आप को गर्म रखने के लिए यूज है वो कर सकें। ये सुनने के बाद में जो हुआंग है वो बोलता है कि हाँ मैं अपना काम अच्छे से करूँगा क्योंकि मैं भी इस गाँव का एक जो है ना पार्ट हूँ, तो मैं अपने विलेज के डेवलपमेंट के बेस्ट से बेस्ट चीज़ें वो करूँगा। तो आगे जो अपना ये है वो बोलता है कि है ना मैं आपको ना एक और जॉब है वो देना चाहता हूँ कि तुम ज, आप जाओ और जा करके ना जो इस विलेज के अंदर कितने जो लोग हैं वो है ये काउंट करो और साथ साथ उनके पास किस प्रकार की स्पेशल एबिलिटी है और हमें अपने जो विलेज के डेवलपमेंट के लिए जो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड लोग हैं वो चाहिए। तो ये सुनने के बाद में जो हुआंग है वो बोलता है कि एक्चुअली मैं भी इसी बारे में सोच रहा था। तो ये जॉब सुनने के बाद में जो ये होता है अपनी कंपनी की तरफ जाने लगता है और बोलता है कि अगर ऐसी बात है तो ये सारी चीज़ें मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, आप है ना इसे अच्छे से हैंडल है वो कर लीजिए। और फिर हमारा सीन शिफ्ट होता है, हम देखते हैं जो ये होता है खड़ा खड़ा सोचता है कि इस जगह को है ना जो बुनियादी चीज़ के साथ है ना और भी चीज़ों की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है और जिस प्रकार से है ना ये वर्ल्ड मर्ज हुआ है उसके बाद में मुझे ऐसे लग रहा है कि ये पूरा वर्ल्ड एक जो एशियन टाइम है वो बन गया जहाँ पे है ना टेक्नोलॉजी बिल्कुल भी ना मात्र की नहीं है। तो मुझे लगता है मुझे भी है ना जो समय के अनुसार है ना अपना जो रूप है वो चेंज कर लेना चाहिए, स्टाइल है वो चेंज करना लेना चाहिए। और हम देखते हैं कि वो अपने जो ड्रेस सेंस है उसे चेंज कर लेता है और बोलता है कि हाँ अब ये लुक है ना मेरे पे काफ़ी अच्छा बेटर लग रहा है। और हम देखते हैं जैसे ही वो अपने रूम के अंदर जाता है तो उसके पैर के नीचे बहुत ही तेज जो लाइट है वो चमकने लगती है। इसे देख करके वो सोचता है कि अब आखिरकार ये क्या चीज़ है, आखिरकार यहाँ पे स्ट्रेंज चीज़ क्या होने लग गई। हम देखते हैं वो अपने जो space dimensional storage space storage होता है वहाँ पे जाता है तो वहाँ पे जो है ना हेवंस बुक होती है वो है ना चमकने लगती है और वो गाइडेंस देने लगती है। जो क्यूआई पुल है वो आपके गांव जुआन हुआंग विलेज को प्रोटेक्ट करेगा और ये जो गोल्डन फिश है ये आपको है ना रिकॉग्नाइज कर लिए मास्टर के रूप में यानी लॉर्ड के रूप में। और जो क्यूआई है वो जैसे जैसे रिफाइन होती जाएगी वो पावरफुल होती जाएगी और जो है ना आपके विलेज की फाउंडेशन है वो यहाँ के लोग हैं। तो इसी प्रकार से अगर जो विलेज है ना ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, अगर उसकी जो क्यूआई है वो बढ़ती रही या फुल हो गई तो आपके जो विलेज है वो अपग्रेड हो जाएगा। हम देखते हैं वहाँ पे एक जो गोल्डन फिश होती है, गोल्डन कलर की फिश, वो काफ़ी ज़्यादा पानी में उछल रही होती है। तो जो ये सारी चीज़ें देख करके अपने जो है ना ये उसे समझ में आ जाता है कि जो है ना ये हेवनली बुक है उसे गाइडेंस कर रही है कि मैं अपने जो जुआंग वांग विलेज है उसे अपग्रेड भी कर सकता हूँ अगर मैं अपनी जो क्यूआई है उसको फुल कर लूँगा। और क्यूआई का मतलब यहाँ से लोग है, यानी मैं अगर अधिक मात्रा में अपने विलेज के अंदर लोगों की संख्या को इंक्रीज कर लेता हूँ तो इससे क्यूआई इंक्रीज हो जाएगी और क्यूआई इंक्रीज होने से जो नेचुरली मेरा विलेज है वो ऑटोमेटिकली एक जो टाउन है उसके अंदर और बाद में एक जो सिटी है उसके अंदर जो डेवलप्ड है वो हो सकता है। और अब उसे ना जो सारी चीज़ें धीरे धीरे क्लियर होने लग जाती है कि मुझे जल्द से जल्द जो है ना अच्छे अच्छे लोग हैं मेरे विलेज में लाने होंगे और इसकी जो संख्या है वो बढ़ानी होगी जिससे टैलेंटेड लोगों के साथ है ना मेरा जो विलेज है जल्दी अपग्रेड हो जाए। फिर थोड़ी देर बाद में हमारा जो सीन शिफ्ट होता है, हम देखते हैं अपना ये है ना अपने जो वापस रियल वर्ल्ड में आता है और बाहर आता है, अपने जो विलेज है ना अपनी जो घर होता है उससे बाहर आता है और बाहर आते हुए सोच रहा होता है हमारे विलेज में लगभग है ना सौ लोग हैं और एक्चुअली इसके अंदर सिर्फ दो ही टैलेंटेड बंदे हैं जिसके अंदर तो एक जो ओल्ड हुआंग है वो और साथ साथ जो डांग हो है वो और बाकी सभी लोग नॉर्मल विलेजर है। अगर मुझे जो जुआंग वांग विलेज है उसके और भी ज़्यादा ग्रेट अचीवमेंट तक पहुंचाना है तो मुझे और भी जो टैलेंटेड लोग हैं उनको है ना अट्रैक्ट करना होगा और उन्हें अपने जो गाँव है उसके अंदर ज्वाइन है वो कराना होगा। और मैं ये चीज़ को साबित कर दूंगा कि इस अराजकता भरी दुनिया के अंदर मैं भी है ना उन लोगों के साथ कंधे से कंधा मिला करके खड़ा हो सकता हूँ। हम देखते हैं अपना जो ये होता है वो यही सोच रहा होता है कि जो हुआंग है वो पर्सन काफ़ी ज़्यादा स्किल वाला है, साथ ही साथ वो है ना काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है, लेकिन उसने अभी तक मुझे उसके जो मास्टर होता है उसके रूप में नहीं माना है, इसलिए उसने अपनी सारी जो स्किल है पोटेंशियल है मुझे शो अप नहीं किया है। और मुझे पता है इस प्रकार के जो व्यक्ति होते हैं वो फटाफट किसी बंदे को है ना अपना जो है ना जीवन भर के लिए है ना लोड है वो नहीं मान सकते जब तक उन्हें कोई स्पेशल चीज़ है वो ना दिख सके। लेकिन मुझे पता है कि मुझे इसके लिए क्या करना है, मेरे पास कुछ ऐसी चीज़ है जिससे है ना उस बंदे का इंटरेस्ट मेरे अंदर जरूर जगेगा। और इस दुनिया के अंदर जहाँ पे ना चारों ओर चाउस फैला हुआ है वहाँ पे ना सेल्फ इंटरेस्ट की चीज़ आती है तो सभी लोगों को है ना इस चीज़ के लिए एग्री है वो करना पड़ता है। और हम देखते हैं वो ऐसा सोच ही रहा होता है तभी एक जो बंदा है बाहर से भागते हुए आता है और बोलता है कि विलेज हेड एक जो अजीबो गरीब जो बर्ड है बाहर की साइड में अपीयर हुई है। अब ये सुनकर के तो ये भी हैरान हो जाता है और वो आके बताने लगता है जो सोल्जर होता है कि अभी तक तो है ना उस बर्ड ने एक पर्सन को है ना जान से मार भी डाला है। ये सुनते ही तो अपना ये काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है। और हम देखते हैं बाहर गाँव के बाहर के साइड की सीन देखते हैं, एक बहुत ही बड़ा चमगादड़ टाइप का जो बीस्ट होता है वो उड़ रहा होता है और है ना सभी लोग काफ़ी ज़्यादा पैनिक होते हैं कि भागो भागो, अपने आप को हाइड करो ताकि वो हमें पकड़ ना सके। और हम देखते हैं उस पंछी पेड़ में अभी भी है ना कोई बच्चा होता है जिसे उसने कैप्चर वो कर रखा होता है, अपने शिकंजे में कस रखा होता है। और हमें इस क्रिएचर के बारे में बताया जाता है कि ये जुरासिक काल का टेरोसोरस होता है, मतलब उड़ने वाला सबसे बड़ा मॉन्स्टर जो इंसानों को ज्ञात था कि उस काल में सबसे बड़ा मॉन्स्टर यही था। और हम देखते हैं उसके है ना पंजों में एक लड़की होती है छोटी, वो हेल्प के लिए चिल्ला रही होती है कोई आकर के मुझे बचाओ। और नीचे उसकी बच्ची जो माँ होती है वो बोलती है कि मेरी बच्ची कोई तो जाकर के उसकी हेल्प करो। और हम देखते हैं पीछे से भागते हुए अपना जो ये है वो आता है और हम देखते हैं कि वो अभी बच्ची बहुत ही बुरी तरह से डरी हुई होती है, रो रही होती है और वो सभी को बोल रही होती है मैं विनती करती हूँ कोई तो मुझे आकर ही बचाओ। और हम देखते हैं जैसे ही पहुँचता है उस मॉन्स्टर ने सीधा का सीधा उस बच्ची के दो टुकड़े वो कर दिए होते हैं। अब स्टोरी है ना हमेशा ही अच्छी एंडिंग है वो नहीं होती, क्योंकि अपना जो मेन कैरेक्टर है वो अभी भी अपनी पावर को है ना ग्रोथ कर रहा है, इनविजिबल नहीं है, उसके पास अनलिमिटेड पावर नहीं है, धीरे धीरे पावर ग्रो कर रहा है। तो हो सकता है हमें आगे भी इस प्रकार के सीन है वो देखने लग जाए। और हम देखते हैं कि बाकी सभी लोग होते हैं डर करके वहाँ से भागने लगते हैं और बोलते हैं कि अजीब गरीब जो चिड़िया है उसने फिर से किसी और को मार दिया। और हम देखते हैं कि यहाँ पे ई है वो मन में सोचता है कि आखिरकार यहाँ पे चल कैसे क्या रहा है, ये जो मॉन्स्टर आखिरकार मेरे जो विलेज है उसके अंदर आ कैसे गया। और बाकी लोग है ना भगदड़ मच रखी होती है कि यहाँ पे मत रुको वरना ना अगला शिकार हम भी बन सकते हैं। लेकिन इधर ई को देखते हैं उसके ना दिल में बहुत ज़्यादा सदमा लगा होता है, क्योंकि उसके सामने ना वो माँ होती है और वो रो रही होती है अपने बच्चे की बॉडी को देख करके, और वो अपनी डॉटर डॉटर मतलब बेटी बेटी करते हुए रो रही होती है। और ये देख करके ना ई को बहुत ही ज़्यादा बुरा वो लगता है और उसे इस बात पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो बोलता है कि बास्टर्ड बच्ची कहीं के तुमने तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे है ना विलेज के लोगों को हर्ट करने की। और वो अपने ना स्पेस स्टोरेज से एक जो वो होता है धनुष होता है वो निकालता है और उसका एक एरो होता है उस मॉन्स्टर के ऊपर शूट कर देता है। और हम देखते हैं वो एरो जाकर सीधा उस मॉन्स्टर के पेट में लगता है और तुरंत ही पैंतालीस डिग्री के कोण पर रिफ्लेक्ट हो जाता है, यानी एक छोटी सी भी क्रोच उस मॉन्स्टर को नहीं आई होती है। ये देख करके तो ये भी जो है ना काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है, गुस्से से बोलता है अरे यार आखिरकार ये मॉन्स्टर इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वो कैसे हो सकता है।
और हम देखते हैं वो मॉन्स्टर होता है अपने मुंह में एनर्जी है वो गैदर करने लगता है और सामने की ओर फायर टाइप के जो तीन चार एयर होते हैं वो फायर कर देता है। इन्हें देखते हैं जो है ना निहत्थे खड़े होते हैं, मतलब जो नीचे सैनिक खड़े होते हैं वो भी सोचते हैं कि आखिरकार हम इस चीज़ का सामना वो कैसे करेंगे। और इस चीज़ को ई भी समझ जाता है और सभी लोगों को बोल देता है कि तुम लोग इसका कोई भी मैचअप है वो नहीं हो, इसलिए तुम लोग यहाँ से रिट्रीट करो। तो सभी जो सैनिक वो पीछे हट जाते हैं और जो तीन एरो उसने फायर किए होते हैं मॉन्स्टर ने, उन सभी को ना अपनी स्वॉर्ड के साथ जो ई एरो वो रिफ्लेक्ट करने लग जाता है और तीनों को अच्छी तरीके से वो रिफ्लेक्ट है वो कर लेता है। और वो सोचता है कि ये बास्टर्ड कहीं का ऐसे है बात वो नहीं आने वाला। और फिर वो है ना अपनी यिन चेन है उसे बाहर निकाल देता है और है ना सामने की ओर रिलीज कर देता है उस मॉन्स्टर को जकड़ने के लिए, पकड़ने के लिए। और हम देखते हैं जो यिंग यान चेन होती है अपनी एक ही वो है ना उस पंजी उस पंछी को है ना टेरोस जो सोरस होता है उसको पकड़ लेती है और कहीं और ज़्यादा मूवमेंट है वो नहीं करनी थी। और हम देखते हैं इधर वो अपने है ना स्पेस स्टोरेज से ही एक ना भाला टाइप का जो वेपन है वो निकालता है और वो बोलता है कि तुम्हें ना ये पता होना चाहिए था कि जो भी है ना चीज़ मेरे ना लोगों को हार्म पहुँचाएगी तो उसकी सिर्फ एक सज़ा हो सकती है वो मौत, तो तुम इस चीज़ को डिजर्व करते हो। और हम देखते हैं वो भाला काफ़ी ज़्यादा पावर के साथ सामने की ओर फेंक देता है। अब है ना वो कहीं मूवमेंट तो कर नहीं सकता मॉन्स्टर, तो वो सीधा भाला जा करके उसको पेनिट्रेट कर देता है और उसे बहुत ही गंभीर रूप से चोटिल कर देता है। अब ये चीज़ है ना वहाँ पे अपना जो हुआंग है वो पहुँच कर वो भी देख रहा होता है और वो सोचता है वाकई में जो लॉर्ड ही है वो एक गॉड के बराबर है। उन्होंने है ना अचानक से हवा के अंदर से अजीबो गरीब जो है ना वेपन वो निकाल दिए और इतनी स्ट्रॉन्गेस्ट और वियर्ड जो बर्ड थी उसे भी ना किल करने में वो सक्षम रहे। और जो लोग होते हैं वो बोलते हैं वाकई में जो लॉर्ड ही है उन्होंने फाइनली उस मॉन्स्टर को एक बहुत ही गहरा घाव वो डाल दिया है। और सभी लोग है ना बोलते हैं कि है ना कि लॉर्ड ही अब है ना उस मॉन्स्टर को बच के मत जाने देना, उसे जान से मारना, उसने हमारे लोगों को मारा है। और हम देखते हैं जब कोई मॉन्स्टर मरने लगता है तो वो तेज़ दहाड़ता है, तो इसी प्रकार से वो बर्ड भी तेज़ दहाड़ती है, वो सीधा है ना अपने जो लॉर्ड ही है उसकी तरफ बढ़ती है। और ये देख करके है ना अपना ये भी समझ जाता है, यानी ये जो मॉन्स्टर है ये मरते समय ये चाहता है कि मैं भी इसी के साथ मरूं, इसलिए डायरेक्टली मेरी ओर आकर के मरना चाहता है ताकि हम दोनों एक ही साथ मरे। लेकिन इसे क्या लगता है इसकी ये ट्रिक मेरे पे काम करेगी, लेकिन मैं भी है ना यहाँ से हिल नहीं सकता क्योंकि मेरी जो चेन है उन्होंने इसे पकड़ रखा है। अगर मैं यहाँ से हिला तो वो भी है ना कॉन्टैक्ट डिसबैलेंस हो जाएगा, जिससे है ना ये मॉन्स्टर भी आज़ाद हो सकता है और इधर उधर गिरने पर जो गाँव वाले हैं उन्हें भी चोट लग सकती है। तो वो है ना वो हिट होता है, अपनी जो सोर्ड होती है उससे है ना रिफ्लेक्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन फिर भी वो कुछ हद तक रिफ्लेक्ट कर पाया होता है, लेकिन फिर भी उसे इनर जो चोट होती है वो लग ही जाती है। और हम देखते हैं कि वो काफ़ी दूर तक पीछे की ओर खिसकता हुआ जाता है और इधर हम मॉन्स्टर को देखते हैं कि जो मॉन्स्टर होता है वो भी है ना वहीं पर धराशायी हो जाता है और फाइनली उसका भी यहीं पे एंड है वो हो जाता है। और उस मॉन्स्टर के मरने के बाद में जो ये है वो सोचता है कि ये जो टेरोसोरस है वो इस प्रकार का मॉन्स्टर है कि वो किसी भी बड़े से बड़े है ना जो मॉन्स्टर का शिकार वो कर सकता है, क्योंकि ये आसमान में उड़ता है तो ये इसकी सबसे बड़ी एडवांटेज है। लेकिन ये जुरासिक वर्ल्ड का जो मॉन्स्टर इस जो एंटर किंगडम है उसमें आते ही इतना ज़्यादा लंबे समय उसे नहीं हुआ, फिर भी इसने जो शक्ति है पावर वो गेन कर ली, अवेकन कर ली कि ये फायर के जो एयर है वो शूट कर सकता है। वाकई में यार ये मॉन्स्टर तो काफ़ी लाजवाब था, क्योंकि इसने इतनी जल्दी है ना ये शक्ति अवेकन कर ली जिसका तो मुझे भी है ना इस बारे में उम्मीद है वो नहीं थी। अगर इस प्रकार से बाकी मॉन्स्टर ने भी अपनी पावर है ना अवेकन कर ली तो हमारे लिए है ना और भी ज़्यादा समस्या वो हो सकती है। तो मुझे नहीं लगता है कि ये जो इस प्रकार के मॉन्स्टर का अटैक हुआ है ये लास्ट है। मुझे ये लगता है कि ये जो इंटरनल वर्ल्ड है इसकी है ना ये शुरुआत है और धीरे धीरे इस प्रकार के मॉन्स्टर और भी ज़्यादा वाइल्ड है वो होते जाएंगे। देखते हैं तभी जो डाउ होता है वो आता है और पूछता है कि लॉर्ड ई आप एकदम ठीक तो हैं। तभी हम देखते हैं जो ये होता है छोटे मोटे उसे खरोच चाहिए हुई थी, ज़्यादा नहीं दिक्कत होती है, उसे थोड़ा बहुत हील है वो कर दिया गया होता है। तो वो बोलता है कि मैं ठीक हूँ और जो बर्ड वाला मामला है उसे मैंने टेक केयर वो कर लिया है। ये जो बर्ड है ये जुरासिक काल की है और इसका नाम टेरोसोर्स है और ये इस वर्ल्ड के आ, अंदर आते ही है ना काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वो हो चुकी है। एक्चुअल में इसको किंग ऑफ स्काई बोला जाता था, आसमानी राजा है वो बोला जाता था, क्योंकि इसके सामने कोई भी बर्ड है वो टिक नहीं सकता था। और ये देख करके है ना जो डा होता है वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है। और जो अपना ये होता है वो आगे बोलता है कि अगर इसके सामने है ना हम लोग है ना कोई भी मैच नहीं है, क्योंकि तुम लोग है ना अवेकन नहीं हो, तुम लोगों के पास पावर है वो नहीं है, तो तुम लोग वैसे भी इसे हरा नहीं कर सकते थे, तो तुम है ना ज़्यादा अपने आप को नीचे नज़रों से वो मत देखो। ये सुनने के बाद में जो डा होता है वो निराश हो जाता है और वो मनी मन अपने आप में गिल्ट है वो करने लगता है। इतने खतरनाक बीस्ट का फिर से हमारे जो विलेज है उस पर अटैक हुआ और मैं ना फिर से अपने जो लोड है उसके काम नहीं आ सका, उनके लिए हमेशा की तरह जो यूजलेस है वो बनकर रह गया। फिर हम देखते हैं कि जो डा होता है अपने घुटनों पे आता है और अपना जो सिर है वो नीचे की ओर लोड के सामने करते हुए बोलता है प्लीज़ लोड मुझे भी है ना कुछ टेक्निक है वो सिखाइए जिससे है ना मैं भी इन मॉन्स्टरों से लड़ सकूँ। मुझे पता है कि मुझे हर बार है ना आपसे आपकी प्रोटेक्शन मांगते हुए शर्म आने लग गई है, आखिरकार फिर क्या यूज़ हो गया सोल्जर में और जो कॉमन लोग हैं उनके अंदर। अगर मैं भी आपकी प्रोटेक्शन के अंडर रहूँगा, आपके साथ कंधे से कंधा मिला करके नहीं लड़ूंगा, तो मेरे और जो ऑर्डिनरी सिविलियन है उनके बीच में कोई भी डिफरेंट है वो नहीं रहेगा। अपना ये है वो आगे बोलता है कि अगर हम सभी लोग आपस में मिलकर के स्ट्रॉन्ग है वो होंगे तभी हम जो अपने विलेज है जो जुआन हुआन विलेज है उसे बचा पाएंगे। अगर हम लोग स्ट्रॉन्ग नहीं होंगे तो हम अपने विलेज को वो नहीं बचा पाएंगे। इसलिए जो तुम्हें पूछने के बिना भी मेरे दिमाग में ये ख्याल आ चुका था और मैं तुम लोगों को है ना कल्टीवेशन की जो मैन्यूस्क्रिप्ट है वो वैसे भी सभी लोगों को देने वाला था, लेकिन चलो अब है ना तुम लोगों के ऊपर ये बात डिपेंड करेगी कि तुम लोग कितना जो हार्डवर्क है वो करते हो और कितनी जो चीज़ें वो अचीव है वो करते हो। ये सारी चीज़ें तुम्हारे ऊपर ही है डिपेंड करता है कि जो टेक्निक मैं तुम्हें दूंगा तुम उसमें से कितना है वो सीख पाते हो। और ये सुनने के बाद में सभी लोग खुश हो जाते हैं और वो अपने लोड का शुक्रिया अदा करते हैं। फिर हम ई को देखते हैं वो अपने डायमेंशनल पोर्टल को ओपन करता है, वहाँ से कुछ ना समन करने लगता है और साथ ही वो बोलता है कि है ना मेरे पास हर लेवल की अलग अलग जो टेक्निक है वो अवेलेबल है, तो है ना मेरे पास जो हाई रैंक की जो टेक्निक है उसका मतलब ये नहीं है कि वो तुम्हारे लिए ज़्यादा बेनिफिट है वो करेगी। और वो एक टेक्निक को बाहर निकालता है और बोलता है कि इस टेक्निक का नाम है आयरन ब्लड टेक्निक और ये टेक्निक है ना जो सोल्जर्स होते हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा सूटेबल होती है क्योंकि उनके अंदर मर्डरस ओरा होता है। और ये जो टेक्निक है स्पेशली है ना उन लोगों के लिए ज़्यादा यूजफुल हो सकती है जिन्होंने काउंटलेस जो लड़ाई है वो लड़ी होती है और काफ़ी सारे लोगों को मारा होता है। क्योंकि जैसे कि मुझे पता है तुम लोगों ने अपनी प्रीवियस लाइफ में काफ़ी सारी जो फाइट है वो की है और तुम्हारे अंदर जो मर्डर्स ओरा हो चुका है फाइट करने के लिए, क्योंकि तुम सभी लोग फाइटर हो, तो है ना तुम्हें सीधा ही ना इस टेक्निक को सीख सकते हो, वरना इस टेक्निक को सीखने के लिए पहले तुम्हारी बॉडी के अंदर मर्डर्स ओरा है ना इकट्ठा करना पड़ता। लेकिन अब है ना ये टेक्निक तुम्हारे लिए काफ़ी सूटेबल है और मुझे लगता है कि जो बेसिक सोल्जर बनने के लिए ना तुम्हें ये टेक्निक सबसे ज़्यादा सूटेबल करेगी और मुझे लगता है कि भविष्य में चल करके तुम और भी ज़्यादा जो एडवांस लेवल की टेक्निक है वो सीख सकते हो। अब ये सुनने के बाद में सभी जो सोल्जर होते हैं सरप्राइज हो जाते हैं और इधर हम देखते हैं जो ये होता है वो बोलता है कि तुम लोग चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए एक जो बुक पवेलियन है यानी एक लाइब्रेरी है वो खोल दूंगा और वहाँ पे है ना तुम्हारे लिए जो सभी प्रकार की जो टेक्निक है वो रख दूंगा और तुम वहाँ पर जाकर के अलग अलग जो टेक्निक की मैन्यूस्क्रिप्ट होती है उसे ले सकते हो और बाद में सीख सकते हो। यह सुनने के बाद में जो डाउ होता है वो बोलता है कि thank you आपका लॉर्ड, आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। और तभी हम देखते हैं कि जो हुआंग होता है वो बोलता है जो बीस्ट है इस वर्ल्ड के चेंज होने के बाद में इनका जो बिहेवियर वो भी कंप्लीटली चेंज होने लगा है और ये बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव है वो होने लगे और हमारे ऊपर अटैक वो करने लगे हैं। ये सुनकर के जो ये होता है वो बोलता है कि हाँ आप सही कर रहे हैं, सही बोल रहे हैं, लेकिन जो भी है ना व्यक्ति है ना हमारे विलेज के लोगों को मारेगा या फिर जो भी मॉन्स्टर मारेगा उसकी जो खुद की मौत है वही वेट कर रही है, यानी हमारे विलेज से पंगा लेने का मतलब है कि वो अपनी मौत को न्योता है वो दे रहा है। वे जो ये है अपने सोल्जर को ऑर्डर देता है कि इस बर्ड को जला दो और साथ साथ जो लोग मारे गए उनका भी अंतिम संस्कार काफ़ी अच्छे से वो कर दो और गाँव के लोगों को बोल दो गाँव से ज़्यादा दूर है वो नहीं जाए और गाँव के आसपास ही रहे। तो वो सैनिक बोलता है कि यस my Lord. और इधर हम देखते हैं कि जो हुआंग होता है वो बोलता है कि विलेज हेड मुझे है ना आपसे एक बात बोलनी है कि अभी तो एक स्टैंड भी जाया है, बाद में दो आ गए, बाद में तीन स्टेज भी, मतलब और भी ज़्यादा बीस्ट है वो आ सकते हैं। तो मुझे लगता है कि हमें अपनी जो विलेज की डिफेंस है उसे बढ़ाना चाहिए कि इस प्रकार का हादसा है फिर से ना हो। ये सुनने के बाद में जो ये होता है वो बोलता है कि हाँ तुम बात सही बोल रहे हो, लेकिन तुम्हें अब इस बारे में भी चिंता है वो नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये आसमान से आने वाली समस्या से निपटने का मैंने एक रास्ता है वो ढूंढ लिया है। और वो है ना अपने हाथ में दो चीज़ों को समन करता है, उन्हें देखते हुए वो बोलता है कि ये रेयर ट्रेजर है और इन्हें एरो टावर है वो बोला जाता है। और इन दोनों रे, जो रेयर ट्रेजर है उन्हें अपने विलेज में प्लेस करने के बाद में हमारी जो डिफेंस है वो है ना चारों खाने से बढ़ जाएगी, क्योंकि तीन तरफ तो पहाड़ी आ जाएगी और दो तरफ ये सामने की ओर जो टावर वो लग जाएंगे, तो सामने की ओर से आने वाले बीस्ट को ये डायरेक्टली टेक डाउन है वो कर देंगे। हाँ ये बात सही है, इनकी जो एरो चलाने की जो स्पीड है वो थोड़ी स्लो है, इतनी हाई नहीं है, लेकिन ये कंटिन्यू हंट करते रहेंगे ना मॉन्स्टर को तो ये टावर भी अपने आप को है ना समय के साथ अपग्रेड है वो कर लेंगे और इनकी भी स्पीड है वो बढ़ती जाएगी। अब ये देख करके सभी लोग काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज वो हो जाते हैं कि आखिर ये किस प्रकार का मैजिक है, वो भी इस प्रकार का मैजिक इस वर्ल्ड के अंदर एग्जिस्ट है वो करता है क्या, और सभी लोग काफ़ी ज़्यादा है ना सरप्राइज होते हैं और यही बोलते हैं कि आखिर हमारे जो लॉर्ड है ये उनके पास कितने सारे अलग अलग प्रकार के जो मैजिक हैं। और हम देखते हैं जो ये होता है वो पीछे की ओर घूमता है और बोलता है हाँ मेरे को अभी भी याद आया कि मेरे को अभी तो जो डॉक्टर थे वो हीलर थे उन्होंने मुझे हील किया, आखिरकार है ना मैं उन दोनों हीलर्स के नाम है वो जान सकता हूँ। तो हम देखते हैं वो दोनों ही जो डॉक्टर होते हैं वो सामने की ओर आते हैं और एक बोलता है कि मेरा नाम क्यू वाई मिंग है, दूसरा बोलता है मेरा नाम वांग फेंग सान है। सुनने के बाद में अपना जो ये होता है वो बोलता है कि ठीक है मैं तुम दोनों के लिए ना एक एक जो मेडिकल हॉल हॉल है वो बना दूंगा और तुम लोग वहाँ पे जा करके लोगों को ना अच्छे से ट्रीट वो कर सकते हो और तुम लोगों को है ना इस प्लान के बारे में है ना क्या सोचना है। तभी है ना एक जो डॉक्टर होता है वो बोलता है कि आप लोगों ने हमें ना यहाँ पे शेल्टर देख करके है ना बहुत बड़ा एहसान वो किया है, जिसके लिए भी हमने प्रॉपरली है ना वो आपका धन्यवाद है वो नहीं दे पाए थे। आखिरकार हम आपकी ना इस प्रकार की कंडीशन को है ना डिसएग्री कैसे कर सकते हैं, हमें भी है ना आपकी जो रिक्वेस्ट है वो मंजूर है। तो फिर ये है सभी लोगों को बोलता है सभी लोग मेरी बात ध्यान सुनो, मैं विलेज के अंदर एक जो बुक पवेलियन है यानी लाइब्रेरी वो खोलने जा रहा हूँ और उसके अंदर ना काउंटलेस जो टेक्निक और जो है ना मैन्युस्क्रिप्ट मेरे पास है वो स्टोर करने वाला हूँ। अगर आप लोग आर्मी ज्वाइन नहीं करना चाहते फिर भी आप लोग कल्टीवेशन वो कर सकते हैं और अपने आप को स्ट्रॉन्ग वो बना सकते हैं, लेकिन एक लिमिट लगाऊंगा मैं कि ना जो लोग है ना इस कल्टीवेशन टेक्निक को लेंगे वो सिर्फ एक बार में एक ही टेक्निक ले सकते हैं और जब वो एक टेक्निक को कंप्लीट कर लेंगे सीख लेंगे उसी के बाद उसको देख करके उसकी जगह दूसरी टेक्निक को ले सकते हैं। और है ना जहाँ तक बात रही मैं ना इस पवेलियन को कहाँ पे लगाने वाला हूँ, जैसा कि जो एरो है वो गेट पे है तो मैं इस पवेलियन को विलेज के एकदम बीचों बीच सेंटर के अंदर बिल्ड करने वाला हूँ। और हम देखते हैं वो अपने हाथ से फिर से एक और बिल्डिंग नुमा जो ट्रेजर होता है वो निकालता है और गाँव के सामने की ओर फेंक देता है। और हम देखते हैं वहाँ पे एक बहुत बड़ा जो मिट्टी की धूल होती है वो उठती है और ज़मीन के नीचे से एक और फिर से नई जो बड़ी बिल्डिंग है वो निकलने लगती है।
और जो ये है वो सभी लोगों को बोलता है कि मैं उम्मीद करता हूँ कि जो भी जो जुआन वांग विलेज के लोग हैं वो कल्टीवेटर वो बन जाएंगे और इस विलेज की सेफ्टी के लिए साथ ही मिलकर के फाइट है वो करेंगे। इसलिए मैं आप सभी लोगों से उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग हार्ड वर्क है वो करेंगे। तो जो विलेजर्स है वो बोलते हैं कि हाँ हम लोग हार्ड करेंगे। और एक जना बोलता है कि मैं अपने है ना मरते दम तक है ना इस विलेज को बचाने की कोशिश करूँगा। मैं एक जना बोलता है कि मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा हार्ड ट्रेनिंग दूंगा और उसके बाद में इस विलेज को बचाऊंगा। तभी हम देखते हैं जो हुआन होता है वो मन में सोचता है वाकई में यार ये कितना जादुई है, जिस प्रकार से ये ना चीज़ें लगातार चेंज है होती जा रही है, मुझे नहीं लगता जो मेरे पास्ट में सोचने की तकनीक थी वो इस वर्ल्ड के अंदर काम आने वाली है। मुझे भी लगता है कि समय के साथ अपनी जो सोचने का तरीका है उसे बदलना होगा। और जहाँ तक बात रही जो मिस्टर ई है उनकी, उनके पास तो काउंटलेस अलग अलग प्रकार के है ना बहुत सारे जो ट्रेजर हैं और वो कोई ऑर्डिनरी बंदे हैं वो तो हो नहीं सकते पावर के मामले में, उनकी कॉम्बैट भी काफ़ी अच्छी है और उनका जो करेज है एक शेर होता है उसके बराबर है। और मैं अगर ढंग से इमेजिन करूँ तो उनकी स्किल को देख कर मुझे लगता है कि ये जहाँ से आए होंगे उस वर्ल्ड के अंदर इनका बहुत ही बड़ा इन्फ्लुएंस रहा होगा और ये वाकई में अपनी जगह है ना एक जो काफ़ी जो जनरल रैंक के बंदे होंगे, मतलब एक पोस्ट होती है आर्मी के अंदर जनरल, तो उस रैंक के बंदे होंगे और एक जीनियस बंदे होंगे, मतलब बहुत बहुत बड़े हैं वो अपने है ना ई के बारे में सोच रहा होता है यहाँ पे हुआंग। और हम देखते हैं जो ई होता है जो लाइब्रेरी होती है उसके अंदर जाने लगता है और लाइब्रेरी में जाने के बाद में वो सोचता है कि ये जो है ना पवेलियन है मैं इसकी मदद से काफ़ी सारे है ना जो नए टैलेंट है उनको उजागर कर सकता हूँ और जो विलेज की है ना ग्रोथ और स्ट्रॉन्ग बनाने में मदद है वो कर सकता हूँ। और मैंने ना अपोकलिप्स के समय बहुत सारी जो टेक्निक और मेन्यू स्क्रिप्ट है ना कलेक्ट किए थे वो मैं सारे के सारे इस लाइब्रेरी के अंदर रख देता हूँ। और हम देखते हैं वो अपनी जो स्पेस पावर होती है उसका यूज़ करते हुए सारी की सारी जो टेक्निक और मेन्यू स्क्रिप्ट उसके पास होती है वो निकाल करके उस लाइब्रेरी में के सेलों में अलग अलग ना सेटल वो करने लगता है। और कुछ समय में की मेहनत के बाद में हम देखते हैं वो सभी है ना सेल के अंदर अलग अलग ना जो टेक्निक और मेन्यू स्क्रिप्ट है वो रख देता है। और वो सोचता है कि ये पर्टिकुलर हर सेल है ना वो हर एक जो लेवल है उसको रिप्रेजेंट करेगा, इसलिए जो लोगों को है ना टेक्निक चुनने में ज़्यादा तकलीफ है वो नहीं होगी। वो अपने ना आपको है ना सेल्फ ट्रेन है वो इसके इस लेवल के अकॉर्डिंग कर पाएंगे। भाई पहले लो लेवल की बुक आ गई, फिर हाई लेवल की बुक आ गई, फिर और हाई लेवल की बुक आ गई, मतलब इस प्रकार से सेल वाइज इसने ये ना जो एडजस्ट है वो की होती है टेक्निकों को। फिर एक और विचार ये के मन में आता है कि अगर क्या हो किसी व्यक्ति ने ना इन टेक्निकों को ना लीक कर दिया हो बाहर, तो मुझे ना इसको ना सेटअप करने के लिए एक जो रूल है वो भी यहाँ पे बनाना होगा। फिर हम देखते हैं वो उन बुकों के ऊपर एक जो बैरियर वो लगा देता है, वो भी हेवन का, कि आपको हेवन की कसम है वो खानी पड़ेगी। और ये हमें बताता है कि जिसको भी है ना जो आवश्यकता होगी जो टेक्निक है वो सीखने की, उसे है ना एक जो शपथ है वो खानी होगी डेमन की अपने जो हार्ट के अंदर है, और ये ओथ है वो लेनी होगी कि वो इन बुक का यूज अपने आप की बॉडी को ट्रेन करने के लिए करेगा और नहीं और किसी भी काम के लिए यूज़ नहीं करेगा, ना ही वो उसकी कॉपी बना सकता है, ना ही किसी प्रकार का जो चीज़ें यूज़ कर सकता है। अगर वो इस शपथ को वायलेंट करता है तो उसका जो इनर डेमन है वो उसको डिस्ट्रॉय कर देगा और आसमान से हजारों बिजलियां उसके सिर के ऊपर गिरेगी। यही सीधा सा मतलब यहाँ पे हो गया, किसी ने बुक को चुराने की या उसके अंदर की टेक्निक को लीक करने की कोशिश की तो वो लीक नहीं कर पाएगा, वो अपने आप के अंदर से ही मारा जाएगा या फिर आसमान से कोई बिजली आके उसके ऊपर गिर जाएगी, किसी प्रकार से उसकी मौत हो जाएगी, मतलब कोई भी है ना अब इसको लीक है वो नहीं कर पाएगा। और हम देखते हैं इसी प्रकार से जो लाइब्रेरी होती है उसके अंदर बहुत सारे लोग हैं वो नई नई स्किल सीखने के लिए जाते हैं और एक बंदा जो एक बुक को पढ़ने के बाद में सोचता है वाकई में यार ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा ग्रेट है। जैसे ही मैंने जो स्क्रिप्चर सीक्रेट स्क्रिप्चर है वो पढ़ा, मेरी बॉडी के अंदर एक जो एनर्जी है वो फ्लोट करने लग गई। और हम देखते हैं वहीं पर है ना अपना जो हुआंग होता है वो भी आया होता है और वो लोगों की बातें वो सुन रहा होता है। और एक बंदा बोलता है वाकई में यार यहाँ पे जो चीज़ें रखी हुई है काफ़ी ज़्यादा ही है ना रेयर होती है और काफ़ी ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। दूसरा बोलता है कि मुझे नहीं पता कि यहाँ पे कितने सारे मैन्यूस्क्रिप्चर होंगे और अलग अलग टाइप के सभी है ना मैन्यूस्क्रिप्चर है। तभी हम देखते हैं कि जो डाउ होता है वो भी वहीं पे होता है। वो ज़्यादा खुश हो जाता है, बोलता है वाकई में यार ये कितना ग्रेट है, मुझे आखिरकार जो आयरन ब्लड बुक है, टेक्निक है, वो मिल गई है और इसको यूज़ करते हुए मैं अपने आप को है ना स्ट्रॉन्ग बना पाऊंगा और इस लॉर्ड को प्रोटेक्ट कर पाऊंगा और विलेज फ्यूचर में जो विलेज है उसे भी प्रोटेक्ट वो कर पाऊंगा। और हम देखते हैं वो जैसे ही ना बुक लेने के लिए अपना हाथ बढ़ाता है, एक बैरियर लग जाता है जिससे वो बुक को ले नहीं पाता। ये सोच करके, ये देख करके वो सोचता है कि आखिर कौन सी चीज़ ने मुझे ब्लॉक है वो किया। हम देखते हैं वहाँ पे जो बैरियर बना होता है वहाँ पे लिखा आता है कि अगर आपको ये मैन्यूस्क्रिप्चर चाहिए तो आपको है ना जो इनर डेमन है उसकी ओथ है वो लेनी होगी। और हम देखते हैं कि जो डाउ होता है उसे समझ में आता है और वो बोलता है कि ठीक है मुझे बात समझ में आ गई कि है ना यहाँ पे मुझे क्या कहना चाह रहे हैं। वो बोलता है कि मेरा नाम वांग डाहू है और मैं ना कसम खाता हूँ अपने इनर डेमन की कि मैं इस नॉलेज का यूज़ अपने लिए करूँगा और किसी प्रकार की कोई राइटिंग नहीं लिखूंगा और ना ही किसी इसी का मिस यूज करूँगा। और अगर मैंने ऐसा किया तो जो मेरा इनर डेमन है वो मुझे खा जाए और मेरे ऊपर बहुत सारी जो हेवन है थंडर है वो बरसाए। और हम देखते हैं फिर जैसे ये जो ओथ लेता है वो जो बुक होती है ऑटोमेटिकली है ना थोड़ी सी है ना बाहर आ जाती है, क्योंकि उस पर है ना अपने डाउ ने इंटरेस्ट शो किया था, शायद ये इस प्रकार का भी कोई फंक्शन होगा। फिर ओथ लेने के बाद जैसे ही वो बैरियर के अंदर हाथ डालता है तो ईजिली उसका हाथ बैरियर के अंदर चला जाता है। ये देखकर वो सोचता है यार वाकई में अब तो मैं बैरियर के अंदर हाथ डाल पा रहा हूँ। और वो जैसे ही बुक को टच करता है वो सारी की सारी बुक की नॉलेज उसके दिमाग में चली जाती है। ये देख करके जो डाउ है वो बोलता है कि जैसे ही मैंने ओथ ली उसके बाद में जो ये मेन्यू स्क्रिप्चर है वो ऑटोमेटिकली मेरे पूरे दिमाग पे छप गया कि जैसे मैंने इसके अंदर एक एक जो लाइन लिखी है वो मेरे दिमाग में ऑटोमेटिकली आ गई बिना पढ़े हुए। और पीछे से ना ये बात अपना जो हुआंग वो भी सुन रहा होता है और वो सोचता है कि वाकई में ये बात सेंस तो बनाती है, अगर बहुत सारे लोगों को एक ही टेक्निक है वो सीखनी होगी तो है ना इस प्रकार की जो टेक्निक है ईजी बना देगी सभी लोगों को एक साथ एक ही सेम टेक्निक को सीखने के लिए। और वो भी सामने की ओर देखता है और वो सोचता है वो सोचता है कि यहाँ पे तो काउंटलेस है ना जो बुक है, आखिरकार मुझे इनमें से कौन सी है वो सिलेक्ट करनी चाहिए। और वो फिर इधर उधर देखता है तो एक बुक के ऊपर उसकी नजर पड़ती है और उसे देखकर वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है। और हमें पता चलता है वहाँ पे एक रिकॉर्ड होता है लॉयल डेड ब्लड, मतलब कोई खास किस्म की बुक होती है। इसे देख करके वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हुआ होता है और वो बोलता है कि यार ये टेक्निक तो वाकई में लेजेंडरी के अंदर भी लेजेंडरी है, यानी जो स्कॉलर्स होते हैं उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी है या फिर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक आती है। मुझे नहीं लगा था इस प्रकार की लेजेंडरी लेवल की पावरफुल लेवल की है ना बुक इस पवेलियन के अंदर मिलेगी। इस प्रकार का एक लेजेंडरी लेवल का जो ट्रेजर है वो इस लाइब्रेरी में एग्जिस्ट करता है, वो मेरे जैसे जो स्कॉलर है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा सुटेबल है। फिर वो अपने आप को रोटे रोकते हुए बोलता है नहीं, लेकिन इस प्रकार का जो ट्रेजर जो है ना जिसकी कंपेरिजन किसी भी चीज़ से वो नहीं की जा सकती, अगर मैं इस चीज़ को ले लूँगा तो मैं अपने आप को गिल्टी है वो महसूस करूँगा, क्योंकि अभी तक मैंने जो जुआंग हुआंग विलेज है उसके लिए कुछ भी कंट्रीब्यूट है वो नहीं किया और इतना बड़ा ट्रेजर है मैं बिना ही किसी कंट्रीब्यूट के वो नहीं लेना चाहता और इसलिए मैं ना इस प्रकार के ट्रेजर को अभी है वो नहीं ले सकता। और हम देखते हैं वो बिना कोई बुक लिए हुए वहाँ से ना वापस चला जाता है। और हम देखते हैं कि हमारा सीन शिफ्ट होता है जो लॉर्ड ही होता है उसकी ओर, वो अपनी जो कल्टीवेशन होता है वो कंटिन्यू कर रहा होता है और वो अपने इनर वर्ल्ड के अंदर सोच रहा होता है कि मुझे इस बात पे पूरा विश्वास है कि जो मैंने पवेलियन ओपन की है उसके अंदर जितने भी स्क्रिप्चर है वो है ना काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और जो लोग हैं इसे अपनाएंगे और अलग अलग जो टेक्निक है उसे सीखेंगे। और ये जो है ना अराजकता भरी दुनिया है इसके अंदर मुझे ना जो जेंटलमैन बन करके ना गेम नहीं खेलना है, मुझे है ना जो जो रेयर लोग हैं, जो टैलेंटेड लोग हैं, उन्हें फटाफट वो स्क्रिप्चर और जो टेक्निक वो दे करके उनमें जो टैलेंट है उसे जागृत कर देना है। और लेकिन मुझे एक बात है वो समझ में नहीं आ रही, आखिरकार जो मेरी है ना एब्जॉर्वेशन और जो रिफाइन की स्पीड है वो तीन गुना है, वो कैसे हो गई है? क्या इसका कारण जो है ना जुआंग हुआंग की जो क्यूआई है, वो क्यूआई पुल है वो बढ़ने के कारण है क्या? चलो ये अच्छी बात है। इसके कारण जो मेरी जो ड्रैगन क्यूआई को मैंने रिफाइन किया है, जिसकी मदद से मैंने बॉडी के दो जो पॉइंट है, जो मेरिडियन है वो ओपन कर लिए हैं। अगर एक बार मैंने सारे के सारे मेरिडियन ओपन कर लिए तो मैं जो इंपीरियल ड्रैगन स्क्रिप्चर है उसके नेक्स्ट स्टेज के अंदर चला जाऊंगा। और हमारा सीन शिफ्ट होता है जो है ना एरो शूट करने वाले टावर होते हैं उनकी ओर, वो है ना कुछ एरो है ना शूट करता है, क्योंकि हम देखते हैं बाहर की ओर कुछ जो रेड मॉन्स्टर होते हैं वो आ चुके होते हैं, तो वो ऑटोमेटिकली है ना जो एरो वो शूट कर करके उन सभी जो रेड मॉन्स्टर है उनको मार देते हैं। और है ना कुछ विलेज के लोग सुबह आकर के देखते हैं तो वो बहुत ज़्यादा खुश जाते हैं और बोलते हैं कि जब हम हर सुबह आकर के देखते हैं तो कुछ ना कुछ यहाँ पे है ना बीस्ट मरे हुए पड़े रहते हैं, क्योंकि जो एरो टावर होते हैं इन्हें रात को अपने आप ही मार देते हैं। वाकई में यार यहाँ पे कितने मॉन्स्टर है जो रेगुलरली आते जा रहे हैं। ये टावर तो वाकई में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, जिससे जो रात को हमारी ड्यूटी यानी जो रात को है ना इस ये ऑटोमेटिकली ड्यूटी कर देता है और हमारी जो सेफ्टी की गारंटी है वो रहती है। वाकई में ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। तो दो दूसरा विलेजर होता है वो बोलता है कि इन रेट के मरने से हमारे जो खाने की प्रॉब्लम वो भी सोल्व हो जाती है और हमें खाने के लिए ज़्यादा मेहनत वो नहीं करनी पड़ती। वाकई में ये चीज़ तो काफ़ी ज़्यादा ग्रेट है। फिर हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है जो डाउ होता है उसकी ओर। वो एक सोल्जर देख के बोलता है वाकई में जनरल डाहू आप तो अवेकन हो गए, आपके अंदर में तो जो blood red Q I flame है वो निकलने लग गई। और सभी लोग कॉन्ग्रेचुलेशन है वो करने लगते हैं। और जितनी भी फीमेल महिलाएं होती है वो खाना बनाने लगती है और बोलती है कि जो सोल्जर्स हमारे लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो खाली पेट कुछ भी नहीं हो सकता, तो हमें उनके लिए अच्छा अच्छा खाना है वो बनाना चाहिए। और सभी लोग है ना खाना वगैरह बनाने लग जाते हैं। फिर हमारा सीन है वो शिफ्ट होता है लोड के ऊपर। हम देखते हैं उसके पास एक बंदा आता है और एक बुक को देते हुए बोलता है कि विलेज हेड ये जो समरी है इस गांव के अंदर रहने वाले लोगों की, और इसे जो ओल्ड हुआंग है उन्होंने मुझे कहा है कि मैं इसे आपको दे दूँ। और अपना जो लोड होता है वो इसे देखते हुए बोलता है ये बुरा नहीं है, यहाँ पे हर बंदे का नाम मौजूद है और यहाँ पे साथ साथ उसकी जो है ना स्किल है वो भी मौजूद है, और है ना आखिरकार तुम्हारा नाम क्या है? तो वो अपना जो नाम है वो जिया यू कुन बताता है। इसका नाम सुनकर के जो अपना लोड होता है वो सोचता है अच्छा तो ये बंदा उस नोवेल के अंदर का कैरेक्टर है। और हम देखते हैं तभी एक और विलेजर वहाँ पे है ना काफ़ी ज़्यादा घबराया हुआ भागता हुआ आता है और बोलता है विलेज हेड एक और जो मॉन्स्टर है बाहर की ओर अपीयर हुआ है। यह सुनते ही अपना विलेज हेड होता है काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और बोलता है अब इस बार है ना कितने मॉन्स्टर है वो आ गए हैं, कितने सारे मॉन्स्टर वो आ रहे हैं, कितनी संख्या में आ रहे हैं जिसे हम हैंडल है वो नहीं कर पा रहे। देखते हैं जो लोड होता है वो डाहू को बोलता है डाहू चलो और तुम्हारे आदमी को साथ में लेको हम चल करके बाहर की ओर देखते हैं आखिरकार क्या चल रहा है। तो डाहू बोलता है यस लॉर्ड। और हम देखते हैं बाहर है ना विलेज के बाहर एक गड्ढा बना होता है जिसके चारों ओर खून है वो, वो फैला होता है। इसे देख करके ना विलेज के लोग आपस में बात कर रहे होते हैं कि आखिरकार यहाँ से है ना ये जो लिक्विड है वो किस चीज़ का है, ये अलग ही कलर का यहाँ पे लिक्विड है। तो दूसरा बोलता है ये कोई लिक्विड नहीं है ये ब्लड है, तो ये बदबू है वो किस चीज़ की आ रही है। और हम देखते हैं फटाफट वहाँ पे जो अपना लोड ही है वो आता है और बोलता है आखिरकार यहाँ पे किस प्रकार का मैटर वो चल रहा है, मुझे यहाँ की स्थिति है वो बताओ। तो वहाँ पे जो एक बंदा पहले से खड़ा होता है वो बोलता है विलेज हेड यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा जानवर है, क्रिएचर है, हम लोगों ने देखा है, वो पता नहीं किस प्रकार का जहरीला पदार्थ है वो छोड़ता है जिससे जो हमारे शरीर की जो चमड़ी है वो गलने लगती है और जो लो, जो ओल्ड है ना जाओ थे वो अपने आप को इस होल के अंदर ले गया जानवर पकड़ के। ये सुनते ही है ना अपना जो है ना लोड ही होता है काफ़ी ज़्यादा टेंशन में हो जाता है और बोलता है कि एक इंसेक्ट और वो बड़ा सार का और जो ज़मीन के अंदर रहता है, तो वो इस चीज़ की है ना जानकारी जो हेवंस बुक होता है उसके अंदर देखता है। उसके अंदर जो डिटेल है वो आती है कि एक जो ज़मीन के अंदर गड्ढा कर कर रहने वाला एक बहुत ही भयानक क्रिएचर ये अपने शरीर से एसिड को है वो छोड़ सकता है, कंटिन्यूसली उसे प्रोटेक्ट भी है वो कर सकता है और अपने बॉडी के कटे हुए भाग को फिर से है ना रिग्रेस वो कर सकता है और ये अपनी जो दुश्मनी होती है हमेशा ही याद रखता है। अब ये पूरी डिटेल पढ़ने के बाद में वो सोचता है अच्छा तो ये पॉइजनस जो लिक्विड है वो भी छोड़ता है और हमेशा ही जो अंडरग्राउंड है उसके अंदर मूवमेंट है वो करता है। वो है ना कुछ ज़्यादा ही सोचने पड़ जाता है और बोलता है कि अच्छा नहीं है, हमें ना फटाफट ना इस कीड़े को ढूंढ करके ना मारना होगा, लेकिन ये सबसे बड़ी डिफिकल्टी तो ये है अंडरग्राउंड में इसमें जा करके सर्च है वो कैसे करें, और अगर चले गए तो इसका जो पॉइजनस है वो हमें मार डालेगा। अब वो इस जो समस्या है उससे निपट ही रहे होते हैं, तभी एक और जो विलेज की महिला होती है वो चिल्लाते हुए आती है, विलेज हेड बहुत ही बैड न्यूज़ है मेरे पास, और वो रोते हुए बोलती है जो रिवर है उसके अंदर पिरानाज है और जो रिवर उसके अंदर एक जो है ना इंसान है वो गिर गया, जिससे ना पिरानाज मछलियों ने सभी उसको है ना तुरंत ही चबा डाला, सिर्फ उसकी जो हड्डियाँ तक है वो वो बची है। ये सुनते ही है ना अपना जो लोड होता है फिर से हैरान होता है क्या, और वो मन में सोचता है कि अभी लोग हम है ना रिवर के पास में इसलिए सेटल डाउन हुए थे ताकि हमें पानी वगैरह सभी जो रिसोर्सेज हैं वो आराम से मिल जाए, लेकिन यहाँ पे तो सारा माहौल ही बिगड़ा पड़ा है। एक तरफ तो हमें जो ज़मीन खोदने वाला कीड़ा मिल गया, दूसरी तरफ हमें बड़ी बड़ी जो पिरानाज है वो वो मिल गई। आखिरकार यार यहाँ पे हो क्या रहा है, एक समस्या खत्म होती नहीं उससे पहले दूसरी आ जाती है। अब लगता है कि जैसे ही मैंने ये जगह सेलेक्ट की है, इस जगह सेलेक्ट करने में मैंने बड़ी लापरवाही वो दिखाई है। और अपना जो लोड ही होता है वो सोचता है यार एक प्रॉब्लम के बाद एक प्रॉब्लम कंटिन्यूसली आ रही है, आखिर इनका क्या किया जाए। फिर वो फिर से अपने आप को हौसला देते हुए ऑर्डर देता है जो डाहू होता है उसे कि डाहू है ना कुछ लोगों को लो और है ना इस गड्ढे को ना पत्थरों वगैरह से ढक दो और किसी भी बंदे को इसके पास में मत आने देना। ये सुनने के बाद बोलता है डाहू कि ठीक है मैं आपका ये काम कर दूंगा, और वो बाकी सोल्जर को बोलता है कि ठीक है जो भी बाकी सोल्जर बचे वो मेरे साथ रिवर के पास में चलेंगे। तो बाकी सोल्जर भी तैयार हो जाते हैं और हम देखते हैं वो सभी लोग रिवर के पास है ना चलने लगते हैं। और अपना जो है ना लोड होता है वो बोलता है कि हम लोग अभी है ना उस जो खड्डे के अंदर रहने वाले जीव या क्रीचर से तो मुकाबला नहीं कर सकते, लेकिन मेरे पास कुछ तरीके हैं जिससे हम जो नदी के अंदर रहने वाली पिरानाज है उनसे बड़े अच्छे लिए हैंडल है वो कर पाएंगे। और हमारा फिर सीन शिफ्ट होता है जो रिवर होती है उसकी ओर, और रिवर के पास कुछ लेडीज़ खड़ी होती है और वो भी देख लेती है कि जो विलेज हेड है वो यहाँ पे पहुँच चुके हैं। तभी एक जो लेडी होती है वो बोलती है कि विलेज हेड यहाँ पे है ना बहुत ही अजीब गरीब टाइप की जो मछलियाँ आ गई है और हमें नहीं पता आखिर वो किस टाइप की मछलियाँ हैं। और दूसरी लेडी रोते हुए बोलती है कि जो चुई हुआ थी उसको है ना एक्सीडेंटली है ना एक हाथ है ना किसी मछली ने खा लिया और उसके साथ इसको पानी में खींच लिया और अगले ही पहले ना उसकी पूरी पूरी बॉडी वहाँ से गायब हो गई और वो सभी मछलियाँ उस लेडी को बुरी तरीके से खा गई। तो अपना विलेज हेड ये होता है वो बोलता है कि तुम लोग अभी ना विलेज के अंदर लौट जाओ और सभी लोगों को बता दो कोई भी है ना इस रिवर के पास नहीं आए और हम लोग इस इन मछलियों से ना निपट लेंगे। तभी हम देखते हैं वहाँ पे हुआंग आता है और बोलता है कि वाकई में यार ये वर्ल्ड कितना डेंजरस हो चुका है, पहले तो हमें ना एक है ना इंसेक्ट मिला जो कि ज़मीन के अंदर रहता है और अब हमें रिवर के अंदर इस प्रकार की मछलियाँ मिल गई। तो ये सुनने के बाद में यही होता है वो बोलता है कि आखिर हमारे पास और कोई चॉइस वो नहीं है, जैसे ये जो इंटरनल कॉन्टिनेंट है किंगडम है वो बना है ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा ब्रूटल है और जो मॉन्स्टर है वो तो और भी ज़्यादा डेंजरस है। जो ये होता है अपने सोल्जर को बोलता है कि फटाफट है ना तीन बड़े बड़े पोल लेकर के आ जाओ, एक बड़ी सी रस्सी लेकर के आओ और एक जो है ना ग्रीन स्किन मॉन्स्टर है उसे लेकर के आ जाओ। तो जो सोल्जर होता है वो बोलता है कि हम अभी जाते हैं अभी लेकर के आते हैं। और वो सोल्जर बोलता है कि तुम चिंता मत करो, आज मैं इन इंसानों को खाने वाली मछलियों को ना पूरी तरह से मिटा करके रख दूंगा।
अब ये सुनने के बाद में हुआंग भी सोचता है कि आखिरकार ये कहना क्या चाहता है। तभी है ना फिर से बोलता है कि विलेज हेड आपका क्या प्लान है, क्या आपको डील करने में मेरी कोई हेल्प चाहिए? तो ये सुनने के बाद में अपना जो ये होता है वो बोलता है नहीं, कोई स्पेशल चीज़ की मैं यूज़ नहीं कर रहा, बस मैं तो उनके लिए चारा डाल रहा हूँ और इसके अंदर तुम्हारी कोई हेल्प की मुझे जरूरत नहीं पड़ेगी। वो इस प्रकार से ना अपने आप में बातें कर ही रहे होते हैं। तभी हम देखते हैं सोल्जर सारा सामान लेकर के वहाँ पे पहुँच गए होते हैं और बोलते हैं कि विलेज चीफ आपने जैसे जैसे बोला हम वो सारा का सारा आइटम लेकर के आ गए हैं। तो अपना जो ये होता है वो बोलता है कि जो दो डंडों को ना आड़ा तिरछा खड़ा कर दो और एक डंडे के ना एक तरफ रस्सी बांधो, एक तरफ इस मॉन्स्टर को बांध दो और रस्सी को एक तरफ से अपने आप को पकड़ लो और एक तरफ से नदी की तरफ गिर दो, मतलब इस प्रकार से इंस्ट्रक्शन दे रहा होता है। अब ये सब सुनने के बाद में जो हुआंग होता है वो सोचता है अच्छा तो ये बंदा यहाँ पे फिशिंग करने की सोच रहा है और हम जैसे नॉर्मल तरीके से फिश को पकड़ते हैं वैसे ही ये इन पिरानाज को पकड़ना चाहता है। और हम देखते हैं अगले पल वो है ना जो गैजेट होता है बन के तैयार हो जाता है और वो लोग है ना उस ग्रीन स्किन मॉन्स्टर होता है उसको नदी के ऊपर ला करके अब ना लोडी का इंतजार कर रहे होते हैं, उनकी कमांड क्या है। तो हम देखते हैं कि अपना जो ई होता है वो बोलता है कि ठीक है अब तुम है ना इस मॉन्स्टर को पानी के अंदर डाल सकते हो और ध्यान रखना जैसे ही जो मछली आकर के ना इसको बाइट करे तुम फटाफट है ना इस रस्सी को खींच लेना और मॉन्स्टर के साथ उन मछलियों को भी बाहर की ओर खींच लेना। और हम देखते हैं वो रस्सियों को ड्रॉप करते हैं और जो मॉन्स्टर होता है धीरे धीरे ना पानी के अंदर जाने लगता है। अब उस मॉन्स्टर के ब्लड की स्मेल से जो पिराना होती है वो अट्रैक्ट होती है और आकर के फटाफट उस ग्रीन मॉन्स्टर को खाने लगती है। और ये चीज़ अपना ये नोटिस कर लेता है और सभी सोल्जर को ऑर्डर देता है कि यही समय है और सभी जो सोल्जर होते हैं अपनी ताकत लगा करके उसको बाहर की ओर खींचने लगते हैं। और हम देखते हैं वो काफ़ी अच्छे सक्सेस हो जाते हैं। उन्होंने टाइम पे ना पिरानाज को बाहर खींच लिया होता है, लेकिन फिर भी उस मॉन्स्टर का काफ़ी हिस्सा वो खा चुकी होती है और कुछ है ना मछलियाँ ना आकर के ग्राउंड पर गिरती हैं। ये देख करके ना सभी लोग खुश हो जाते हैं और हुआंग बोलता है आखिरकार हमने कर दिखाया। तभी एक जो विलेजर होता है वो बोलता है कि जल्दी से इन, इनको मार दो, ये वापस से रिवर के अंदर है वो न चली जाए। और हम देखते हैं सभी सोल्जर बड़ी इजीली उन पिरानाज को मार देते हैं, सभी की सभी जितनी बाहर आई होती है उनको। और हम देखते हैं अपना जो लोडी होता है वो इन फिशेस को देख करके सोचता है ये सभी सभी मछलियाँ ना बहुत ही ज़्यादा फ्रेश है और इनकी जो क्वालिटी है वो भी बुरी नहीं है, तो मुझे इनको इस प्रकार से वेस्ट है वो नहीं करना चाहिए। और इस मेरे पास एक बहुत ही रे, रेयर ट्रेजर है और इस ट्रेजर का यूज मैं इन फिश के ऊपर कर सकता हूँ। और वो सोचता है कि ये जो ना ट्रेजर है इसका नाम है पेटू कोशिका, अगर मैंने एक बार इसे है ना सोलो कर लिया उसे खा लिया तो फिर मेरी एक जो फोर्सफुली जो क्रूशियल मेरिडियन है वो ओपन हो जाएगी, जिससे मुझे ये पावर मिल जाएगी, मेरी जो फिजिकल बॉडी की पावर है वो बढ़ती रहेगी जैसे जैसे मैं खाना खाऊंगा। और हमें इसे ना पेटू कोशिका के बारे में बताया जाता है। ये एक्चुअली है ना एक जो इमेजिनरी वर्ड था उसके थ्रू आया गया है और ये पावर है ना काफ़ी अच्छे से देता है। अगर आप है ना खाते हो तो आपकी है ना जो पावर है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। और है ना यही है ना जो लॉर्ड ये वो सोच रहा होता है कि इसकी यार एक डिसएडवांटेज है कि इसको सोलो करने के बाद में अगर आप आपके सामने टेस्टी खाना पड़ा है तो आप है ना उसे मना नहीं कर पाएंगे, आपको है ना वो खाना खाना ही पड़ेगा और आपकी है ना यही इच्छा होगी कि मैं और खाता जाऊँ इस टेस्टी खाने को। और अब ये बुरी चीज़ है अच्छी चीज़ है अब ये मेरे को नहीं पता, लेकिन आखिरकार यार मैं इस जैसी चीज़ को है ना मना कैसे कर सकता हूँ, क्योंकि है ना ये मेरे स्ट्रॉन्ग होने का एक जो चांस है और बिना रीजन के है ना मैं इस चांस को खोना नहीं चाहता। और हम देखते हैं कि अपना जो ये होता है अब बड़े ही आराम से उस जो है ना पेटू कोशिका होता है उसे निगल लेता है। निगलने के बाद में धीरे धीरे उसकी बॉडी के अंदर एनर्जी फ्लो होती है और अगले पल उसे ना बहुत ही ज़्यादा तेज भूख लग जाती है। हम देखते हैं एकदम जैसे भूखा भेड़िया होता है उस तरह उसकी हालत हो जाती है। और वो सोचता है वो फिर है ना अपने आप को है ना जो माइंड है अपने उसके अंदर पाता है और वो सोचता है कि मैं तो यार सबकॉन्शियसली है ना यहाँ पे आ गया, मैं चाहता नहीं था लेकिन मैं ऑटोमेटिकली आ गया।
और वो जैसे ही देखता है जो पेटू कोशिका का जो मेरिडियन ओपन हुई होती है वो एक कुकर होता है, मतलब जो खाना बनाने का कुकर नहीं होता क्या, वो मेरिडियन ऊपर हुई है हुई होती है। तो इसे देख करके ना वो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग हुआ होता है। उसने सोचा पता नहीं किस प्रकार की उसकी जो मेरिडियन है अनलॉक होगी। और तभी जो है ना अपना लोडी होता है वो सभी लोगों को बोलता है कि इन फिशेस को पकड़ो और आज हम इन्हीं का खाना है वो बनाएंगे। ये सुनते ही ना एक विलेजर काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और वो बोलता है क्या इन पिरानाज को खाने लायक भी है, तो जो ये पिरानाज खाने लायक भी है। तो दूसरा बोलता है कि मैंने सुना है कि ना इनका जो मीट है काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस होता है, तो मेरे हिसाब से हम लोग इसे खा सकते हैं। तो अपना जो लोडी होता है वो बोलता है तुम लोगों को कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, ये वाकई में ईटेबल है। और वो मन में सोचता है कि हम लोग चाइनीज़ है यार, हम तो केटफिश को नहीं छोड़ते, हम तो केटफिश को भी खा जाते थे, इतनी हद तक उसे खाया था कि वो है ना अस्तित्व से मिटने वाली थी। तो आखिरकार पिराना उनके सामने क्या है, कुछ भी नहीं है। और वो फिर अपने सोल्जर को बोलता है कि इसी लगा इसी प्रकार है ना, इसी तरीके से बाकी और पिराना है उनको भी है ना सेम मेथड से तुम पकड़ते रहो। तो वो सोल्जर बोलते हैं यस सर, और वो अपने काम पे लग जाते हैं। और है ना अपना इधर लोड ही होता है वो अपने विलेजर के लोगों को बोलता है कि सभी, मेरा विश्वास है सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा भूखा वो लगी है, तो आज हम लोग है ना एक फेस्टिवल टाइप पार्टी है वो करने वाले हैं, मछलियों के खाने की पार्टी, और हम इसके द्वारा अपनी जो हंगर है, अपनी जो भूख है उसे शांत करने वाले हैं। और हम देखते हैं उसके मुंह में बहुत ज़्यादा पानी है वो आ रहा होता है, हो सकता है इसने ना वो सेल खाई होती है ना, वो ट्रेजर खाया होता है, उसके कारण इसे ना बहुत ज़्यादा भूख लग गई। और हम देखते हैं जो बाकी सोल्जर होते हैं कंटिन्यूसली जो फिशेज होती हैं उनको पकड़ रहे होते हैं। और हम देखते हैं जल्दी धीरे धीरे जो पिरानाज की डेड बॉडी का जो ढेर है वो लगने लग जाता है। और इधर है ना अपना ये है वो सोच रहा होता है चलो ये अच्छी बात है, इन पिरानाज के लिए मुझे ज़्यादा ना मेहनत है वो नहीं करनी पड़ी, जब तक हमारे पास ना डेड बॉडी है मोस्टर की, जब तक ब्लड मौजूद है हम इन इन पिरानाज को इसी प्रकार ईजिली पकड़ सकते हैं। और हम देखते हैं पीछे से जो हुआंग है वो आ रहा होता है और आकर के वो ई को ग्रीट करता है और बोलता है कि आपको देखने से लग रहा है आप तो वाकई में ना बहुत ज़्यादा क्लेवर है, आपने ना ये जो प्रॉब्लम है वो, वो पिराना वाली प्रॉब्लम है वो सोल्व ही नहीं की, साथ साथ में हमारी जो खाने की शॉर्टेज वाली प्रॉब्लम थी वो भी आपने सोल्व कर दी। अब ये सुनने के बाद में अपना यही होता है वो बोलता है नहीं नहीं आप तो मेरी कुछ ज़्यादा ही तारीफ कर रहे हैं। तभी जो है ना हुआंग है वो बोलता है लेकिन मुझे ये लगता है कि हम लोग इस प्रकार से जो सभी के सभी पिरानाज है उनको नहीं मार सकते, क्योंकि ये जो रिवर है बहुत ज़्यादा लंबी है, इसलिए ना सभी को एक ही बार में ख़त्म कर पाना बड़ा ही मुश्किल होगा। ये सुनने के बाद में जो ये होता है वो बोलता है कि हाँ तुम सही तो बोल रहे हो, इसलिए हम, हमारे पास भी जो रिसोर्सेज हैं हमारी भी कुछ लिमिटेड है, हम भी है ना सभी पिरानाज को एक बार में ख़त्म नहीं कर सकते। चलो इसके इसको है ना इफेक्टिवली हम है ना और भी तेज़ गति कर देंगे, इन पिरानाज जितनी ज़्यादा गति तेज़ कर सकते हैं इन पिरानाज को मारने के लिए उतनी गति तेज़ कर देंगे। और फिर हम देखते हैं वो अपने स्पेस स्टोरेज से है ना कुछ लोहे की जो बाल्टियाँ होती है वो निकालता है और बोलता है कि ये जो लोहे की बकेट है ये गाँव की महिलाओं को दे देना और उनको बोल देना कि अगर पानी कलेक्ट करने के लिए आओ तो इनके अंदर कलेक्ट करने आना, और पिराना जाए इन इन कलेक्ट इन लोहे की जो है ना बाल्टियाँ होती है उनको कोई भी नुकसान है वो नहीं पहुँचा पाएगी, तो वो काफ़ी ज़्यादा ईजी रहेगा उनको लिए पानी कलेक्ट करना। और साथ साथ सभी को बोल दो कि अब ब्रेक ले लें और है ना जो फायर है वो जलाना शुरू कर दें, हम लोग अब खाना है वो बनाने वाले हैं जो हमने इतनी देर से मेहनत की है इन पिरानाज के ऊपर उनके लिए। और हम देखते हैं खाना बनाते से बनाते उन सभी को नाइट है वो हो जाती होती है और महिलाएं अभी भी लगी होती है और बोलती है इस पिरानाज की मैंने बाकी जो भी पार्ट थे एक्स्ट्रा पार्ट थे वो काट दिए, अब ये है ना सेकने के लिए काफ़ी अच्छी है और उन्हें आग पे सेकने के लिए रख देते हैं और सेकने के बाद में काफ़ी अच्छी स्मेल है वो आने लग जाती है और अपना इसी प्रकार से वो खाना है वो बनाते रहते हैं।
उसी समय लेडीज़ के बीच में काफ़ी ज़्यादा रस होता है, क्योंकि पिरानाज की संख्या कुछ कम नहीं होती, काफ़ी होती है, तो उन सभी को ना एक दूसरे की हेल्प करनी पड़ती है इतना सारा खाना बनाने के लिए। फिर फाइनली जो पहली फिश रेडी हो जाती है बनके, वो जाकर के विलेज हेड को दी जाती है और बताया जाता है विलेज हेड ये बनकर ही रेडी है, आप इसे खा सकते हैं, टेस्ट करके देखिए कैसी है। तो अपना ये होता है, वो बोलता है ठीक है मैं इसे खा लेता हूँ, आप तुम लोग यहाँ से जा सकते हो। और वो जैसे एक निवाला लेता है उसे बहुत चीज़ अच्छी लगती है, क्योंकि इसके अंदर स्पिरिचुअल पावर होती है इस वर्ड की। तो ये सोचता है यार ये टेस्टी के साथ साथ वाकई में डिलीशियस भी है, और वो बुकड़ों की तरह ना उसके ऊपर टूट पड़ता है। और हम देखते हैं विलेज के जो बाकी लोग होते हैं वो बोलते हैं यार ये तो ये चीज़ तो वाकई में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है, जैसा मैंने सोचा था उससे विपरीत है। मुझे लगा था कि ये चीज़ ना ऐसी वेस्ट होगी, लेकिन इसके अंदर न्यूट्रिशन भी है, जो जो इंटेंट क्यूआई है वो भी इसके अंदर मौजूद है। लगता है इस वर्ल्ड की ना जो क्यूआई है इन मॉन्स्टरों ने भी है ना अपने अंदर ऑब्जर्व कर रखी है। अभी एक लेडी आती है और बोलती है विलेज हेड आखिरकार आप ना उसी क्या लगे, हमने आप लोग आप लोगों के लिए एक स्पेशल सूप है वो बनाया, इसे भी टेस्ट करिए देखिए ये भी लाजवाब है। तो अपना लोड होता है वो बोलता है हाँ ठीक है लो मुझे दो, और वो उसे पी के देखता है और उसे पीने के बाद वो उसे और भी डिलीशियस लगता है, ऐसा लगता है उस खाने के अंदर डूब गया। और उसे लगता है कि इस प्रकार का खाना अगर मैंने खाया, मेरे माउथ के टच हो गया तो मैं इस चीज़ का एडिटेड हो जाऊँगा, वाकई में यार ये चीज़ इतनी लाजवाब है। और हमें पता चलता है उसने पेट भर के ना अपना खाना दबा कर खाया होता है, और खाना खाने के कुछ ही देर बाद में उसकी बॉडी में चारों ओर से ना एनर्जी वो निकलने लग जाती है। और वो सोचता है कि इन इस फिश के अंदर जो एनर्जी थी वो डायरेक्टली मेरी बॉडी बॉडी की जो फिजिकल बॉडी है उसकी स्ट्रेंथ है वो बढ़ा रही है। लगता है जो पेटू कोशिका है उसने अपना काम वो करना शुरू कर दिया है। और वो फिर अपने माइंड के अंदर आता है और वो देखता है कि जो है ना उसका मेडियन ओपन हुआ था कुकर टाइप का, वो जो फिश खाई होती है उसकी जो क्यूआई होती है उसे अपने अंदर स्टोर करते हुए इसकी जो बॉडी है उसके अंदर प्रोवाइड करने लग जाता है, जिससे कि है ना ये की जो फिजिकल बॉडी है वो धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग करने लग जाती है। ये देखते ही ना काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और बोलता है लगता है मैं इन्वॉल्व कर रहा हूँ। और है ना वो अपनी थॉट से बाहर आकर सोचता है कि लगता है कि यार अगर मुझे लगा था कि ये चीज़ मेरी वीकनेस होगी, मुझे लगातार खाना खाना पड़ेगा, लेकिन इस चीज़ ने तो यार मेरे लिए एडवांटेज का रूप ले लिया। जैसे मैंने कुछ खाया और ये मेरे को जो ताकत है वो प्रोवाइड करने लग गई। तभी हम देखते हैं पीछे जो हुआंग है वो आने लगता है और वहाँ आकर के बोलता है विलेज हेड आपको क्या लगता है अभी जो वर्ल्ड है उसकी करंट सिचुएशन के बारे में। तो ये सुनने के बाद में जो अपना ये होता है वो थोड़ा सोचते बोलता है कि चारों ओर है ना हाहाकार मचा हुआ है और यहाँ पे सभी लोग फ्री है, लेकिन यहाँ पे कोई भी बंदा किसी भी समय मर सकता है। तो ये सुनने के बाद में जो हुआंग है वो बोलता है तो आपका कहना क्या मतलब है, क्या आप इस वर्ल्ड का जो चाओस है उसे ख़त्म करने का सोच रहे हैं? तो ये सुनने के बाद में अपना जो ये होता है वो बोलता है नहीं नहीं मैं अकेला है ना ये काम नहीं कर सकता, और है ना मैं अभी ये चाहता हूँ कि मैं अभी मेरे जितने बंदे आसपास उन सबको अच्छे से लीड करूँ जिन लोगों को मेरे अंदर विश्वास है और उनकी जो लाइफ की क्वालिटी है उसे इंक्रीज करूँ ताकि वो ईजिली इस विलेज के अंदर रह सकें। तो ये सुनने के बाद में जो हुआंग होता है वो बोलता है विलेज हेड अगर हमें इस वर्ल्ड के अंदर सर्वाइव करना है तो आपको है ना और भी टैलेंटेड लोगों की ना जरूरत पड़ेगी, और मैं तो वैसे ही बूढ़ा हो चुका हूँ, तो मेरा मानना ये है कि है ना आपको मैं जितनी ज़्यादा सलाह दे सकता हूँ इस वर्ल्ड से निपटने की, इस परिस्थिति से निपटने की, मैं उतनी ज़्यादा सलाह आपको दे सकता हूँ। ये सुनने के बाद में जो अपना ये होता है वो बोलता है कि हम आप सही बोल रहे हैं, हमें बहुत ही ग्रेट टैलेंटेड बंदों की जरूरत होगी और आपके जो टैलेंट है उसको भी ग्रेट टैलेंट से कम है वो नहीं माना सकता। मेरी नज़रों में आप भी है ना हमेशा मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प है, मददगार है के रूप में साबित हुए हैं और आपका टैलेंट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इसलिए है ना मुझे ना आपके लिए ना बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि आप मेरे साथ हैं, तो मेरे को अच्छी एडवाइस है वो हमेशा देते रहेंगे। और जो हमारी बुक पवेलियन है उसके अंदर एक बुक है रॉयल जेड ब्लड बुक, उसकी है ना जो भी नॉलेज है मैं चाहता हूँ आप इनहेरिट करें, उसे प्राप्त करें, जिससे है ना आपके टैलेंट में और भी ज़्यादा वृद्धि होगी और आपको वो बुक काफ़ी अच्छे से सूट करती है। अब ये सुनने के बाद में जो हुआंग होता है काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है, क्योंकि उसने भी उस, उस, उस बुक को है ना लाइब्रेरी में देखा होता है, लेकिन अपने आप को उसके लिए सूटेबल नहीं माना होता है और उसको छोड़ दिया होता है। तो वो अपने विलेज हेड है उससे पूछता है कि आपका कहने का क्या मतलब है कि जो बुक है रॉयल जेड ब्लड बुक उसको मैं इनहेरिट करूँ? तो ये अपना जो ये होता है वो बोलता है कि हाँ ये भी एक बहुत बड़ा क्राइम होता है कि जो रिसोर्सेज है हमें हमारे पास और इस प्रकार के चाओस वर्ल्ड के अंदर उसका यूज़ नहीं करना, तो इस प्रकार के क्राइम को बचना चाहिए और जो सूटेबल व्यक्ति है उस टेक्निक के लिए मुझे आपसे अच्छा और कोई नहीं लेगा और मुझे लगता है कि जो ओल्ड हुआंग है मेरे ना इसके अंदर आगे चल कर बहुत ज़्यादा मदद करेंगे, इसलिए आप जाकर के उस जो नॉलेज वाली बुक है उसे ना ग्रहण कीजिए और उसको है ना स्किल को इनहेरिट कीजिए। ये सुनने के बाद में जो हुआंग है वो बोलता है कि मैं आपकी है ना जो काइंडनेस है उसको समझ रहा हूँ और आपकी इतनी अच्छी काइंडनेस दिखाने के लिए बहुत ज़्यादा धन्यवाद, और है ना आपकी है ना इस अच्छी स्पीड और अच्छी अच्छी बात के लिए मैं अब और भी ज़्यादा ना इस विलेज के लिए हार्डवर्क करूँगा। और हम देखते हैं कि है ना इसी प्रकार से वो कुछ देर तक बातचीत करते रहते हैं और हुआंग फिर वहाँ से खड़ा होते हुए बोलता है कि ठीक है मेरे लॉर्ड, हमारी जो सारी बातें वो हो चुकी है और अभी काफ़ी ज़्यादा लेट है वो भी हो चुकी है, इसलिए मैं अभी है ना जो बुक पवेलियन है वहाँ पे जाता हूँ, जो बुक आपने बताई है ना उसे पढ़ता हूँ। तो ये सुनने के बाद में अपना ये भी उसे इजाज़त दे देता है और वो भी वहाँ से चला जाता है। और हुआंग के वहाँ से जाने के बाद में जब अपना ये अपने पेट पे लगे हुए जो घाव होता है उसे देखता है तो वो हील हो चुके होते हैं। इसे देखकर वो सोचता है कि जो पेटू कोशिका थी वो तो वाकई में लाजवाब है यार, उसकी स्किल तो मैं तो सारी की सारी जो है ना चोट लगी हुई थी वो हील, हील हो गई। तभी वो सोच रहा होता है कि जो इमरजेंसी बेल होती है वो रिंग होने लगती है। इसे देख करके अपना ही बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज वो हो जाता है और वो बोलता है कि आखिरकार ये जो रिंग है, ये अलार्म बेल है वो क्यों बज रही है, ये तो जो विलेज के एंट्रेंस की बेल है और कोई इमरजेंसी और कोई डेंजर सिचुएशन आ जाए तब बजाने का होता है। और हम देखते हैं फटाफट अपना ही होता है जो डाहू होता है उसे ऑर्डर देता है, डाहू फटाफट अपने ना आदमियों को है ना सोल्जरों और जो भी वेपन वगैरह उन्हें इकट्ठा करो, हमें सामने विलेज के जाना होगा। तो जो अपना डाहू होता है वो तो रेडी होता ही होता है और बोलता है कि यस माय लॉर्ड, हम लोग अभी चलते हैं। और हम देखते हैं वो भागते हुए जो विलेज की एंट्रेंस होती है वहाँ पे आ जाते हैं और वो दूर से ही पूछ लेता है जो गार्ड वहाँ पे खड़ा होता है कि आखिर यहाँ पे चल क्या रहा है। तो वो गार्ड भी चिल्लाते हुए ना अपने लॉर्ड को जवाब देता है कि लॉर्ड सामने की ओर से बहुत ही बड़ी तादाद के अंदर जो चूहे नुमा मॉन्स्टर है वो दिखाई दिए हैं और इस वैली की ओर हमारी तरफ से काफ़ी तेज़ रफ्तार में बढ़ रहे हैं। और जैसे ये चीज़ अपना है ना ये देखता है सामने की ओर तो उसकी आंखें फटके बाहर आ जाती है, क्योंकि सामने की ओर बहुत ही ज़्यादा लार्ज संख्या के अंदर जो माउस मॉन्स्टर है उन्हीं की ओर बढ़ रहे हैं। अब ये समझ में उसे नहीं आ रहा होता है कि आखिर इतनी ज़्यादा संख्या के अंदर ये मॉन्स्टर उन्हीं की ओर है वो क्यों बढ़ रहे हैं। अभी अचानक से हम देखते हैं जो धरती होती है वाइब्रेट करने लग जाती है, जो डाहू होता है बोलता है कर यहाँ पे चल क्या रहा है, अचानक से ये जो धरती है इतनी ज़्यादा हिलने क्यों लग गई। और हम देखते हैं ज-, जमीन के अंदर एक क्रैक है वो ओपन होने लगता है और जमीन के अंदर से भी जो रेड मॉन्स्टर होते हैं वो बाहर निकलने लगते हैं और इसे देख करके सभी लोग काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं और काफ़ी ज़्यादा तादाद में वो माउस से बाहर निकलने लगते हैं। इसे देख करके एक जो सोल्जर होता है वो बोलता है अरे यार ये आखिरकार जो मॉन्स्टर है चूहे नामक जो मॉन्स्टर कितने चालाक है वो हो सकते हैं, इन्होंने एक है ना अंडरग्राउंड टनल है वो खरीदी खोदी है जिससे कि वो हमारे विलेज के ऊपर अटैक कर सकें, ये माउस तो कुछ ज़्यादा ही चालाक हो चुके हैं। तो ये सुनने के बाद में अपना जो ये होता है वो बोलता है कि तुम सही बोल रहे हो, लेकिन कोई और ही रीजन इन्होंने उन्होंने ना जो टनल है वो तो खोदी है लेकिन किसी और ही रीजन के कारण ये लोग ऊपर आए हैं, वरना मुझे नहीं लगता इनका कोई इरादा था ऊपर आने का।
तो ये सुनने के बाद में जो डव होता है वो बोलता है कि विलेज लॉर्ड आपका कहने का क्या मतलब? तो अपना ये है वो बोलता है, वो जो वर्ल्ड बुक होती है उसके अंदर देखते हुए कि जिस प्रकार से इसकी बॉडी के ऊपर घाव लगे हुए हैं, एसिड गिरा हुआ है और ये जो हड्डियाँ वगैरह जलने लगी है, उन सभी जो नतीजों को देख करके मुझे लगता है कि इन सब के पीछे सिर्फ एक ही मॉन्स्टर हो सकता है और वो जो बिल के अंदर रहने वाला मॉन्स्टर जिसे हमने पहले भी देखा था वही हो सकता है और उसी के कारण ये सभी के सभी मॉन्स्टर ऊपर की ओर आए होंगे। अब ये रेट मॉन्स्टर है, जो चूहे वाले मॉन्स्टर है, ये जमीन के अंदर इसी प्रकार से अपने जो बिल है वो बना रहे होंगे। तभी अचानक से इन्हें पता चला होगा कि यहाँ पे है ना जमीन के अंदर एक कीड़ा भी रहता है और उनका आमना सामना इसके साथ हो गया होगा और उस कीड़े ने एक ही झटके के अंदर काफ़ी सारे जो चूहे वाले मॉन्स्टर होंगे उन्हें मार गिराया होगा। और आज यही हालत है जिसके कारण ये सब कुछ हो रहा है और ये मॉन्स्टर बाहर की ओर निकले। ऐसा कुछ ये सोच रहा होता है कि हम देखते हैं उस बिल के अंदर से एक येलो रंग का बहुत ही बड़ा जो माउस होता है, माउस मॉन्स्टर होता है, बाहर निकलता है और उसके पीछे पीछे वो जमीन के अंदर गड्ढा करके रहने वाला जो कीड़ा होता है वो भी उसके पीछे ही पीछे आ जाता है। यानी इन दोनों की बैटल है आपस में चल रही होती है। इनको देख करके ये वो समझ जाता है कि ये जो सामने माउस है ये सभी चूहों का राजा होगा, किंग होगा और ये दोनों आपस में यहाँ पे फाइट वो करने वाले हैं। इसका मतलब तो ये है कि ये दोनों तब तक फाइट करेंगे तब तक इनमें से एक भी है ना जो मॉन्स्टर है वो मर नहीं जाता। ये चीज़ तो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट है और मुझे इस चीज़ का जो एडवांटेज है वो लेना चाहिए, क्योंकि जैसे ही है ना एक, एक जो मॉन्स्टर मरेगा दूसरे वाले को भी तो कुछ ना कुछ घायल करके जाएगा। तो ये जो इतनी अच्छी एडवांटेज है मुझे इसे खोना नहीं चाहिए। और हम देखते हैं कि उन जो दोनों मॉन्स्टर होते हैं आपस में बहुत ही खतरनाक जो बैटल वो करने लग जाते हैं। इधर जो बिल बना के रहने वाला जो सेंटीपीड होता है वो एक एसिड है वो सामने माउस पे छोड़ता है और इधर माउस Dose कर लेता है। इसी प्रकार से उनकी दोनों फाइट चलती रहती है। और हमें पता चलता है कि जो माउस है उसकी आंखों में एक लेजर टाइप की कोई स्किल उसने अवेकन कर रखी होती है। तो इधर से वो एसिड फेंकता है, इधर से वो अपनी लेजर लाइट छोड़ता है। तो एसिड चूहे पे पड़ता है और ना जो लेजर लाइट है उस इस सेंटीपीड के जाके लगती है। और इधर चूहे को हम देखते हैं उस एसिड के कारण पूरा जल जाता है और खत्म हो जाता है। लेकिन जो सेंटीपीड है वो मरता नहीं है, लेकिन काफ़ी बुरी तरह से घायल हो जाता है और वापस से अपने जो बिल बनाया होता है उस छेद के अंदर जाने लगता है ताकि अपने आप को किसी प्रकार से हील कर सके। लेकिन ये चीज़ ये है वो नोटिस कर लेता है और बोलता है कि आप तुम यहाँ से भागना चाहते हो और अपनी जो सोर्ड होता है उसके फेंक कर इसी सिर की ओर फेंकता है, जिससे वो सेंटीपीड है ना अपनी बिल के अंदर नहीं जा पाता और वहीं पर स्टक हो जाता है। और ये बोलता है कि पिछली बार तुम बहुत ज़्यादा लकी वो रह गए थे और तुम यहाँ से बचकर निकल गए थे, तुम्हें क्या लगता है कि मेरे विलेज के लोगों को मारने के बाद में तुम जिंदा रह सकते हो? इस टाइम में तुम्हें ना यहाँ से जाने नहीं दूंगा। और हम देखते हैं कि वो तलवार सीधा उसके सिर में लगी होती है जिसकी जिसके साथ उस सेंटीपीड की वहीं पर मौत हो जाती है। तभी हम देखते हैं जो अपना ही होता है बाकी के जो गाँव वाले होते हैं उन्हें ऑर्डर दे देता है कि जैसा कि है ना ये जो सेंटीपीड था इसने जो रेड वाले मॉन्स्टर उनकी संख्या वैसे ही कम कर दी है और उनका जो लीडर वो भी मारा गया है, तो इनको मारना अच्छा होगा, तो फटाफट से इनका पीछा करो, जहाँ पर भी ये जो रेड वाले मॉन्स्टर मिले उन सभी को सभी को मार दो। तो अपना जो डा होता है वो प्रिपेयर हो जाता है अपनी आर्मी को लेकर के और सभी मॉन्स्टर को मारने लग जाता है और बोलता है कि आज एक भी जो रेट है इनमें से बचना नहीं चाहिए। और हम देख कुछ समय बाद में वो काफ़ी सारे मॉन्स्टर को मार देते हैं। और इधर हम देखते हैं जो ये होता है जो उनका रेड किंग होता है उनकी तरफ जाता है और बोलता है कि यार वाकई में तुम कितने ज़्यादा अनलकी रह गए, जो उस जो सेंटीपीड है उससे तुम मिल गए, और अगर हम किसी प्रकार से आमने सामने हो जाते भविष्य के अंदर तो मैं लकी है वो नहीं रहता, क्योंकि एक, एक तो तुम इतने स्ट्रॉन्ग हो, साथ ही तुम अपनी जो फैमिली यानी जो मॉन्स्टर की रेड की फैमिली वो लेकर के आते तो मैं भी तुमसे है ना वो जीत नहीं पाता। लेकिन इसमें एक बहुत अच्छी बात हुई, ये तुम्हारी किस्मत में मौत लिखी हुई थी, लेकिन तुम्हारी मौत के बाद में जो तुम्हारी सोल है उसे मैं अपनी जो यिंग यांग चेन है उससे कंज्यूम कर लूंगा। और हम देखते हैं यिंग यांग चेन उसके बॉडी के अंदर डाल करके जो उस रेड किंग की आत्मा होती है उसे बाहर निकाल लेता है। और हम देखते हैं धीरे धीरे ना अगली पल उसको ना वो अब्जॉर्ब कर लेता है और जैसे रेड किंग की वो आत्मा को ऑब्जर्व करता है तो वो एक जो नेक्स्ट लेवल है उसके अंदर चला जाता है।
ये देख करके वो सोचता है यार ये इतनी एनर्जी मेरे लिए इनफ नहीं है और यहाँ के एनवायरनमेंट में भी है ना मेरे पास इतनी जो एनर्जी नहीं है जिससे मैं अपना लेवल फटाफट कर सकूँ। मुझे लगता है और भी जो है ना मरे मोस्टर है उनकी जो सोल्स है वो ऑब्जर्व करनी होगी। और हम देखते हैं इसी प्रकार से कुछ समय बाद में हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है। तभी हम देखते हैं जो ई होता है और साथ में हुआंग होता है, दोनों ही कन्वर्सेशन कर रहे होते हैं। ई बोलता है भाई किसने सोचा था कि जो ये चूहे वाले मोस्टर है इनकी हेल्प से हम जो उस सेंटीपीड को मार पाएंगे। ये सुनने के बाद जो हुआंग होता है वो बोलता है वाकई में यार ये बहुत ही बड़ा कॉन्फिडेंस है क्योंकि जो जुआंग हुआंग विलेज है इस बार काफ़ी ज़्यादा लकी है जिस कारण हम लोग ना इन दोनों ही बड़ी मुसीबतों से टेक डाउन कर पाए। तो ये वो बोलता है कि हाँ तुम बात तो सही कह रहे हो, लेकिन इतना ही नहीं है कि हम, हमारा जो क्यूआई है और जो हमारा लक है वो नहीं, साथ ही हमारी जो यूनियन है यानी हमारा जो संगठन है हम साथ मिलकर एक दूसरे हेल्प करते हैं ना, उसका भी ये बेनिफिट है, साथ में प्रयास करें उसी कारण हम ये विजय वो प्राप्त कर चुके हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता हमें ना इसी प्रकार से अपने जो लक है उसके ऊपर भरोसा रखना चाहिए। ओल्ड हुआंग मैं चाहता हूँ कि तुम जो गाँव उसके चारों ओर एक जो बाउंड्री है वो कर दो लकड़ियों की, और साथ ही साथ है ना एक जो फेंस है वो भी लगा दो जिससे है ना कोई भी है ना मॉन्स्टर इजीली विलेज के अंदर वो नहीं आ पाए। सुनने के बाद में जैसा कि अपना जो हुआंग होता है एक स्टेप हमेशा से आगे होता है, वो बोलता है इस काम के लिए मैंने पहले ही जो विलेजर्स है उनको ऑर्डर वो दे दिए कि वो फॉरेस्ट में जाकर के जो लकड़ियाँ हैं वो काट सकते हैं, जिससे अपने लिए घर और आग जलाने के लिए लकड़ियाँ और गाँव के चारों ओर वॉल करने के लिए जो लकड़ियाँ वो इकट्ठा कर सके। लेकिन प्रॉब्लम की बात यह है कि जो जंगल है उसके अंदर अलग अलग प्रकार के बहुत ही खतरनाक जो बीस्ट है वो रहते हैं, जिसके लिए है ना उनके लिए जो खतरा है वो पैदा हो सकता है। ये सुनने के बाद में जो जो अपना डाउ होता है वो बोलता है कि ओल्ड हुआंग यार आपको है ना चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप तो उस विलेज वालों को बोलिए जंगल में जाइए और जा करके जो लकड़ियाँ है वो इकट्ठी कीजिए। ये सुनने के बाद में जो ये होता है वो बोलता है कि हाँ बिल्कुल डाउ सही बोल रहा है, आप तो बस विलेज वालों को बोलिए कि बस उनको काम करना है, बाकी का जो काम है वो मेरे पे और जो डाहू है और जो आर्मी है उस पर छोड़ दीजिए, हम बाकी के जो मोस्टर है उनको संभाल लेंगे, अगर वो जो खतरनाक बीस्ट है हमारे साथ हमारे सामने क्या ही कर पाएंगे। और हम देखते हैं अगले दिन वो सभी लोग लकड़ियाँ काटने चले गए होते हैं, तो अलग अलग प्रकार के जो बीस्ट होते हैं वो अटैक कर रहे होते हैं, लेकिन बड़े ईजिली है ना जो ट्रोप्स होती है और जो अपना ये होता है जो डाउ होते हैं वो सारे मिलकर के बड़े ईजिली उन सभी ना मॉन्स्टर को मार देते हैं। और इसी प्रकार से कंटिन्यूसली पंद्रह दिन की मेहनत के बाद में हम देखते हैं उनकी जो मेहनत होती है वो रंग लाती है और जो लकड़ियों की वॉल होती है और साथ में जो लकड़ियों की फेंसेस होती है वो लग जाती है। इसे देख करके जो डाउ होता है वो बोलता है कि मेरे लॉर्ड, जैसे कि ना आपने कहा था जो पूरी विलेज के चारों ओर लकड़ियों की एक दीवार वो बना दी गई है। हम देखते हैं कि जो अपना ओल्ड हुआंग होता है वो बोलता है कि मेरे लॉर्ड ये बात सही है कि हमने जो मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है जो फाउंडेशन बनाने के लिए एक पैलेस के लिए वो तो पूरी कर ली है, लेकिन हमारी जो फोर्स है अभी भी इतनी स्ट्रॉन्ग है वो नहीं हुई है। तो अपना जो ये होता है वो बोलता है कि ओल्ड हुआंग आपका कहने का क्या मतलब है कि हमारे पास प्रॉपर आदमी नहीं है, हमारे पास लोगों की कमी है, उस प्रॉब्लम की बात कर रहे हो क्या? तो जो ओल्ड हुआंग होता है वो बोलता है कि हाँ आप सही बोल रहे हैं, अगर हमारे पास इनफ पीपल नहीं होंगे तो अगर हमारी जो फाउंडेशन है वो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वो कैसे होगी। ये तो एक पल की बात है कि हम लोग है ना राफ्ट के अंदर मिल जाएंगे अगर हमारे पास इनफ जो पावर है वो नहीं होगी। हाँ ये बात सही है, इस बार हम जो बैटल है उसके अंदर जीत गए, लेकिन हमारी भी है ना काफ़ी सोल्जर है उसके अंदर कमी है वो आ गई है इस बैटल के कारण भी। तो ये सुनने के बाद में जो ये होता है वो बोलता है कि हाँ मैं भी इस बारे में कई बार सोचा, लेकिन जो हुआंग विलेज है उसके बारे में आखिर कितने सर्वाइवर है कितने नहीं है उसके बारे में हमें कोई भी नॉलेज नहीं है और मैं उस, उनके बारे में सोच भी रहा था, लेकिन आखिरकार है ना जो लोगों को लेकर के मैं गाँव के बाहर है वो तो नहीं जा सकता ना, क्योंकि अगर मैंने ऐसा किया तो जो बाहर मोस्टर होंगे वो चारों ओर होंगे और वो यहाँ इस जो अपनी इस लोकेशन है इससे भी खतरनाक सिचुएशन है बाहर की ओर होगी, जिससे मुझे लगता है मैं इस बात में विश्वास करता हूँ अगर हम एक बार यहाँ से निकल के चले गए वैली से तो मुझे नहीं लगता है कि हमारी जो आर्मी है वो सेफ रह पाएगी, मुझे लगता है हमें बहुत ही बड़ी क्षति है उसका सामना करना पड़ेगा।
तभी हम देखते हैं आसमान में एक बहुत ही बड़ा जो हंस होता है, हंस पक्षी, वो दिखाई देता है और इसे देख करके एक जो विलेजर होता है वो बोलता है ये देखो आसमान में इतना बड़ा पक्षी है वो क्या कर रहा है। और हम देखते हैं उस पंछी के ऊपर एक कैरेट मतलब कुछ दुकान या घरनुमा कोई जो क्या कहते हैं चीज़ होती है। इसे देख करके है ना जो ये वो भी है ना ओल्ड वॉच पूछता है कि आखिरकार ये क्या है, ये क्या चल रहा है यहाँ पे। देखते हैं एक जो हंस टाइप का पक्षी होता है जिसके ऊपर केज बंधी होती है वो अपने है ना जो ये है उसके किंगडम में आता है और ये भी है ना इस प्रकार के वियर्ड बर्ड को देखकर ही काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और वो पूछता है आखिर अब ये चीज़ क्या है। और वो जो अपनी वर्ल्ड बुक होती है जिसकी मदद से है ना इसके बारे में जानकारी जुटाता है, मतलब जो हेवनली बुक होती है उसके अंदर, और उसके अंदर हमें बताया जाता है कि ये जो बर्ड होती है ये लंबे दूरी के लिए ट्रेवल करने के लिए नहीं इनकी विशेषताएं होती है और ये साल भर यहाँ से वहाँ तक ट्रेवल करती रहती है क्योंकि इन बर्ड की हॉबी होती है कि इन्हें ट्रेवल करना पसंद होता है और अलग अलग जाना भी है ना इन्हें पसंद होता है, मतलब उड़ना इन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है और नई नई जगह भी है ना देखना बहुत पसंद होता है। इसलिए है ना इनको बाद में है ना एक जो इनकी इंपॉर्टेंट जॉब होती है तो उनका फाउंडेशन बना लिया गया यानी मर्चेंट के काम के लिए, क्योंकि ये लंबे दूरी तक ट्रेवल करती है तो इनका यूज है ना लॉन्ग डिस्टेंस के अंदर जो व्यापार करने के काम है वो लिया जाने लगा। अब ये सारी डिटेल पढ़ने के बाद में इसकी ओर देखते हुए अपना जो ये है वो भी सोचता है अच्छा तो ये व्यापारी हैं, जिस प्रकार की मैंने रूमर्स है वो सुनी थी कि जो भगवान का हाथ होता है इनका, ताकि जो सामान यहाँ से वहाँ तक पहुँचाया जा सके, मुझे लगता है कि आज मैंने इस प्रकार की जो चीज़ है वो फाइनली देख ही ली। और हम देखते हैं कि वो जो हंस होता है नीचे की ओर लैंड करता है और उसके साइड से एक जो सीढ़ी नुमा चीज़ होती है वो नीचे की ओर आती है और उससे एक बंदा नीचे की ओर उतरते हुए बोलता है कि मैं ना यहाँ से वहाँ तक जो सभी पहले से वहाँ पे घूमता रहता हूँ और सभी जगह को अपना जो घर है उसके समान मानता हूँ और मैं माफ़ी चाहूँगा कि मैंने आपके जो इस घर के अंदर इस प्रकार से घुसपैठ है वो की है। ये सुनते ही अपना जो ये होता है वो बोलता है कि अरे मेरे साथी कल्टीवेटर यार, तुम्हें ना इस बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि जो हमारा जुआंग हुआंग विलेज है अभी तक इतना बड़ा नहीं हुआ है कि तुम यहाँ पर आकर के ना कुछ चुरा करके ले जाओ, तो तुमने किसी प्रकार की कोई बड़ी घुसपैठ वगैरह है वो नहीं की है। ये सुनने के बाद में वो जो बिजनेसमैन होता है वो बोलता है अरे भाई मैं कोई कल्टीवेटर नहीं हूँ, मैं तो एक मामूली सा है ना जो छोटा मोटा मर्चेंट हूँ, मैं व्यापारी हूँ, मैं कोई कल्टीवेटर वेटरीवेटर नहीं हूँ। और यहीं पे यार मेरी गलती है, मैं ही तुम लोगों से माफ़ी चाहता हूँ क्योंकि मैंने अपना जो इंट्रोडक्शन है आप लोगों को पहले नहीं दिया। मेरा जो फैमिली का नाम है वो जिया है और मेरा जो फुल नेम है वो आता है गु चेंग जिन, यानी जिया चेंग जिन हो जाएगा। अब जैसे ये नाम सुनते हैं तो अपना जो ये होता है साई सान जो हुआंग होते हैं दोनों सरप्राइज होते हैं क्योंकि इसके नाम का मीनिंग होता है कि वह पर्सन जो कभी ईमानदार नहीं हो सकता, तो इसलिए इन्हें ना काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है कि ये इतने प्राउड के साथ अपना जो नाम है वो क्यों बता रहा है। तभी जो अपना ये होता है वो भी अपना इंट्रोडक्शन देता है कि मेरा नाम ई है और मैं इस विलेज का हेड हूँ यहाँ पे। और जो हुआंग होता है वो भी अपना पूरा नाम बता देता है कि मेरा नाम हुआंग है और मैं भी यहीं पर रहता हूँ। जो अपना ये है वो बोलता है कि मुझे ये जानकर के आश्चर्य होगा कि आखिरकार जो बॉस जिया है इस बार हमारे लिए ना आज क्या लेकर के आए हैं, क्या हम लोग ऊपर चल कर देख सकते हैं कि तुम्हारे पास किस प्रकार की चीज़ें हैं। तो जो जिया होता है वो बोलता है कि एक जो बिजनेसमैन होता है कभी भी अपने कस्टमर को मना इस चीज़ के लिए नहीं कर सकता, आपका हार्दिक स्वागत है, चलो अंदर चलते हैं। और हम देखते हैं वो उस हंस के ऊपर चढ़ने लगता है और अपनी जो शॉप होती है उसके अंदर ले जाने लगता है। और अब अगले पल हम देखते हैं कि वो तीनों ही ना सीढ़ियों के माध्यम से ऊपर की ओर चढ़ रहे होते हैं। ये देख करके ना जो अपना ये बिजनेसमैन होता है वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और वो बोलता है कि चीफ ही मैं आपके ना इस जो जो ईश्वरीय ताकत को देख करके बहुत ज़्यादा सरप्राइज हुआ हूँ क्योंकि आपने हवा के अंदर से पता नहीं क्या चीज़ की और यहाँ पे सीढ़ियाँ बना दी है। अब हमें तो पता है उसके पास इन यान चेन है तो उसकी मदद से उसने ये जो चेन जो सीढ़ियाँ वो बना दी होगी, उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। तो अपना जो ये होता है वो बोलता है कि नहीं नहीं ये कोई बड़ी बात नहीं है, मेरे लिए तो मामूली सी बात है।
तो जो है ना जिया होता है वो बोलता है कि ठीक है आइए आइए प्लीज़ अंदर आइए और मेरी जो है ना इस दुकान, छोटी सी दुकान को आकर के देखिए। और अचानक से जो इस वर्ल्ड के अंदर चेंज हुए हैं इसके कारण मैं ना ज़्यादा जो है ना रेयर चीज़ें है ना इकट्ठा करने में मैनेज वो नहीं कर पाया, लेकिन मैंने कुछ चीज़ें ना मैनेज कर ली है जो आपको पक्का ही इंप्रेस करेगी। ये सुनने के बाद में जो अपना ये होता है वो बोलता है कि ये बात छोड़िए, आप तो ये बताइए बॉस जिया कि हमारा जो गरीब सा विलेज है उसके बारे में आपका क्या सोचना है। ये सुनते ही ना जिया होता है वो बोलता है क्या गरीब सा विलेज और वो भी आपका, आप क्या बातें कर रहे हैं, आपके ना विलेज को मिला करके ना टोटल मेरी अंगुलियों के बराबर यानी पाँच विलेज ऐसे हैं जो इतनी अच्छी कंडीशन के अंदर हैं। अब ये सुनने के बाद में अपना जो है ना ये होता है वो सरप्राइज होता है और बोलता है क्या वाकई में आप, मुझे लगता है कि आप ये जो नया वर्ल्ड बना है उसको काफ़ी अच्छे से जानते हैं, काफ़ी अच्छे से ना हर जगह नॉलेज है। तो हम देखते हैं जो जिया होता है एक मैप ओपन करते हुए बोलता है कि हाँ हमें जैसे कि हमें पता है कि मिलियंस ऑफ वर्ल्ड आकर के ना इस वर्ल्ड के अंदर बन गए हैं और ये जो अर्थ है ये काफ़ी ज़्यादा अनंत दूरी तक फैल चुकी है, आप लोगों को ऐसे लगता होगा, लेकिन तुम जिस है ना जगह पे ना बैठे हुए हो तुम्हें ऐसे लगता होगा दूर दूर तक सिर्फ मैदान ही मैदान है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो जो है ना इस वर्ल्ड का एक छोटा सा टापू ही है। मतलब यहाँ पे है ना जो जिया है उसका कहना मतलब ये है कि यहाँ पे अलग अलग काउंटलेस वर्ल्ड है, लेकिन वो छोटे छोटे टाप कई ना छोटे छोटे टापुओं में बैठे हुए हैं और उन्हीं टापुओं में से एक टापू के ऊपर अपना जो ये है वो बसा हुआ है। और वो बोलता है कि तुम्हारे आसपास बहुत सारे ना नाइबर्स भी रहते हैं इसी वैली के ना चारों ओर, और ना लेकिन उनकी जो कंडीशन है तुम्हारी जितनी अच्छी नहीं है। अब ये सुनने के बाद में अपना जी होता है वो सरप्राइज होता है और बोलता है क्या मेरे आसपास नाइबर्स भी रहते हैं, मतलब पड़ोसी भी रहते हैं। और हम देखते हैं कि वो अंदर अपनी शॉप दिखाते हुए बोलता है जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें पड़ी होती है और वो बोलता है मुझे पता है मेरे पास है ना ज़्यादा सामान नहीं है, लेकिन मेरे पास जो भी सामान है वो कंप्लीटली है, इसलिए आपको इस बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है। मैं अलग अलग जगह गया हूँ, अलग अलग जो रीति रिवाज रखने वाले लोगों के पास गया हूँ और डिफरेंट डिफरेंट प्लेस पे गया हूँ और मैंने कुछ अच्छी चीज़ें है ना वो यहाँ पे कैप्चर की है और प्राप्त की है और कुछ रेयर ट्रेजर है, मुझे पता है इनमें से कुछ चीज़ें आपको है ना बहुत ज़्यादा पसंद है वो आएगी। और हम देखते हैं जो ये होता है उसकी नज़र सबसे पहले जो है ना कल्टीवेशन मैन्यूस्क्रिप्ट होती है उनमें पड़ती है और उसकी आंखें चमकने लग जाती है कि यहाँ पे तो वाकई में कल्टीवेशन की जो मेथड है वो भी पड़े हुए हैं। तभी हम देखते हैं जो हुआंग होता है उसकी भी नज़र एक मशीन टाइप चीज़ें पड़ती है और वो पूछता है कि आखिरकार ये जो स्टैंड अजीब गरीब प्रकार की चीज़ है आखिरकार ये क्या है, तुम मुझे बता सकते हो। तो जो है ना मर्चेंट जिया होता है वो बोलता है कि हाँ ये एक जो ट्रेजर है जो कि मैंने ना एक वीआईपी कस्टमर के साथ एक्सचेंज करके लिया है और इसे हम बोलते हैं मल्टीपर्पज़ प्रिंटर। और ये इस प्रकार का प्रिंटर है कि आपको है ना अलग अलग प्रकार की चीज़ों को है ना सेम चीज़ में प्रिंट करके दे देगा। अभी सुनने के बाद में जो हुआंग होता है वो बोलता है वाकई में ये चीज़ तो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है और मुझे आश्चर्य होगा जान करके कि क्या आपके पास इसी प्रकार के और भी कोई रेयर ट्रेजर है क्या। तो ये सुनने के बाद में जो मर्चेंट जिया होता है वो बोलता है कि नहीं ये टाइम बहुत ही कम था, आप लोगों को पता ही है, तो मैं इस टाइम पीरियड में सिर्फ तीन ही टाइप तीन ही ना रेयर टाइप के जो है ना आइटम है वो कलेक्ट कर पाया हूँ। और वो बोलता है कि अब जैसे एक आइटम तो हो गया, दूसरा आइटम है थाउजेंड चांस बॉक्स। इस बॉक्स की मदद से आप जो सोल्स होते हैं मतलब पीपल्स की जो सोल्स होती हैं उनको सेंस है वो कर सकते हैं और वो सोल्स आपकी जो इच्छाएं होंगी उनकी तरफ आपको गाइडेंस है वो देगी। और जो तीसरी चीज़ है वो है मून वेल। अब मून वेल के अंदर ऐसा पानी होगा जिससे ना मूल की जो मून होता है उसकी अच्छी प्योर और क्वांटिटी अच्छी होगी, जिससे ये आपके ना लोगों की चोटों को हील करने में मदद करेगा। मतलब एक तरह से ये मान सकते हो हीलिंग वाटर है एक तरह का। अब ये सुनने के बाद में जो ये होता है वो बोलता है कि वाकई में ये चीज़ें काफ़ी अच्छी है। अब मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आखिर आप ना इन जो ट्रेजर का एक्सचेंज के रूप में क्या चीज़ लेना चाहोगे, मतलब किस प्रकार से सौदा करोगे। तो ये सुनने के बाद में जो है ना मर्चेंट जिया होता है वो बोलता है कि हाँ तुम सही बोल रहे हो, क्योंकि ना अभी अभी ना सिविलाइजेशन डेवलप्ड है वो नहीं हुई है, तो जो गोल्ड और सिल्वर के कॉइन वगैरह तो चलने लगे नहीं है, तो मैं अभी है ना वो चीज़ें तो लेने वाला नहीं हूँ। अगर आपके पास भी ऐसी कोई चीज़ हो जो मुझे एक्सचेंज में दे सको तो हम इसके ऊपर ट्रेड है वो कर सकते हैं।
तो हम देखते हैं कि अपना जो ये होता है वो अपने पास है जो स्पीड मोती होता है वो निकालता है, क्या ये सही रहेगा। और मिस स्पीड मोती को देख करके जो बॉस जी होता है काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है, क्योंकि इस वर्ल्ड के अंदर अब स्पीड मोती मिलना ना काफ़ी रेयर होता है, तो है ना उसके लिए ना ये काफ़ी अच्छी चीज़ होती है। और वो बोलता है बिल्कुल बिल्कुल हम तो इसके साथ अच्छे से है ना जो सौदा है वो कर लेंगे। और हम देखते हैं वो अपने जो ट्रेड होते हैं वो करके है ना वहाँ से जाने लगता है। और जाते जाते जो बॉस जिया होता है वो बोलता है कि चीफ ही मैं जल्दी आपसे मिलने के लिए आऊँगा, आपके साथ है ना बिजनेस करके अच्छा लगा। और पीछे से हम देखते हैं जो हुआंग होता है वो बोलता है कि मेरे लॉर्ड मुझे लगता है कि आपने उसे जो चार हज़ार जो है ना स्पीड मोती दे दिए वो कुछ ज़्यादा ही मात्रा में दे दिए, आपको डर नहीं है कि हम ना इसके अंदर घाटे के अंदर रहे हैं। तो ये सुनने के बाद में अपना जो ये होता है वो बोलता है कि जो बिजनेस मैन होते हैं उन्हें हमेशा जो प्रॉफिट बनाने में की भूख होती है, अगर उनको प्रॉफिट बन जाएगा तो वो हमारे साथ भविष्य में और भी अच्छा ना जो सौदा है जो बिजनेस है वो करेंगे। और बिजनेसमैन कभी भी अपने आप को लॉस में वो नहीं रखेगा। अगर हमने आज उसे अच्छा बिजनेस है वो नहीं दिया होता तो हो सकता है वो भविष्य में हमारे लिए इस प्रकार के कोई और ट्रेजर है वो लेकर के नहीं आता। और वैसे भी इस ट्रेड से हमें ना बहुत ही जो रेयर ट्रेजर है, साथ साथ में अलग अलग जो टे, जो टेक्निक होती है वो मिली है, वेपन्स मिले हैं और जो कॉमन टूल्स होते हैं वो भी हमें मिले हैं। और ये सारी चीज़ें हमारे जो जो जुआंग हुआंग विलेज है उसको डेवलप करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये सुनने के बाद में जो हुआंग होता है वो बोलता है कि मैं भी आपकी इस बात से एग्री हूँ, लेकिन आपको है ना क्या लगता है कि जो बिजनेसमैन है ना जो जिया था उसने जो न्यूज़ दी थी उसके बारे में। ये सुनने के बाद में जो ये होता है वो बोलता है अच्छा जो है ना पड़ोसियों के बारे में उसने बताया था ये अच्छी न्यूज़ है, लेकिन प्रॉब्लम की बात यह है कि हमें ये नहीं पता आखिर वो कौन से एरिया के अंदर है। तो जो हुआंग है वो बोलता है कि अच्छा तो आपका प्लान ये है कि आप जा करके उन विलेजेस को अपने जो विलेज है जुआंग हुआंग उस विलेज के अंदर लाना चाहते हैं। तो ये सुनने के बाद में अपना जो ये होता है वो बोलता है कि हाँ आप सही बोल रहे हैं, क्योंकि जो हमारे पड़ोसी है वो अपने आप को बचाने में है ना कामयाब नहीं रह सकते, अपने आप की प्रोटेक्शन है वो नहीं कर सकते, इसलिए मैं उनकी जगह ये काम कर सकता हूँ और ये हम दोनों के लिए अच्छा होगा और वो हमारे जो गाँव है उसको डेवलप करने के लिए हेल्प है वो कर सकते हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि हम सिर्फ अपने विलेज को तभी है ना ग्रो है वो कर सकते हैं जब इसके यहाँ पे लोगों की जो संख्या है वो बढ़ जाए, क्योंकि हमारी जो विलेज की फाउंडेशन ही लोग हैं। तो ये सुनने के बाद में जो है ना हुआंग होता है वो बोलता है कि मेरे लॉर्ड मेरे पास एक आइडिया है जिससे हम लोग है ना उनकी लोकेशन को ट्रैक है वो कर सकते हैं। तो अपना जो ये होता है वो बोलता है तो फिर इंतजार किस चीज़ का कर रहे हो बताओ मुझे। तो जो हुआंग है वो बोलता है कि वो एक विलेज मतलब कुछ लोग होंगे तो वो पास में रहते होंगे, एक छोटा सा विलेज अपना बना रखा होगा, तो उन्हें जो रात को खाना बनाने के लिए वो आग जलाते होंगे, अपने आप को गर्म रहने के लिए आग जलाते होंगे, या फिर जो वाइल्ड एनिमल है उन्हें दूर भगाने के लिए फायर है वो जलाते होंगे, कभी ना कभी उन्हें फायर वो चलानी पड़ेगी। तो नाइट के समय अगर हम अटेंशन दें चारों ओर देखें तो हमें कहीं ना कहीं से है ना जो धुआँ है या फिर जो फायर है वो तो दिखाई देगा, जिससे हम उनकी जो लोकेशन है वो ट्रैक वो कर सकते हैं। ये सुनने के बाद में जो ये होता है वो बोलता है वाकई में तुम्हारा आइडिया लाजवाब है, ठीक है आज रात को मैं इस चीज़ पर ध्यान दूंगा, अभी तुम जाओ और जा करके ना सभी जो गाँव वालों को है ना एक जगह इकट्ठा करो, मैं जा करके है ना गाँव के बीच में जो मून वेल है वो प्लेस करने वाला हूँ और ताकि सभी गाँव वालों लोगों को उसका यूज़ है वो पता चल जाए। फिर थोड़ी समय बाद में हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है, हम देखते हैं वहाँ सभी विलेजर्स को अपने साथ लेकर के आ गया होता है और जो अपना ये होता है वो भी एक जगह पे आगे खड़ा हो जाता है और वो उसके पास जो है ना वो मून वेल होता है उसे बाहर निकालता है और सामने की ओर फेंकता है। अब वो शुरू में तो छोटा सा ही होता है लेकिन वो धीरे धीरे जाकर के अपनी जो पावर दिखाते हुए एक बहुत ही बड़ा जो कुआं है वो बन जाता है। और हम देखते हैं जैसे मून वेल वहाँ पे सेट होता है वो अपनी जो एनर्जी होती है चारों ओर फैलाने लगता है। ये देख कर जो हुआंग है वो बोलता है अचानक से मेरे शरीर के अंदर और भी ज़्यादा एनर्जी है वो आने लग गई है। और सभी लोग बोलते हैं वाकई में यार ये जो वेल है ये कुआं है ये तो वाकई मैजिकल है, इससे हमारे जो लोगों की जो थकावन है वो तो उतर ही चुकी है, ऐसा लगता है कि मेरी बॉडी और भी जो ज़्यादा क्लीन हो गई है, हमें तो ऐसा लगता है कि हम अभी अभी नहा करके आए हैं। एक बोलता है हम तो रिफ्रेश होकर के आए, मेरे चेहरे पे और भी ज़्यादा चम, चमचमाहट आ गई है, मेरा और भी रंग निखर गया है और मुझे तो ऐसा लगता है कि यहाँ पे की जो एनवायरनमेंट हवा में मैं सांस ले रहा हूँ जिससे मेरी जो चोट है वो हील होने लग गई है। तो हम देखते हैं जो अपना ही होता है वो बोलता है कि यहाँ पे जितने भी लोग हैं वो है ना इस जो मून वेल है यानी जो कुआँ है इससे ना अपनी जो चोटों को हील है वो कर सकते हैं। तो किसी भी बंदे को किसी भी समय चोट लगी हो तो भविष्य में यहाँ पर आकर के उसे पानी है ड्रिंक कर लेना, जिससे तुम्हारी सभी भी चोटें हैं वो हील हो जाएगी। मुझसे मुझसे ना इस बारे में जो है ना परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। ये सुनते ही सारे विलेज वाले खुश हो जाते हैं, बोलते हैं कि वाकई में हमारे विलेज हेड बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है, हमें इक्वली ट्रीट करते हैं। और वो बोलते हैं कि thank you आपका इस प्रकार का ना काम करने के लिए। अब जो बंदे खुश हो जाते हैं, बोलते हैं कि यार अगर हम चोटीले हो जाएंगे और वापस से हमारा जो ट्रीटमेंट इतना जल्दी हो जाएगा तो हम और भी ज़्यादा हार्डवर्क वो करेंगे, और सभी लोग इस बात से ना खुश हो जाते हैं। और हम देखते हैं फिर इसी प्रकार से हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है जो बुक पवेलियन होता है उसकी ओर। हम देखते हैं बुक पवेलियन के अंदर जो अपना ई होता है, जिस जो बिजनेस के थ्रू जितनी बुक ली होती है वो सारी सारी लाइब्रेरी के अंदर रखने लगता है। और वो बोलता है कि चलो ये अच्छी बात है, मैंने जितनी भी टेक्निक ली थी उन्हें भी यहाँ पे रिप्लेस वो कर दिया। अब जो विलेज वाले लोग हैं अब और भी ज़्यादा उनके पास चॉइस हो जाएगी कि वो कौन सी टेक्निक है वो सीखे। और वो फिर बाद में वहाँ से एक जो बुक होता है उसकी जो टेक्निक है वो प्राप्त करने की कोशिश करता है और बोलता है कि चलो मैं जो स्पेयर से रिलेटेड टेक्निक है उसे प्राप्त करता हूँ। मतलब जो भाला नहीं होता कि भाले से संबंधित एक जो टेक्निक होता है उसे प्राप्त करता है। और उस भाले की काफ़ी ज़्यादा जो टेक्निक होती है डायरेक्टली उसके जो माइंड होता है उसके अंदर प्रिंट होने लग जाती है। और जो ये होता है खुद भी अपने माइंड के अंदर आ जाता है और बोलता है वाकई में यार ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट है काफ़ी अच्छा है। और हम देखते हैं उसके माइंड में अलग अलग जो भाले से ना यूज़ करने की जो स्किल होती है वो आने लग जाती है और वो ऑटोमेटिकली फटाफट इन जो स्किल को है ना सीखने लगता है। और वो बोलता है वाकई में ये जो जेड स्पेयर टेक्निक है ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, इस टेक्निक को देखने के बाद मैं समझ गया। और जैसे ही है ना ये जो मेरी इंपीरियल ड्रैगन स्क्रिप्चर है उसके साथ मिल मिल जाती है तो जो मेरी पावर है वो और भी ज़्यादा इंप्रूव हो जाती है। और मुझे लगता है कि मैं जल्दी है ना इसके कारण जो नेक्स्ट लेवल है उस पर पहुंच जाऊंगा। फिर हमारा जो सीन है शिफ्ट होता है दो दिन बाद में नाइट का समय। हम देखते हैं सभी लोग है ना इंजॉय कर रहे होते हैं, जो खाना होता है वो बनने की प्रिपरेशन होती है, रेडी हो जाती है और सभी लोग अपना अपना खाना बना रहे होते हैं और इंजॉय कर रहे होते हैं। और हम देखते हैं कि अपना जो ये होता है एक कहीं ऊंचे से टावर के ऊपर खड़ा होता है और चारों ओर देख रहा होता है और उसने अभी भी कुछ खाया होता है और वो खाते हुए ही सोच रहा होता है वाकई में यार ये जो पेटी कोशिका है वो लाजवाब है, जैसे मैं कोई भी चीज़ खाता हूँ वैसे ही मुझे ऐसा लगता है मेरे शरीर के अंदर थोड़ी सी और स्ट्रेंथ है, ताकत है वो बढ़ गई है। वाकई में यार ये चीज़ काफ़ी अच्छे से काम कर रही है। तभी है ना अचानक से उसे सामने की ओर दिखाई देता है कुछ और हम देखते हैं सामने की ओर फायर जल रही होती है। इसे देख करके वो समझ जाता है कि चलो फाइनली आखिर आज मुझे पता चल ही गया कि जो मेरे नेबर्स है वो कहाँ है। पिछले दो दिनों से मैं कोशिश कर रहा हूँ लेकिन फाइनली आज तो मैंने इस उनकी लोकेशन के बारे में पता लगा ही लिया। फिर हम देखते हैं कि अपना ही होता है वो है ना जो हुआंग होता है और जो है ना डाहू होता है उनके साथ कन्वर्सेशन कर रहा होता है और बोलता है कि मैंने अपने जो नाइबर्स है पड़ोसी हैं उनकी जो लोकेशन है उनके बारे में पता लगा लिया है और है ना मुझे लगता है कि मुझे वहाँ उन्हें रिक्रूट करने के लिए जाना चाहिए ताकि वो हमारे गाँव में रिक्रूट हो सके। तो ये सुनने के बाद में जो डाहू होता है वो बोलता है कि चिंता मत कीजिए लॉर्ड, मैं भी है ना आपके साथ चलूँगा बैकअप के रूप में। तो ये सुनते ही अपना जो ये होता है वो बोलता है कि नहीं इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं वहाँ पे अकेले ही जाने की प्लानिंग कर रहा हूँ और मैं इस प्रकार से है ना विलेज को अकेला है वो नहीं नहीं छोड़ सकता और अगर है ना हम सभी लोग वहाँ पे चले जाएंगे तो मुझे जो विलेज की सेफ्टी गारंटी है वो कोई नहीं दे पाएगा और अगर विलेज को सेफ रखना है तो तुम्हें और जो ओल्ड हुआंग है दोनों को यहीं पर रुकना होगा ताकि है ना तुम दोनों यहाँ पर रहोगे तो मुझे ऐसा ये फील आता रहेगा कि तुम दोनों आराम से किसी भी बड़े से बड़े मैटर को निपट सकते हो और ना इस विलेज को आराम से सुरक्षित रख सकते हो। तो ये सुनने के बाद में जो डा होता है वो बोलता है कि लॉर्ड आप चिंता मत कीजिए, अगर ऐसी बात है तो मैं अपनी जान देकर भी इस विलेज की रक्षा वो करूंगा। और जो हुआंग होता है वो बोलता है कि आप नीचे हो जाइए, ये हमारा काम है, इसे हम कर लेंगे।
तो हम देखते हैं जो ये होता है वहाँ जाते हुए बोलता है ठीक है तुम लोग जाओ रेस्ट करो, मैं सुबह मॉर्निंग में यहाँ से निकलूंगा। तो वो लोग भी गुड नाइट कह करके वहाँ से चले जाते हैं। और हम देखते हैं कि अपना ये सोता नहीं है, वो बैठे बैठे कल्टीवेशन है वो करने लग जाता है और वो बोलता है कि मुझे मेरे पास इतना समय नहीं है और मुझे एक भी सेकंड है यहाँ पे वेस्ट नहीं करना है, मुझे हार्ड ट्रेनिंग करनी है आज पूरी रात को, क्योंकि मैं मुझे लगता है कि मैं जल्द ही अगर इसी प्रकार से ट्रेनिंग करता रहा तो सुबह होने से पहले मैं जो सेकंड स्टेट है जो क्यू आई का मैं उसके अंदर पहुंच जाऊंगा। और फिर देखते हैं हम मॉर्निंग हो जाती है और जो डाव होता है हुआंग होता है गेट तक ना अपने ही को छोड़ने आते हैं। तो ये बोलता है कि तुम मेरी चिंता मत करो, मैं बाहर जा रहा हूँ, तो तुम विलेज का ध्यान रखना, उसे अच्छे से प्रोटेक्ट है वो करना जब तक मैं आ नहीं जाता। तो हम देखते हैं डाव होता है वो बोलता है कि आप चिंता मत कीजिए, आप केयर फ्री होकर के जाइए, हम मैनेज कर लेंगे और किसी भी बड़ी प्रॉब्लम को आराम से निपट लेंगे, हम इस विलेज को प्रोटेक्ट करेंगे, आप बस विश्वास रखिए, आप जिस काम के लिए जा रहे हैं उस पर ध्यान दीजिए। तो ये होता है बोलता है कि ठीक है, अब तुम्हारी इस बातों एक बार मुझे तुम और भी ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है हम लोग यहाँ से चलते हैं। और हम देखते हैं कि अपना जो ये होता है अपनी जो है ना जो सेकंड स्टेज में पहुंच चुका होता है, इसलिए उसकी जो स्पीड है वो बढ़ चुकी होती है। तो वो सोचता है कि मुझे अब अपनी पावर का यूज़ करते हुए फटाफट यहाँ जाना चाहिए ताकि मैं जल्द से जल्द उन लोगों तक पहुँच सकूँ और जल्द से जल्द वापस से वो लौट सकूँ। और हम देखते हैं वो काफ़ी फास्ट स्पीड से आगे की ओर जा रहा होता है और जैसे आगे की ओर बढ़ रहा होता है तो उसे ना हेल्प के लिए आवाज़ें वो सुनाई जाती है और वो बोलते हैं कि हेल्प हेल्प कोई बचाओ, हम लोग यहाँ पे मरना नहीं चाहते, अरे तुम लोग हमें खा नहीं सकते। अब इस प्रकार की आवाज़ सुनकर के जो ये होता है वो भी रुक जाता है और वो सोचता है आखिर जो इंसानों की आवाज़ इस प्रकार क्यों आ रही है और काफ़ी लाउड मात्रा में आ रही है, काफ़ी सारे लोगों की मात्रा आ रही है, आखिर यहाँ पे चल क्या रहा है, मुझे चल करके वहाँ पे देखना चाहिए कि किस प्रकार की सिचुएशन है वहाँ पे चल रही है। लेकिन दिक्कत की बात यह है कि लास्ट को मैंने जो लोकेशन टेस्ट की थी वो तो साउथ वेस्ट के अंदर थी और इस डायरेक्शन के अंदर तो ना इंसानों को रहने की कोई भी है ना ट्रेन से सबूत है वो नहीं दिख रहे हैं, आखिर यहाँ पे चल क्यों रहा है और इतने सारे जो लोग हैं वो रो क्यों रहे हैं यार, हेल्प के लिए पुकार क्यों रहे हैं। और हम देखते हैं कि वो वो जैसे जाकर वहाँ पे देखता है तो हम देखते हैं सामने की ओर फायर जल रही होती है और एक पिंजरेनुमा चीज़ के अंदर इंसान वो कैद होते हैं और वो चिल्ला रहे होते हैं कि कोई भी यहाँ पे आकर के ना हमें बचा लो, ये लोग हमें मार डालेंगे, हम लोगों को मरना नहीं है। और हम देखते हैं सामने की ओर बहुत सारे जो मॉन्स्टर होते हैं वो आग के सामने बैठे होते हैं और वहाँ पे आसपास बहुत सारे इंसानों की जो डेड बॉडीज होती है वो पड़ी होती है, कंकाल पड़े होते हैं एक तरह से मानो जैसे इन्हें खाया गया हो। ये देख करके अपना जो ये वो समझ जाता है भाई ये तो ना ऑर्क मॉन्स्टर है। और हम देखते हैं एक जो ऑर्क मॉन्स्टर होता है पिंजरे के पास जाता है और बोलता है कि अब तेरा नंबर है बेटे, तो वो बोलता है नहीं नहीं तुम मेरे को मत खाना, मेरे को मत खाना। और हम देखते हैं कि वो बंदा ना डरते हुए बोलता है कि तुम मेरा नाम फू वांग है और मैं मिंग डायनेस्टी आता हूँ, अगर तुम आए तो तुम एक रॉयल बंदे कोई फैमिली जो रॉयल बंदे है उसको प्रोवोक कर दोगे और रॉयल फैमिली तुम्हारा ना इसके लिए कभी भी ना पीछा नहीं छोड़ेगी और तुम्हें ढूंढ कर ही मार डालेगी। और हमें पता चलता है इसका नाम फू जो फू वैंग है और ये मिंग डायनेस्टी आता है और एक करप्टेड बंदा है, बहुत सारे लोग इसे नफरत है वो करते हैं। और है ना ये सोचते हुए जो ये वो सोचता है कि इस प्रकार के व्यक्ति को बचाने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि इस प्रकार के बंदे को मर जाना ही ठीक है। और हम देखते हैं वो ओक मॉन्स्टर पता नहीं एक अजीबो गरीब का जो वेपन है वो लेता है और उसको सीधा उसे ना जो बंदे के मुंह में डाल देता है और मुंह में डालकर वापस निकाल देता है, जिससे होता ये है कि वो बंदा उल्टी करने लग जाता है। मतलब इन लोगों ने ना उसका पेट खाली किया होता है ताकि जो जिस प्रकार से जानवर का पेट खाली करके फिर उसको खाया जाता है उसी प्रकार से ये भी इंसानों का पेट करके फिर इसी प्रकार की प्लानिंग वो कर रहे होते हैं। और वो बंदा बोलता है कि मैं तुम लोगों से अब भीख मांगता हूँ, पहले तो ये एटीट्यूड दिखा रहा था, धमकी देने की कोशिश कर रहा था, वो काम नहीं है, तो अब ये भीख मांगता है कि मैं बेग करता हूँ तुम लोगों से, प्लीज़ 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 मुझे जाने दो।
लेकिन हम देखते हैं वो ओग मॉन्स्टर एक झटके में उसकी गर्दन को अलग कर देता है और बिल्कुल भी थोड़ी सी भी दरिया दिरी है वो नहीं दिखाता है। और हम देखते हैं अपना जो ये होता है ये सारा नज़ारा देख रहा होता है और वो सोचता है कि वो बंदा ना एक ड्यूक था, लेकिन वो बेकार बंदा था, चलो उसे तो नहीं बचाया कोई बात नहीं, लेकिन उसको छोड़ करके यहाँ पे और भी है ना जो सैकड़ों की संख्या में बंदे बचे हुए हैं, तो मुझे कम से कम उन्हें तो बचाना ही होगा। और हम देखते हैं वहाँ पे काफ़ी सारे ओग मॉन्स्टर भी अवेलेबल होते हैं, जिस बंदे को उन्होंने मारा होता है वो उसे पकाने लगते हैं और वेट करने लगते हैं कि है ना कब उसे पकने पे वो खाएंगे। और हम देखते हैं जेल के अंदर जो बाकी के इंसान कैद होते हैं वो डर रहे होते हैं, एक, रो, एक बंदा रो रहा होता है कि जो भी बंदा अगर मुझे यहाँ पे बचा लेगा मैं कुछ भी करूँगा, वो बंदा मेरे को कुछ भी करने को कहेगा। तो एक दूसरा बंदा रो रहा होता है, वो बोलता है कि मुझे बिलीव नहीं होता, मैं इतना महान स्कॉलर हूँ और मैं जैसा बंदा बंदा है इस इन मॉन्स्टरों का है ना जो खाना है वो बनने के लिए जा रहा है। तभी हम देखते हैं कि अपना जो ये होता है अपनी स्पीड का यूज करते हुए सामने की ओर तेजी से भागता है और फटाफट जो चार पांच स्लेसेस है वो लगाने लगता है। और हम देखते हैं उसके एक एक दो दो स्लेसेस के अंदर ही जो छोटे छोटे टुकड़े उन ओग मॉन्स्टर के होने लगते हैं और वो अपनी स्पीड का यूज करते हुए काफ़ी सारे जो है ना ओग मॉन्स्टर को मारने लगता है। और फिर उसे जो स्पेस वाला क्यूब मिला होता है वो उन मॉन्स्टर की तरफ फेंक देता है। तो मॉन्स्टर भी क्यूरियस होते हैं, भाई अब ये हमारे पास आकर के क्या इकट्ठा हो गया, क्या गिरा है, तो वो भी आकर के इसे जूम करके देखते हैं, हाथ में लेकर के देखते हैं कि आखिर उनकी भी तो क्यूरियोसिटी जागती है। लेकिन हम देखते हैं अगले ही पल है ना वो उन सभी है ना जो और मॉन्स्टर होते हैं उसके आसपास होते हैं उनको अपने अंदर स्टोर कर लेता है, स्टक कर लेता है। और हम देखते हैं कि जो इंसान होते हैं इस चीज़ को नोटिस कर लेता है और वो बोलता है कि देखा तुम लोग, तुम लोग सामने की ओर देखा, वो मॉन्स्टर अचानक से गायब हो गए, उस बॉल के अंदर स्टक हो गए। तो एक दूसरा बंदा होता है वो बोलता है लगता है ईश्वर हमारे यहाँ पे बचाने के लिए आ रही है, इस प्रकार की जो जादुई जो चीज़ है वो ईश्वर ही कर सकते हैं। और हम देखते हैं वहाँ पे एक जो हट्टा कट्टा मुझे लगता है ये और मॉन्स्टर का लीडर हो सकता है, वो भी इस चीज़ को नोटिस कर लेता है कि उसके जो सारे साथी हैं इस क्यूब के अंदर चले गए हैं। तो है ना उसे भी इस बात पर गुस्सा आ जाता है और वो भी अपना जो वेपन होता है वो लेता है और पूरी पावर लगा करके उस क्यूब के ऊपर मारता है। लेकिन हम देखते हैं उस क्यूब के तो कुछ नहीं बिगड़ता, बल्कि उसी का वेपन थोड़ा सा टूट जाता है। और तभी वो अटैक कर ही रहा होता है कि पीछे से जो यिंग यांग चेन का अटैक है वो आ जाता है और इस चीज़ को वो नोटिस कर लेता है। और हम देखते हैं कि अपने जो यिन है जो उस मॉन्स्टर को अपनी जो यिंग यांग चेन है उसके अंदर बुरी तरह से जकड़ लिया होता है और वो बोलता है कि तुम है ना आज अपने आप को बहुत ही ज़्यादा अनलकी है वो बोल सकते हो, क्योंकि तुम्हारा जो मुकाबला है आज मुझसे हो गया, वरना तो हो सकता है तुम और भी लंबी जो जीवन वो जी सकते। अब जो मेरी यिन यांग चेन है उनकी मदद से मैं तुम्हारा यहाँ पे खात्मा है वो कर दूंगा। और काफ़ी अच्छा डायलॉग यहाँ पे मारता है। और वो फिर बोलता है कि तुम्हारी जो आज मौत है वो मेरी यिन यांग चेन की वजह से होने वाली है। हम देखते हैं उस और लीडर को ना कुछ ज़्यादा ही गुस्सा आ जाता है और वो अपनी पावर लगाते हुए उन इन या जो चेनों से बना होता है उन्हें डिस्ट्रॉय कर देता है और बहुत ही खूंखार रूप है वो ले लेता है। ये देख करके ई भी काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है, वो बोलता है आखिरकार ये पॉसिबल भी कैसे है, उसने मेरी जो यिन यांग की जकड़ से अपने आप को छुड़ाया कैसे। और हम देखते हैं कि वो और अपने पास से एक जो सोर्ड होता है वो निकाल लेता है और उस सोर्ड को लेकर के तुरंत ही अपने ई के ऊपर अटैक करने के लिए तैयार हो जाता है। और हम देखते हैं कि कैदी भी एक चीज़ देख लेता है और बोलता है सेवियर ध्यान से, वो मॉन्स्टर तुम पर अटैक करने के लिए आ रहा है। और हम देखते हैं कि अपना ई भी उससे ना अटैक को डिफेंस कर रहा होता है, जिसके कारण वो भी थोड़ा पीछे की ओर सटक जाता है। मतलब हमें पता चल जाता है कि इस मॉन्स्टर की स्ट्रेंथ है वो कम नहीं है। और हम देखते हैं इसी प्रकार से कंटिन्यू अटैक करते हुए अपने ई को पीछे की ओर धकेल रहा होता है और फिर वो मॉन्स्टर अपनी ही हंसी है वो हंसने लग जाता है। ये देख करके हम देखते हैं कि अपना जो ई होता है वो सोचता है कि अरे यार मैं इतने लंबे समय से अलग अलग टाइप के मॉन्स्टर से लड़ा हूँ, लेकिन मेरे को अब तक से ना जो भी मॉन्स्टर मिले उसके मुकाबले सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मॉन्स्टर मेरे को आज मिला है। लेकिन वो यहाँ पर डरता नहीं है, वो बोलता है ये तो वाकई में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है।
मैं इसी चीज़ का तो इंतजार कर रहा था, अब मैं यहाँ पे मेरी जो ट्रू पावर है उनका यूज कर सकता हूँ और तुम्हारे ऊपर एक जो टेस्ट सब्जेक्ट है उसके ऊपर मैं इस चीज़ को करूँगा। और वो उसने जो जेड स्पेयर टेक्निक सीखी होती है उसके अंदर अपनी जो है ना टेक्निक को मिला करके एक जो है ना स्पेयर के साथ कंबाइन अटैक फुल स्ट्रेंथ के साथ उस और मॉन्स्टर के ऊपर करता है। हम देखते हैं खतरनाक अटैक उसके लगता है, लेकिन उसके है ना पेट के ऊपर थोड़ी सी चोटें वो लगी होती है। ये देख करके अपना जो ये होता है काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है। वो बोलता है कि मैंने अपने इस स्पेयर के अंदर पूरी की पूरी ताकत लगा दी थी, लेकिन इस और मॉन्स्टर का लगता है कि जो बाहर का डिफेंस है कुछ ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग है, इसलिए ना इसको ज़्यादा गंभीर चोट है वो नहीं लगी। हम देखते हैं वो मॉन्स्टर फिर से खड़ा हो जाता है और गुस्से के साथ फिर से ना लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। और इधर अपना जो ये होता है वो सोचता है, लगता है कि तुम ना इस तरह से मानोगे नहीं, मुझे अपनी जो दूसरी स्किल है उसका भी यूज़ है वो करना होगा। और हम देखते हैं कि वो अपने पास से फिर दो सोर्ड है वो निकाल लेता है और ये देख करके वो और भी सरप्राइज होता है कि ये क्या कर रहा है यार, इसने भाला फेंक दिया, अब ये तलवार निकाल रहा है। और हमें पता चलता है कि एक्चुअली अपने ई ने एक और जो सोर्डमैनशिप स्किल होती है वो सीखी होती है, इसका नाम होता है टाई ची सोर्ड टेक्निक। और उसको भी अपने ना स्किल के साथ मर्ज करते हुए वो एक खतरनाक अटैक करने के लिए प्रिपेयर हो जाता है। और हम देखते हैं वो बोलता है कि मुझे बिलीव नहीं हो रहा कि मैं तुम्हारे ऊपर ये अटैक करने जा रहा हूँ, चलो कोई नहीं। और हम देखते हैं उसकी सोर्ड के साथ और भी कई सारे जो स्पेयर होते हैं वो हवा के अंदर बनने लग जाते हैं और वो उसकी सोर्ड के अंदर आकर के मिल जाते हैं और वो सोर्ड एक भालेनुमा जो रूप है वो ले लेती है और वो बोलता है उसको अटैक करते हुए कि अब तुम इस चीज़ को ब्लॉक करके बताओ। और हम देखते हैं कि वो अटैक इतना ज़्यादा खतरनाक होता है कि वो भाला उसके पेट के आर पार हो जाता है और मॉन्स्टर के मुंह से खून आने लगता है और वो वहीं पे अपने घुटनों के बल गिर जाता है। मतलब ऐसे मानो यहाँ पे उस मॉन्स्टर की मौत हो चुकी है। ये देख करके जितने भी जो सिविलियन होते हैं, लोग होते हैं, वो बोलते हैं आखिर फाइनली फाइनली ये जो मॉन्स्टर है वो मारा गया, हम लोग बच गए, सेवियर तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। और हम देखते हैं इधर अपना जो ये होता है, अपने जो क्यूब होता है उसके पास जाता है, उसको उठाता है और बोलता है इसके अंदर लगभग एक सौ है ना सोलह जो रूम होंगे अलग अलग, जिनके अंदर कुछ चैम्बर तो ऐसे हैं जो आपके लिए सेफ हाउस के रूप में हो सकते हैं और कुछ चैम्बर ऐसे हैं जो आपके लिए डेथ चैम्बर है वो हो सकते हैं। और अब मैं देखता हूँ कि आखिरकार ये जो मॉन्स्टर है वो किस चैम्बर के अंदर गए हैं, आखिरकार वो होल अभी तक भी जिंदा है। और हम देखते हैं कि जैसे वो जिस मॉन्स्टर दीवार पे है ना हाथ को टकरा रहा होता है, वहाँ से एक जो गेट है वो ओपन होता है और भी देखता है अचानक से भाई ये क्या हुआ, दीवार अचानक से टूट कैसे गई। हम देखते हैं कि वहाँ के अंदर से अलग अलग जो वेपन्स होते हैं वो बाहर क्यों निकलते हैं और इन मॉन्स्टर के ऊपर अटैक करने लगते हैं। ये देखते ही अपना जो है ना ये होता है समझ जाता है कि ये जो डेथ वाला चैम्बर है उनके अंदर गए तो इनमें से कोई भी मॉन्स्टर यहाँ पे बच नहीं पाएगा, सारों की मौत यहीं पे होगी। और हम देखते हैं अपना जो ये होता है प्रिजन के पास आता है, उसका जो ताला तोड़ता है और ताला तोड़ते ही जो लोग होते हैं बाहर आते हैं और वो अपने घुटनों पर आ जाते हैं और है ना बोलने लगते हैं सेवियर तुम्हारा बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आखिर हम लोग फाइनली बच पाए। एक बंदा बोलता है कि तुम हमारे सेवियर हो, अब हमारी जो ज़िंदगी है वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करती है, आज से मैं तुम्हारा स्लेव हूँ और मैं तुम्हारी इस काइंडनेस को रिपे करने के लिए काम कर रहा हूँ। तो अपना जो ये होता है वो बोलता है कि तुम्हें ना इस प्रकार से मुझे सामने घुटने टेकने की जरूरत नहीं है, मेरा नाम ये है और मैं मैं यहाँ से पास से ही गुजर रहा था और मैंने तुम लोगों की आवाज़ सुनी इसलिए हेल्प करने के लिए आ गया। अगर तुम लोग ज़्यादा ही इस प्रकार के ना मेरे ऊपर डिपेंड रहना चाहते हो तो मेरे पास एक विलेज है, तुम लोग वहाँ पे आओ, हम लोग वहाँ पे रहेंगे और एक दूसरे की हेल्प है वो करेंगे और कंटिन्यूसली जो सेफ है वो रहेंगे। तो ये सुनते ही एक जो बंदा होता है वो बोलता है कि ये बात बात बहुत अच्छी है क्योंकि मैं एक कारपेंटर हूँ और मेरी काफ़ी अच्छी स्किल है लकड़ियों के मामले में, उनसे कोई भी चीज़ है वो बना सकता हूँ और मैं आपकी इसके अंदर मदद कर पाऊँगा। दूसरा बंदा बोलता है कि मैं एक जो शिप शिप है वो बनाने का काम करता हूँ तो मुझे है ना शिप बनाने का काफ़ी अच्छा नॉलेज है।
अब इन बंदों को देख करके अपना जो ही होता है मन में सोचता है वाकई में यार ये कितनी अच्छी चीज़ है, यहाँ पे तो काफ़ी सारे बंदे हैं जिनके पास काफ़ी अच्छी है ना स्किल है, वाकई में इससे हमारे जो विलेज है उसके अंदर एक बहुत ही अच्छा जो डेवलपमेंट फेज है वो आ जाएगा। और हम देखते हैं एक बंदा धीरे धीरे उसकी ओर बढ़ रहा होता है और उस बंदे के चारों ओर से क्यू आई है वो निकल रही होती है और वो आकर के अपने ई को ग्रीड करता है और बोलता है ग्रीडिंग मास्टर, मेरा नाम चाओ जेंग है। और हम देखते हैं कि अपना जो ये होता है वो बोलता है कि चाओ जेंग, मैं तुम्हारे अंदर से जो ट्रू क्यू है वो बॉडी के अंदर से सेंस कर पा रहा हूँ, मुझे नहीं लगता कि तुम कोई नॉन पर्सन हो, आखिरकार तुम मुझे मास्टर है वो क्यों बोल रहे हो। और वो फिर मन में सोचता है कि यार ये चाओ जेंग है, ये नाम ही मुझे कुछ सुना सुना लगता है। तभी उसे याद आता है कि जो चाओ जेंग है वो एक बहुत ही पावरफुल एनोच हुआ करता था एक टीवी सीरियल के अंदर, लेकिन उस टीवी सीरियल के अंदर वो जो एनोच था वो 50 से 60 साल की उम्र का लगता था, लेकिन मेरे सामने जो बंदा खड़ा है वो अपनी 20 की एज के आसपास है। और फिर जो वो बंदा होता है वो बोलता है कि एक्चुअली मैंने ना जो कसम है वो खाई थी कि कोई बंदा आकर के मुझे बचाएगा तो मैं उसे उसके बाद से ना मास्टर कहूँगा और उसका हमेशा ज़िंदगी भर लॉयल है वो रहूँगा, और आपने मेरी लाइफ बचाई है तो एक्चुअली मैं आपको आपसे अपना जो मास्टर है वो मानता हूँ। तो अपना जो यही होता है वो बोलता है कि मुझे तुमसे एक बात पूछनी, पहले ये बताओ कि तुम जो ईस्ट फैक्ट्री है जो मिंग डायनेस्टी है वहाँ से आए हो क्या? ये सुनते ही जो वो बंदा होता है वो बोलता है कि मुझे लगता है वाकई में आपके पास कोई ईश्वरीय ताकत है जिससे आपको मेरे बैकग्राउंड के बारे में पता है। एक्चुअली बात यह है कि मुझे ज़्यादा कुछ तो याद नहीं है, लेकिन मुझे ये पता है कि मैं ईस्ट फैक्ट्री और जो मिंग डायनेस्टी है वहाँ से आया हूँ। लेकिन जैसे मैं यहाँ पे जो नए वर्ल्ड के अंदर एंटर किया तो मुझे ऐसे लगा कि पहले मैं ना पचपन साठ साल का था, अब मैं एकदम से यंग अपीयरेंस बन गया हूँ, लेकिन बस मेरे पास ज़्यादा याददाश्त है वो पहले की नहीं है। ये सुनने के बाद में अपना जो ये होता है वो सोचता है कि लगता है कि ये बंदा वो सेम ही है जो टीवी सीरियल के अंदर था। और मेरे को ना अब एक बात है वो समझ में आ गई, इसका मतलब यही हुआ कि अलग अलग जो वेरिएंट है वो होते हैं इंसान के, वो यहाँ पे नहीं होंगे, मतलब अलग अलग वेरिएंट में सिर्फ एक ही वेरिएंट यहाँ पे मौजूद होगा और वो किसी भी एज का हो सकता है। और ये जो बंदा है अपनी यंग एज के अंदर आ गया और जो पहले की मेमोरी है वो भूल चुका है, यानी कुछ बंदे रिकार्नेशन हो जाएंगे और कुछ बंदे ना रिकार्नेशन नहीं होंगे, और जो रिकार्नेशन होंगे वो पहले की मेमोरी भूल जाएंगे। मतलब ये कहने का है कि जैसे ना अपने लोकी में अलग अलग वेरिएंट होते हैं ना, वैसे अलग अलग वेरिएंट है वो नहीं होंगे, सिर्फ एक ही ना इंसान होगा और उस पर्सनैलिटी का, और वो किसी भी एज का हो सकता है, बस पूरे वर्ल्ड के अंदर वो एक ही बंदा एग्जिट करता होगा, उसके समान दूसरा कोई व्यक्ति नहीं होगा। और वो सोचता है कि जो ये चाओ जेंग नाम का बंदा है ये है ना मेरे सामने सिर्फ टीवी शो के अंदर ही शो नहीं हो रहा, और इस वर्ल्ड के अंदर आने के बाद में इसके पास सारी की सारी वो पावर होगी जो है ना बाकी के इस जो सेम कैरेक्टर के जो टीवी सीरियल के अंदर था या इसके ऊपर जो मूवी बनी है या फिर जो अलग अलग है ना जो कॉमिक्स होती है, जो ये नॉवल होती है, एनिमेशन होती है, उनके पास थी। यानी ये बंदा काफ़ी ज़्यादा काम का होने वाला है। और वो ये सारी चीज़ सोच करके ना मन ही मन सोचता है वाकई में यार धीरे धीरे चीज़ें और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग पे इंटरेस्टिंग होती जा रही है। हम देखते हैं जो ये होता है वो बोलता है चाओ को, क्या चाओ तुम ये अपने दिल से मुझे अपना मास्टर वो मानना चाहते हो क्या? तो अपना जो चाओ होता है वो बोलता है कि हाँ मैंने हेवंस की जो कसम है वो खाई है, तो मैं आपसे आपको अपना मास्टर है वही मानूंगा। तो अपना जो ये होता है वो बोलता है ठीक है, अगर तुम ये करना चाहते हो तो ये तुम्हारी इच्छा पर निर्भर करता है, लेकिन चलो तुम मेरे साथ चलो और जो हुआंग जुआंग विलेज है आपसे वही तुम्हारा घर होगा, और है ना हम लोग साथ में रहेंगे और एक दूसरे को भाइयों की तरह ट्रीट करेंगे और विलेज को ग्रोथ करने में तुम मेरी मदद करना। तो हम देखते हैं कि जो चाओ होता है वो बोलता है कि यस मास्टर। और हम देखते हैं कि वो लोग वहाँ से जाने लगते हैं, तो पीछे की ओर है ना जो और मॉन्स्टर का जो कैस्टल होता है उसकी ओर उसकी नज़र पड़ती है और वो सोचता है कि इसको देखने से ऐसे लगता है कि ये जो और मॉन्स्टर का पैलेस है और उन्होंने भी अपना यहाँ पे जो विलेज है वो बनाया था और लगता है ये भी कोई बिल्डिंग टोकन है उसकी मदद से बनाया गया है।
और वो सोचता है कि चलो चल करके एक बार देख ले, क्या पता मुझे कोई सरप्राइजिंग चीज़ है वो मिल जाए। तो वो भी अपनी क्यूरियोसिटी के कारण उसके अंदर टेंट के अंदर जैसे एंटर करता है तो वो ऑटोमेटिकली है ना जो क्यूआई रिक्लेम होता है और मॉन्स्टर की वहाँ पे पहुँच जाता है। वो बोलता है अरे यार मैं तो इस गेट के अंदर करते ही ऑटोमेटिकली यहाँ पे पहुँच गया। और हम देखते हैं कि वहाँ पे ना एक ऑक्टोपस टाइप का ना उनका कोई ना जो स्काई क्यूपुल होता है उसके अंदर मॉन्स्टर होता है, जैसे अपने ना ई के फिश होती है उसी टाइप का ना इनका एक जो मॉन्स्टर होता है। और हमें देखने से ऐसे लगता है जैसे कि वो अधमरा हो चुका है या फिर फिनिश हो चुका है। इसे देख करके वो सोचता है अच्छा तो इसका मतलब यहाँ पर भी एक क्यूआई इंजन पुल होता है और यहाँ पे एक क्यूआई स्पीड भी मौजूद है। तभी हम देखते हैं उसके अंदर से एक जो फिश होती है उसकी वही गोल्डन वो बाहर निकलती है और वो सोचता है कि यार ये जो गोल्डन क्यूआई है वो अचानक से हमारे विलेज की यहाँ पे कैसे बाहर निकली। और हम देखते हैं वो समुद्र में कूद जाती है, मतलब इस तरह इस पुल के अंदर कूद जाती है और वो जो ऑक्टोपस टाइप मॉन्स्टर होता है उसको है ना जाकर के आधा एक ही बार फिनिश कर दिया, मतलब सिर्फ एक, एक उसकी जो टेल है वही छोड़ती है, बाकी पूरा फिनिश कर देती है। इसे देखते ही वो भी अपना ये भी सरप्राइज होता है और बोलता है क्या ये उस मॉन्स्टर को पूरी तरह से खा गई। और उसे पता चलता है कि जैसे ही ना उसकी गोल्डन फिश ने ना उस जो मॉन्स्टर होता है उसको खाया होता है वो अप-, उसका जो क्यूआई पुल होता है वो ना लगभग डेढ़ गुना हो गया होता है, मतलब आधा पुल और बढ़ गया होता है, इतनी उसके अंदर पावर आ गई होती है। ये देखते हुए वो सोचता है वाकई में यार मुझे नहीं पता था अगर इस प्रकार से हम जो दूसरे है ना विलेज की स्पीड को खाएंगे तो हम और भी ज़्यादा पावरफुल है वो हो जाएंगे। देखने से धीरे धीरे ये चीज़ें कुछ ज़्यादा ही है ना इंटरेस्टिंग लगती गई है यार, वाकई में क्यू आई इस प्रकार से बढ़ सकती है मुझे नहीं पता था। मुझे तो लगा था कि ना पॉपुलेशन बढ़ेगी तभी हमारी पावर बढ़ेगी, वाकई में इससे तो हमारी विलेज की और भी ज़्यादा पावर है जल्द से जल्द बढ़ेगी। और वो पीछे, पीछे घूम के देखता है तो उसे पीछे की ओर कुछ लाइट चमकती हुई दिखती है और हम देखते हैं पीछे की ओर उसके सामने ना तीन स्ट्रक्चर है वो आते हैं और इन्हें देख करके वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है। वो बोलता है आखिर मेरे माइंड के अंदर ये तीन स्ट्रक्चर क्या कर रहे हैं, चलो एक तो मेरा है, बाकी के दो जैसे हुआंग हो गया और जो, जो डाओ हो गया, इन दोनों के यहाँ पे क्या कर रहे हैं। फिर वो अपनी जो बुक होती है हेवनली बुक या फिर जो मिस्टीरियस बुक होती है, वर्ल्ड बुक होती है, उसके अंदर चेक करता है तो उसके अंदर पता चलता है कि ये जो चीज़ें हैं जो विलेज के अंदर का हेड होता है उसके दिमाग के अंदर इंप्रिंट होती है, बाकी और किसी को दिखाई नहीं देती। जो भी लोग है ना विलेज के अंदर अच्छा कंट्रीब्यूट करते हैं या फिर विलेज को है ना डेवलप करने के लिए अपनी जो खास अमाउंट ऑफ एनर्जी और स्ट्रेंथ और पावर वो लगाते हैं, उनकी चीज़ें यहाँ पे दिखाई देती है। और वो सोचता है कि हाँ यार ये बात भी सही है, पिछले कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ जो हुआंग है वो काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहा है जो गाँव को बिल्ड करने में अच्छे से, और साथ साथ जो डाउ हुआ है वो भी है ना सेना को ना वापस से है ना स्ट्रॉन्ग करने में अपने आप को पावरफुल बना रहा है और काफ़ी सारे मॉन्स्टर को भी मारा है। तो इस प्रकार से वो भी उसने भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प वो की है। लेकिन ये समझ में नहीं आ रहा मेरा कलर इस प्रकार का क्यों है और इनका कलर इस प्रकार का क्यों है। हो सकता है मैं विलेज का हेड हूँ इसलिए ये ना इंप्रिंट मेरे दिमाग में आ रहा है। फिर वो सोचता है कि चलो अब इस चीज़ को देख लिया, अब बाकी चीज़ देखते हैं। तो उस रूम के अंदर बाद में वापस आ जाता है और रूम के अंदर देखता है तो वहाँ पे एक ट्रेजर टाइप की जगह होती है। इसे देखकर वो सोचता है यार ये तो पत्थर से बना हुआ एक बॉक्स है और ये नॉर्मल बॉक्स है मुझे नहीं लगता। और फिर वो मनी मन ईवल ऐसे ऐसे लगता है और सोचता है कि यार लगता है इस, इस स्टोन के अंदर है ना, स्टोन संदूक के अंदर कोई ट्रेजर होगा और मुझे उम्मीद है कि यहाँ पे कोई ना कोई रेयर ट्रेजर है वो तो मिलेगा। और वो उस पत्थर को उठाता है तो वो आसानी से नहीं उठता, उसे पता चलता है इस, इसके अंदर हजारों किलो टन वजन है और वो बड़ी मुश्किल से इसके साथ ताकत लगाते हुए फाइनली उसको ओपन कर लेता है। और हम देखते हैं उसके अंदर अलग अलग प्रकार के बहुत सारे जो रेयर ट्रेजर अवेलेबल होते हैं। इन्हें देखकर वो सोचता है वाकई में यार यहाँ पे तो काफ़ी सारे ट्रेजर अवेलेबल है। फिर वो एक स्टोन को हाथ में लेते हुए सोचता है वाकई में यार ये स्टोन तो इतना बड़ा है जितने से तो जितना कि तो मेरा हाथ ही बड़ा नहीं है और इसका वजन तो है ना हज़ार किलो है अकेले का पत्थर का ही। और फिर वो बुक में देखता है तो उसे पता चलता है कि ये लोहे का बना बहुत ही प्रीशियस मेटल होता है और अगर ये आपको मिल गया तो एक सैनिक के लिए एक बहुत ही इवोल्व क्या कहते हैं इक्विपमेंट हो जाएगा, बहुत ही अच्छा हथियार वो बन जाएगा और इसकी रैंक है वो गोडली है और ये कंटिन्यूसली जो ट्रेजर है वो अपग्रेड होता रहता है। और हम देखते हैं फिर कंटिन्यूसली उसके है ना बॉल के चारों ओर है ना जो रेड हो रहा होता है वो फैलने लगता है। ये देखते हैं जो ये होता है वो समझ जाता है कि जो उसकी स्पेस स्टोरेज की ताकत है वो इस ऑर्ब को ना खाना चाहती है, अपने शरीर के अंदर लेना चाहती है। तो उसे ये बात समझ में नहीं आती आखिरकार जो डायमेंशनल स्टोरेज है वो आखिर इस चीज़ को खाना है वो क्यों चाहती है। और वो सोचता है कि अगर वो ऐसा ही चाहती है, वो इसे खाना ही चाहती है तो मुझे उसे दे देना चाहिए और देने के बाद में देखूंगा कि आखिरकार इसके साथ होता क्या है। और वो जैसे ही उसे ना स्पेस स्टोरेज के अंदर डालता है तो उस बॉल के हज़ारों करोड़ों छोटे छोटे टुकड़े वो हो जाते हैं और पूरे स्पेस के अंदर बिखर जाते हैं। ये देख करके वो सोचता है कि आखिर इसके छोटे छोटे टुकड़े होकर के यहाँ पे फैले क्यों यार, ये तो छोटे छोटे यहाँ पे कंकर बन गए। और वो देखता है कि वो छोटे छोटे कंकर अलग अलग जो है ना जगह पर जो स्पेस क्रैक है वो डालने लगते हैं। अब जैसे ही वो इस प्रकार की चीज़ देखता है अपना ये बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाता है, बोलता है शिट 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 यार ये गलत हो गया, अगर इस प्रकार से जो मेरा स्पेस है वो कोलैप्स हो जाएगा तो मैंने इतने जो रेयर ट्रेजर इतनी मेहनत से जमा किए वो सारे तो व्यर्थ ही चले जाएंगे। और हम देखते हैं फिर वो वहाँ पे हमें पता चलता है एक्चुअली उसका जो स्पेस स्टोरेज की जगह थी वो बहुत ही बड़ी मात्रा में फैल गई होती है, मतलब उसके पास अब बहुत ही बड़ी मात्रा में स्टोरेज है वो आज का होता है। ये देख करके वो भी काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है कि अच्छा तो इस है ना आयरन बॉल की वजह से मेरा जो ओरिजिनल साइज था स्पेस स्टोरेज का वो और भी ज़्यादा बढ़ गया। वाकई में यार ये तो मेरे लिए काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है, इससे तो मैं अब और भी बड़ी बड़ी चीज़ों को मेरे स्पेस स्टोरेज के अंदर रख सकता हूँ, ये चीज़ तो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा यूजेबल हो गई। और वो जैसे ही बाहर की ओर निकलता है तो हम देखते हैं सामने की ओर अपना चाव होता है वो खड़ा होता है और वो बोलता है मास्टर मैंने सभी लोगों को यहाँ पे इकट्ठा कर लिया है और वो आपको है ना फॉलो करने के लिए तैयार है और वो आपके विलेज में जाना चाहते हैं। तो अपना जो ये होता है वो बोलता है कि ठीक है तुम्हारी बात तो ठीक है, लेकिन तुम आपसे मुझे ना मास्टर मत बोलना, तुम मुझे विलेज हेड या माई लॉर्ड है वो बोल सकते हो। तो हम देखते हैं कि अपना जो चाव होता है वो बोलता है कि यस मास्टर। अब ये सुनते ही अपना जो ये होता है वो सोचता है अरे यार इसको मेरी बात समझ में है वो नहीं आती क्या। और हम देखते हैं फिर चाव होता है अपनी जो मैन्यूस्क्रिप्ट होती है, जो कल्टीवेशन टेक्निक होती है वो निकालता है, निकाल करके ना जो ये होता है उसे देता है और बोलता है कि मेरी इच्छा है कि ये चीज़ मैं आपको दूँ। तो जो ये होता है वो बोलता है कि जो ये मैन्यूस्क्रिप्चर है इसके ऊपर तुम्हारा जो फ्यूचर है वो डिपेंड करता है और तुम है ना अभी जिस बूते पे खड़े हो इस है ना स्क्रिप्चर इस टेक्निक की वजह से ही खड़े हो, क्या तुम वाकई में ये टेक्निक मुझे है ना देना चाहते हो, मेरे साथ शेयर वो करना चाहते हो। और है ना ये बात सुनने के बाद में जो है ना चाव होता है वो बोलता है कि मैंने डिसाइड कर लिया आपको फॉलो करने का, तो मैं ये चाहता हूँ कि मेरी जो भी चीज़ें मैं आपको दे दूँ। तो वो बोलता है कि ठीक है, तो मैं तुम्हारी चीज़ें ये जो है ना एक्सेप्ट करता हूँ और मैं ये जो सारी चीज़ें अपने विलेज के लोगों के अंदर भी बांटूंगा इस नॉलेज को। और मैंने विलेज के अंदर एक जो है ना स्क्रिप्चर प्रेवेलियन वो भी डेवलप किया है और भविष्य के अंदर तुम जाकर के वहाँ से कुछ मैन्यू स्क्रिप्चर सीख सकते हो अपने अकॉर्डिंग जो भी तुम्हें अच्छी लगे। तो वो बोल देता है यस मास्टर। तो फिर ये सभी को बोल देता है कि चलो चले अब मैं तुम लोगों का जो रास्ता है वो मैं आगे आगे चलता हूँ, तुम लोगों मेरे पीछे पीछे आ जाना और जल्दी हम जो विलेज है वहाँ पहुँच जाएंगे। तो जो जिन विलेजर को बचाया होता है वो काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं, वो बोलते हैं फाइनली हमारे पास खाने के लिए रहने के लिए एक जो घर होगा। दूसरा बंदा बोलता है कि हाँ मैं श्योर करूँगा कि मैं उस विलेज के अंदर सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन है वो दे सकूँ और विलेज को और भी ज़्यादा अपग्रेड वो कर पाऊँ। तो अपना जो ये होता है वो आगे चलते बोलता है ठीक है ठीक है अब देरी मत करो, हमें अब चलना चाहिए। और वो है ना वापस विलेज की तरफ जाने के लिए रवाना हो जाते हैं। और हम देखते हैं कि थोड़े समय बाद में वो लोग है ना विलेज की तरफ पहुंचने वाले होते हैं। तभी जो विलेज के लोग होते हैं वो देखते हैं इतने सारे लोग आ रहे हैं। अब मुझे ये जानकर के आश्चर्य हो रहा है कि ये लोग हमारे एनिमी है इसलिए हमारी तरफ बढ़ रहे हैं या फिर क्या कोई और चक्कर है। वो बोलता है कि हमें जल्द से जल्द जाकर के जो है ना हमारी जनरल है डाहू उन्हें बता देना चाहिए। तो दूसरा बंदा होता है वो बोलता है रुको एक सेकंड, रुक करके हम देखते हैं सही आखिर वो लोग है कौन। तभी जो एक और बंदा होता है बोलता है कि अरे यार वो शेडोज़ में यार मुझे ऐसे लग रहा है कि मैंने जाना पहचाना लोग लग रहे हैं।
और वो पहचान जाते हैं कि ये तो उनके जो विलेज हेड है वो होते हैं। और हमें पता चलता है कि फिर है ना वो विलेज हेड के अंदर सभी लोगों को इंट्रोड्यूस करा देते हैं कि अब से ये हमारी विलेज के अंदर रहेंगे, मैं इन्हें इस प्रकार से बचा के लाया हूँ, इस प्रकार से लाया हूँ, मतलब सभी को एक दूसरे इंट्रोड्यूस करा देता है। और फाइनली फिर बाद में वो चाओ को भी है ना इंट्रोड्यूस करा देता है जो हुआंग होता है उससे, और उसको भी इसके बारे में बता देता है, मतलब एक दूसरे का परिचय वो करवा देता है। इसी प्रकार से है ना कंटिन्यूसली अपना जो है ना ये होता है वो बाकी लोगों और आसपास के विलेज होते हैं वैली के आसपास, उन्हें भी ढूँढने लगता है कि और भी कोई सर्वाइवर बाकी है नहीं होता है। और कंटिन्यूसली उसे काफ़ी लोगों को सर्वाइव करा भी लिया होता है और अपने अपने गाँव में लेकर के आ चुका होता है। और अभी भी अपने काम से ही है वो रुका नहीं होता है। वो बोलता है कि रात को मैंने इस साइड से भी है ना जो फायर है वो जलते हुए देखा था और इस तरफ की जो फायर वो स्ट्रॉन्ग थी, इसका मतलब यहाँ पे कुछ ज़्यादा मात्रा में जो लोग है वो होने चाहिए। और मुझे उम्मीद है अगर मैं ज़्यादा लकी रहा तो मुझे यहाँ पे एक जो पूरा बसा बसाया विलेज है वो मिल सकता है। और हम देखते हैं कि वहाँ पे वो जैसे ही पहुँचता है तो वहाँ पे एक विलेज है वो बना होता है जिसके ऊपर लिखा होता है यांग फैमिली विलेज। और इसे देख करके अपना जो ये होता है वो सोचता है कि मैं एकदम सही था, यहाँ पे फाइनली मुझे एक और विलेज है वो मिल गया। और हम देखते हैं कि वो एक बहुत ही बड़े जो क्रोकोडाइल होता है उसको मार करके अपने साथ लेकर के आता है और वो बोलता है यहाँ पे मुझे बहुत ही ज़्यादा जो ब्लड है उसकी स्मेल है आई होती आ रही है, इसका मतलब ये है आसपास यहाँ पे है ना बहुत ज़्यादा फाइट है हुई होगी और जिसे ज़्यादा लंबा समय वो नहीं हुआ होगा कि जब ये फाइट हुई होगी। और हम देखते हैं जैसे ही है ना वो गेट के पास पहुँचता है तो जो गार्ड होता है वो बोलता है कि यार तुम, तुम कौन और इस तरफ क्यों आ रहे हो। तो हम देखते हैं कि अपना जो ये होता है वो बोलता है कि मैं अपना जो रास्ता है वो जंगल में भूल गया था, इसलिए लेकिन मैं किसी भी तरह मैनेज करके इस जगह पर पहुँच पाया हूँ, इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं तुम्हारे जो विलेज है उसके अंदर जाऊँ, जा करके तो पानी वगैरह वो पी लूँ। ये सुनने के बाद में जो गार्ड होता है वो बोलता है क्या तुम पानी पी लेके आओगे, तुम्हें क्या लगता है ये तुम्हें क्या दिख रहा है, ये कोई गेस्ट हाउस है जहाँ पे तुम तुम्हारी जब मर्जी आई आए जब मर्जी आई जब चले गए। तभी जो है उनका एक हेड होता है वो बोलता है तुम यहीं पर रुक जाओ, तुम आखिरकार ना इस प्रकार की बातें वो कैसे कर सकते हो, तुम्हें पता है हम लोग सभी इंसान हमें एक दूसरे की हेल्प है वो करनी चाहिए और हमारी जो यांग फैमिली के अंदर जो एक विलेज है वो बना है उसके अंदर कोई बंदे आए हुए ऐसे खाली आता है वो कैसे भेजा जा सकता है। तो वो सोल्जर भी बोलता है यस जनरल आप जैसा बोले हम लोग वैसा ही करते हैं। और हमें पता चलता है ये बंदा और कोई नहीं यांग फैमिली का जो एल्डेस्ट सन होता है यांग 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 पिंग, और इसके जो फादर होते हैं उनको गोल्डन नाइट बोला जाता है जिनका नाम होता है यांग ई, और उनके टोटल सात बेटे होते हैं और इन्होंने अकेले अपने ही दम के ऊपर बहुत ही बड़ा डोमिनेट है अपने टाइम पे किया था नॉर्थ साइड के अंदर। तभी हम देखते हैं कि अपना जो ये होता है वो बोलता है कि तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद जनरल, मेरा नाम ई जियान जिंग है, मतलब अपना पूरा नाम बताता है, झूठ वगैरह नहीं बोलता। वो जनरल होता है वो बोलता है कि तुम्हें मेरा शुक्रिया अदा करने की जरूरत नहीं है, इस वर्ल्ड के अंदर हम सभी लोग एक दूसरे के भाई हैं और हमारे पास खाने के लिए कुछ ज़्यादा तो नहीं है लेकिन हमारे पास पीने के लिए गर्म पानी जरूर है, तुम उसे जाकर ही पी सकते हो। जो ये होता है वो भी अंदर जाते हुए सोचता है कि भाई ये तो यार यांग फैमिली है, यांग फैमिली तो वही है ना जो नॉर्थ साउथ के अंदर रहती थी, जिसने अकेले अपने ही दम पर जो लियाओ डायनेस्टी उसको अपने कंट्रोल में ले लिया था और वहाँ के जो किंग है वो बन गए थे। वाकई में ये आर्मी कोई कमजोर आर्मी नहीं है। जनरल होता है वो बोलता है ब्रदर ही आपको देखने से लग रहा है कि आप वाकई में बहुत ही ज़्यादा ताकतवर है, जो आपने है ना इस जो इतने बड़े मगरमच्छ को है ना टेक डाउन है वो कर रखा है। ये सुनने के बाद में ये होता है वो बोलता है तुम मेरी कुछ ज़्यादा ही तारीफ कर रहे हो ब्रदर यांग, एक्चुअली बात ऐसी नहीं है, मेरे पास है ना ब्रूटल ताकत है और मेरे पास यही है और कुछ नहीं है, तो मैंने ना इसका यूज़ करते हुए इसे है ना यहाँ पे फिनिश कर दिया। लेकिन क्या आप मुझे बता सकते हैं यहाँ पे कोई बैटल चल रही है क्या? मैं अभी जब आया था तो मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्लड होता है उसकी जो स्मेल है वो आ रही थी और साथ साथ यहाँ पे चारों डेथ हो रहा है वो फैला हुआ था, इसलिए मुझे लगता है कि आपकी जो है ना फैमिली होती है बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट है ना एनिमी के साथ फेस कर रही है, कोई नॉर्मल एनिमी नहीं होने वाला।
तो ये सुनने के बाद में वो भी बोल देता है कि हाँ तुम सही बोल रहे हो, हमारा जो एक बहुत मुकाबला एक बहुत ही बहुत ही बड़े जो है ना वुल्फ है, वुल्फ के झुंड से हो रहा है और उनका जो लीडर होता है वो खुद आकर के हमारे साथ है ना अटैक करता है हर बार, और इससे है ना हमारे काफ़ी सारे जो बंदे वो घायल हो गए, कुछ लोग काफ़ी सर्वाइवर नहीं कर पाए और हमारा जो विलेज है किसी तरह का किसी भी तरह ना अभी तक मैनेज वो करता जा रहा है। और वो आगे बताता है कि चलो ये तो हमारी मुसीबत है, तुम इसको छोड़ो, मुझे भी ना कहीं और जाना है और मैं सोल्जर को चेक करते रहना है, इसलिए तुम जाओ और जाकर के अंदर रेस्ट कर लो। तो अपना जो ये होता है वो बोलता है ब्रदर यांग ऐसा क्यों नहीं करते कि मैं भी आपकी हेल्प करूँ। तो जो है ना यांग होता है वो बोलता है कि नहीं नहीं तुम हमारे गेस्ट हो, आगे का हम तुमसे हेल्प है वो कैसे मांग सकते हैं। और फिर हम देखते हैं इतने बड़े मगरमच्छ को लेकर के वो अंदर आता है, तो अंदर वो देखता है घायल जो चोटिल सैनिक होते हैं, कुछ लोग है ना इधर से उधर जा रहे होते हैं। तो इन सबको देख करके वो ये होता है, वो सोचता है वाकई में इस गाँव की जो पॉपुलेशन है वो हज़ारों के अंदर है, लेकिन इनके जो मोरल है वो डाउन है, क्योंकि इनके सामने जो है ना प्रॉब्लम है वो है भेड़िए, भूखे भेड़ियों की, और वो, वो भी बहुत बड़े झुंड की। तो मुझे लगता है इन सभी में नेगेटिविटी आ गई है और इनके अंदर कोई भी पॉजिटिविटी है वो नहीं बची। तो हम देखते हैं कि अपना ये होता है उस मगरमच्छ को वहीं पर ड्रॉप करता है और बोलता है सभी लोगों को हेलो एवरीवन, मेरा नाम ई है और मैं यहाँ पे ना इतने बड़े क्रोकोडाइल को अकेला है वो नहीं खा सकता और इसकी हड्डियों से भी अच्छा जो सूप है वो बन सकता है, इसलिए मैं इसको आप सभी लोगों के साथ है ना शेयर वो करना चाहता हूँ। अब मुझे ये जानकर के आश्चर्य होगा कि इस ना मगरमच्छ को कुक करने के लिए कोई वंडरफुल शेफ यहाँ पे हो जो मेरी हेल्प है इसके अंदर कर सके। तो हम देखते हैं पीछे से एक जो शेफ होता है वो निकलता है और वो बोलता है कि हाँ इस मामले के अंदर मैं तुम्हारी हेल्प है वो कर सकता हूँ। और वो देखता है यार क्रोकोडाइल तो काफ़ी बड़ा है, इसकी पूंछ से ये बन जाएगा, इसके पंजे से ये बन जाएगा, मतलब उसके शरीर से अलग अलग आइटम बताता है कि ये बन जाएगा। तो ये सुनने के बाद में जो ई होता है वो बोलता है कि ब्रदर आपको देखने से मुझे लग रहा है कि आप एकदम काफ़ी टॉप नॉच ग्रेड के ना जो सेफ होंगे, तो मुझे लगता है कि आपको आप है ना मुझसे कोई भी टूल है वो मांग सकते हैं जिससे जो खाना है वो स्पेशल बन जाए। तो जो बंदा होता है वो बोलता है कि मैं यहाँ का जो टॉप से सेफ हूँ उनके अंदर आता हूँ, मेरा नाम है लाई ही। आखिरकार मेरे पास है ना सेफ कहलाने का नाम ही क्या होगा जब मेरे पास है ना वेपन ही नहीं होंगे, तो मेरे पास अपने खुद के जो वेपन है हमेशा ही प्रिपेयर रहते हैं। और हम देखते हैं उसके पास किचन नाइफ के ना अलग अलग वेरिएंट होते हैं और किचन का सारा सामान पहले से ही होता है। और इन्हें देख करके अपना जो ये होता है काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और बोलता है कि ये जो ब्लैक आयरन से बने हैं, अगर मैं मिस्टेक नहीं कर रहा तो ये बंदा टू टेल स्कॉर्पियन होना चाहिए और वो भी एक कॉमिक के अंदर से। और जो विलेज वाले होते हैं वो बोलते हैं यार ये तो ब्लैक आयरन से बने हुए हैं सारे के सारे। एक बंदा बोलता है जो ब्लैक आयरन होता है वो गोल्ड से भी ज़्यादा महंगा होता है, वाकई में ये सारे इक्विपमेंट काफ़ी ज़्यादा महंगे होंगे। और तभी जब जो अपना ये होता है वो बोलता है कि माना कि तुम्हें नाइफ वगैरह की जरूरत नहीं है, लेकिन मुझे लगता है तुम्हें इन इंग्रीडियंट की जरूरत होगी। अरे वही लहसुन प्याज अदरक वो निकाल के देता है। ये देख करके वो बंदा काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और उसके तो पसीने छूटने लगते हैं और बोलते हैं वाकई में यार ये कुकिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आखिरकार तुम्हारे हाथ में ये जो चीज़ें हैं वो कैसे आ गई, वो भी इस प्रकार के चाउस वर्ल्ड के अंदर। तो हम देखते हैं जो अपना ये होता है थोड़ा हेजिटेट करता है और बोलता है मैं थोड़ा सा लकी रह गया था और मेरे को ये कहीं पे मिल गए थे। और हमें पता चलता है कि इसने अपने ही जो है ना वर्ल्ड होता है उसके अंदर इसे उगाया होता है और बोलता है मैंने काफ़ी टाइम तक इन्हें प्लांट किया और मेहनत की और फाइनली मेरे को इसका ये रिजल्ट है वो मिल गया। और वो बोलता है कि चलो इस बात को यहीं पे खत्म करते हैं और आप ना हमारे लिए खाना बनाओ। और हम देखते हैं वो अपनी जो कलाकारियाँ होती है उसके अंदर लग जाता है और धीरे धीरे जो खाना है वो बनाने लग जाता है। और एकदम जो सेफ होता है खतरनाक सेफ उसकी तरह से है ना जो हवा के अंदर जो ऑयल है फेंकना करना और खाना बनाना लग जाता है। और वो बोलता है कि अरे अरे धीरे धीरे बनाओ, धीरे धीरे बनाओ, इधर आग निकल जाएगी उधर आग लग जाएगी। और हम देखते हैं फाइनली वो जो डिश होती है अपने ई के सामने परोस दी जाती है और ई सामने देख करके उसके मुंह में तो पहले से पानी आ रहा होता है। वो बोलता है वाकई में यार ये चीज़ तो देखने में अब ऐसा लग रहा है जैसे ड्रैगन की जो मीट है वो बन चुका है मेरे सामने।
ये क्रोकोडाइल का नहीं है। और वो सोचता है देखते हैं चलो इस टेल का स्वाद वो कैसा है। और वो जब एक निवाला लेता है तो वो बोलता है कि वाह यार, मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे अंदर बहुत ज़्यादा ताकत आ गई है, फ्रेश एयर आ गई है और मेरे अंदर स्पीड आ गई कि मैं एक झटके में एक क्रोकोडाइल को मार दूँ। और वो बोलता है वाकई में ब्रदर लाई, आपने जो ये खाना बनाया बहुत ज़्यादा टेस्टी और अमेजिंग है। तो ये सुनने के बाद बोलता है कि thank you तुम्हारे लिए, अभी तो ये पहली डिश है और डिश आनी बाकी है। हम देखते हैं फिर जो अगली डिश होती है ice and fire dragon claw है वो आ जाती है। और वो देखता है वाकई में यार इसकी स्किल तो काफ़ी अच्छी है। फिर वो उसे भी टेस्ट कर देखते हैं तो उसे ऐसा लगता है वाकई में यार इससे अच्छा खाना तो कोई हो ही नहीं सकता, वाकई में इसने इस चेफ को तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं इसके हाथ चूम लूँ यार, वाकई में लाजवाब है। और जैसे ये चीज़ों खाते जा रहा होता है तो वो भी अपनी इनर जो माइंड होता है उसके अंदर आकर के देखता है तो वहाँ पे जो पेटू कोशिका होती है वो उसे एनर्जी दे रही होती है, लेकिन वो सोचता है कि भाई जैसे ही ना इस बंदे की कुकिंग के कारण इसने खाना खाया तो जो मेरी पेटू कोशिका का लेवल है वो इंक्रीज हो गया, वाकई में यार ये तो लेवल अप हो गई। देखने से ऐसा लग रहा है कि इस है ना जो पेटू कोशिका की वजह से मैं अपनी जो पावर है उनको नेक्स्ट लेवल तक है वो पहुँचा सकता हूँ। यार वाकई में जैसे ही सारे वर्ल्ड मर्ज हुए मुझे नहीं पता था मुझे इस प्रकार का जो सरप्राइज़ है वो यहाँ पे मिलेगा। और अपना जो ये होता है ये सारी बातें जानकर काफ़ी ज़्यादा खुश होता है क्योंकि उसे तो किसी ना किसी चीज़ से फ़ायदा हो ही रहा होता है। और इधर हम देखते हैं बाहर की ओर अपना जो ये होता है भूखे बेड़ियों की तरह उस खाने को खा रहा होता है और उसे हर जो डिश होती है बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है वो लग रही होती है। और हम देखते हैं कि ये बात जान करके जो चीफ होता है, सेफ होता है, वो लाई वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है कि मैंने डिश ऐसी बनाई है, अभी भूखों वगैरह कोई भी इंसान टूट पड़ेगा। और पीछे जो विलेजर होते हैं उनके मुंह में पानी वो आने लगता है। और इधर ये अपना जो मन में सोचता है वाकई में ये जो पेटू कोशिका वाकई में लाजवाब है और ये धीरे धीरे काफ़ी स्ट्रॉन्ग है वो हो रही है, इसकी वजह से जो मेरा ब्लड है और जो मेरी क्यूआई है वो भी है ना धीरे धीरे स्ट्रॉन्गेस्ट है वो होती जा रही है। और हम देखते हैं कि उसने पेट भर कर जो खाना खाया होता है फाइनली वो अटका ले लेता है और वो बोलता है वाकई में लाई यार आपको मुझे thank you बोलने की जरूरत है, आपकी जो कुकिंग स्किल है बिल्कुल भगवान की दी हुई लगती है और जो खाना बनाते हैं वो आपने ऐसा लगता है कि जैसे भगवान ही बनाया हो यार, आपके हाथ खाया मैं उन्हें चूम लेता हूँ। तभी जो सेफ है ना लाई होता है वो बोलता है नहीं नहीं आपको मेरा इतना शुक्रिया है वो करने की जरूरत नहीं है, ये तो मेरी कुकिंग स्किल है, मैं इनके एक्सचेंज में ना फूड है वो प्राप्त करता हूँ, लोगों को पेट है वो भरता हूँ और खुद का पेट भी भरता हूँ, इसलिए है ना ये डील कैसी रहेगी। तो अपना जो ये होता है वो बोलता है कि हाँ मैं तो वैसे ही मेरा पेट भर चुका है, अब है ना ये जो बचा हुआ सामान है जो भी रिमेनिंग है जो है वो तुम लोगों का है, तुम लोग आराम से मिल बांट खा सकते हो और इसकी हड्डियों से काफ़ी अच्छा जो सूप है वो भी बन सकता है। हम देखते हैं तभी अनाउंसमेंट होती है कि जो जनरल यांग है फाइनली यहाँ पे आ चुके हैं। हम देखते हैं फाइनली जिस बंदे की बात होती है जो यांग फैमिली का हेड होता है या फिर इस यांग आर्मी का हेड होता है वो यहाँ पे आ जाता है और है ना इसका नाम यांग ही होता है और इसका निकनेम होता है इनविजिबल। भाई इसके बराबर कोई भी नहीं है, काफ़ी अच्छी इसकी स्किल है और काफ़ी अच्छे से सेना को कमांड वो कर सकता है, कमांडिंग स्किल काफ़ी अच्छी है। अभी जो यांग होते हैं आकर के अपने ई को ग्रीट करते हैं और बोलते हैं मेरा नाम यांग ही है और मैं यांग पेंग का फादर हूँ, मुझे है ना कोई आश्चर्य नहीं होगा अगर मैं आपको वॉरियर ही बुलाऊँ, क्या मैं आपके साथ पर्सनली है ना कोई बात है वो कर सकता हूँ। तो अपना ये होता है वो भी चौंकते हुए बोलता है कि हाँ बिल्कुल। और हम देखते हैं वो दोनों वहाँ जाने लगते हैं और जो विलेजर होते हैं वो बात करते हैं कि आखिरकार हो क्या रहा है यहाँ पे, जो जनरल वो पर्सनली आए और इस बंदे को बुला करके ले गए, क्या इस पर्सनल की आइडेंटिटी कोई सीक्रेट है या बहुत बड़ा व्यक्तित्व वाला पर्सन है। तो दूसरा विलेजर होता है वो बोलता है कि आखिर मुझे इस बारे में कैसे पता होगा, हमें ये नॉनसेंस बातें बंद कर देनी चाहिए और जाकर के जो क्रोकोडाइल है उसे खाना चाहिए। और हम देखते हैं कि जो अपना जनरल होता है और अपना ये होता है दोनों आपस में बात करने लगते हैं और वो बोलते हैं कि आखिरकार मैं आपको किस नाम से बुलाऊँ, मैं आपको वॉरियर ई बुलाऊँ या विलेज हेड बुलाऊँ। जो ये सुनते ही अपना जो ये होता है बोलता है लगता है कि जो जनरल यांग है उन्होंने मुझे पहचान लिया कि आखिरकार मैं क्यों कौन हूँ। तो जो जनरल यांग होते हैं वो बोलते हैं कि जब नया नया वर्ल्ड फॉर्म हुआ था तो मैंने एक आवाज़ है वो सुनी थी जो चारों आसमान में गूंज रही थी कि किसी बंदे ने अपना जो विलेज है वो बनाया है, जिस विलेज का नाम जुआंग हुआंग है। तो ये सुनते ही अपना जो ये होता है वो बोलता है कि हाँ मेरी भी कोई इंटेंशन नहीं थी कि मैं अपनी जो आइडेंटिटी है वो आपके साथ है ना छुपाऊँ, आपसे छुपाऊँ, और इसीलिए मैंने ना गेट के ऊपर अपना जो रियल नाम है वो दिया था। हाँ ये बात भी सच है कि मैंने जो जुआंग हुआंग विलेज है वो बसाया है। सुनते ही जो जनरल यांग होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं। वो बोलते हैं वाकई में यही वो बंदा है, यही उन कुछ बंदों में से एक है जिन्होंने सबसे पहले जो गाँव है वो बसाए थे। और वो बोलता है कि आखिर आखिरकार है ना आप अपने विलेज में क्यों नहीं है, आखिरकार आप यांग फैमिली के विलेज है उसके अंदर क्या कर रहे हैं। तो वो बोलता है कि हमारा जो जुआंग हुआंग विलेज है वो यहीं से पास की जो वैली है उसी के अंदर है, तो मैं यहाँ पे है ना चेक करने के लिए आ गया कि यहाँ की सिचुएशन वो कैसी है। तो ये सुनने के बाद में बोलता है क्या जो जुआंग हुआंग विलेज है वो यहीं से पास में है क्या, क्या आपको है ना ये डर नहीं है कि आपके विलेज के ऊपर या आपके लोगों के ऊपर आपके एब्सेंस के अंदर जो मॉन्स्टर है वो अटैक कर देंगे। तो अपना ये होता है वो बोलता है कि जो जुआंग हुआंग विलेज है वो अच्छे से मैंने स्टेब्लिश है वो कर दिया है और चारों ओर से उसे डिफेंसिव है वो बना दिया गया है, तो जो नॉर्मल बीस्ट है वो उसका कुछ भी है वो नहीं बना पाए बिगाड़ पाएंगे और कुछ भी है ना वो ब्रेक डाउन ब्रेक डाउन करके विलेज के अंदर नहीं आ पाएंगे। अब ये सुनते ही तो जनरल यांग होते हैं और भी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं। वो बोलते हैं कि इस चाओ से भरी दुनिया के अंदर इसने ना अपना विलेज है वो भी स्टेब्लिश कर लिया और उसे उसे ना इस तरह से डिफेंसिव बना दिया कि ये अपनी बिना प्रेजेंस के भी उसे डिफेंस है वो डिफेंस में रख सकता है। इसका मतलब तो ये हो गया ये पर्सन कोई ऑर्डिनरी पर्सन है वो नहीं हो सकता। फिर जो जनरल यांग होते हैं वो है ना अपने ही से पूछते हैं कि आखिरकार आपका है ना जो विलेज हेड ही आपका मेरे जो यांग फैमिली विलेज है उसके बारे में क्या सोचना है, उसके ऊपर आप अपना क्या मत रखते हैं। तो जो ये होता है वो बोलता है कि क्या मैं आपको सच्चाई बताऊँ या फिर मैं आपको झूठ बताऊँ। तो ये सुनते ही जो जनरल यांग होते हैं वो बोलते हैं कि मैं एक सोल्जर हूँ और ऊपर से एक जनरल हूँ, तो मुझे जो हमेशा है ना जो ईमानदारी चीज़ें हैं जो सच चीज़ें हैं वो पसंद है और मैं ये नेचुरल चीज़ है, मैं इस बात का बुरा है वो नहीं मानूंगा और किसी प्रकार से ऑफेंड है वो नहीं होऊंगा। तो अपना जो ये होता है वो बोलता है कि ठीक है तो आप ऐसे ही बोल रहे हैं तो मैं बता देता हूँ कि जो आपका यांग फैमिली विलेज है उसे है ना आप एक विलेज बोलते हैं, ये भी बहुत बड़ी बात है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये ना आपको ना इसे विलेज बुलाना चाहिए, आपको इससे ज़्यादा जैसे एक रिफ्यूजी कैंप है वो बुलाना चाहिए। अब ये सुनते ही तो अपना जो जनरल यांग है वो भी काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है और अपना जो ये है वो आगे बताने लगता है कि आपके ना लोगों को देख करके ऐसा लगता है उनके फेस से कि वो बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस है और निराशा के अंदर डूबे हुए हैं। यहाँ का जो एनवायरनमेंट है, एटमॉस्फेयर है वो इतना अच्छा नहीं है कि जो विलेज के लोग हैं आराम से यहाँ पे रह सकें, उनकी जो अंदर की ताकत होती है वो टूट चुकी है और उन्होंने हार मान ली है। और साथ साथ आपको क्या लगता है कि आपके साथ जो सोल्जर होते हैं उन्हें प्रोटेक्ट कर पाएंगे? उनकी नज़रों से ही पता चल रहा है कि उन्होंने ये मान लिया है कि उनके जो सोल्जर होंगे उन्हें प्रोटेक्ट है वो नहीं कर पाएंगे। ये सुनने के बाद में जो जनरल यांग होते हैं उनके पास भी कहने को कुछ शब्द नहीं होते और वो भी कुछ पल के लिए साइलेंट है वो हो जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि वहाँ से पीछे से कुछ साउंड है, मतलब हॉर्न वगैरह का साउंड है वो आता है। ये सुनते ही जो जनरल यांग है वो बोलते हैं ये तो मिलिट्री का हॉर्न है, ये कोई नॉर्मल साउंड नहीं है, इसका मतलब जो वुल्फ का झुंड है उन्होंने फिर से अटैक वो कर दिया है। तभी जो जनरल यांग है वो अपने ही को बोलते हैं वॉरियर ही मुझे ना वापस जो गाँव है उसके अंदर जाना होगा और मैं जो करना है तुम वो कर सकते हो। तो अपना ये होता है वो बोलता है जनरल यांग ऐसा क्यों नहीं करता, मैं भी आपके साथ चलता हूँ, हो सकता है मैं वहाँ पे जाकर आपकी कोई हेल्प वो कर देता हूँ। तो ये सुनने के बाद जनरल यांग होते हैं बोलते हैं नहीं नहीं तुम्हें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, हम अपनी चीज़ को अपने आप ही टैकल कर लेंगे और वो तुम्हारी चीज़ तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है तुम क्या करते हो क्या नहीं।
और हमारे जो सीन शिफ्ट होता है कि जो यंग फैमिली की जो ट्रुप्स होती है, सेना होती है, वो तैयार होकर खड़ी होती है मोस्टर से लड़ने के लिए। और हमें फिर से दो सोल्जरों को और दिखाया जाता है, जिसमें से एक तो है ना इसका एल्डर सन होता है, ये जिसे हम पहले मिल नहीं चुके थे, यांग यान पिंग होता है जो, और जो दूसरा बंदा होता है वो उसका नाम यांग यांग डिंग होता है। और हमें बताया जाता है कि ये बंदा भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है और अच्छी इसकी भी फाइटिंग स्टिक है। जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड थे उसके अंदर लिखा था कि जो जनरल यांग है उसने एक अच्छा है ना अपनी यांग फैमिली जो सोल्जर होती है उसे डेवलप किया होता है और उसके अंदर उसके सातों ही बेटे है ना जनरल की पोस्ट पे होते हैं और काफ़ी अच्छे स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर होते हैं। हम देखते हैं तभी जो है ना पिंग होता है, जो पेंग होता है वो देख लेता है और बोलता है ब्रदर इंग तुम यहाँ पे, तो अपना जो ये होता है वो बोलता है कि हाँ मैंने सुना कि यहाँ पे हॉर्न बजा तो मैं भी चेक करने के लिए आ गया आखिरकार किस प्रकार के जो बीस्ट है उन्होंने अटैक किया है और हो सकता है कि मैं कोई हेल्प भी तुम्हारी कर दूँ इसके अंदर। और हम देखते हैं पीछे जो जनरल यांग होते हैं वो बोलते हैं आखिरकार क्या सिचुएशन है, यहाँ पे क्या हो रहा है और कितने सारे जो है ना मॉन्स्टर है वो अटैक करने के लिए आए हैं। तो हम देखते हैं उसका जो सन होता है सेकंड सन, वो बोलता है कि फादर यहाँ पे ना बहुत सारी संख्या के अंदर हम देखते हैं वेयरवुल्फ आ चुके हैं और हमें सामने की ओर दिखाया जाता है बहुत ही ज़्यादा मात्रा के अंदर, जिन्हें गिना नहीं जा सकता उतनी मात्रा के अंदर वेयरवुल्फ वहाँ पे आ चुके होते हैं। और हम देखते हैं ऐसा लगता है कि इस बार पूरा का पूरा है ना जो भेड़ियों का झुंड है एक ही साथ अटैक करने के लिए आ चुका होता है। और इसे देख करके अपना जो ये वो सोचता है, लगता है अच्छा इसी के बारे में ये जो यंग फैमिली वो चिंता कर रही थी, उसके सोल्जर कंटिन्यूसली लड़ रहे थे, यही वो भेड़ियों का झुंड है। और वो देखता है कि ब्रदर देखो सामने की ओर, वहाँ पे तो वो सिल्वर वुल्फ है ना जिसके एक आंख है ना हम लोगों ने फोड़ी थी और है ना हमें दिखाया जाता है एक जो वुल्फ को जो व्हाइट कलर का होता है जिसके सिर के ऊपर चांद बना होता है। तो है ना उसका ब्रदर बोलता है हाँ यार ये तो वही सिल्वर वुल्फ है जिसके है ना हमने जो अटैक करते हुए इसकी जो आंख है फोड़ी थी, इसमें हमारी कोई गलती नहीं है, इस वुल्फ ने हमारे ऊपर सबसे पहले हमला किया था तभी है ना ये चोटिल हो गया था। लगता है कि है ना जब तुमने इसके ऊपर यानी जो मेरे सेकंड ब्रदर है उसने इसके ऊपर हमला किया था और इसकी आंख फूट हो चुकी थी और ये घायल हो चुका था, तो अब ये रिकवर होकर के हमसे जो बदला है वो लेने के लिए आया है। और तो ये देख करके जो ये होता है वो बोलता है कि इसके सिर के जो सिल्वर वुल्फ है इसके सिर के ऊपर एक ना जो चांद का पैटर्न वो बना हुआ है, लगता है इसका रिलेटेड कोई मून से संबंधित है, यानी मून के कारण इसकी कोई ना कोई पावर है वो जागृत होती होगी। तो अपना जो ये होता है वो है ना हेवनली बुक के अंदर देखता है तो उसके अंदर बताया जाता है कि जो ये सिल्वर वुल्फ होते हैं इनके ऊपर चांद का जो निशान है वो बना होता है, तो ये रात होने पर जो चांद होती है उसकी रोशनी को ऑब्जर्व है वो कर सकते हैं, जिससे ये अपनी पावर है वो इंक्रीज कर सकते हैं, साथ साथ इनकी जो रिकवरी स्पीड है वो भी बढ़ जाती है और जो है ना मून लाइट के अंदर है ना इनके पास अनलिमिटेड ताकत है वो आ जाती है। और ऐसा मान लो कि ना जो सिल्वर मून होता है उसकी ग्रोथ तो और भी ज़्यादा अमेजिंग होती है और उसका पोटेंशियल और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और ये सारी डिटेल पढ़ने के बाद में अपना जो ये होता है वो जनरल को बोलता है जनरल यांग हमें ना और भी ज़्यादा देर है वो नहीं करनी चाहिए और इन मॉन्स्टरों के ऊपर इन वुल्फ के अंदर अटैक कर देना चाहिए और है ना जैसे नाइट हो जाएगी तो ये और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे और मुझे नहीं लगता तब आप विलेजर को है ना बचा पाओगे। तो ये सुनते ही जो जनरल यांग होते हैं वो बोलते हैं कि मुझे पता है, लेकिन अगर अभी हम इन लोगों ने इसके ऊपर अटैक किया तो हमारे और भी ज़्यादा जो विलेजर है वो मारे जाएंगे। ये जो है ना भेड़ियों का जो झुंड है बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, स्मार्ट है। जब हम लोगों ने पहले भी है ना इनसे लड़ाई की थी तो ये लोग हमसे ऐसे प्रिटेंड कर रहे थे कि हमसे हैंड टू हैंड लड़ रहे हैं, लेकिन ये स्मार्ट थे कि ये हमारे पीछे जा करके हमारे विलेजर के ऊपर ना अटैक कर देते और काउंट काउंट्स ले मतलब जिन जितने लोगों की गिनती नहीं हो सकती उतने सारे हमारे जो विलेजर्स हैं उनको इन्होंने इसी इसी चालाकी के साथ इसी पैटर्न के साथ मार डाला।
तो ये सुनने के बाद अपना जो ये होता है अगर ऐसी ही बात है तो चलो ठीक है, मैं भी इन एक वुल्फ का झुंड का है ना जो स्वाद है वो चखता हूँ। और हम देखते हैं कि एक जो वुल्फ होता है वो आगे आकर के ना बोलने की कोशिश करता है, अच्छा तेरी ये हिम्मत आकर के हमसे पंगा लेगा। तो हम देखते हैं मतलब अपनी भाषा में बोलने की कोशिश कर रहा होता है। तभी हम देखते हैं जो ये होता है अपना भाला उसके पेट में मार करके आर पार कर देता है, यानी उस वुल्फ का वहीं पर काम तमाम हो जाता है। तो अपने साथी वुल्फ को मौत का घाट चढ़ते हुए देख करके जो उसके साथी वुल्फ होते हैं वो घुराने लगते हैं और वो भी उसके ऊपर अटैक करने के लिए आते हैं। लेकिन हम देखते हैं जो ये होता है अलग अलग पैटर्न का यूज़ करते हुए भाले के द्वारा सभी जो वुल्फ होता है उनको वहीं पर टेक डाउन कर देता है। और जो जनरल यांग होते हैं इसे देखकर ये सोचते हैं वाकई में यार इसकी जो ये स्पेयर की टेक्निक है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, वाकई में इसकी जो ग्रिप है वो भी काफ़ी अच्छी है और इसका स्पेयर भी काफ़ी अच्छा है। और अगर ऐसा ही चलता रहा तो वाकई में ये बंदा हमारी जो मदद है वो कर सकता है इस भेड़ियों के झुंड से निपटने में। तो और हम देखते हैं कि सामने की ओर ये अपने आइकॉनिक पोज के अंदर खड़ा होता है। इसी के साथ इस एपिसोड करते हैं खत्म। मिलते हैं एपिसोड में, लाइक से सब्सक्राइब करते हुए जाना। DISCRIPTION में डीबी नाम से बैकअप चैनल दिया गया है उसे भी सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।